पहला एक introduction से हीं आपन सुरू करते हैं कि hooked culture क्या हो तो hooked culture ना हर इंसान ये पढ़ाएंगे कि Master places August jetzt और culcrasher ये पढ़न कंवार प्ढ़नके आपने बोर हो गया कि ho 당 के अपने रिद्रों इस तरह से पढ़ते हैं गुरुजी आज हम पढ़ते हैं कुछ अलग तरीके से एरिया का मतलब मान लिया जाए यह छोटी सी एरिया की हमने भात किया इसे हम बोलते हैं इन क्लोजड क्या बोलते हैं इसको इन क्लोजड छेत्र यानि किसी छोटे छेत्रों में किसका किसका आपको कल्टिवेशन करना है इसके बारे में अध्यान करेंगे कि छोटे छेत्रों में आप किसका कल्टिवेशन कर सकते हो तो आप कल्टिवेशन किसका करोगे फ्रूट का क करोगे उसके बाद किसका हम करेंगे फूलों का करते हैं फ्लोरी कल्चर के बारे में पढ़ेंगे फिर इसमें spices के बारे में हम पढ़ेंगे मसाला के बारे में जो आपको मैं यहां बता रहा हूँ इस स्लाइट से हम समझते हैं कि इसमें हम फलों का अध्यान करते हैं, सबजीओं का अध्यान करेंगे, फूलों का अध्यान करते हैं, स्पाइसेज यानी मसाला के बारे में पढ़ेंगे और एरोमेटिक एन मेडिसीनल प्लांट, ये पूरी डिटेल इस वार आपके 95 लेक्चर यानि कि आज से अपन 95 दे जुड़े रहेंगे आपके साथ और एक और बच्चों का डिमांड आ रहा था कि सर टेंपरेट फ्रूट सुरू करो बहुत सारे MP के कुछ उत्तर प्रदेश के लड़के जुड़े हुए हैं अपने एप से तो वो बोल रहे थे कि इसके बारे में आप स्टड़ी करवा दें तो बिल्कुल मैं आप लोगों से कर रहा हूं कि आपने टेंपरेट फ्रूट भी पढ़ेंगे और इस वार एक और एड़ कर रहा हूं मैं आपके लिए जो बच्चे डबल एओ, जीरेफ की तयारी करना चाह रहे हैं, बड़े एक मैं दिखाना चाहता हूं कि सुगंधित प्लांट क्या होते हैं, उसे भी दिखाना है, मेडिशीनल प्लांट क्या होते हैं, और पोस्ट हार्वेस्ट क्या होता है, इसके बारे में हम स्टड़ी करने वाले हैं कि क्या क्या होते हैं, अब हम बात करते हैं दोस्त, ये जो आप भारत का मैक देख रहे हो इसका एक्चुल कहानी तो कल आपको समझ में आएगा कि अरे सर भल इस तरह से पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन जो है ना पूरे एक घंटे की क्लास है कि अगर आपने एक घंटा पढ़ लिया ये कि फलो का वर्गी करन क्लाइमेट के अनुसार हम करेंगे यानि जलवायू के अनुसार करोगे तो आप यकीन करो इसमें आप फ्रूट के कम से कम मैं बात कर रहा हूँ फ्रूट के आप नहीं तो 500 कोश्चन करोगे केवल एक घंटे के लेक्टर में आपको 500 कोश्चन देखने को मिलेगा इस भारत माता के मैप से जो आपको लग रहा होगा रही सर आपने भारत का मैप लिया काफी इंपोर्टेंट मैप है इस पे हम डिसकस करेंगे सब को नमस्का नमस्कार कैलास जी कुमावत डबल ओ की करवादो डॉक्टर साहिब बिल्कुल अभी ये सिलसिला चलते रहेंगे कैलास आपका सुपर्वाइजर का एक्जाम कैसा गया सुरेश जी बाते नहीं करेंगे और आप जो हो आपके लिए बड़ा स्क्रीन लगा दिया हूँ कि परिट मीना जी लायन ओफ मिर्जापूर अरे बाप एक सेक तो इसके बारे में बात हम करेंगे दोस्त कल अभी हम आपको एक जंदल इंट्रोड़क्शन देता हूँ अगर टाइम मिला तो ये डिसकुसन आज ही करेंगे तो ये फलों के बारे में हर बच्चा जानता है कि सर और दूसरा हम पढ़ेंगे सब ट्रोपिकल के बारे में किसके बारे में सब ट्रोपिकल क्योंकि होटी कल्चर का मतलब फल के बारे में सब जानते हैं इसे हम बोलते हैं समसितोषन कल आपको ज़्यादा जानकारी इस पे दूँगा और तीसरा हम पढ़ेंगे टेंपरेट फ अब कल क्लासिफिकेशन इसके मैंने तीन स्लाइड लिया था कि अगर आप भारत के ऊपर की बात करते होना तो इसे अब हम बोलेंगे क्या टेंपरेट क्या बोलोगे इसको टेंपरेट फ्रूट इस पर डिसकसन कब करेंगे कल आज नहीं टेंपरेट यह बीच वाले को मैं बन क्या बोलोगे सब ट्रॉपिकल इस पर डिसकसन करेंगे हम बहुत अच्छे से समसितोष और यहीं पर आता है राजस्थान कौन आएगा राजस्थान इसे हम पढ़ेंगे एरिड में किसमें पढ़ोगे एरिड एरिड सब्द आते ही आपको कहां आ जाना है राजस्थान टे ट्रॉपिकल फ्रोट्स में तो यह सारे कहानी जो इंट्रेस्टिंग बनने वाले हैं यह आपको कल मज़ेदार लगेगा आज तो आप एक इंट्रॉडक्शन देखो यह तीन तरह के क्लाइमेट के अनुसार हम पढ़ेंगे ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल और टेंपरेट त इसके लाश्ट में कल्चर लगे रहते हैं यह टीचर आपको हर कोई पढ़ाता होगा कि जिसके लाश्ट में कल्चर है वो कौन सी भासा से लिया गया है प्रश्न पूछ ले तो लैटीन भासा से अभी लाश्ट में अपने इसे बहुत अच्छा डिसकसन करेंगे कि कौन- सबजी का जो वर्गी करन हम करने वाले हैं यह हम वर्गी करन करेंगे इसमें दो तरह के कितने तरह के करेंगे दो तरह के एक तो हम करेंगे वार्म सीजन वेजिटेबल्स यानि जिसको गर्मियों में आप उगाते हो इसे हम ग्रिश्म कालिन कहते हैं और दूसरा हम करेंगे Cool season यानि इसे हम बोलते हैं सीत काले, क्या बोलोगे इसको सीत काले, तो सबजी भी आपको एक घंटे का लेक्चर लगेगा इस क्लासिफिकेशन में, वेजीटेवल्स के इस क्लासिफिकेशन में एक घंटे लगेंगे, जो हम बाद भे डिसकस करेंगे, कि Warm season क्या होता है और Cool season क्या होते हैं, अगर आज समय मिला तो आज ही डिसकस कर लेंगे, तो इसका एक टॉपिक और उधर फ़लो का एक टॉपिक, यानि ये दो टॉपिक आपके डिसकसन करने लाइक है और काफी interesting है, एक बार मैं आपको बताना चाहता हूँ केवल मैं बात करना हूँ दोस्त आपसे ब्रांच के बारे में तो होटी कल्चर के जो ब्रांच आपने देखा दो ब्रांच हमने देखा एक तो पोमोलोजी फलो का अध्यन करेंगे और दूसरा ओलरी कल्चर जहां हम सबजीयों का अध्यन करने वाले हैं अब हम थर्ड नंबर आते हैं जिसका नाम क्या है फलोरी कल्चर और फलोरी कल्चर में जो अश्टडी आप करोगे किसका करोगे फूलों का अध्यन किसका करेंगे हम फूलों का अरे सर, फूल वाले तो बड़ा इजी होते हैं, इसको आसानी से कर सकते हैं, ना, सबसे अगर टफ माना जाए, होटी कल्चर का सबसे टफ ब्रांच है, तो वो कौन है, फ्लोरी कल्चर, जिसमें फूल है, वो सारे किसके अंटरगत आएंगे फ्लोरी कल्चर में, भागत सिंग बोल रहा है सर आपका वेलकम है है टेक क्लासेज में बिल्कुल सबका वेलकम है वेलकम बिल्कुल एक बार आप दोस्तों के साथ सेर कर दें मज़ा आने दो आज से क्लास सुरू होगे आवाज कम आ रही है सर आवाज फुड़ा बढ़ा दूं कम क्या यह तो complete आवाज है परफ पढ़ेंगे आपको बता दू एक पढ़ेंगे लूज फ्लावर किसके बारे में पढ़ोगे लूज फ्लावर और दूसरा हम पढ़ेंगे दोस्त कट फ्लावर के बारे में कट फ्लावर ऐसा फूल होता है जिसमें फूलों के साथ इसकी डंठल लगी रहे तो इसे हम बोलते है commercial flower Qble commercial flower क्या-kya है अब हम ब्रांच के बारे देखते हैं फलों के बारे देखा सब ज्चियों के बारे हम देखा अब हम देखते हैं फुलों में तो यह है गुलाब यद गुलाब पढ़ना है दूसरा हमें पढ़ना है इसका प्रवर्धन पूछता है कि किसे करते हैं तो इसका किसे करते हैं गॉर्म से यह बाद में अपन करेंगे और ये जो है न व्ले विलेस का ये जो भाग देख रहे हो इसे हम बोलते हैं पाइक किया वो इसको स्पाइक तो इसका अगर इन फ्लोरो सेल्स पूछ लिया जाए पुस्प करम पूछा जाए तो क्या बोलोगे इसको स्पाइक तो ध्यान रखना अभी तो हम केवल चर्चा कर रहे हैं भाई फूलों में कौन-कौन देखने वाले हैं तो ये बात करेंगे अगला है मेरे दोस्त कारनेशन जेट फेट में इसका भी कोशन आज चुका है देख लेना कारनेशन स्वरी कारनेशन तो ये ध्यान रखना ये है क्राइसिंथमम जिसे हम बोलते हैं गुल्दावदी क्या बोलते हैं गुल्दावदी अब ये आज कलना ये गुल्दावदी प और किंग पूछा जाए किंग तो ये जानते हो ये तो किंग है तो ये किंग है इसके बारे में बहुत अच्छे अपन डिस्कसन करेंगे फ्लोरी कल्चर पढ़ूंगा सबसे डिटेल ये ध्यान रखना जो बच्चे महाराष्ट्रा से फोन कर रहे हैं उत्तर प्रदेशते कर अब बताना आवाज आपके कैसे आ रहे हैं थोड़ा सा एक बार चेक कर लेना आप साउंड उसके बाद बताना किस तरह के आवाज आ अगला जो अपने सिलिवस में है इसे बोलते हैं मेरी गूल्ड यानि कि यह है गेंदा, दो तरह के हम गेंदा के बारे में बात करेंगे, एक तो है सर किलियर वाइस नहीं आ रहे हैं, इस पर अपना आज वर्क कर लेंगे, कल से आपको राहुल जी दिक्कत नहीं होंगे, आवाज का कोई समस्या नहीं होने वाला है, कल से complete, आपके पास sound जाएंगे, यह है मेरी गोल्ड, तो दो तरह के मेरी गोल्ड पढ़ोगे, एक का नाम है क्या, अफ्रिकन मेरी गोल्ड, क्या नाम है, अफ्रिकन, और दूसरा हम पढ़ने वाले हैं, फ्रेंच मेरी गोल्ड के बारे में, तो इसके discussion करेंगे, मेरी गोल्ड से प्रशन आता है, इसका प्रवर तर्मीनल कटिंग क्या होता है उपर वाले änge कर देना कट कर देना इसा हम कहते है टर्मीनल कटिंग सर ञब Kennes हाँ सर अभी ठीक है अब ठीक है न चले अब यह औरकीड्स यह एक होड़ा वाजकम कर देना तर आप लोग यह क्या है औरखिष्ट तो इस पर हम दिखकस करेंगे औरकीड्स अग्रा फ्रतीयक ज्यासमीन है जैसमीन यह जानतों कैसा फ्लावर है यह है लूज फ्लावर अगर भारत में सबसे जादा एरिया पूछा जाए maximum area in India maximum area किस flower का है loose flower की बात किया तो गों आएंगे jasmine अगर हम cut flower की बात करते हैं तो यह answer जाएगा दोस्त रोज याने कि गुलाब की हम बात करेंगे हाँ सर अब ठेक है आवाज बेलकुल सहीर है अगला है Anthurium तो जो JRF की तयारी करते हो नो भाई साहिब उसके लिए ये बड़ा important point है Anthurium ये प्रश्ण आते हैं जो बड़े level का exam की तयारी कर रहे हैं उनमें हम discuss करेंगे कि Anthurium क्या होते हैं Horticulture के तीन ब्रांच के बाद हमने फलों के बारे में देखा सबजियों के बारे में देखा Flower के बारे में देखा Flower detail में पढ़ेंगे Annual क्या होते हैं Strops क्या होते हैं Tree क्या होते हैं कहां क्या-क्या उपयोग होते हैं Roadside में कौन लगाते हैं Sad के परती love कौन करता है ज़ाड़ी नुमा कौन होते हैं ये सारे हम discussion आपके साथ खुल detail करने वाले हैं, आज हम केवल discuss कर रहे हैं horticulture के साखा के बारे में, अब हम बात करते हैं दोस्त मसाला के बारे में, कि मसाला में हम कौन-कौन पढ़ेंगे जैसे black paper है, इसे हम काली मिर्च के नाम से जानते हैं, काली मिर्च, अगर मसाला के राजा पूछा जाए आपको तो यही है भाईसा है किंग अगर पूछा जाए तो यह किंग है कौन ब्लैक पेपर टेलिग्राम को आप लोग जोईन कर लेना वहाँ पे यह सारे पीडियाप आपको भेज दिये जाएंगे यह कारडिमम है इसे हम बोलते हैं स्मॉल कारडिमम यानि यह है छोटी इलाइची कौन से इलाइची है छोटी इलाइची और इन्हें मसालो का राणी बनाया गया है राजा कौन है राजा है काली मिर्च और रानी कौन है ये है छोटी ऎलाइची यानि कि small cardamom ये ginger के बारे में आप जानते होगे इसका ये जो भाग है इसे हम बोलते हैं दोस्त Raijome क्या बोलते हो Raijome और ये जो modification है ये किसका modification है ये stem का modification है जानते हो राइजोम और बल्व में बेसिक जो अंतर होता है इसकी जो ग्रोथ होते हैं इसका ग्रोथ है वो कैसा है फारी जेंटल कैसा है फारी जेंटल ये पूछ लेगा आपको तो एकदम ऐसा ने की एकदम छोड़ देना है करके आना है फारी जेंटल हिंदी वाले बोलते ह और अपना भी तो ख्याल रखो, विल्कुल आपका ख्याल रख रहा हूं, इसे हम 36 बोलते हैं, लेकिन जो बल्व होते हैं वो वर्टिकल ग्रोथ करेगा, यानि उपर की ओर आएगा, उर्दवारधर जिसे कहते हैं, वैसा ग्रोथ करेगा, अगला चलते हैं, आपको एक डेमो क्लास के रूप में केबल मैं बता रहा हूं क्या, कि होटी कल्चर के साखा क्या है, अरे सर्थ, पढ़ाई नहीं सुरू कर रहे हो, पढ़ाई सुरू करने होटी कल्चर में 20 दिन लगेंगे अभी, आराम से देखते रहना, 35 क्लास तो पढ़ाऊंगा जेनरल होटी कल्चर, ध्यान रखना, ये टर्मरिक है, इसे क्या बोलते है, हल्दी, क्या बोलोगे इसे, हल्दी, इसमें जो हल, जो पीला रंग होता है, ये आपके एक्जाम में पूछा जाता है, किसके कारण, कुरकुमीन के कारण, किसके कारण, कुरकुमीन, इसका बोटनिकल नेम कुरकुमा लोंगा होता है यह सिना मॉन्म है आपने मसाला में देखा में अपयोग करते हैं तो कम से構 Cities आरे ह्षीन मौन यह नटमेग है बहुत बार इस की फैमली आते हैं मेटेसी फैमली जो आप अमरूद में पढ़ते होना और जामून में important वो मैं इसका है nut mood के बहुत बार पूछे जाते हैं कुछ और spices की बात करूं कुछ और Aboriginal की बात करते हैं कि मसाला में और क्या पढ़ना है डिटेल में गुरुजी अगर मैं बहुत अच्छा तयारी करना चाहता हूँ, तो आप क्लोब्स के अच्छा एक क्लोब के बारे मैं जानते होंगे, इसको आप image में देखो क्लोब, अच्छा सब इसका कौन सा भाग खाते हैं, इसका तो उता है खते हैं बढ़ क топ क्लीती तए आराम से एक मसाला यह कैपसिटम कैपसिक आपको पढ़ाऊंगा यह/. एक्षेल होते हैं जिसका लाल रंग रंग आप पढ़ते हो कैपजेन्धिन के कारण क्या कैपजेन्धिन के कारण AO में पूछा गया प्रश्न है, छोटे मोटे एक्जाम में तो बहुत आते हैं, इसकी तीखापन की बात करें, पंजैंची की अगर बात करें, तो क्या है कैपसे सीन के बारे में, किसके बारे में करेंगे kapiras één सीण देखो जब सीन आ जाए तो si si की आवाज आता है इस बार प्रशन आपने देखा होगा चाहे оmiya किया पूचता है लाइकोपीन, क्लोरोप्लास्ट है, लुकोप्लास्ट है, क्रोमोप्लास्ट है, किस प्लास्ट का उदाहरण है, किस प्लास्टिट का है, तो इस तरह के प्रस्णाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि जो कैरोटीन है, जिन्फोपील है, ये क्रोमोप्लास्ट का भाग है, कि इसे हिंग बोलते हैं, क्या बोलते हैं हिंग, तो ये भी discussion करेंगे अपन हिंग के बारे में, तो ये मसाला के बारे में बहुत अच्छे आपको जानकारी देने वादा हूं, अब हम पढ़ेंगे क्यूमीन के बारे में जानते होंगे, हनल के बारे में जानते हो, इसे soft बोलते ह तो इसका नाम है। हनल को क्या बोलते हैं आपको विसकस करेंगे। चले, आगे चलते हैं। अब हम आते हैं कोरियंडर के बारे में तो ये जो चार आपने देखा धनिया इनका इन्फ्लोरोसेंस पूछ लिया जाता है पुस्प क्रम अगर इस तरह के फूलों के क्रम है भाई साहे तो इसे बोलते हैं अंबल क्या बोलते हैं इसे अंबल चाहे आप बात करोगे जीरा की चाहे आप बात करोगे धनिया की चाहे आप बात करोगे सौफ की इन सबका इन्फ्लोरोसेंस चाहे आप बात करोगे गाजर का चाहे आप बात करोगे किसका बताओ इंपोर्टेंट और हैं अंबल गाजर का अजवाईन का अजवाईन का इन सबका इन्फ्लोरोसेंस क्या कहल आता है अंबल तो यह इतनी जानकारी हम प्राफ्ट करेंगे किस में मसाला में तो चार ब्रांच आपने देख लिया कौन-कौन देख लिया एक तो आपने देखा फुलों के बारे में सब्जियों के बारे में फूलों के बारे में और मसाला के बारे में इंपोर्टेंट कहानी शुरू करता हूं दोस्त आज सब को नमस्कार नमस्कार गरिराज कॉलेज में है कैसा चल रहा है भाई तेरा कॉलेज ठीक है भगा तभी घर से आया नहीं जल्दी जल्दी आजाओ आप लोग क्लास शुरू हो रहे हैं हरे राम सर आज तो जवाब ही नहीं दे रहे हैं क्या पूच तो जवाब तो देने के लिए बैठा हूं थोड़ा गोरा आ रहा होगा देखना गिरिराज नया पैनल लगा रहा हूं भाई तीन लाग रुप्य खर्च किया हूं गोरा आ रहा हूं देखना और कैमरे क्वालिटी क्वाइ variety थोड़ा रा हूगा हальной करे करते हैं अगला जो ब्रांच हम पढ़ने वाले हैं एरुमयित के बारे में और एरुमयिते कलांट के बारे का मतलब है अजयों सुगन्धित का मतलब जिसने खुस दो जिसमें एक जए सुवह इंगे व GBंड के तो उसको पी चीज पढ़ना है बीएसीयार वाले जो बच्चे होंगे ना उसको पता लग रहा होगा कि कॉलेज में क्या पढ़ते हो मजा जाएगा तेरे को ध्यान देना अब हम बात करते हैं दवाना यह देखो इसका इमेज देख लो कम से रोज जेरेनियम इसके बारे में पढ़ेंगे जैपनेज मिंट य॥े जैट इस अयर में पर मैं जहां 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 यहां मिंट के बारे में आपको पढ़एं जिसे पोदीना के नाम से जानते हो करना लेकिन जो फाइसाइब पूरी तयारी करें ऊसाभिनें spat पढ़ना है ने अरप्षाब करेंगे वाइल वियरिंग जो होते हैं जैसे लेमन ग्रास अब पाचुली के बारे में भी आपको जानकारी देंगे लेकिन हम केवल इमेज दिखा रहा हूं बीटेवर ग्रास एवो में आया हुआ प्रशनर जिसको खस के नाम से जानते हो क्या बोलते हैं खस इसका आया था प तूलसी के नाम से आप जानते हो क्या बोलते हो इसको तूलसी तूलसी 23 को घर में लगाना चाहिए ऑक्सीजन के बारे में इस पर हम चर्चा करेंगे यह जमाल गोटा है कम से कम इमेज तो देखा यह सब है एरोमेटिक प्लांट यानि कि सुगंधित पादफ है जिसके बार सूरत को तो अपने गुलाम बना रखा अरे भाए ऐसा ऐसा सर सुरी सर स्कीप क्लास पर बैटरी लोग कोई नहीं कांटिन्यू करो आस तो एक इंट्रडक्शन है बस तुम लोग को बुलाने के लिए चर्चा कर रहा हूँ हाँ घर के नीचे क्लास लगा दियो सर भगत बोला है सर घर के नीचे बिल्कुल घर के नीचे अब रात दिन आपकी क्लास चल सकते हैं यहां से अराम से अब यह बेले डोना है देखो बेला डोना का प्रशना हमेशा पूछे जाते हैं मेडिसीनल प्लांट में तो यह बेले सफेद मुसली जिसका राइजोम हम यूज करेंगे दूसरी सीलाजीत के नाम से हम जानते हैं तो यह क्या है सफेद मुसली संकरसर बाहर जाट बात करों यार आब आज आ रहे हैं अगला है लिक्वेर या मुलैठी यह इंपोटेंट है देखो यह मुलैठी का प्रश्ण है इस बार आया हुआ है सुपरवाईजर में किसमें आया हुआ है सुपर अरे सर तो यह तो कोई पढ़ाया ही ने होगा फिर भी सुपरवाईजर में आ गया यह अब आप देखना कि जो मैं केवल हेडिंग लिख रहा हूँ ना यहीं सुपरवाईजर में आया हुआ था कि यह किसका नाम है लिक्वेर आइस किसका नाम है आया हुआ था या नहीं कमेंट में जरी जल्दी से बता देना हो सकता मैं भूल ग बाद में इसमें देखेंगे latex और उसमें जो chemical होते हैं वो सारे नाम याद रखेंगे किस नाम से होगा मा, न, क, इसका छोड़ दो मा से morphine, न से nicotine और क से kodine ये सारे important chemical इसके latex में पाए जाते हैं और सबसे ज़्यादा जो मान होता है वो किसका होता है मानक यानि morphine का 9 से 14 परतिसत मान पाए जाते हैं ये है मेरे दोफ इसफ गोल, इसफ गोल का नाम आपने सुना होगा, ये हम चर्चा करेंगे कहां medicinal plant में, अब हम बात करते हैं कुछ medicinal plant और देख लेते हैं जैसे aloe vera aloe vera रामदे बाबा ने इतने सारे क्रीम कॉस्मेटिक बना दिये, इसमें mucilage एक chemical होता है जिससे क्रीम कॉस्मेटिक में हम बहुत उप्योग करते हैं तो ये aloe vera और ये है नीम जिसे एज़ा डिरेक्टीन ये बार बार प्रस्न पूछता है निम बो लीन ये किस से बनते हैं नीम से तो इसमें हम डिसकस करेंगे अगला है जो दोस्त जिसे हम बोलते है धत्रा, इंपोटेंट है गाउं में हम लोग देखते हैं इसको धत्रा को और ये है गुगल नया आपके सिलेवस में जोड दिया गया कि गुगल के बारे में भी पढ़ें और बहुत इंपोटेंट मेडिसीनल प्लांट है गुगल जि जियों के अध्यान करेंगे दोस्त, खलोरी कल्चर, फूलो का अध्यान करेंगे, स्पाइसे के बारे में पढ़ा, कुछ मसाला के बारे में पढ़ा, उसके बाद सुगंधित पादप यानि एरोमेटिक प्लांट के बारे में डिस्कस किया, मेडिसीनल प्लांट के बारे में सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करें, अब बात कर रहे किस का? क्समिर्न को एक सब्सक्राहीं है। एक सब्सक्राही है, पोच्ट हर्वेस्ट मैनेजमेंट यह M का मतलब क्या है बताओ M का मतलब है management अर्शार दोनों में अंदर क्या है बताओ तो पहले तो management जैसे एक एगरी कल्चर की सार मैंने आपको सब को दिया कोई लड़का है छे महीना में सार को रद बरद कर दिया थार चीर की अलग कर दिया और किसी का बुक छे महीना तक है एकदम ठका ठक लगे हुए तो उसकी management क्या है रखने की अच्छी है अगर management बहतर है management क्या है बहतर है तो उस बुक का self life अरे सहर एक नया सब्द लाए हो ये post harvest में आपको बारबार सुनना पड़ेगा मजबूरी है हमारे बोलना self life, swag की आयू क्या होगे जादा होगे जैसे किसी लड़का ने बुक बहुत अच्छे से रखा तो उसका दो साल तक वो बुक चलेंगे किसी ने दो महीना म सुपरवाईजर का एकजाम हुआ फट फुटा गया तो उसकी self life क्या है तो ये हजार गुतिय की सर्ट है भी एक दो दिन इसकी management अच्छे से करूँगा एकदम पोत पात के रखूँगा पर तीन चार धुलाई के बाद जैसे तो इसे फेट के रखूँगा management खराब हो गये तो इसकी self life क्या हो जाएंगे कम हो जाएंगे अब हम बात करते हैं तक्नीक क्या होते हैं पहले के गुरु जी क्या थे तक्नीक का मतलब पहले बोर्ड पे पढ़ाते थे तो वो एक अलग तक्नीक था आज हम क्या हैं पैनल पे पढ़ा रहे हैं light लगाय हुए भाई camera लगा हुआ है तो कोई चीज को पूराने वाले दिखाना है ऐसे तुरत दिखा दिया लेकिन पहले के गुरु जी दिखाने में और समर्थ है क्योंकि बोर्ड से ऐसे मिटा दिये तो दिखाएंगे नहीं तो टेक्नलोजी के तो बहुत फाइदे होते हैं जहां आप यंत्र का उप्योग करते हो जैसे जूस निकालना है तो जूस निकालना है तो कोई ने कोई हमें मसीन लगाना पड़ेगा अब आलू के छिलके निकालना है, तो भाई कोई ने कोई हमें वहाँ पर मसीन लगाना पड़ेगा, टेकनोलोजी उप्योग करेंगे, ताकि हमारी समय क्या हो सके, बच सके, तो ये टेकनोलोजी के हम बात करेंगे, लेकिन पोस्ट हर्वेस्ट का मेन एम क्या होता है, देखो, पोस्ट हर्वेस्ट, यहां तक ही समझना है, पोस्ट का मतलब होता है बाद, पोस्ट का मतलब क्या होता है, तुडाई, यानि तुडाई के बाद परिभासा बना दो, तुडाई के बाद, अब आपको क्या करना है, तुडाई के बाद या तो मैनेजमेंट कर दो, और या त तो इसमें कोई न कोई टेकनोलोजी उप्योग करो, भाई दो ही चीज तो कर सकते हैं, अरे सर तो कर क्यों रहे हैं, कर इसलिए रहे हैं, जब ये दोनों चीज आप करोगे, तो इसके ना सेल्फ लाइफ, में चीज क्या है, सेल्फ लाइफ, ये बढ़ जाएगा, स्वैंड की आयू, जो आम पांच दिन में खराब हो रहे थे, उसको माजा बना दिया, तो एकदम कैटरीना कैब बला परचार देखा होगे, ऐसे टप समाजा गिरते हैं, तो उसकी लाइफ क्या होगे, माजा का ज्यादा हो गया, छे महीना साल भर तक अपना आचार बना दिया, तो उस एकदम एक लाइन की कहानी है, पोश्ट हार्वेश्ट क्या है, कि पोश्ट हार्वेश्ट का मतलब क्या होता है, रूप को बदल देना, रूप को क्या कर देना है मेरे दोस्त, बदल देना, रूप को बदल देने से क्या होगा, रूप को बदल देने से इसकी सेल्फ बढ़ जाएंगे, अरे सर एक बार और समझाओ, नहीं समझ में आया, जैसे एक उदाहरन से अपन समझते हैं, ज्यादा बेहतर समझ पाओगे, यह एक आलू है, यह क्या है आलू, अब इस आलू का कर दिये आपने क्या हार्वेस्टिंग, हार्वेस्टिंग का मतलब होता है त चिप्स, क्या बना दिया, जैसे हैं चिप्स बना दोगे, तो इसके सैल्फ लाइफ Siis के इनक्रीज हो जाएंगे, क्या हो जाएगा, इनक्रीज, सब मिलाके क्या है, साउंड बहुत कम आ रहे हैं, सर, वो साउंड लो है, आज साउंड का कुछ करता हूं, मैं अब भी क्या क कर देना है बढ़ा देना है तो आज साउंड अपन सही करके कल मिलता हूं मैं आपके साथ जैसे यह देखो यह सारे लिखे हुए है जेली अमरूत से बनते हैं अब इसका इमेज हम कुछ दिखाना चाहता हूं बाकी तो आपको बाद में बताऊंगा कि यह होता क्या है कि इसका कैसे रूप बदल दिया जैसे गाजर है क्या है गाजर अब यह गाजर का रूप जब बनाओगे बदल दिया जैसे यह गाजर है कैरट है इसका रूप बदल दिया तो क्या बन गया कांजी डाइरेक्ट प्रस्न पूछता है कि कांजी किस से बनते हैं बलैक कैरट से क्या बन बॉढिका रहे तो देखे हो निए पलंए यह क्या है गोडिका तो यह ध्यान रखना भूडिका आगला मॉलासस यह जानते होगे मॉलासस एश स्व गला 1.8 क्यों और निकार करते हों एक रूर्र के रम के दाल है डंध Awakませ से इसका रूप का अगर माल्ट विनेगर इंप्रोटेंट है ओगर हम बात करें ये ज्ञारेफ में पूछा गयात प्रूंज किसे बनते हैं प्लम को हिंदी में क्या बोलते हो आलू बुखारा क्या बोलते हैं अलू बुखारा गुलकंध किसे बनता है गुलाब से बनता है one is to one का इसमें रेशियो होते है किसका पेटल और सुगर का रेशियो कितना होता है एक अनुपात एक सवकर्ट की बात करेंगे तो यह कैबेच से बनता है दोस्त यह रूसेरी यह आया हुआ प्रस्म किसे बनते हैं पंकिन से इन सब में हमने क्या किया इसके रूप क क्या कर दिया है बदल दिया है तो यह इंपोटेंट है यह चुहारा आप लोग जानते नहीं होगे तो मैंने बात कर दिया यह चुहारा और यह आपके चुहारा है जो किससे बनते हैं खजूर से बनते हैं और बेर का एक वेराइटी है जिसका नाम उम्रान होता है जिससे भ फलो से कहां बात करेंगे फलो से आज हमने केवल कंपलीट किया देखो इसकी ब्रांच जिसके लाश्ट में अगर कल्चर लगा रहे हैं यहां से कुछ पॉइंट अपने को सीखने को साइद मिल सकते हैं तो वो कौन सी भासा से लिया जाता है बताओ भूल लिया गया है लैटी है जैसे जिसके लाश्ट में कल्चर है अगर कल्चर है तो लैटीन भासा है होटी कल्चर है तो लैटीन भासा है सित्री कल्चर पूछा गया है सित्रस का कल्चर यानि सित्रस की खेती क्या कहलाता है सित्री कल्चर अब सित्रस के अंदर बहुत सारे आप नाम लिख सकते हैं अरे सर मैं तो केवल एक दो जानता हूँ ना मेंडरीन क्या नाम है मेंडरीन आज एक जेनरल इंटोड़क्शन है तो आप जी जेनरल तरीके से इसको पढ़ो मज़ेदार तरीके से दूसरा हम पढ़ेंगे स्वीट ओरेंज के बारे में किसके बारे में पढ़ते हैं स्वीट औरेंज के बारें बाद में डिटेल लिखूंगा तीसरा हम पढ़ेंगे एसीड लाइम के बारे में ये चार तीन तो आपने सिलेवस में है एसीड लाइम के बारे में तीसरा चौठा हम पढ़ते हैं लेमन के बारे में लेमन के बारे में उसके बाद हम पढ़ते हैं एक लाइ आप देखते जाओ, पूमेलो, सबसे बड़ा है, क्या नाम है, पूमेलो, अगला है सर, हिंदी मीडियों में डबल एओ का कोर्स है, क्या बिल्कुल है, आप अराम से ले सकते हो, सारे कोर्स हिंदी इंगलिस दोनों में बना दिया हूँ, अभी आपके एग्रोणोमी जो दिने सांदार रिस्पोंस आ रहा है, उनका बहुत ही खतरनाक रिस्पोंस है, आप ले सकते हो, सार, होटी कल्चर जेहरफ का कोर्स लॉंच कर दो, में अंदर मिना जी, आप तो कोई भी कोर्स हमारे ले लो, एटू जेट पे ओफर चल रहा है अभी, एटू जेट केवल 699 रुप अगला हम बात करते हैं, रंगपूर लाइन के बारे में, अगला हम बात करेंगे करना खटा के बारे में, अगला हम बात करेंगे ट्राइफ फॉलियेट औरेंज के बारे में, अगला हम बात करेंगे फ्लाइंग ड्रैगन के नाव, केबल नाम सुना रहा हूं, कुछ हैसन है कि अभी पढ़ना है, नाम सुनो, मजे लो, नाम सुनो, सिट्री, वीती कल्चर जेट में पूछा गया है, अंगूर की खेती क्या कहलाएगा, वीती कल्चर, तो कल्चर कल्चर वाले एक बार बात कर देता हूँ, आप से कुछ नया मिल जाएग सायद आपको, अगला, और आर् अर्बोरी कल्चर, यानि हर्फ और स्रफ की खेती को हम क्या बोलते हैं, आर्बोरी कल्चर, थैंक्स पोर स्टार्टिंग सर, उमेश कुमार, क्लास अगेन, बिल्कुल आपके डेली क्लास लगते रहेंगे सर, सुपरवाइजर में, 71 कोश्चन सही है, 71 केटेगरी क्या है, आ एक इने नाम सुना था, बिल्कुल, उलिब वाइल किसके, जैतून के तेल को क्या कहते हैं, उलिब, यह इब कल्चर यह पूछा गया है ध्यान रखना ओलिव तय यह ध्यान रखना जेटूं अग्राइव ओली अगरा है सेरी कल्चर तो रवी कल्चर Important औलिव वाइज जैतून का थेल यह सीरी का मतलब आप जानते होंगे रेसम इंपोर्टेंट है अगला एपि कलचर इंपोर्टेंट है लाइटिन भाषा से मधुमख्षी की पालन किया मोरी कलचर सातूत की खेती को गाते है लाग के खेत लाग के खीट पाले जाते हैं किस फ्र केचुवा का पालन बर्मी PC कल्चर एक एस हटा देना है एकवा कल्चर मचलियों की खेती क्या कहलाता है PC कल्चर अब हम बात करते हैं एग्रोस्ट्रोजिक इसके कहते हैं धासो काध्यन और सियोलोजी इंपोटेंट स्टार लगाना इस पे सियोलोजी चाई की खेती क्या कहलाता है सियोलोजी सेरियोलोजी किसे कहते हैं फसल चकर जो होते हैं क्रॉप रोटेशन जिसे आप बोलते हो क्रॉप रोटेशन का स्टड़ी करना क्या कहलाता है सीरियोलोजी के अंतरगत आते हैं दोस्तो आज जो हम बात करने वाले हैं वो है Part 2 और काफी important topic है Part 2 और ये आपको आज समझ में भी आएगा कि Part 2 का क्या महत्तु है हमने कल बात किया था branch के बारे में किसके बारे में बात किया था ? horticulture ब्रांच के बारे में और आज जो हम बात करने वाले हैं classification of fruit अगर इसको आपने बेहतर ढंग से पढ़ा classification of fruit का तो 500-600 प्रशन आप आराम से खलो में हम कर सकते हैं तो आज की कहानी शुरू करें, सब को गुद इबनिंग, गुद इबनिंग, सब जल्दी-जल्दी से एक बार जुड जाएं, अराम से, पड़ा-पड, दो मिनट पोड़ा सा लेठ हो जाएं, वीर वंजारा सबको गुड़िवनिंग दश्रत दर्शन सोनी नमस्कार नमस्कार सबको अंसवर्मा गुड़िवनिंग यह लगाते ना सकते चले तो आज पार्ट टू में अपना शुरू करेंगे मिस मनु चोधरी हेलो हेलो नमस्कार सबको फर्स्ट स्लाइड देखते हैं कि क्या है इसमें क्लाशिफिकेशन और फ्रूट्स में मैंने आपको कल बताया था कि यह जो इंडिया की मैठ है ना यह बहुत इंपोर्टेंट है इस पर अपन डिसकस करते हैं आज अच्छे से कि क्या इसका इंपोर्टेंट है अब हम बात करते हैं इस भारत के मैठ का तो मैंने कल आपको बताया था कि उपर वाले जो छेतर हैं ये वाले छेतर इसे अब हम यूज करेंगे किसके नाम से टेंपरेट के नाम से क्या यूज करोगे इसके टेंपरेट फ्रूट इसे हम बोलेंगे टेंपरेट और हिंदी वाले बोलते हैं इसको सीतोषन फल कौन सा फल बोलोगे सितोस्न फल क्यों बोलते हैं क्योंकि सालों भर अगर देखा जाए तो यहां तापमान क्या रहेंगे कम रहेंगे और ये सारे फलो के लिए temperature क्या चाहिए कम चाहिए 14 degree top मान चाहिए 16 degree top मान चाहिए वो हम बात करेंगे अगर हम भारत को ये beach वाले भाग की हम बात करते हैं तो आपको पता होगा सबसे ज़्यादा वारिस वर्सा अगर बात करें rainfall ये इस area में होगा इस area में सबसे ज़्यादा वारिस और ये वाले जो छेतर है यहाँ पे सबसे कम बर्सा अब यहाँ है अपना राजस्थान ये क्या है राजस्थान important और उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं ये UP तो अब तीश्रा प्रस्ण ये उत्तर प्रदेश और राजस्थान की जो फल है जेनरली याद करने के लिए बड़ा मजाएगा उत्तर प्रदेश और राजस्थान के जो फल है इसे हम किस climate के अंदर रखेंगे तो इसको हम रख रहे हैं दोस्त अभी सब्ट्रोपिकल के अंदर कहां सब्ट्रोपिकल जिसे हम बोलते हैं समसितोष इसके अंतरगत हम रखेंगेップ, ये दो--तीन बार आपको आएंगे अब नीचे जो राजस्थान है इसे हम रखेंगे इसी का एक भाग बना दिया एरिड के अंतरगत Arid fruit बोले तो वहाँ जहाँ गर्मी जादा होगे तापमान जादा होगे तो उसे हम किसके अंतरगत रखेंगे Arid अभी आपको केबल में अलग करने का तरीका बता रहा हूँ भारत के नीची बाले भाग दक्षनी भारत की बात करें तो यहां हम बात करेंगे ट्रॉपिकल फ्रूट्स के बारे में किसके बारे में ट्रॉपिकल फ्रूट्स और ट्रॉपिकल फ्रूट्स को हिंदी में बोलते हैं उश्न फल कौन सा फल की बात करेंगे उसन फल तो ये उसन फल तो तीन तरह के फल आपको मैंने बता दिया सब जल्दी जल्दी से एक वार जुड़ जाएं नमस्कार नमस्कार सबको उपर वाले टेंपरेट फ्रूट हो गया बीच वाले को हम सब ट्रॉपिकल कहेंगे और यहां वाले क्या कहलाया उसन यहां सालों भर तापमान क्या चाहिए सेम अब सबसे जादा गर्मी किस में लगेंगे भारत की अगर बात करूँ तो सबसे जादा गर्मी यहां पे देखने को मिलेगा यानि सब ट्रोपिकल जो फ्रूट होंगे वहाँ पे टेंपरेचर क्या रखना पड़ेगा आपको जादा थोड़ी सी क्या रहेंगे जादा तो ये टेंपरेट अब टेंपरेट फ्रूट के उदाहरन आपको याद होना चाहिए एक्जाम में पूछ लेगा निमलिखित में से कौन टेंपरेट फ्रूट है अगर इस्तरह के प्रस्ना आगे कि कौन इन में यहाँ बना देता हूँ ये आपके ट्रोपिकल फ्रूट की बात किया ट्रोपिकल बीच में हमने रख लिया किसका सब ट्रोपिकल की बात किया सब ट् तीसरा मैंने बना दिया था यहां क्या temperate तो यह दियान रखोगे यह होगे आपके temperate fruit तो ट्रोपिकल का उदाहरण पूछ लेगा आपसे एक्जामपल पूछ लेगा कि बताओ भई निमलिखित में से एक एक्जामपल लेगते चलते हैं कि सेब किस में आता है सपोर्ज डेट एसा प्रशन दे दिया कि सेब का climate क्या है ट्रोपिकल में है सब ट्रोपिकल में है temperate में है तो सेब है किसमें यह हैu temperate में तो यह कैसे पता करोगे मांन लिज़ाए एक्जाम में आ गया चीकू किस climate का है यानि इसको हम बोलते हैं सपोर्टा ये प्रशन बार वार पूछते इसलिए मैंने लिया सपोर्टा पूछ लिया कि ट्रोपिकल है सब ट्रोपिकल है टेंपरेट है तो यह आपको याद करना पड़ेगा और याद करना बड़ा मुस्किल होते हैं और जब तक मैं जिवित हूं तुझे याद करने नहीं दूंगा यह प्रोमिस किया हूं अब खुस होंगे तो आपके लिए लेकर आ जाएंगे क्या केला क्या लेकर आ जाएंगे केला अभी जेट में प्रश्न में पूछा है कि सबसे इनरजीटिक वाले फ़ल कों कौन होते हैं हाई केलोरी ठिक वैल्यू किसमे होता है तो केला यह केला है दूसरा बहुत खुस होंगे तो आपके लिए पपाया लेकर आजेंगे पपीता लेकर आगे और आ सकते हैं तो भाई मौसम में आम लेकर आ सकते हैं अगर हम बात करें तो अगला है अमरूद लेकर आ सकते हैं अमरूद की बात करें तीसरा चोठा बात करते हैं चीकू की बात करें और हम अग नेक्स्ट बात करते हैं सीता फल रोड पे मिलते रहते हैं सीता फल ले लो सीता फल ले लो 20 रुपे 20 रुपे तो ये जो फल है बाकी और मैं एक दो उदाहरन आपको लिख सकता हूँ जैसे jack fruit, cutthol की बात करे तो ये cutthol, तो ये फल जो होते हैं न दोस्त कैसा लगेंगे मीठा लगते हैं मीठा लगेंगे और दूसरा ये होता है सस्ता तो ऐसे भल जो generally पापा उठा कर लाते हैं कैसा है मीठा और सस्ता उसे हम रखेंगे कहा है ट्रोपिकल के अंतरगत कहां रखोगे ट्रोपिकल अब हम बात करते हैं सब ट्रोपिकल सबसे पहले आप identify कर लो कि कौन ट्रोपिकल है और कौन क्या है सब ट्रोपिकल देखो कुनाल रहा है टेंपरेल जो मागा होते हैं यहां सब ट्रोपिकल में ये फल राजस्थान में होते हैं बहुत अच्छा और उतरप्रदेश साथज पया सब्राही थे थान ऊची ये कम चाहिए क्या चाहिए कम और यहा टेंपरें फ़ल जो होते हैं यह क्या होते हैं महगा होते हैं यानि कैसा होगा ये कोशतली होंगे इसे कभी कभी हम देखते हैं, खाते नहीं है, जिसे सेव की बात करें, तो आप देखते हो, दरसन करते हैं, अरे सेव जा रहा है, सेव जा रहा है, नासपाती की बात करें, ये फ्ल, ये नासपाती, अगर मैं बोलू, पीयर जिसे बोलते हो, पीच की, आडू की बात करें, पी होते हैं costly होते हैं इसे हम खाते नहीं है देखते हैं दर्सन करते हैं तो यह एक छोटा सा आपको classification याद करने से बहुत सारे प्रस्ण सर वाइस कम आ रहे हैं विपूल वेद आज भी वाइस कम आ रहे हैं ऐसा नहीं करो देखते हैं कि क्या क्या पॉइंट यहां पे जैसे आपने बात किया tropical का एक बार मिला लेते तो यह mango जिसे हम क्या बोलते हैं तो यह किस में आ जाएक ट्रोपीकल में केला किस में आ बेइस आगे ट्रोपिकल में आपको इमेज भी पपाया पपिता किसमे आगया ट्रोपिकल यह प्रशन पूंछ द्यान रखना ये pineapple है अननास ये भी प्रस्ण पूछेंगे ये है tropical तो आपको एक ध्यान रखना है किस पे pineapple आमरूद जानते हो ये उसन का है सपोर्टा जिसे हम चीकू कहते हैं ये बार बार एक्जाम में आते हैं चीकू तो ये भी क्या है ट्रोपिकल का उदाहरण है कश्टर्ड एपल की बात करें हम जिसे हम सीता फल के नाम से जानते हैं किसके सीता फल तो ये भी क्या है उसन का है दूसरा jackfruit की बात करे jackfruit, cutthal, आपने देखा नहीं होगा अभी मैं image में इसको दिखाऊंगा कि cutthal कैसे होते है अगला, केरमगोला की बात करे पर्शिमोन की बात करे कोकोनट की बात करे काजू की बात करे ये सब सारे कहा है? उष्ण, ये सब सब क्या है? उष्ण, तो ये धियान दखना ये सथारे ट्रॉपिकल का है तो यहां के फल मीठे होते हैं क्या होते हैं? मीठे होते हैं और एक दो plantation को छोड़ दो, जैसे कोकोनट काजू ये plantation में आते हैं, इसको छोड़ दो और क्या होता है सस्ता होते हैं आराम से इसको आप खरिद सकते हूं मीठा होता है तो exam में पूछ ले आम किस climate का है ट्रोपिकल बनाना ट्रोपिकल पपाया ट्रोपिकल पाइनेपल आपको अश्टार लगा दिया आम रूद के बारे में पूछते हैं सपोटा जानतों सबसे important च सबसे पहले होनी चाहिए यार यह ट्रोकिकल है यह सब ट्रोकिकल यह बहुत इंपॉड़ेंट चीज है इसलिए मैं आज इस पर ज़्यादा डिस्कस कर रहा ह semana कि यह ट्रॉपिकल सब टॉपिकब अब बच्चा क्या है आम को देख चुका है यह में कहला तो ये भी आपने देखा ये कटहल है कटहल जो होते हैं इसका फल परकार पूछेगा तो ये है multiple fruit का उदाहरन किसका है ये multiple fruit का उदाहरन अगर पूछा जाए तब वो कौन है कटहल प्रस्ण जो जो बनते हैं वो मैं लिखता जाओंगा multiple fruit के दो भाग बनेंगे यानि एक को कहते हैं सोरोसिस और दूसरे को हम बोलते हैं साइको नस क्या बोलते हैं साइको नस तो हमने आपको ट्रिक बताया था जिसको बाहर से छूने पे कैसा लगे बताओ रफ यानि खुरदरा लगे कैसा लगे खुरदरा लगे इसे हम बोलते है सोरोसिस क्या बोलते हो इसको सोरोसिस तो कटहल में बहुत सारे फ्ल है दिख रहा होगा आपको तो ये किसका उदारन है फ्रूट टाइप क्या है मल्टीपल फ्रूट्स का मल्टीपल फ्रूट में क्या है सोरोसिस तो कौन कौन आते हैं एक तो जैक फ्रूट आते हैं भैसा है दूसरा कौन आता है पाई नेपल भी किसके अंतरगात आते हैं सोरोसिस के अंतरगात और तीसरा आता है दोस्त मलवरी जिसे हम बोलते हैं सहतूत क्या बोलते हैं सहतूत तो ये तीनों के फल परकार हैं सोरोसिस एकजाम में multiple fruits आया तो क्या टिक करोगे multiple fruits तो ये आपने देख सर कटहल से और क्या प्रशना सकते हैं कटहल का देखो जो फल लगते हैं वो तना पे लग जाता है यह तना है तना पे ही फल लग जाएगा तो इसे हम कहते हैं इसका बियरिंग हैविट पूछेगा आप से कि बताओ इसका बियरिंग हैविट क्या है बियरिंग हैविट का तरह से ये फ्लों का bearing करता है ये plant कैसा होते हैं तो ये आप बोलोगे cauliflorus कैसा है खाली फ्लोरस किसे कहते हैं वे फ्ल जो कहा लग जाते हैं तना पे ही लग जाए तना पे लग जाए उसे हम क्या बोलते है तो इम्पोटेंट है caulifluorous इसका bearing habit कैसा है कॉली फ्लूरस अब दूसरी एक important character है कि कठहल का nature पाया जाता है भीभी पेरी अरे सर ये भीभी पेरी नाम तो हमने जन्तु हों में सुना भीभी पेरी जो बच्चा पैदा करते हैं ओभी पेरस जो बच्चा पैदा करता है उसको हम बोलते हैं भीभी पेरस और जो अंदा दे हैं उसको ओभी पेरस बोलते हैं अब यहाँ आ रहा है भीभी पेरस यानि एसर सीड जो अगर फल में है तो भी यहां से ना इसका अंकूरन हो जाएगा जर्मिने इसना हो जाएगा इस सीड का जर्मिने इसन फल के अंदर ही हो जाएंगे उसे हम बोलते हैं भी भी पेरी क्या बोलते हैं इसकी character क्या है भी भी पेरस तो यह important सबसे बड़ा फल पुछा जाए तो भी answer क्या जाते हैं दोस्त कटहल तो कटहल के लिए इतना ही important है आप इतना ही धियान रखना ज्यादा इस पे चर्चा नहीं करेंगे कुछ फलों के बारे में और मैं आपको दिखाता हूँ जेट का भी प्लीज बता दो क्या है करनी गोश्वामी जी रिदी सिद्धी अब आते हैं ये क्या है केरम बोला इसको star fruits से नाम से जानते हैं ये कैसा फल है star fruit किस फल को star fruit बोलते हैं तो वो हो गया केरम बोला देखो star लगाते हैं अपना इस से star लगाते हैं तो ये है केरम बोला ये है पर्शिमान ये क्या है पर्शिमान माइना फ्रोट में पढ़ोगे जब आप बड़े हो जाओगे ना तब इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे ये है काजू काजू देखो इस तरह से अभी काजू कैसा है काला काला ये काजू है कै इसा दिखने लगेगा वाइट आप यह वाइट और इसमें कुछ फ्लेवर एड कर देते हैं जिससे सुगंद आने लगता है इस किरिया को हम बोलते हैं क्या रोस्टिंग तो आपसे एक्जाम में पूछेगा रोस्टिंग किसमें करते हैं तो रोस्टिंग करते हैं काजू में अब ये है सपोर्टा जिसका नाम है चीकू ये क्या है मेरे दोस्ट चीकू अब ये चीकू का important जैसे पूछेगा cricket ball किसकी important variety है तो cricket ball किसका है सपोर्टा का है important और इसका एक root stock है जिसका नाम लिग देता हूँ खिरनी क्या नाम है इसका खिर्णी या इसको रियान के नाम से भी जानते हैं इसका important root stock जिसको मूल बरंत बोलते हो ये क्या है रियान या इसको बोलते हैं खिर्णी ये दो important प्रश्ण इसके बनते हैं किर्केट बर्ifa और क्या मोला रियान या खिर्णी टो ये बहुत है अपने लिए है किया अब ही आपने क्या देखा ट्रॉपिकल फूर्स क्या होते हैं ट्रॉपिकल फूट्स कहां भारत के नीचे वाले में समान तापमान इसके लिए होंगे अभी बहुत अच्छा है इसका तो यह आपको कॉंसेट बड़ा ध्यान से याद करना होगा चले आगे बढ़ें गुड़ इवनिंग गुड़ इमिनिंग सबको अब हम बात करते हैं दूसरी कॉंसेट जिसका नाम क्या है सब ट्रॉपिकल तो सब ट्रॉपिकल जो फ्रूट्स है वो मैंने बोला राजस्थान में मिल जाएंगे आपको जैसे बेर तो बेर कहां मिल जाएगा आपको राजस्थान इंपोर्टेंट और जो राजस्थान के फल होते हैं वो सेलाइन टोलरेंस होंगे ये क्या होते हैं सेलाइन टोलरेंस अरे सर सेलाइन टोलरेंस समझाओ तो क्या होता है सेलाइन टोलरेंस इसका मतलब लवन के प्रती ये क्या होगा भाई साहेव सहन सील लवन के प्रती ये क्या होते हैं सहन सील देखो लवन वही बिक्सित होगा जहां पर दो कंडीशन होगे क्या दो कंडीशन होगा एक तो टेंपरेचर वहां उस एरिया का ज्यादा होना चाहिए और रेन फॉल ज जादा हो और rainfall कम हो तो वहां की मिट्टी होती है सेलाइन या लवनिये अगर कोई क्रॉप है जो पानी की मांग कम कर रहा है कि नहीं नहीं मुझे नहीं पानी चाहिए सिचाई नहीं चाहिए तो वो लवन के परती सहन सील होगा तो याद करने बड़ा अच्छा अभी देखना है जो सूखा में होगा वह सेलाइन के परति क्या होंगे रसिस्टेंट होंगे अब मैं एक एक करके आप से बात करता हूं हाँ प्रिति सिंग गोल रहें क्लास को जादा से जादा सेयर करें गरिराज जी काम आएगा गरिराज बैंक का एकजाम दोगे कभी देखो यह बेर दूसरा क्या है बेल, तीसरा है फालसा, चवठा क्या है जामून, अगला क्या है करोंदा, अगला क्या है आमला, सर बेर राजस्थान में होते हैं, हाँ बिल्कुल, बेल पत्र बिल्कुल राजस्थान में होते हैं, फालसा राजस्थान में, जामून राजस्थान में, करोंद आवला रजस्थान में सीट्रत रजस्थान में खजूर रजस्थान में आनार रजस्थान में यानि यह सब सारे क्या होते और इनकी पीछ ना सेबन.5 से ज्यादा होगा मैंने आपको कॉंसेट बताया था पीएज के लिए बहुत खतरना concept दिया हूँ कि pH इस पर बहुत काम करेंगे अगर कोई फसल पानी की मांग क्या करता है ज्यादा बहुत पानी चाहिए इसको दन अदन पानी चाहिए तो इसका pH होगा कम ये बड़ा अच्छा concept ट्रेंडिंग में चल रहे हैं अभी भाई साहिब और अगर कोई फसल पा से पढ़ाओंगा पानी तूट जाएगा hydrogen ion की concentration बढ़ जाएंगे एच प्लस की concentration बढ़ेगा तो उसकी pH क्या होगे कम होगे अमलियता क्या होगा ज्यादा होगा जिस छेतर में पानी ज्यादा पढ़ रहे हैं दन बारिस हो रहा है वहां की मिटी अमलिये होगी जो पानी ज् इस मिटी में वहां की मिटी अमलिये और सुखे मिटी की pH आट से ज्यादा होगे यह concept से आपको बहुत काम आने वाला है तो एकदम important है मचा डालोगे इससे जैसे ज्वार की पूछ लिए तो pH ज्यादा होगा बाजरा के pH ज्यादा होगा मक्का के pH ज्यादा होगा रागी की पीच ज्यादा होगे अनार की pH ज्यादा होगा आमला का पीच ज्यादा होगा खजूर का पीच ज्यादा होगा बेर का पीच ज्यादा होगा इन सब फालसा का पीच ज्यादा होगा करोंदा का पीच ज्यादा होगा बभूल की पीच ज्यादा होगे नीम की पीच ज्यादा ह इन सबकों आराम से आप सुखे प्रदेश में लगाओ कोई दिक्कत नहीं है तो यह कॉंसेट आपको काम आएंगे अंजीर की बात करते हैं एवोकाडो की बात करते हैं लीची की बात करें ग्रेप्स की बात करें लोकाट की बात करें जो बड़े एकजाम देने वाले भाई सा अब इसमें 4-5 फल ऐसे हैं जिसको आपने दर्शन कम किया होगा तो ये दर्शन आज मैं आपको करवाता हूँ इनकी दर्शन देखे क्या क्या है जरा ये है एवोकाडो और एवोकाडो का कोई भी लड़का कमेंट करके बता दो कि इसका फ्रूट टाइप क्या है बताओ जल् ये बार बार पूचते हैं चब्स प्रतीस सत फैट होता है फलों में अगर वसा पूछा जाए तो सुखे फल में जादा होते हैं जैसे अखरोड की बात करो बादाम की बात करें काजू की बात करें तो इसमें क्या होता है वसा जादा होंगे लेकिन वे फल जिसका गुदा खाते हो अरे सर फिर आगे यो दो कौन से एक तो ऐसा फल है जो सुखा सुखा है और एक फल ऐसा होता है जिसके गुदा खाते हैं आम गुदा खाते हो पपीता गुदा खाते हैं ल हिंग फ़निकी गुदा नहीं कहते हैं तो यह Film यह क्राब रॉट से कहलाओं इसको पड़ते जाओ साइकोनस का मतलब ऐसा फल जिसको अगर आप अंदर देखोगे न तो इस तरह से रुई रुई जैसा रोये जैसा जैसे आपने गाउं में देखा होगा पीपल का फल और देखा होगा बरगद का फल और देखा होगा पीपल बरगद अंजीर होगे और एक और बताता हूं महुआ इन सब का देशी सराब बनते हैं इसे महुआ इन सब का फल ऐसा ही देखने को मिलता होगा अंदर रूई-रूई के जैसा और इसके फल परकार क्या है साइको नस क्या है इंपोर्टेंट साइको नस तो ये फिग का फल परकार हो गया साइको नस फ केवन दरजन कर रहा ईवोकाडो ऐसा होता है अंजीर ऐसे होते है कटहल ऐसा होता है परसिमोन ऐसा होता है केरंपॉला को स्टार फूरूट कहते हैं तो ये आप इसका एक जन्दल इंटोड़क्शन दे रहा हो अब आते हैं लोकाट पे ये important सार ये किस जलवायू का है तो ये जलवायू क्या था बताओ सब ट्रॉपिकल कैसा था ये सब ट्रॉपिकल आपको आएगा कि गुरुजी ये तो है सब ट्रॉपिकल पर इसमें क्या प्रस्ण बनते हैं आप देखे होंगे कि मैं हर प्रस्ण को आपके सामने डिस्कस करता हूं इसी लिए होटे कल्चर में लड़के को कोई दिक्कत नहीं होते जितने प्रस्णाते हैं मेरे माइंड में मैं पहले बोलता हूँ कि ये पूछा गया है लोकाट का एक प्रस्ण बनेगा कि जो सब ट्रोपिकल के फ्रूट होते हैं न ये होते हैं पत जड़ी अरे सार पत जड़ी इसमें बड़ा लड़के को दिक्कत होते हैं इसे हम बोलते हैं डेसी डुवस अब ही इस पे बड़ा अच्छा चाप्चा करूँगा डेसी डुवस फ्रूट कैसा है डेसी डुवस वे फल जो अपने पतियों को गिरा दे और बोले भाई सार मैं जा रहा हूँ कहां सुसुपता वस्था में डॉर्मेंची में तो देखो क्या कहां कंफ्यूजन होता है मैं आपसे सेर करता हूँ अगर मैं राजस्थान के फलो को बोलू पत जड़ी तो इसके पते कब गिरेगे मैं और जून में क्योंकि कमेंट तो आते रहते हैं लड़के को क्यों रे राम सर्थ डेसी डूएस को पढ़ा दिये जानते हो मैं जून अरे गधेडे लिटिल नौलेज वाले अब यही फ्रूट मैं बदल देता हूँ टेंपरेट तो अब टेंपरेट में मन में तो आया अरे टेंपरेट वे फल जो ठंडा पसंद करता होगा एकदम सेव नासपाती इन सबको जब तक ठंडा नहीं लोगे निसके इसे इसे आखे खुलते हैं नहीं तो इसको ठंड चाहिए अब ठंड चाहिए अब वहाँ पत्ति को कब गिराएगा देखो भारत में अभी चले जाओ जमू कास्मिर तो दिसंबर के महीना में एकदम टेंपरेचर माइना सोला माइना साथ ठारा हो जाएगे तो सारे प्लांट क्या करेगे अपने पत्तियों को गिरा देगे तो टेंपरेट रूट की बात करूँगा पत जड़ी कहां बात किया टेंपरेट का तो ये आपको देखने को मिलेगा अक्टूवर से ही सेप्टमबर से ही मिल जाएगा इसे हम बोलते हैं ओटम सीजन क्या बोलते हो इसको ओटम सीजन अटम के ध्यान रखना लेकिन यही बात डेसी डुवस हम कर रहे हैं सब ट्रोपिकल के लिए तो सब ट्रोपिकल में डेसी डुवस कब आ जाएंगे मई जून जब गर्मी जाता होगा तो यहां की पत्ती ये गिरा देंगे और जब सर्दी सुरू हो जाएंगे तो यहां की पत्ती ये गिरा देंगे तो इसके लिए डॉर्मेंसी कब आएगा सेप्टमबर अक्टूवर में और इसके लिए पत जड़कब बनेगा मई और जून में तो ये कनफ्यूजन आप मत लाना भाई साहर कि क्या होते हैं डेसी डुवस अब हम बात करते हैं डेसी डुवस पर तो डेसी डुवस जो होता है ये दोनों हो सकते हैं सब ट्रोपिकल भी होगा और कौन होगा टेंपरेट भी होगे और जो डेसी डुवस होते हैं ना उसमें खचच खच training and pruning करते हैं बाद में चर्चा करूँगा ये concept कितना अच्छा रहा है कि जो deciduous होंगे उसमें हम क्या करेंगे training and pruning जो अपने पतियां गिरा देते हैं अब तुम बोलोगे सर अमरूद गिराते हैं tropical वाले पतियां नहीं गिराते हैं प्रूद को छोड़ देना tropical में पपीता होगे आम होगे, केला होगे ये सब पति नहीं गिराएंगे इसमें training and pruning नहीं करते हैं लेकिन generally मैं बात कर रहा हूँ training and pruning किसमें करते हैं जो plant कैसा हो deciduous हो मेरे दोस्त deciduous Monika कितनी class होगी सर अभी तक ये सारे class होंगे, आपके agronomy की class दिने स्थर पढ़ाएंगे, अभी शांदार teacher है मज़ा आ जाएगा आपको agronomy की class, pathology की class सारे निमेटोलोजी भारत में अब सब ये चलते रहेंगे, daily is time class चलते रहेंगे आपको रुखने की जरूरत ने अचा ये चर्चा कहां करोगे सर, बाद में करूँगा अभी घबराना नहीं, desi duos समझ में आया अब देखो क्या है लोकाट जो होता है सब ट्रोपिकल में ये होना क्या चाहिए था इसको होना चाहिए था desi duos, पर यही प्रस्न बनता है, ये है भाई सहर, एवर गरीन आरे सर ये एवर गरीन का मतलब क्या होता है ये है सदा वहार अच्छा सर, वो लता जी का जो गाना आते हैं, सदा वहार नगमे वो है, हाँ ये कभी अपनी पतियों को नहीं गिराएंगे, इसको बोलते है एक्तम सदा वाहर अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा लीची की लीची में यह है इसी को खाते हैं इसको बोलते हैं एरील जो आपको दिखाने का भी मकसद है यह क्या है एरील तो इसको आप ध्यान में रखोगे एनर्सी इसकी मुझबरपूर में है बिहार में बाकि इसकी जाते हो गयरे रहे हैं अदेत्य मीना कव और यह इसका फेमिली आप कमेंट में बताना थоловそう हम कौन सा अरा रहे हैं हम पढ़ रहे हैं सब ट्रोपिकल कौन सा पढ़ रहे हैं मेरे दोस्त सब ट्रोपिकल तो सब ट्रोपिकल का बता दो गुरुजी एक पॉइंट बता दो हमने heading डाला था sub-tropical अभी हम केवल उदाहरन पढ़े कि sub-tropical में आपको याद रखना है राजस्थान वाले फल और एक दो उत्तर प्रदेश वाला ये इधर भी होंगे, ऐसाने की इधर होगा इने अब इधर हमने याद किया था एक grapes बाले और दूसरा हमने याद किया एक लीची इंपोर्टेंट है लीची, बाकिस सब राजस्थान में हो रहे थे अराम से अब ये जो sub-tropical है इसमें ये कैसा होता है deciduous, कैसा होता है deciduous deciduous का मतलब पत जड़ी, कैसा होगा पत जड़ी, ये आपने पतियों को गिराएगा और जो पत जड़ी होते हैं, उसमें करते हैं TNP, यानि training and pruning क्या करोगे? training and pruning तो ये important है, इसमें करेंगे training and pruning बाद में पढ़ेंगे क्या होता है training and pruning अब हम आते हैं इस पे एक ऐसा बताओ जो एभर ग्रीन होता है, कौन है इसा जो एभर ग्रीन है पर है सब ट्रोपिकल का, वो कौन है? लोकाट, कौन है मेरे दोड़? लोकाट, ये important प्रस्ण बनते हैं जो आप note भी कर सकते हो कि ये है लोकाट, बाकी हम बाद में बात करेंगे कोटा सुपरवाइजर की बात करें तो वहाँ पूछ लिया गया था कि सबसे जादा training and pruning की बात करते हैं ग्राफिटिंग की बात करते हैं ये ग्राफिटिंग किस में हुआ था? ट्रोपिकल में, सब ट्रोपिकल में या टेंपरेट में तो किस प्रदेश में सबसे ज़्यादा होते हैं, टेंपरेट प्रदेश में सबसे ज़्यादा होता है, ग्राफ्टिंग और बढ़िंग, यह सब टाइम याद मत करना, हर बच्चा याद करने लगता है, आम की ग्राफ्टिंग का समय क्या है भाई साहर, लीची में कव करते है सेश्ट पूब याद करते करते आप परयसान हो जाओगे रटना अब हम आते हैं भी केबल चर्चा कर रहा हूं आपसे दर्सन कर बारा है कुछ सब्धिकल जौ आपने नहीं देखा होगा साइध उसके बारे में मैं चर्चा करता हूं डुर में एट इस धैयर का और उपर वाले भाग को क्या कहते हैं तो ये कहलाएगा इसका पेरिकार्ब क्या होता है जरह मैं बताओं इसमें तीनों भाग आते हैं बोलते हैं प्लासेंटा क्या बोलते हैं प्लासेंटा इसका कौन सा भाग खाते हैं प्लासेंटा यह हाट होने के कारण इसका फल परकार क्या है इसका फल परकार है MP सरका क्या है important MP सरका तो यह important है इसका फल परकार क्या है MP सरका कौन सा पार्ट खाते हैं इसका placenta और बेल जो होता है बेल की family क्या है वो आप बताओगे जल्दी जल्दी से comment में आप बताते जाओ कि बेल की family क्या है और बेल का chromosome number क्या है इम्पोटेंट है लीची का आपने family कोई बताया नहीं कि लीची की family क्या होते है एक सूरज का जवाब सही आया सैक्ट ने डियसी important है आपको बहुत बहुत धन्यवाद सूरज आपने बहुत अच्छे तयारी कर रहे हो जिस चीज की तयारी कर रहे हो अब हम बात कर रहे हैं आ किसमें सब्ट्रोपिकल यहां तक पहुच गया आमला करोंदा अनार खजूर यह सब सारे क्या हैं सब्ट्रोपिकल की बात किया लीची सब्ट्रोपिकल अंगूर सब्ट्रोपिकल की बात क्या क्या क्योंकि सब यह राजस्थान में हो रहे हैं लीची अंगूर को छोड़ कर कि अब मैं बात कर रहा हूं temperate fruit की जब मैं बात कर रहा हूं तो temperate fruit में देखो इसे क्या बोलते हैं सीतोषन फल जान बहुत अच्छा आपका जवाब है रूटेशी और बेर का होता है रैमनेशी क्या होता है बेर का रैमनेशी अब हम बात कर रहे हैं टेंपरेट तो टेंपरेट फ्रूट क्या बताया मैंने ये फल जल्दी हम खाते नहीं है महगा होता है और ये मिलेंगे आपको ठंडे परदेश में जैसे जम्मू एन कास्मीर में मिलेंगे हिमाचल परदेश में मिलेगा क्योंकि इसके लिए तापमान क्या चाहिए कम चाहिए क्या चाहिए कम तो यह मिलेंगे ठंडे प्र्देश में जैसे सेव क्या बात करते हैं सेव important है दूसरा पियर इसको क्या बोलते हो नास पाती क्या बोलते हैं इसको नास पाती तीसरा क्या है पलं यही मुझ से RCA में पूछी लिया गया था कि इसको हिंदी में क्या बोलते हैं आलू बुखारा क्या बोलते हो इसको आलू बुखारा ये वालनाट अखरोट हो गया पीछ को बोलते हैं आडू क्या बोलते हैं इसको आडू एप्रिकॉट हो गया आलमोल्ड को बोलते हैं बादाम इंपोर्टेंट ये चेरी हो गया ये आ 18 degree Celsius और ये जो temperature लिखा हूँ ये temperature कैसा है तो ये temperature है average temperature तो average temperature का मतलब इसका day और night दोनो temperature को अवसत निकालते हैं और दो से क्या करोगे divide कर देंगे वह तापमान होनी चाहिए कितना 14 से 18 के बीच कोई भी temperature fruit के growth करने के लिए तो ये बात में प्रशन आपको पूछेंगे आम के लिए उप्युक्त जलवायू क्या होते हैं सेव के लिए उप्युक्त जलवायू क्या होगा पपीता के लिए क्या होते हैं केला के लि एक तरफ अपना कौन है बताओ ट्रोपिकल कौन है ट्रोपिकल दूसरी तरफ कौन है सब ट्रोपिकल कौन है यहाँ पे सब ट्रोपिकल और तीसरे आ गया यहाँ पे temperate कौन आ गया temperate बताओ इन तीरों में बेर को कहा रखो तो बेर को यहाँ रखेंगे सेव को कहा प्रेट में रखेंगे करतों लोगे केला को कहां रखा तो केला को यहां रखेंगे गुरुजी कहां ट्रॉपीकल में मैंगो को कहां रखोंगा आम को तो आम को भी कहां रखेंगे अपन ट्रॉपीकल में याद हो जाएंगे इस तरह से थैंक्यू सो मच सर जी, आलमोल्ड की फैमिली सर, अरे मेरे से इंपरस्ण पूछ रहा है, अरे बाप बाप, एक से एक, भाई यहाँ पूछना नहीं है, यहाँ केवल सुनना है, चले, तो यह सारे जब प्लांटीशन क्रॉप अपन पढ़ेंगे, उसमें सब चर्चा होंगे, अब टॉफिकल, टेंपरेट, सबसे पहला जो पॉइंट अपन डिसकस करेंगे, वो हम कर रहे हैं आपसे क्लाइमेट के बारे में, किसके बारे में, क्लाइमेट, तो क्लाइमेट आपको याद होनी चाहिए क्या-क्या, टॉपिकल, दूसरा, सब टॉपिकल, और तीसरा, टे तो बता दोगे या नहीं जल्दी जल्दी हाया ना इस कोश्चन आपको कोई दिक्कत कभी भी कोई भी यह ओप्शन पूछ लिया आपसे एक्जाम में पूछ लिया कि सपोर्टा बताओ कौन सा क्लाइमेट का है तो आप तुरट टिक कर दोगे कि सपोर्टा किसका है ट्रॉप का आमला पूछा हुआ प्रश्न है कि आमला का क्लाइमेट क्या है तो आमला है मेरे दोस्ट सब ट्रॉपिकल किसका है सब ट्रॉपिकल लोकाट पूछ लिया जाए आपसे तो लोकाट क्या है सब ट्रॉपिकल ग्रेप्स क्या है तो ग्रेप्स क्या है सब ट्रॉपिकल तो प आप बता सकते हो यह नहीं जैसे मैं आम शुरू करता और पहला हेडिंग डालता क्लाइमेट एंड टेंपरेचर तो सब का आप रटते कितना रट होगे रटना नहीं सकेंड टॉपिक मैं शुरू कर रहा हूँ इसके साथ अगेन वही फॉर्मेट होगा हमारा कौन कौन सी फॉर्मेट है जरा बताना फॉर्मेट है यहाँ पे ट्रॉपिकल दूसरा क्या है सब फल का टेंपरेचर तो तीस फलो का तापमान आप कैसे बताओगे जैसे पूछले आम के लिए उप्युत तापमान ओप्तिमम टेंपरेचर क्या होता है केला के लिए ओप्तिमम टेंपरेचर क्या होता है पपाया के लिए ओप्तिमम टेंपरेचर क्या होते हैं सेब के लिए optimum temperature क्या होगा अनार के लिए optimum temperature क्या होगा तो रटोगे आप रटना नहीं है जो tropical है उसका on and average temperature कितना रखेंगे 24 से 28 के बीच कितना रखोगे 24 से 28 क्या क्या प्रशना आएगा आपको इसमें पूछा गया है प्रशना mango के बारे में तो mango के लिए उप्यूक्त तापमान बुक में देखता होगा कितना है 24 से 28 दूसरा क्या आते हैं बनाना इंपोटेंट पूछ लेगा बनाना बनाना का होता है 26.5 डिग्री सेल्सियस कितना होता है 26.5 और यही 26 परतिसात इसमें 26 परतिसात कार्बो हाडडेड भी पाये जाते हैं अगर आपको अमरूद भी पूछ लिया जाए कि अमरूद ग्वाबा के लिए उप्यूक्ट टेंपरेचर कितना होते हैं तो 24 से लेकर 29 डिग्री सेलसियस होते हैं तो क्या इस तरह से हमें याद करने की जरूरत पड़ी नहीं पड़ा हमने केवल एक पॉइंट याद रखा ट्रोपिकल थूट्स में कौन-कौन आते हैं जितने आते हैं उन सब का टेंपरेचर हमने एवरेज बना दिया कि 24 से कहा आ जाएंगे 28 के बीच एकजिप्ट तो आप उप्सन के पास पहुच जाओगे पहुच जाओगे ना अब हम बात करते हैं सब ट्रोपिकल सब ट्रोपिकल में एपरोक्स हमारे सिलेवस की बात करें तो 15 फूट आते हैं कितने फूट आते हैं 15 अकेला सिट्रस की अगर बात करूँ तो सिट्रस में ही 10 फल आते हैं मैं सिट्रस को एक ही काउंट कर रहा हूँ नए तो फलों की संख्या हो जाएगी 25 अब 25 का टेम्परेचर याद करना बेवकूफी होगा होगा ना तो इसके लिए तापमान हमें एभरेज बना देता हूँ 28 से लेकर 32 डिग्री सेल्सियत कितने 28 से 32 याद रखना कितना इजी है 24 से 28 और 28 से आगया 32 ये वाले जो रीजन है टेम्परेट ये सबसे होंगे ठंड़ा ये क्या होगा ठंड होगे यहां अराम से ठंड होगे सेव हूँ एकदम ठंड में अराम से ये चीलिंग पढ़ाऊंगा chilling injury क्या होते है freezing injury क्या होता है इस पे अपन business discuss करेंगे इस दोनों पे कि chilling और freezing में basic difference क्या होता है अभी हम बात करना है इसका temperature पे आप इसके लिए जो ताप मान रखेंगे वो रखेंगे 14 से लेकर 18 degree के आसपास कभी कभी 20 भी रखते हैं लेकिन हम इतना ही मान के चलेंगे 14 से 18 डिग्री तो देखो सबसे कम 14 से 18 इसका 24 से 28 इसका और याद रखना इजी है इधर देखो 24 से 28 है इधर 14 से 18 एकदम इजी 14 से 18 ठंडे वाले का 24 से 28 यह और बीच में जो हम बैठे हुए हैं यह 28 से लेकर 32 डिग्री कहां पे 28 से लेकर 32 डिग्री वाइस कम आ रहे हैं इंदर राजमीना इसको कुछ करता हो रहे आवाज क्यों है इसे समस्या आ रहे हैं सही आ रहे हैं हेटपोन लगा के देखो इंदर मल्या जाएंगे आप बताओ यहां 25 फलों का तापमान और यहां 10 फलों का तापमान और यह 10 फल अब तुम खुद सोचना तो 25, 10, 35 और 10, 45 फलों का तापमान हमारे बच्चों तुरत याद कर सकते हो क्या पढ़ें ? दो टोपिक पढ़ा एक पढ़ा Climate अगर आपको 30 फल, 45 फल कुछ भी हो इसका तुरत बता देगा Tropical, Sub-Tropical Temperate सर एकड़म ही जी दूसरा आपने पढ़ा Temperature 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 का तीन भाग बना दिया कौन कौन Tropical Sub-Tropical और Temperate Tropical का कितना ? चोबिस से 28, दूसरा 28 से 32, तीसरा 14 से 18, कोश्चन की संख्या हमें इतना ही पॉइंट में कितने होगे, तीस-तीस भी रखता हूँ, तो साठ और जैरेट के जो लोग प्रशन तयारी कर रहे हैं, वो 45-45 मान के चलो 90, क्योंकि तुझे तो सिट्रस में भी पूछ लेगा, करना खटा क्या होते हैं, ट्राइफॉलियेट औरेंज क्या होते हैं, फ्लाइंग ड्रेगन क्या होता है, आते हैं हम टॉपिक नंबर ठड़ पे, किस पे आते हैं ठड़ पे, पीसना जो है टॉपिक वो है ठड़ नंबर कि अब आपसे पूछ लेगा पीच के बारे में, किसके बारे में पूछेगा दोस्त पीच, तो ये 45 क्रॉप का पीच मैंने बता दिया आपको, कि अगर कोई पानी की मांग क्या करेगा कम, तो उसकी पीच होंगे ज्यादा, कितने पीच होंगे 7.5 से ज्यादा, ये एक प्रस्न, दूसरा, अगर कोई पानी की मांग ज्यादा करता है, तो उसकी पीच होंगे कम, इसकी पीच कम, कितना 7 से कम, ये तो दो प्रस्न, इधर 7 से ज्यादा वाले में राजास्थान के जितने पर बेर जाएगा अनार ये गए करा रहा में है दूसरा जहन्रली जुपक होते हैं यहां से प्रस्ण देखो क्या क्या पूछेगा जैनीडयारी जू नई समझाई है अच्छा नई समझे हो ठीक है यानि इसका नेचर कैसा होता है आम लिए इस फलो के गुदा को देखो पल्प को देखा अनानास निकाला इसे निचोड दिया आमला निकाला उसके एदम टेश्टा जो होते हैं उससे रस निकाला और रस का पीच देखोंगा तो रस के जो पीच है वो मिलेंगे आपको कैसा एसिडिक कैसा मिलेगा एसिडिक अब अंदर का मामला फलो के अंदर का मामला एसिडिक है तो मिट्टी कैसी चाहिए जेनरली जेनरली चाहिए मिट्टी इसको बेसिक साथ से ज्यादा वाले पीच चाहिए अधिकांता फलो को ये उदासी तो इंपोर्टेंट है ऐसे करके बहुत सारे जेनरली फ्लो का अच्छा जेनरली जो फ्रूट्स होते हैं कभी कभी पूछ लेगा पूछा जाए कि जादा तर्फ लो किस पीच पे ग्रोथ करते हैं तो यह पीच यह इंपोर्टेंट है बै राजस्थान में नहीं मिट्टी है साथ से जादा पीच है आठ है बीकानेर आठ है जेसल में एट पॉइंट फाइव है ऐसे जाके तो फल तो लगाना है तो जब अधस्ति लगाते हैं तो उसको कहते हैं सेलाइन टोलरेंस यानि वह सौल्ट के परती क्या है टोलरेंस है व इसको बोलते हैं सौल्ट टोलरेंस क्या बोलते हैं इसको सौल्ट टोलरेंस तो आपको I think मेरे हिसाफस समझ में तो आ रहा होगा कि ऐसा है यह ऐसा है देख रहे होगा आइना की जैसा समझते भी जाना है कल की हमने topic जो discuss किया first point क्या किया था एक point तो आपने बताया कि sir कल जो हमने पढ़ा था first climate में बात किया था आपने temperature के बारे में point one discuss हो गिया था दूसरा हमने बात किया था किस के बारे में pH के बारे में आप किसी भी crop थे उसके आसानी से क्या बता सकते हो pH बता सकते है third हमने बात किया था कि ये जो सारे है इसकी climate क्या है ये भी आप बता सकते हो tropical है, temperate है ये आपने tropical, subtropical और temperate इसके बारे में आपने चर्चा किया था अब हम आते हैं आज d number यानि कि point number हम four की बात करेंगे और fourth में हम करेंगे आज सभी का storage के बारे में किसके बारे में हम बात करेंगे storage की फलो का भंडारन कितने degree पे हम करने वाले हैं वो भी आपको याद नहीं करना है जरा देखें आप इधर जो crop थे ये सारे क्या कहलाये थे tropical ये आपको याद होनी चाहिए ये क्या कहलाया था subtropical और ये कहलाये थे temperate पहली बात है अच्छा training and pruning ना याद आ गया fourth number point अब आते हैं कहां training and pruning की चाचा कर लेते हैं फिर करेंगे अपन storage की बात तो training and pruning किसमे करते हैं ये मैंने कल आपको concept दिया था कि ऐसा fruit जिसका nature क्या हो deciduous यानि वो कैसा हो पत जड़ी कैसा होगा मेरे दोस्त पत जड़ी तो deciduous जिसका nature है उसमें हम क्या करेंगे training and pruning तो सब tropical में क्या होगा training and pruning और temperate में भी आप क्या करोगे training and pruning इधर जो है इधर एक है जिसमें हम करते हैं जिसका नाम क्या है guava अमरूद में हम करते है training and pruning basic difference आपको training and pruning डिटेल में हम पढ़ेंगे पर छोटा सा एक कहानी है वो देखते हैं कि training and pruning क्या होता है किसे कहते हैं training और किसे कहोगे आप प्रूनिंग तो मैंने बताया था आपको training और pruning क्या होता है इसके बारे में हम समझते हैं देखो training जो होते हैं न प्लांट यह एक प्लांट है यहां भी मैं एक प्लांट बना देता हूँ इस प्लांट में अभी केवल इसकी पत्ति आये हैं तो जब तक प्लांट में और इधर जो प्लांट है इस प्लांट में हमने पत्ति के साथ साथ यह पत्ति के साथ साथ इसमें बना दिया हूँ इस तरह के फूल यानि की फ्लावर एक तो ऐसा भाग है जिसमें सर आवाज कमा रही है सर आवाज कमा रही है वाइस कुछ कीजिए क्या करो साउंड का बिल्कुल कमा रहे हैं मैं तो चेट तो किया हूँ अब मैं क्या करो इसमें साउंड का यह प्रोब्लम तो है छोड़ दू तो आज क्लास रहने दू आशाराम लक्ष जैन क्लाइमेट स्टोरेज साउंड का कुछ करो सर अब आज बहुत कम आ रही है बहुत कम फार्मर ओफिशियल क्या करो तो कम हें आ रहे है आप आवाज बढाने है सुनाईने पढ़ रहा है बताना हंतराज मिना देखना एक बार कॉक्स रॉक नमस्कार हाँ सर अवाज कम आ रहे हैं कम आ रहे हैं इत्ता तो नहीं कि आप सुनने ही पार रहे हो कल करता हूँ टेकनिकल प्रोब्लम है ये देखता हूँ एक बार कल एक बार और किसलिए मैं दो दिन से इसको चेक तो करा रहा हूँ माइक भी सही चल रहा है सिस्टम चेंज करो फिर सिस्टम तो चेंज करके इत्ता लगा दिया वे साड़े तीन लाख लगाया हूँ फिर भी चले आवाज का कल एक बार सर अखिल सर से बात नहीं किये थे बुला के एक बार बोलते तो चलो तो ये क्या है ट्रेनिंग और इधर क्या है पुरूनिग जल्दी से आप देखें ट्रेनिग एंड पुरूनिग तो प्लांट के ना basically दो अवस्था की हम बात करते हैं कितनी अवस्था की बात करेंगे दो अवस्था आज वर आप काम चला लो जिस तरह से चल रहे हैं वो आप देख लो बाकी कल अपन करते हैं इस पे कुछ तो दो अवस्था एक तो प्लांट के फूल आने के पहले तो फूल आने के पहले जो है उसे हम कहते हैं वेजीटेटिव फेच क्या बोलेंगे इसको वेजीटेटिव जब तक इसमें फूल नहीं आया उसके पहले की अवस्था हिंदी वाले बोलते हैं इसको बनस्पतिक अवस्था कौन सी अवस्था है? बनस्पतिक अवस्था और जब फूल आ जाए तो इसी प्लांट के इस भाग को हम बोलते हैं फ्लोरल या हम कहते हैं reproductive phase तो यह ध्यान रखोगे reproductive phase तो यह ध्यान रखना reproductive को बोलते हैं प्रजनन अवस्था यानि कि अब plant क्या करना शुरू करेगा प्रजनन तो देखो vegetative phase और दूसरा कौन है प्रजनन यानि कि reproductive phase तो यह important है तो vegetative जो यानि यह क्या होते हैं पहले पत्ती उत्ती आएंगे तना आएंगे यह होते हैं initial अवस्था यानि कि plant के प्रारंभिक अवस्था क्या कहलाता है vegetative phase और इसमें करते हैं training जैसे बच्चे होते हैं तो बच्चे में गुरु जी देखता होगा पहली क्लास दूसरी क्लास तीसरी क्लास के students को खूब दवा के मारते हैं क्योंकि उसमें अभी reproductive phase नहीं आया प्रजनन की अवस्था नहीं आया और तुम लोग जितने चंडाल अभी देख रहा होगा मोवाइल इस तरह से तुम सारे की सवस्था में हो प्रजनन की अवस्था तो तुझे इस तरह से मार नहीं सकते दना दन तो है भी कटाई नहीं कर सकते हैं आप में आप में छोटी मोटी emotionally blackmail कर सकता हो हलका फलका प्यार से मार सकता हूँ तो इसको कहते हैं हलकी कटाई तो ये ध्यान रखोगे तो मैंने क्या बताया जिरा समझना कि जो ट्रेनिंग होते हैं तो ट्रेनिंग किस अवस्था में होते हैं तो ट्रेनिंग को आपने बोला कि ये होते हैं फेज सा वेजिटेटी फेज में यानि बनस्पती कवस्था और इसमें कटाई कैसा करते हैं इसमें कटाई करते हैं हैवी हैवी का मतलब कटाई करते हैं जादा कटाई क्या करेंगे जादा कटाई को याद रखोगे आप पिटाई से कटाई को किस से याद रखें, पिटाई से, बचपन में पिटाई क्या करते हैं, जादा, पिटाई एक दम, इतना पिटाई कर देता हैं कि पैंट में पैसाव आ जाए, ये पिटाई है, ये क्या है, ट्रेनिंग है, ट्रेनिंग, देखते हो, आर्वे उर्मी वाले ट्रेनिंग खतरनाख होते हैं शुरू में तो ये ट्रेनिंग तो भेजिटेटी फेज में करते हैं हैवी इसमें कटाई करते हैं और इस कटाई से क्या होगा इस ट्री का या प्लांट का ट्री का या प्लांट का हमना एक सेप देते हैं देखते हो बच्चे को मार फीट करके बोलते हैं एक संसकार देते हैं संसकार यानि कि पूछा जाए कि आकरती किस से परदान होता है तो आकरती परदान करने के लिए आपको करना पड़ेगा गुरुजी क्या ट्रेनिंग क्या करना पड़ेगा ट्रेनिंग अब हम बात कर लेते हैं आपके साथ प्रूनिंग का किसके बात कर लेते है प्रूनिंग हलकी सी बात करते हैं तो प्रूनिंग अब हम लोग जो है जो आप लोग देख रहेंगे मोबाईल यह सब परजनन अवस्था वाले मौका मिलते ही आप एक दम छका बना दोगे तो यह परजनन अवस्था वाले हैं तो यह होता है कहां री प्रूड़क्टिव और इसमें क्या होते मैं लाइट लाइट कर रहए लाइट कटाई करते हैं यांनि कटाई कैसा करोगे लाइट फल का पर लिखके माबाप को सिवा करोगे नौकरी करोगे पैसे कमाओगे तो ये फल आ रहे हैं जो बच्पन में मेहनत किये माबाप अब तुम फल देने लाइक हो इसका मतलब यानि कि फ्रूटिंग की अगर बात किया जाए फ्रूटिंग को ज्यादा करना है और फ्रूटि क्या करते हैं पूर्णि तो आपको सिंपल पूछेगा ट्रेणिग और पूर्णिग क्या है तो यह जो होता है वेजिटेटिव और रिप्रूडक्टिव फेज को जोड़ने का काम करता है तो यह बेसिक अंतर आपको समझ में आ रहा होगा एक्जाम में यही पूछ लेते त Самने रिजुन को आएगा कभ परचु तक आ जाना चाहिए या उसलीग और चीर कशार कर दो एक वार जी के गणे सर सर किसी पर दूनिया को में उपक्री करणे कर शेर सो के लिए चलए क्ट्रूरिबी आज आज सर मैं मैं भी रिप्रोड़क्टिव हेज में हम क्या करते हैं तो ये करते हैं प्रूनिंग तो आपको समझ में आना चाहिए देखो क्या कॉंसेट बनाया तो प्रूनिंग और ट्रेनिंग का आपने बताया कि ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग टी एंड पी तो ये किसमें करते हैं तो टी प्रश्न बने गा जल्दी से बता देता हूं तो आपके पास प्रश्न बनेगा एक तो बनते हैं ग्रेप्स में कब करते हैं ट्रेश ट्रे निंग प्रून इंग वह लिए अगर आपको साउथ इंडिया की बात पूछ Elena कोई भी प्रश्न कहीं भी आ सकता यह जरूरी नहीं कि सभी ये पढ़ाये ने तो प्रस्ट नहीं आएगा साउथ इंडिया की बात करें तो दो तरह के प्रूनिंग होंगे एक को कहते हैं थौरबाड प्रूनिंग क्या बोलते हैं थौरबाड प्रूनिंग और एक को कहते हैं फ्रूट प्रूनिंग तो फ्रूट प्रूनिंग क्या ह करते हैं अक्टूबर और नौंबर में तो ये दो तरह के ट्रेनिंग और प्रूणिंग कहा करते हैं साउथ इंडिया लेकिन आपसे प्रश्न पूछेगा वह सर क्या प्रस्नालिटी है अहां करन सुथार जी चले आगे अगला हम बात करते हैं नौर्थ इंडिया की तो हमसे प दिसंबर और जनवरी में एक प्रस्न ये अगर दिसंबर जनवरी याद है तो यहां से दो प्रस्न और एड कर देता हूँ एक तो आपके प्रस्न आ जाएंगे फालसा का किसका फालसा कि फालसा में प्रूनिंग कब करते हैं दिसंबर और जनवरी और ग्रेप्स में कब करते है दिसंबर और जन्वरी तो ये दोनों प्रस्ण इंपोर्टेंट है आपको याद होनी चाहिए एक और बात कर लेते हैं अपने प्रस्ण जब आते हैं तो एक बेर का पूछ लेगा तो बेर का अगर प्रस्ण पूछा तो यहां एंसर आना चाहिए अपरील और मई क्या आना आपने प्रस्ण पूछा तो इसका एंसर देना है मेरे दोस्त फरवरी और मार्च कब एंसर दोगे फरवरी और मार्च तो यह चार-पांच कोस्टन आपको फिक्स आते रहते हैं घूंब फिर के यही प्रस्ण बार बार पूछे जाएंगे तो मेरे हिसाब से जितना इससे बन रहा था वो मैंने आपसे discuss कर दिया अभी तो जंगल चल रहे हैं कुछ तो पढ़ाई किया नहीं तो फोर्थ नमबर हमने topic discuss किया जिसका नाम है training and pruning क्या है training and pruning हम बात करते हैं दोस्त पांचमे नमबर तो हिप्ट नमबर क्या है जिरा देखते हैं पांचमे नमबर की हम बात करें तो पाँच्वा नंबर आपके सामने बहुत इंक्त आने वाला है तो वो आने वाला है सोइंग टाइम तो यह ध्यान रखो सोइंग टाइम कैंदा कोई कर सोइंग फूड के लिए यूज नहीं करते तो इसके लिए यूज होगा planting time क्या यूज करोगे इसके लिए planting time दोनों में difference पता लगा हाँ सर अरी सर हम तो ये खी समझते थे तो ये गलती करते हो अब आगया planting time अब planting time आपको याद कराने की जिम्मेदारी हमारे मैं हमेशा सब्द यूज करता हूँ generally क्या यूज करता हू जैनरली तो ये धियान रखना planting time आ जाए या तो इसी का प्रस्ण बन जाए propagation का किसका बन जाए propagation का देखो propagation एक्चुल में propagation या प्रवर्धन जिसे बोलते हो हिंदी में क्या बोलते हैं प्रवर्धन प्रवर्धन टाइम पूछ लिया जाए propagation अभी एक लड़का फोन करके फोन बताया कि यार सब जैरफ की तयारी करता हो ना हर एक का planting time propagation का time फिक्स याद नहीं होते हैं बढ़ा दिक होता है multiplication मैं एक plant हूँ मेरे से 10 plant बना देना यानि previous plant का क्या कर देना multiplication करना गुनन करना गुनज करना उसकी संख्या को बढ़ाना क्या कहलाता है प्रवर्धन प्रवर्धन क्या होता है पहले और वर्धन का मतलब क्या होता है गुनज यानि पहले वाले plant का करना है गुनज त क्या प्रवर्धन होगे अब प्रवर्धन जो होते हैं इसके लिए जैसे अब मैं एक गाउं की भासां बताओं पहली वार तेरे साधी होगे अब तुझे करना है वी प्रोडक्शन प्रजनन करना है अब प्रजनन करने के लिए मैं आपको जेसल मेर छोड़ दूं गर्मियों 45 सीमला जाना है कहां जाएगा का से लिए अनुकूल वातावरन जाहता है एक दम जो चाहता है वही चीज कर दुझे jadi यहीं तो हमें समझना है कि वो प्लांट अगर ट्रोपीकल का है, सब ट्रोपीकल का है, टेमपरेट का है, तो उसका आइडियल तापमान आप से छुबा थोड़े पागल, आप सब जानते हो कि जो ट्रोपीकल है उसका तापमान 24-28 डिग्री, और जो सब ट्रोपीकल है 28-32 डि तो ठंड इसको कहां मिलेगा बताओ ठंड इसको मिलेगा कहां दिसंबर और जनवरी में यानि टेंपरेट फ्रोट का कोई भी प्रस्न आ जाए आप आख बंद करके दिसंबर जनवरी फिक्स कर देना कहीं कहीं हिमालाई की तराई में ठंडे परदेश में फरवरी मार्च तक भी करते हैं इसमें ग्राफ्टिंग और बडिंग की किरिया वह हम दिसकस आपको सेपरेट सेपरेट करूंगा लेकिन अगर आपसे पूछ दाए सेव नास पाते इन सब में कब करते हैं प्लांटिंग टाइम कब होते हैं प्रूनिंग कब करते हैं ज्यादा तर तो भाई यही तो है ट्रेनिंग प्रूनिंग अब सिष्ट जो पदात है जो वेस्टेज है उसको हम काट छाट देंगे तो यह कब करेंगे दिसंबर और जन्वरी लेकिन आपको पूछे ग्राफ्टिंग गुराफ्टिंग कब आएगा तो थोड़ी सी नॉर्मल क्लाइमेट बनते हैं जाते हो फरवरी मार्च में इन सब में सारे करने लगते हैं दना दन ग्राफ्टिंग करने लगते हैं लेकिन ट्रोपिकल और सब ट्रोपिकल इनकी बात करें ट्रोपिकल और सब ट्रोपिकल ज्यादा तर यह यह बरसां पे निर्भर होते हैं तो इसकी प्लांटिं कि बात करें इनका अधिकांस का एंसर आने वाला है आपका जून जुलाई सर सब में लागू होगा क्या मैं दोस्तों एक कॉंसेप्ट बना रहा हूं हरे क्रॉप का अलग-अलग हम पढ़ेंगे ऐसा ने कि आपना एक दूख होज कर लिया हो कि ये गलत पढ़ा रहे हैं नहीं मैं आपको एक कॉंसेप्ट दे रहा हूं जब हम क्रॉप बाइच पढ़ेंगे तो इसकी डिसक्रसन तो अलग से करेंगे बहुत अच्छे तरीके से पर मैं आपको एक समझाना चाह रहा हूं कि जो टेंपरेट होते हैं ना उनको पसंद है दिसंबर जनवरी वहां पे रहें तो तनावना है तो उसको काट चाट देंगे ऐसा है पूरा फल लगा हुआ है फल को काट दिये ना ऐसा नहीं करना है उसमें हलकी फुलकी करेंगे वो पुरूनिंग समझा चुका हूं तुझे तो यह जून जुलाई इसका इंसर सही आ गया राजबीर आप कहां से हो भाई तु आजा खाकी अरे क्या क्या यह सब फालतू चीजें नहीं करना है साधी हो गया क्या यह अरे भाई अजय देखवाई यह सब जो है यह ना करें बड़ा सुद्ध एकदम अच्छा सा चैनल है चलने दे बावे सर आप पुड़ा देखते भी रहें इधर हलकी फुलकी मैं हाई टेक से हूँ बाई राजवीर चलो ठीक है पढ़ाई करें आगे जिनको पढ़ना है वो पढ़ो जिनको ने पढ़ना है वो आराम से एकदम यहां से चले जाएं लिफ्ट होके आराम से सो जाओ उसको कोई ज़रूरत नहीं मेरे दो दलके भी होंगे तू यकीन मान्दो में भी पढ़ा दूगा मुझे कोई दिक्कत नहीं है हमें इससे अंतर नहीं है कि तू इसमें जुड़ रहे हो मेरा काम है पढ़ाना ना ही एक बार बोल रहा हूं लाइक करो सब्सक्राइब करो चलने दो यह फिरी सेवाय में दे रहा हूं और मेरे देते रहूंगा तो यह सब्सक्राइब करते जाना इधर प्रस्ण भी बंगते जा रहे हैं ध्यान रटना सातमा नंबर जो कोश्चन है यह एक प्रस्ण बहुत अच्छा आता है किसका स्टोरेज का आपसे प्रस्ण पूछ लेगा ऑप्सन दे देगा इस तरह से चोबीस से अठाइस अगला दे दि पांच से आठ तीसरा लिख दिया जीरो से लेकर एक डिगरी और चोटा लिख दिया मांग ले जाए पंदरा से लेकर बीस डिगरी से अब आपको मैंने समझाया कहां देखो आप प्रस्ण को समझना तीन तरह के क्रॉप मैंने पढ़ाया था क्या-क्या ट्रोपिकल सब ट्र हम करते हैं आठ से लेकर बारा ह डिगरी सलसियस तक हौइad आख मत movement क्या है अगर आव अजाए आम का स्टूरेज कि तह डिगरी करते हैं गुरुजी तो आम का करते हैं एक्जेक्ट तो बेखो आठ डिगरी मैं अगर 9 दोगे तो आम मना नहीं करेगा, हरे राम सर तो 8 पढ़ाये थे, 9 पे नहीं रहूँगा, नहीं ऐसी नहीं, हो जाएंगे, स्टोरेज की भी हम चर्चा करने वाले हैं आपसे, कि लो स्टोरेज, लो टेमपरेचर ही क्यों रखते हैं स्टोरेज में, ये भी हम बात करेंगे आपके साथ, एक दूसरा क्या आता है केला, जो जो प्रशन आता है, मैं आपको 5 बार लिखता हूँ, इसी लिए होटी में प्र पपीता की बात करें दोस्त, तो पपीता का स्टोरेज है, 10 से 12 डिगरी, तो हमारे सारे काम निकल गए, कि ट्रोपिकल जो फ्रूट है, इसका स्टोरेज हम जो करेंगे, वो करेंगे कहां, आट से 12 डिगरी पे, याद हो गया, अब हम सब ट्रोपिकल की बात करें, तो सब ट जाओगे काम हो जाएंगे पांच से आघ किसको छोड़कर ग्रेप्स अंगूर का करते हैं हम 0 degree Kum granite Aynar की बात करे तो ये भी होुदे दो से लेकर पांच सब्सक्राइब कर सकते हो ग्रेप्स परहाँ स्थान में नहीं होते हैं याद हो जाएगा जीरो डिग्री पे और टेंपरेट जो फ्रूट है इन सब का भेंडारन करोगे जीरो से पाने देना सर एक डिग्री पे सही है हाँ ओफिसियल गुरुजी मेरा एमपीविटी का पेपर पांच दिसंबर को है पंकर दाकर नमस्कार नमस्कार भाइस से तीपक सही चल रहे हो एक बार इसे लाइक कर दिया करो इतनी थोड़ी रहम कर दिया करो चले अब यह सेव ओगया नास पाती हो गिया आडू होगया अलू बुखारा हो ग्या चेरी होगया स्ट्राबेरी हो गिया इन सब किया स्टूरेज केटं jestem करोगा सब्षुट्प सारे सी में 70 कोश्चन साहिए हो सकता है क्या बिल्कुल हो जाएगे गनेश मस्त्र हो आप बताओ साथ नंबर पॉइंट में कोई दिक्कत स्टोरेज कर लोगे ट्रोपिकल का स्टोरेज आट से बारा सब ट्रोपिकल पान से आट टेम्परेट जीरो डिगरी स्टोरेज याद हो एक बार में भी मैं मैसेज पढ़ लिया आपका हो जाएगा हो जाएगा एसी में हो जाएंगे बिल्कुल इतना ज्यादा कटफ नहीं जाने वाला अब हम जो बात करेंगे वो कौन साथ यह इतने मैसेज करके मेरा दिमांग गूंग जा अब क्या लिखने वाला हो देख भू चले अगला देखें अब हम बात कर रहे हैं इसके कितने नंबर पॉइंट एट नंबर और एट नंबर जो है वो है टी एस एस का किसका है टी एसस किसी भी भलो का आपको टी एसस पूछ लेगा जैसे आम का टी एसस क्या होता है आनार का टी एसस क्या होता है अमरूद का TSS क्या होता है अंगूर का TSS क्या होते है यह important प्रश्ट बनेंगे TSS का पूरा नाम है total soluble solute यह जानते हो total soluble solute यह important है इसको measure करते हैं कहीं कहीं आजाए bricks meter से तो भी important है रेफ्रेक्ट्रो मीटर important है रेफ्रेक्ट्रो मीटर इसे चर्चा हम post harvest में ज्यादा अच्छा हम करेंगे अब हम बात करते हैं आ से आम बिल्कुल याद हो जाएगा इसका होता है और आ से अंगूर दोनों आ से है आ से आम आ से अंगूर इसका होता है 20 degree bricks और bricks तो इसका unit है कितने होते हैं 20 degree bricks किसका आ से आम आ से अंगूर इसका TSS होते हैं 20 degree bricks विसाल खटिक नमस्कार नमस्कार और अगला है इसका आधा कर दो अमरूद का किसका कर दो अमरूद भी पूछ लेते हैं ये आधा होता है 8 से 10 degree bricks आ से 10 degree bricks आ से आम आ से अंगूर बीस होगे और बाकी जो crop है आपके tropical सब tropical में इसको आप ले आना 11 से 14 degree bricks के अंतरगत आपका काम हो जाएगा जैसे यहां पर प्रस्ण क्या पूछ लेगा केला पूछ लेगा तो केला का TSS अगर देखोगे तो ये 11 से होते हैं 13 degree bricks के आसपास अगर आप से अनार पूछा जाए तो अनार का भी होता है ये 11 से 12 degree bricks के आसपास पपीता का पूछा जाए तो पपीता का होता है 12 डिग्री ब्रिक्स के आसपास तो बताओ जो TSS के प्रशन बनते हैं वो आप आसानी से कर लोगे या नहीं कहां सहर कैसा अ से आम अ से अंगूर इसका कितना रिखा 20 अमरूद का कितना होता है 8 से 10 और बाकी जो जितने प्रशन आपके आने वाले हैं इसका ये 11 से 14 जैसे केला अनार और पपीता इसके आप कर लोगे आराम से TSS तो हमने कितने टॉपिक आपके साथ सेर कर लिया 8 टॉपिक एप्रोक्स आपके साथ सेर कर लिया दोस्त चलने दो सर चलने दो मचने दो भगत ओके सर करेंगे सर एच ट्रिक की जै हो सकाई चलो ये चल दिया यहां पर तो ये बताओ अब मैं 9 नंबर पॉइंट आपके साथ डिसकस करने वाला हूँ 9 नंबर पॉइंट क्या है? क्या है जल्दी से देखना? सारे फलो 9 नंबर पॉइंट है अब है क्लाइमेट्रिक फ्रूट क्या है? क्लाइमेट्रिक फ्रूट तो ये तो जानते हो इसका ट्रिक ही महीने ही इजाफा किया था भई क्लाइमेट्रिक का मतलब ऐसे फल जो होते हैं जिसे पूर्ण पकने से पहले तोड़ सकते हो इसको बोला जाता है क्या पूर्ण पकने से पहले तोड़ लो पूर्ण पकने से पहले क्या करते हैं इसको तोड़ते हैं पहले तोड़ते हैं, तोड़ते हैं, या तो कह सकते हैं, पकने के समय, देखो ये परिभासा लिखा रहा हूं, पकने के समय, इसका स्वसंदर, respiration rate ये लिख देता हूं, RR, स्वसंदर क्या होते हैं, बढ़ते हैं, पहले तो 99 परतिस्द तो students ऐसा है, जिसको ये भी नहीं पत आए, कि फल का स्वसंदर की भी क्रिया होते हैं, अरे फल सौस लेता है, पकने के समय, स्वसंदर क्या होता है, बढ़ता है, तो इस से यादने होगा, जैसे एक्जाम में, क्या आता है, कि निमलिखित में से कॉन कलाइमेटरीक है मेरे बच्चे तो तुरत कर लेगा निमलिखित में से कौन बोल गहा है क्या क्लाइमेट्रीक है ऐसा प्रस्ण आ गया अब आपके पास आ गया आम और दूसरा आ गया पपीता तीसरा आ गया इसमें से अमरूद और फोर्थ आ गया सभी तो पहली बात बताओ इन सारे फ्लों को आप थोड़े देख रहे हो कि बताओ किसकी स्वसंदर बढ़ रहे हैं घट रहे हैं नहीं याद होगा ये बच्चों को मैं समझा चुका हूँ और ये काफी खेमस ट्रीक है आप लोग सब जानते होंगे इसमें पचास कोश्चन ऐसे ह कर दोगे कलाइमेट्रिक का मतलब जो फल कैसा होगा मीठा होंगे उसे कलाइमेट्रिक कहते हैं और नौन कलाइमेट्रिक में आपको याद हो जाएगा फल आपको खटा लगेगा या तो कैसा लगेगा मेरे दोस्त कड़बा ये जेनरली मैं एक ट्रीक ऐसा बना दिया जिस आप 30-40 प्रिश्न कर सकते हो अराम से जैसे आम की बात करें तो मीठा लगेगा पपीटा लगेगा केला लगेगा अम्रूद मीठा लगेगा सीता फल मीठा लगेगा चीकू अरे सर ये ट्रोपिकल वाले सारे कलाइमेट्रीक है अनानास नहीं है अनानास खटा लगेगा तो नौन कलाइमेट्रीक है सब ट्रोपिकल की बात करते हैं सब ट्रोपिकल बेर खटा लगेगा जामुन खटा लगेगा आमला आह कड़वा लगेगा नौ लोग मीठे होते हैं यह सारे क्लाइमेट्रिक होते हैं तो ध्यान रखना केबल किसको छोड़कर बताना काजू क्या है बताना आप कमेंट में में करवा होते हैं तो यह हो गया क्या नौन कलाइमेट्रिक सेम इसी तरह से सबजीयों में आपको याद रखना है पीन चार नाम लिख देता हूं सबजीयों में जो नौन कलाइमेट्रिक है बाकि सब आप कलाइमेट्रिक में याद कर लेना कोई दिक्कत नहीं है जैसे क्या लिख दूँ मीर्च तो यह इंपोटेंट है मीर्च यह सारे जो होते हैं यह क्या है नौन कलाइमेट्रिक और एक है खीरा तो यह चार सबजी जो है यह है नौन कलाइमेट्रिक बाकी जो आपके एक्जाम में आएंगे यह एकदम आनांदित रहना इसमें गलत नहीं साथ और साथ वाले क्या होंगे मीठा होंगे इसकी स्वसन की दर क्या होते हैं बढ़ते हैं कब बढ़ते हैं भाई साइब तो तूड़ाई के समय ना पकने के समय यहां दिलत कर चुका हूँ पकने के समय स्वसन की दर बढ़ते हैं स्वसन क्या होता है अभी मैं पढ़ाऊंगा आराम से आराम से और इस फल को क्या होता है पकने से पहले तोड़ लेते हैं और इधर क्या होता है जो कड़वा लगे खटा लगे जैसे निम्बू क्या है तो नॉन क्लाइमेट्रिक अनार क्या है नॉन क्लाइमेट्रिक आमला क्या है नॉन क्लाइमेट्रिक तो यह आपको ध्यान होना चाहिए और यही सब प्रशन पूछते हैं बेर क्या है तो नॉन क्लाइमेट्रिक इधार अगर आए गया तो ये पूछा गया है तरबुज क्या है नॉन क्लामेट्रिक खीरा क्या है नॉन क्लामेट्रिक काम खत्म हो गये 60-70 कोशन कर लिया तो बताओ इस तरह से पढ़ोंगे मज़ा आ जाएगा और इस बार ट्रेंड बदल दिया हूँ अधरर ट्रेंड बदले हूं तो यह तो पहले भी पढ़ा रहे तहां पढ़ा रहा था लेकिन आप दुबारा देखोगे तो आपको नया चीज मिलेगक अ दिन पढ़ाऊंगा है फ्लोरी कल्चर के दस क्लास जेन्ब्रल मज़ा आजाएगा फ्लोरी कल्चर आपको कि अरे सर क्या चीज पढ़ायो तो फ्लोरी कल्चर का भी दस क्लास पहले फल का दस क्लास सबजी का दस क्लास फूलों के दस क्लास और स्धिये प्लांट के दो क्लास प जेनरल होटी कल्चर में उसके बाद सुरू करूंगा क्रॉप तब सुरू होगा आम अरे सर आम उतना दिन जाके बाद दर्सन होगे हाँ तो आम के लिए आपको 40 दिन इंतिजार करना पड़ेगा अभी हम केवल चर्चा कर रहे हैं ये सब चले आगे बढ़ जाए नहीं आ रह और नौन कलाइमेट्रिक का पॉइंट डिसकस किया नाइन्थ नमबर अब हम आ जाते हैं दोस्त आपके साथ दसमे नमबर पॉइंट पे और दसमा नमबर इंपोटेंट है तेंथ नमबर पॉइंट आपके सामने पेस कर रहा हूं जो इस बार सुपरवाइजर में भी आये यह आगे है सेलाइन टॉलरेंट फ्रूट सेलाइन टॉलरेंट टॉलरेंस सेलाइन टॉलरेंस जिसे हम बोलते हैं लवन के परती सहनसील लवन के परती क्या है सहनसील आपको मैंने बहुत अच्छा कॉंसेप्ट दिया था कि कौन ऐसा फल है जो लवन के परती क्या होंगे सह अच्छा कौन सेक्ट दिया था ये दोनों प्रस्ण आएंगे अच्छा इन्निम्लुखित में真的 कौन की लोण के प्रतिस सहनशी तो मैंने आपको बताया था कि लवण या लवणियेँ य। मिरदा जिसे हम बोलते हैं सेलाइल सेलाइल स्वाइल को विक्सित होने के लिए दो कारक का होना अनिवारी है कल मैंने चर्चा किया था क्या एक तो उस छेत्र का तापमान क्या होना चाहिए ज्यादा टेंपरेचर क्या होना चाहिए ज्यादा और वहां बर्सा जो होनी चाहिए ये होना चाहिए कम हां सर ये तो कल आपने चर्चा किया था क्या किया थ ताप क्या होना चाहिए जादा और वर्सा क्या होनी चाहिए कम ऐसे छेत्रों में क्या विक्सित होते हैं लवणिये मिर्दा कौन सा मिर्दा लवणिये मिर्दा अच्छा अगर सूखा फलो में और मैंने बोला कि जहां वर्सा कम होंगे ताप जादा होगा वहां की मिट्टी क पी-एच क्या होगा मैंने बताया था आपको आठ से जादा बता चुका हूँ ना जो सुखे परदेश है वहां की मिट्टी की पी-एच भी क्या होगे आठ से जादा तो लबणिये मिर्दा यानि की सेलाइन के परती टॉलरेंस का कौन होगा जो सुखा में होगा जो राजस्थान में होगे जैसे कौन कोन है घजूर राजस्थान में होते हैं बिल्कुल प्रसनाया हुगा है अनार की बात करते हैं अगर आमला की बात करते हैं राजस्थान में ह अगर करौंदा की बात करते हैं तो राजस्थान में होगा अगर जामून की बात करते हैं तो राजस्थान में होगा अगर फालसा की बात करते हैं तो राजस्थान में होगा अगर बेर की बात करते हैं दोस्त तो राजस्थान में होगा यानि कि ये फल जो सुखे में हो रहे ह ये सारे क्या है salt tolerance है saline tolerance नहीं इसको क्या बोलेंगे salt tolerance ये क्या होगा salt tolerance यानि लवर्ण के परदी क्या होगा सहंसील अब सबसे ज़ादा सहंसील कौण होते है खजूर सबजियों में कौण होता है चुकुंदर तो ये धियान दोगे सबजियों में चुकुंदर और इधर कौन है खजूर आमला भी सांसील है अनार भी सांसील है लेकिन सबसे ज़्यादा अगर बात करें तो वो कौन है खजूर तो आपको 10 कोई intimidating हमारे हिसाब से आपको मैंने जो discuss किया सायद वो आप समझ में आ रहीआ होगा आपको किस तरह के class लग रहे है वो तो आप कमेंट में बतावे यह आपका सहियोग और प्यार है की कैसा लग रहा है यह तो आप जल्ली जल्ली से कमेंट में बताऊगे ये कौन है गंधी ग्रूप जो इस तरह के क्या मैसेज कर रहा है रहे कितने डिलीट करे बताओ ऐसे इसे लोग ना परिसान करें जब भी आऊंगा पढ़ाने तो चार लोग ऐसे लग जाते हैं बस इनको कोई मतलब नहीं इसको रोकना है कि हरे राम किसी तरह से दुनिया के सामने आये हिने इनको रोकना है क्योंकि उनको पता है अगर ये आ गया तो दिमाग खराब करेगा देख रहे हो तो यह आऊंगा धीरे धीरे तो आऊंगा वैसा है बड़ा दुख होगा लोगों को बहुत ज़्यादा सर बढ़ियां आ रही है अवाज अब तो चले आगे बढ़ने दे तो यहां तक मैं बताओ दस पॉइंट में कोई समस्या हो तो और यह सारे प्रशन आपने देखा होगा सुपरवैजर का यह प्रशन आये हुए है कभी भी जियारेफ का प्रशन दोगे यह सब आते रहते हैं लवन के परती सहनसील कौन है अमल के परती सहनसील कौन है अमल के परती कौन होगा नहीं तो क्या एक नया टॉपिक शुरू करेंगे जिस तरह से हमने अभी फलों का वरगी करण किया उसी तरह से आपको जैसे अभी आपने देखा 10 पॉइंट हमने डिसकर्स किया जबकि पढ़ा इसमें कुछ नहीं केवल एक पॉइंट पे हमने डिसकर्स किया कि फल को हमने 3 वरगों में बाठ दिया कौन कौन ट्रोपिकल सब ट्रोपिकल और टेंपरेट उसी से हमने सारे पॉइंट निकाल करके आपको 400 कोश्चन यानि 10 इंटू 40 की बात करें तो कितने कोश्चन करवाया मैंने 400 कोश्चन बन सकते हैं इससे जिसमें बिद्यार्थियों को रटने की जरूरत नहीं है और इसकी डिटेल जो कलास होंगे वो तो मैं सुरू करूँगा फ्मस्ट लेक्चर इसका इंपोरेंट होगा जो हम कर डिसकर करने वाले हैंब क्या डिसकर करेंगे बहुत इंपोरेंट पॉइंट होगा जिसका नाम है फुरुट टाइप क्या एगाएंपो करा दो तो वो मैं कराऊंगा वो मैं कल कराऊंगा जिसमें आप 200 कोश्चन करोगे एक ही क्लास में कि सब्चियों को हम दो वर्गों में किस तरह से बाटेंगे और सारे प्रश्ण आप करोगे तो एका एक हम क्लास करते जाएंगे इस तरह से अब हम कल जो डिसकस करेंगे आपक फल परकार क्या है कभी खीरा जाए कभी घरबुज आ जाए जाए कभी कटःए भाल जाए कर यहां पे जो मन में controlar लिख देना या चीकू आजाए अवोकाडो आजाए ऐसा ऐसा भी प्रशन आजाए अवोकाडो आजाए या तो आपके एक्जाम में काजू आजाए या तो आपके एक्जाम में कोफी आजाए बच्चा क्या रखते रखते परिसान हो जाता है या तो आमला आजाए या तो जे दे सकता है आपको या तो अफीन दे सकता है important या तो चुकुंदर दे सकता है आपको कि इसका फल परकार क्या है सलजम का फल परकार क्या है बड़ा अच्छा बनता है या तो बेल का फल परकार पूछ ले या तो नीम्बू का फल परकार पूछ ले या तो अंजीर का फल परका दिफिकल्ट लगते थे इसको समझना मुश्किल लगता था क्योंकि हर चीज टीचर जैसे पढ़ाते थे बेटा इसको याद कर लो तो यह मुश्किल पॉइंट थे लेकिन अब आपको रटना नहीं है बिल्कुल आप समझ के पढ़ेंगे यह 50 प्रशन बनते हैं फ्रूट टा चाहिए जीवन भर आप फल परकार नहीं भूलोगे होटी कल्चर के क्या-क्या फाइदे हैं आपने भी इसमें देखा था और इसे कंप्लेट किया था कि फश्ट पढ़े थे जिसका नाम है इकोनोमिक इंपोर्डेंस क्या नाम था इसका इकोनोमिक इंपोर्डेंस कि होटी कल्चर का अगर हम खेती करते हैं तो प्रती इकाई छेतर पर यूनिट एरिया जो होगा प्रोडक्शन क्या होगा ज्यादा होंगे और प्रती इकाई छेतर अधिक आए होंगे आपको इंकम भी क्या होगा ज्यादा हलाकि इससे कोई प्रश्ण ने बनेंगे बेरुजगारे कि समस्या दूर होंगे और बिदेशी मुद्रा की क्या होगी प्राप्ती होंगे ये पॉइंट हम कल डिसकस कर चुके थे एक्जाम में जो प्रशन आएगा वो कहां से आएगा वो यहां से आएगे जिसका नाम क्या है nutritional importance कि horticulture जो फल है इसको खाने से कुछ पॉश्टिक भी महत्त है nutritional importance का मतलब इसको खाने से क्या vitamin मिलेगा, carbohydrate मिलेगे, minerals मिलेगे, protein मिलेगा कुछ इस तरह के जो source है उसके बारे में अपने हम आज चर्चा करेंगे कि कौन कौन से इसके फाइदे हैं चले अपने बात कर लें, पहला nutritional importance अपने देख लेते हैं कि क्या है इसका तुम लोग लिख रहे हो, लाए हो, notes, suits है कुछ बुक है ना, तो बुक में अपने देखते रहना है कि बुक में फर्स्ट पॉइंट है कि सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें, minerals की, खनीज की बात करते हैं और खनीज में ये direct प्रस्ण पूछेगा कि सबसे ज़्यादा calcium किसमें पाया जाता है तो सबसे ज़्यादा calcium किसमें है, leechy में यह important और leechy का ये क्वोन सा भाग है, कल भी हमने बोला था, ये कौन सा भाग खाते है, इसे क्या बोलते हैं, aeril कोई लड़का comment करके बताएगा कि leechy के गुनसूत्र की शंख्या क्या होते हैं, क्रोमोजोम की शंख्या क्या होते हैं जल्दी फटाफट आप कॉमेंट करना सब को नमस्कार नमस्कार आप जल्दी जुड़ जाए सबसे ज़्यादा अगर iron की बात करें एफी की बात करें तो वो भी पाया जाता है कि इसमें सूखा करउंदा ये ध्यान डखना अगर केवल करउंदा हो ये मैं गलत कर चुका हूँ करउंदा और दूसरा option था dry करउंदा dry का मतलब क्या होता है सूखा तो ये answer क्या टिक करेंगे सूखे करउंदा में iron की मातरा सबसे ज़्यादा होते हैं अगर vegetables की बात करें कि कौन सा vegetables है जिसमें iron परचूर मातरा में पाये जाएंगे तो यहां पर पाया जाएगा जानते हो कहां पालक में यानि कि पत्तिदार जो सबजियां होते हैं उसमें पाया जाता है क्या iron की मातरा परचूर जैसे पालक हो गया अब आपको बथुआ की बात करें तो इसमें भी iron पाये जाएंगे लेकिन प्रश्ण बनता है यह पालक से पालक में दो important तक तो याद रखना है एक तो calcium और दूसरा कौन है एफी ये भी प्रश्ण आते ही रहते हैं अगर एफी का प्रश्ण पूछेगा तो एक और आपसे पूछ सकता है दोस्त जिसका नाम है करहला यानि की बीटर गार्ड की इसमें भी कौन परचूर मातरा में पाये जाता है तो बीटर गार्ड में भी पाये जाते हैं एफी iron परचूर मातरा में और एफी का प्रश्ण बन सकता है तो एफी परचूर पाये जाता है कहां चुकुंदर में चुकुंदर यानि की कहां बीट में अगर बीट की बात करें तो यहां भी आइरन परचूर मात्रा में पाये जाते हैं तो यह important प्रश्ण है जहां से आपको आईरन का प्रश्ण बनेगा तो आप टिक कर सकते हैं चाहे वो vegetable का प्रश्ण हो या फिर fruit का हो आप आसानी से कर सकते हो खजूर की बात करें तो यहां कितना है 10.6% सूखा करउंदा कितना है 39% चले आगे बढ़ते हैं गुंसुत्र की शंख्या सूरत जैसवाल का विल्कुल सही जवाब है कि लीची में गुंसुत्रों की शंख्या कितना होता है जो हमने प्रश्ण दी आपको इसमें गुंसुत्र की शंख्या होते है 30 30 और किसमें होता है कुछ extra point की बात करें तो 30 जो आपकल बताया था आम में कितना होता है 40 याद है ना पीछे वाले सारे कहानी याद भी होनी चाहिए यहने की पीछे इन छोड़ दो आप अब हम बात करते हैं कुछ बिटामिन की बात करेंगे तो कौन-कौन से बिटामिन सबसे ज़्यादा पाया जाता है जैसे सबसे ज़्यादा बिटामिन A की बात करें तो बिटामिन A पाया जाता है किसमें आम में अब बच्चा क्या गलत करेगा आम तो है क्या फूट अगर प्रूट में पूछा जाए तो यह answer आप टिक क्या करोगे आम लेकिन अगर आपके पास option आजाए कि बताओ सबसे ज़्यादा बिटामिन ए क्या प्रश्ण पूछा गया है बिटामिन ए अब option आपके पास क्या है मान लिया जाए आम भी है दूसरा option है आपके पास पपीता दिया गया है तीसरा option आपके पास दे दिया गया अब चोठा option आपके पास पालक दे दिया गया ऐसा लेकिन बच्चा यो आगे ब है आम में, ऐसा प्रश्न आया गया है, इस आम से तो जादा बैचारा इसमेना है गाजार में है और गाजार से भी जादा बात करें तो किसमेना है, पालक में, तो यह गलती मत करतें न है, यह गलत कर चुके हैं जैसे एक option में गाजर था गाजर को बच्चे छोड़ दिये गाजर होगा इस से ज़्यादा क्या है पालक है पालक से भी ज़्यादा बात करें तो किसमें होता है बत्वा में होते हैं बत्वा से भी ज़्यादा दान बात करें तो धनिया के पत्ति धनिया के पत्त तो ये है international unit क्या है इसका नाम international unit अंतर राश्टिय एकई जैसे मैं बोलू कि लंबाई को मेजर किससे करते हैं जैसे मैं 6 फिट लंबा हूं तो फिट क्या हो गया लंबाई की मात्रा आप लेने जाते हो बोलते हुँ दो केजी पपीता लेके आना तो केजी क्या हो गया बताओ द्रबिमान की इकाई किसकी इकाई है द्रबिमान यानि मास की यूनिट क्या हो गया केजी लंबाई अगर बोला जाए लंबाई तो इसकी इकाई आपने क्या बोला फिट या क्या हो सकते हैं मीटर सेम इसी तरह से बिटामिन एको मापने के लिए कौन सा इकाई लेते हैं आई IU का पूरा नाम क्या है international unit क्या कहते हैं इसको international unit अब यह आम में हो गया सबसे ज्यादा 4800 पापीता में पाये जाते हैं यह vitamin A और B दोनों परचूर मात्रा में पाये जाता है किसमें papaya में किसमें पाये जाएगा papaya में सबसे ज्यादा vitamin B1 की बात करें तो B1 पाये जाता है किसमें काजू में किसमें पाये जाएगा यह बार बार प्रशन पूछते हैं काजू में important B1 किसमें पाये जाएगा काजू में उसके बाद है अखरोट इसे बोलते हैं walnut क्या बोलोगे walnut nut का राजा कौन है यही है जिसका नाम क्या है walnut और इस walnut में अखरोट में सबसे ज्यादा पाया जाता है यानि सरवाधिक वसा किसमें पाया जाता है तो सबसे ज़्यादा वसा पाया जाता है किसमें अक्रोट में, किसमें पाया जाएगा अक्रोट, नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं, अगला इंपोटेंट है, जरह देखें वो क्या है, इसको कैमरा को सर आपने कर दिया है, ओटो, इसलिए ऐसे हो रहे हैं, इसको मेनु अब बे भी हो, चले जल्दी जल्दी से आप लोग जूड़ जाएं, रवी चाबला, रदे रदे, सबको नमस्कार, नमस्कार, नेक्स्ट, चले ठीक, अब हम बात कर रहे हैं, नेक्स्ट, बिटामिन B2, किसकी बात करेंगे, बिटामिन B2, तो बिटामिन B2 किसमें पाया ज बेल यानि की बील में, ये देखो बेल है, तो इसका कौन सा भाग खाते हो, जिसका उपर के भाग कठोर हो, उसको हम बोलते हैं क्या MP सरका, याद आना चाहिए, रिवीजन होता जाएगा आपको, क्या नाम है इसका MP सरका, फल परकार क्या है इसका MP सरका, और इसका खाने य इसे कहते हैं पलासेंटा, क्या बोलते हैं पलासेंटा, ये जानते हो जो बेल होता है ना बेल, इसका फैमली क्या है, इम्पोटेंट है, जानते हो इसका फैमली, इसका फैमली होता है, रूटेसी, अभी बात कर लेता हूँ, इसका फैमली क्या है, रूटेसी, और इसके क्र और ये क्या है टेट्रापुलॉआइड ये क्या है टेट्रापुलॉइड ये बाद में चर्चा करूँगा जब बेल डीटेल पढ़ेंगे ना तब इसके बारे में बात करेंगे अगला है, सबसे ज़्यादा ये आते रहते हैं, बिटामिन C किसमें पाया जाता है, तो ये पाये जाते हैं, बारबेडस चेरी, तो ये आपने देखा होगा, इधर ये लगा हुआ है, ये क्या है, बारबेडस चेरी, उसके बाद क्या है, आमला, आमला में 700 माइक्रो ग्राम पाया जाता है प्रती 100 ग्राम माइक्रो ने मिली ग्राम है ये सौरी क्या है ये मिली ग्राम तो 700 मिली ग्राम प्रती 100 ग्राम का मतलब 100 ग्राम अपने अगर गुदा लिया 100 ग्राम आमला का गुदा लिया तो उसमें बिटामिन C कितना मिलेंगे 700 मिली ग्राम कहीं कहीं 699 लिख से ज़्यादा किसमें पाये जाएगा चेरी में चेरी में में 1400 से लेकर 4000 के आसपास तक पाये जाते हैं 4000 तक उसके बाद क्या है आमला उसके बाद क्या है अमरूद उसके बाद बात करें बिटामिन सी नीम्बू अभी आया था कि टमाटर में तो ये भी प्रशनभी जेट में पूचा था बिटामिन से का तो यहां प्रस्ण पूचेत तो ये निएकि गलत कर देना है अभी जेट का प्रस्ण था यह बहुत इंपोटेंट है सारे जो फल होते हैं भल आने कि सबजीओं की बात करें जितनी जो आप सबजियां पढ़ते हो यह जो सबजी है मेरे दोस्त इसका नेचर जो वेजिटे वल्स होते है इसका नेचर होता है बेसिक नेचर कैसा नेचर होता है बेसिक इसका नेचर कैसा है बेसिक किसको छोड़कर टमाटर को छोड़कर और यही प्रशन पूछेगा कि टमाटर का नेचर कैसा होता है तो टमाटर का नेचर होता है कैसा एसिडिक कैसा होता है एसिडिक किसके कारण यह एसिडिक होते हैं तो इसमें पाया जाता है citric acid, क्या पाया जाता है citric acid, अभी आपने बोला कि टमाटर में पाया जाता है ascorbic acid, कौन सा acid पाया जाता है ascorbic acid, तो इसके कारण इसकी nature क्या होते है acidic, कैसा nature है acidic, अगर हम सेम बात करें इधर fruit का, कि fruit का nature कैसा होता है, तो fruit का nature होता है generally फलो का nature होता है acidic कैसा nature होता है फलो के अंदर का मामला acidic तो यह important बनते हैं बहुत अच्छा प्रश्ण भी बनता है इससे शांदार question बनते हैं आप लोग थोड़ा ध्यान भी दिया करो आगे चले next point अब हम बात कर रहे हैं किसका कार्बो हाइडेड का किसकी चर्चा करेंगे कार्बो हाइडेड तो कार्बो हाइडेड की बात करें तो सबसे जाता कार्बो हाइडेड यह लिखा हुआ है किसमिस जानते हो एक्च्छल में यह जो किसमिस है इसे हम बोलते हैं रेजीन क्या बोलत यह सत्रा अब यह किसमिस बनते कैसे हैं यह बनाने के लिए आपको जाना पड़ेगा एक बिलियन लेंगे क्या लेंगे एक बिलियन और यह जो सोलुशन होगा यानि यह जो बिलियन होगा जब आप किसमिस बनाते हो तो यह जो सोलुशन होगा यह होगा अतिप्रासरी बिलिय कैसा solution होगा hypertonic solution जिसमें solute की मातरा hypertonic का मतलब इसमें divay क्या रहेगा जादा अब इसमें एक solution वनाया जिसमें solute जादा है solute का मतलब समझ लो इसमें 친ी क्या है जादा या कह सकते हो यह चासनी है कैसा है यह चासनी अब हमें अंगूर से अंगूर ये डाल दिया इसमें अंगूर ये क्या है अंगूर जब अंगूर आप इसमें डालोगे तो पानी उधर जाती है जिधर बिले की मात्रा जादा हो जिधर बिले क्या हो जादा जिधर बिले जादा होगा पानी उधर चले जाएंगे तो पानी क कहां चले जाएगा इस अंगूर से आ जाएगा कहां इस बिलियन में यानि पानी बाहर होगा इसे हम बोलते हैं बाही परासरन कौन सा परासरन होगा बाही परासरन यानि कि एक जो ऑस्मोसिस की चर्चा करेंगे एक जो ऑस्मोसिस तो दू पॉइंट बड़ा अच्छा आपसे पूछेगा, क्या क्या पूछ लेगा जल्दी बताओ ये रेजिन बनाने के लिए कौन सा प्रासरन होता है तो एक जो ओस्मोसिस कौन सा प्रासरन होता है एक जो ओस्मोसिस जिसके कारण ये अंगूर ये सिकूर करके क्या बन जाएंगे किसमिस किसका निर्मान करेगा ये किसमिस तो ये किसमिस में क्या जाता होते हैं कार्बो हाइडर लेकिन प्रस्ट जादा अच्छा ये आते हैं कार्बो हाइडर किसमे जाता होता है खजूर में किसमे जाता है खजूर उसके बाद ये केला 26 परतिशत करना है केला में कार्बो ह करें अगर आपको लगता है रवी चावला नमस्कार सबको आगे बढ़ जाते हैं यह इंपोर्टेन पॉइंट है यह बाद में फिजियोलोजी में पढ़ोंगा यहां ज्यादा डिसकस करेंगे नहीं यह क्या है दोस्त यह है आलमोल्ड क्या है इसे क्या बोलते हैं हिंदी में बोलते हैं बादाम देखो जब भी सूखे फलों की बात करोगे चाहे आप बात करेंगे काजू की चाहे आप बात करेंगे अक्रोट की चाहे आप बात करोगे वादाम की तो यह सूखा फल है इन सूखे फलों में ज्यादा मात्रा में पाया जाता है क्या वसा क्या पाया जा प्रोटीन की बात किया है ना प्रोटीन सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है काजू में बादाम में कितना है 20% अक्रोड में कितना है 15% लेकिन इन सब में इस से अधिक मात्रा में पाया जाता है जिसका नाम क्या है वसा यानि फैट फैट कितना पाया जाता है देखते हैं एक point यहां से अच्छा बनेगा protein जादा किसमे है काजू में जादा किसमे है काजू में देखो अब अब हम बात कर रहे है वसा कि तो सबसे ज़्यादा वसा किसमें पाये जा रहा है अकरोट में कितना है 64 uh-la Badaam में कितना है 59 इसको एक बार देख लोगे काम हो जाएंगे काजू में कितना है 47 तो आपको ध्यान होना चाहिए काजू में अगर वसा पूछा जाए तो वसा खेवल कितना है 47 कितना है 47 लेकिन अगर प्रोटीन की बात करें तो प्रोटीन कितना पाया जाता है 21 परतिसद कितने परतिसद 21 प तब IU का पूरा नाम क्या है? International Unit किसकी एकाई है? बताओ vitamin A की क्या है? एकाई सबसे ज़्यादा vitamin A किसमे पाये जाता है सबसे ज़्यादा vitamin A की बात करेंगे तो किसमे करेंगे? बताओ आम में अगर सबजीों में आ जाए तो पहला टिक क्या करोगे? सबसे का करेंगे ये ने की छोड़ देना अगर B1 की बात करेंगे तो B1 किसमें पाये जाता है? काजू में B2 की बात करेंगे तो B2 किसमें है? बेल में vitamin C की बात करेंगे तो C किसमें पाये जाता है? बार्बेडर सेरी में उसके बात किसमे था? आमला में उसके बाद क्या है अमरूद में उसके बाद क्या है नीमू में टमाटर में कौन सा एसीड पाये जाएगा स्कॉर्बिक एसीड या क्या बोलते हैं सिट्रिक एसीड ये सब किसमें पाये जाता है टमाटर में सही है यहां के बाद आगे चले सारे एक कोर्स आपको इतने सस्ते में मिल रहे हैं फटा-फट हजार-दो-हजार लड़के हर कोर्स में अपने इंड्रॉल्मेंट है काफी अच्छा चल रहा है ये चले अब हम आते हैं पेक्टीन की बात करें किस की बात करते हैं पेक्टीन पहले यह बताओ यह है क्या यह है क्या है क्या है क्या है क्या है जिसे हम क्या बोलते हैं बताओ जैक फ्रूट यह क्या है जैक फ्रूट तो यह इंपोर्टेंट पॉइंट है यह है जैक फ्रूट अच्छा जैक फ्रूट का फैमली बता दो कोई क्या पूछ रहा हूं जैक फ् खुर्दरा और जब ये खुर्दरा लगते हैं तो आपको आ जाना है कौन सा फल होगा ये multiple fruits कैसा होगा multiple fruits बहुत बार इसको कराते रहता हो revision ताकि आप गलती ना करो बहुत सारे फल इसमें मिलेंगे जिसे हम कहते है multiple fruits और multiple fruits के दो भाग बनाया था क्या क्या था एक को बोलते है psychonus क्या बोलते हैं इसको psychonus तो ये किसका उदाहरन था sorosis का कौन कौन एक तो pineapple किसका है sorosis जिसे अनानास बोलते हो दूसरा क्या है मेरे दोस्त jackfruit ये भी किसका उदाहरन है sorosis पीछे याद करते जाओ और तीसरा है मलवरी तीसरा कौन है मलवरी मलवरी कहते हैं सहतूत को क इसको बोलते हैं सहतूद तो यह important है point पेक्टीन जो पाया जाता है सबसे ज़्यादा वो किसमें पाये जाते हैं कटहल में कितना 3.6 के आसपास फिर भी इससे जेली नहीं बनाया जाता है फिर भी इससे जेली नहीं बनाया जाता है इसका परमुख कारण क्या होते हैं इसमें क्या निकलते हैं रेसे जब ये कच्चा है तो किसका उप्योग करोगे सबजीयों का और पक गया तो ये क्या होते हैं फल नागपंजमी में इसका खूब बढ़िया फल बनते हैं इस रेसे के कारण इसकी सर्बोत्तम जेली नहीं बनते हैं सर्बोत्तम जेली किसका बनत कितना है 1.5 जब यह आमरूद पकते हैं धिरे धिरे जब यह पकेगा तो इसमें पेक्टीन का होगा नास पर इस पेक्टीन की मातरा धिरे धिरे पकने के बाद कम होते जाएंगे और यह मान हो जाएगा 1.0 कितना हो जाएंगे 1.0 और इसी से बनता है सरबोत्तम जेली सबसे अच्छा जेली बनाने के लिए पिक्टीन का मान एक से कम होना चाहिए इस वार सुपर्वाइजर का प्रश्ण है एक से क्या होना चाहिए कम ये बहुत अच्छा प्रश्ण बनेगा एक से कम चले मोरेसी सूरज जैसवाल का सही जवाब है कि इसका क्या है फैमिली कटहल का क्या है मोरेसी बहुत अच्छा मोरेसी इंपोडेंट है इसका फैमिली क्या है मोरेसी बहुत सांदर चले अब हम बात करते हैं अगला जिसमें एंजाइम की चर्चा करेंगे कुछ फलो में एंज जानते हो जामुन जो होते हैं ये डाइविटीज रोगियों के लिए बड़ा इंपोर्टेंट है किसके लिए बात कर रहा हूँ डाइविटीज रोगी जो होते है न इसके लिए जामुन के गुठली किसके जामुन के गुठली जो होते हैं इसके बनाया जाता है पौडर क्या हमारे सरीर में इंसुलीन एक हार्मोन है जिसका नाम क्या है इंसुलीन इंसुलीन के मात्रा क्या हो जाएंगे कम और बलड में जब इंसुलीन कब हो जाएगा तो बलड में गुलकोज की मात्रा हो जाएगा जादा किसकी मात्रा जादा हो जाएंगे गुलकोज के यानि इंसुलीन का काम क्या है इंसुलीन का काम है गुलकोज को खीच लेना अब इंसुलीन कम हो जाएंगे तो बलड में किसकी मात्रा जाद हो जाएगा गुलकोज का तो अभी ये धियान लखना तो डाइबिटीज के लिए ये दो फल बहुत इंपोर्टेंट ह एक्जाम में DRDO के प्रश्ण ये पूछे हुए थे कि करेला कौन सा बिमारियों में फाइदा देता है तो ये देते हैं दोस्त मधु मेग रोग में कहां देंगे मधु मेग रोग में कौन सा फाइदा करते हैं करेला और करेला में ज़्यादा क्या पाया जाता है अभी चर्चा किया था आईरन क्या ज़्यादा पाया जाएगा आईरन पालक में क्या ज़्यादा होंगे आईरन तो ये इंपोर्टेंट है पपीता जो होते हैं इसमें जो एंजाइम पाया जाएगा वो पाये जाते हैं पेपसीन कौन सा एंजाइम पाये जाएगा पेपसीन और ये जो पेपसीन होते हैं ये काम करते हैं किस पे प्रोटीन पे ये किस पे काम करेगा प्रोटीन पे और इसमें एक केमकल होते हैं जिसका नाम है पेपेन क्या होता है पेपेन तो पपाया में क्या होगा पेपेन पेपेन पे प्रोटीन होते हैं पेपेन में प्रोटीन अगर पूछ लिया जाए पेपेन में प्रोटीन की परतिसत पूछ लिया जाए तो कितना परतिसत है 72 परतिसत कितना परतिसत 72 और इस प्रोटीन पे जो एंजाइम काम करता है उसका नाम क्या है पेपसीन क्या नाम है पेपसीन जानते हो कभी कभी जैसे मीट उट बनाते हैं बक्रा उक्रा बनाते हैं तो वो जल्दी पकता नहीं है नहीं पकेगा तो इस कच्चा पुपीता को थोड़ा सा उस मांस में डाल देते हैं तो जल्दी से पका देगा कौन पका देता है यह कच्चे पुपीता तो practically अगर पूछा जाए कच्चे पपीता का और क्या इंपोटेंस है तो मीट में डाल देते हैं इसके ना टेक्स्टाइल इंडस्टरी कपडे उद्योग में कलर को बिठाने के लिए भी इसका लेटेक्स का उप्योग किया जाता है किसका पेपेन का तीन महीने के जो फल होते हैं उससे सबसे जाता लेटेक्स निकलता है सी ओ फाइब एक ऐसी वेराइटी है कोयमडूर फाइब जिससे पेपेन सरवाधिक मात्रा में निकाले जाते हैं तो कुछ-कुछ ये पॉइंट अपना इंपोटेंट है जो चलते रहेंगे हेलो सर मैं चिंटू मेल अच्छा चिंटू बहुत दिन के बाद सर जनेटिक्स प्लांट बेडिंग का भी लाइब क्लास लगा दो कल से लगा तो जनेटिक्स न प्लांट बेडिंग जनेटिक्स का लग सकते हैं प्लांट बेडिंग तो रिकोर्डिंग कर दिया हूं संतोस पूरे रिकॉर्ड है सांदार क्लाश सर चले अब आते है रेशा तो ये किसमें फाइवर किसमें पाये जाता है गौवा यानि की अमरूद में तो इंपोटेंट है इसमें रेशे पाये जाते है और ये कौन सी बेराइटी है बताना गुदा कैसा है लाल है लाल गुदा ये किसका है ललित का है किसका है लाल गुदा ये है ललित इंपोटेंट है बहुत अच्छा है इस पे चर्चा करेंगे बाद में चले अब हम आते हैं और गेनिक एसीड की मान किसकी बात करेंगे और गेनिक एसीड तीन तरह के acid आपने देखा पहला है malic acid क्या नाम है इसका malic acid first point है malic acid ये पाए जाते हैं किसमें सेव में और किसमें पाए जाता है गाजर में ये सेव डॉक्टर बोलता है एक सेव रोज खाया करो गाजर खाया करो तो गाजर में कौन सा होंगे vitamin A परचूर मात्रम पाए जाते हैं किसमें गाजर में तो ये आखों को कि रोशनी उसने जिसके खराब हो रहे हैं उसको गाजर खाना चाहिए जिसको सुंदरता लाना है उसको क्या खाना चाहिए सेव खाना चाहिए डॉक्टर बोलता है एक-एक सेव रोज खाओ तो डॉक्टर बोल देते हैं पर उनको पता नहीं कि ये एक सेव 30 रुपे के मिलते हैं कितने रुपे के मिलते हैं? 30 रुपे के तो बच्चा ये क्यों खाएगा विचारा खाते हैं इन्हें बस देख के छोड़ देता चाँ सेव है ठीक है तो ये सेव गाजार, सिट्रिक एसीड खटा होगा तो ये पाया जाता है किसमें सिट्रस ग्रूप में और किसमें अमरूद, स्टार लगाना जेली बनाने के लिए दो इंपोर्टेंट चीज का होना आनिवार है एक तो कहलाते हैं पेक्टीन और दूसरा कहलाता है यही शिट्रिक एसीड और ये दोनों पाये जाते हैं किसमें अमरूद में किसमें पाया जाता है? अमरूद में इसलिए एससे सर्वत्तम जेली बनते हैं किसे अमरूथ से अगला हो गया टमाटर और यही प्रस्ण अभी पूछा भी गया था बारवार पूछे जाते हैं टमाटर में कौन सा एसीड पाया जाता है अब हम बात कर रहे हैं टार्टेरिक अमल किसका बात कर रहे हैं ? तार्टेरिक आमले तो तार्टेरिक आमले कहां पाया जाता है अंगूर में लीची में और इमली में ये दोनों प्रस्ण इंपोटेंट बनते हैं अंगूर और लीची जहां क्या पाया जाता है तार्टेरिक आमले तो ये इंपोटेंट है सर अभी से एगरी कल्चर सुपरवा क्या अभी वाले भरती में बिलकुल कर दो पढ़ाई कभी बेर्थ नहीं जाते हैं आप रामहिद कुमार वैर्वा ललित वैराइटी आर्सिय में लगी हुई है बिलकुल लगी हुए रामहिद क्या किते कोशन किया था रामहिद सुपरवाइजर में आपके रामहिद तो होता है ना खूब सूर्ती को बढ़ाने वाला आमल है कुब सूर्ती को बढ़ाने वाला आमल कौन है मailedई गेसीड यह जितने क्रीम कॉस्मेटिक पॉडर ऊडर बनते हैं ना फेर लवली हो गया विको हो गया इन सब में कौन सा अचिक डाला जाता है तो यह मैलिक एसिड यानि खुसबू आते हैं एरोमा आते हैं किस से सबसे अच्छा तो यह मैलिक एसिड इंपोटेंट है इसको ध्यान में रखना चले अब आगे बढ़ जाए नेक्स पॉइंट है जो जो प्रशन आते हैं यह सारे सार का आपको पीडियाप बता रहा हूं क्या आप आप जानते हो बिलकुल सितोसन फलो में ग्राफ्टिंग कब करते हैं यह प्रशन पूछा गया है कोटा सुपरवाइजर जो एकजाम लेता है उसका प्रशन है इंपोटेंट है भाईसा है यह बहुत अच्छा जब भी हम बात करेंगे किसका सितोसन फल सितोसन का मतलब कौन सा फ्रूट है बताओ टेंपरेट फ्रूट कौन सा है टेंपरेट तो यहां का एंसर आपको ठीक क्या करना है ठंडे परदेश वाला यानि की दिसंबर और जनवरी आगर पूछा जाए कि टेंपरेट फ्रूट में क्या करते हैं ग्राफ्टिंग तो ग्राफ्टिंग करने का समय कब होगा, दिसंबर और जन्वरी के भी मेटा जीनिया और जीनिया दोनों में होता है पराग कन का परभाव किसका परभाव होता है पराग कन का है बहुत अच्छा आपको बताऊँगा कि पोलेन ग्रेन का इभेक्ट जो होते हैं एक तो पढ़ते हैं पोलेन ग्रेन का इंब्रियो पर और दूसरा परता है फलो के उपरी सतह पेरिकार पर इसमें मक्का में देखा होगा एक मक्का है और इसमें ना दाने कोई पीला हो गया कोई बैगनी हो गया कोई लाल हो गया कोई इस तरह के दाने तो उसको हम बोलते हैं जीनिया और जीनिया याद हो जाएगा किस से जिया मेच जिया मेच से जीनिया मक्का में कौन सा इफेक्ट है जीनिया और मेटा जीनिया इफेक्ट किस में होते हैं खजूर में होते हैं अंगूर में होता है करेला में है और खीरा में है किस में है खीरा में कुकुंबर की बात करे, बिटर गार्ड की बात करे, अंगूर की बात करे, खजूर की बात करे, इन सब में जो effect होता है वो कहलाता है metagenia, बहुत बार important बनते हैं और हर एक्जाम में ये पूछा जाता है, इसको ध्यान रखना वैसा है कि metagenia effect क्या होता है, पराग कन का क्या है, ये होते हैं मक्का में, पराग बंधता जिसको pollen अस्टरलिटी बोलते हैं, ये होता है बेर में, किस में होते हैं, बेर में, तो ये important है, पराग अस्टरलिटी का मतलब pollen ग्रेन ही क्या हो जाते हैं, sterile तो ये बेर है, अगला कुछ प्रशन है कि आम में माल देखा गया था, तो ये देखा गया था, बिहार के दर्भंगा में, कब देखा गया था, 1891 इस वी में, ICR के 1st Director General कौन है, तो इनका नाम क्या है, के एल चड़ा, क्या नाम है इनका, के एल चड़ा, आम के साथ फीलर फसल, कौन कौन लगा सकते हैं, पपीता, फालसा और पि यह हो बताओ आम का तो यह आम का एक बाग लगा दिया अब इसमें चारो तरफ यह तो आम लगे हुए है यहां भी आम है यहां भी आम है यहां पे जो खाली जगह है इसमें जो पौधा लगाते हैं इसे हम कहते हैं फीलर क्या बोलते हैं इसको फीलर पादप कौन सा पादप ह मेन आम है ये आम है अब इसके साथ फीलर लगाना है तो एक्जाम में सिद्धा टिक कर देता है पपीता क्या टिक कर दिया पपीता लेकिन ऐसा नहीं है इसके साथ आप करौंदा भी लगा सकते हो देखो एक्जाम में कैसा प्रशन पूछेगा करौंदा भी लगा सकते हैं इस इसके साथ आप भालसा भी लगा सकते हो इसके साथ अगर बात करें तो ओनियन यानि कि पियाज भी लगा सकते हो गारलिक भी लगा सकते हो पालक भी लगा सकते हैं यह सब लग सकता है ऐसा नहीं कि यह खाली जगह है तो यहां पालक लगाऊंगा तो पालक मना कर देगा ने न कौन सा फाइदा होगा किसानों को सबसे अच्छा कौन होगा पपीता सबसे अच्छा कौन होगा पपीता और अगर उप्सन रहता सभी तो क्या टिक करते मेरे दोस्त सभी क्या टिक कर दोगे सभी कि आम के साथ फीलर पादब क्या लगाएंगे ये सारे लगा सकते हो किस में फ राजस्थान में आम के साथ फीलर क्रॉब तो क्या लगाएंगे करोंदा क्या लगाते हैं करोंदा क्योंकि राजस्थान में पपीता होगा नहीं तो राजस्थान में क्या लगाना है करोंदा यह नहीं कि रटोगे तो गलती कर दोगे आपके एक्जाम में बहुत डिफरेंट different type के question आते हैं twist हो रहे हैं इसलिए आप यह सब रट के जवाब मत देना तो पपीता हो गया चले अब आते हैं ICMR Indian Council of Medical Research यह सबसे पहले है कहां यही direct person JRF का है 2013 का यह है मेरे दोस्त कहां New Delhi में कहां है New Delhi में यह JRF 2013 उस टाइम तो कहा है New Delhi में और यहां के बैग्यानिकों ने बताया कि आपको daily सबजी कितना खाना चाहिए 300 ग्राम और 300 ग्राम में 120 ग्राम खाना चाहिए हरी सबजी कौन सा सबजी हरी हरी सबजी यानि कि green vegetables कौन खाना चाहिए green leafy vegetables या green vegetables के वल लिखा गया है क्या है green vegetable हरी सबजी आपको खाना चाहिए फल डेली कितना खाना चाहिए 120 ग्राम लेकिन दुर्भाग्य है इस देश की 120 दिन में तो हम फल देखते हैं खाना तो दूर की बात कितने दिनों में 120 दिनों में फल देख लेते हैं दर्सन कर लेते हैं सब्जी कितना खाना चाहिए बताओ 300 ग्राम 300 ग् किसके अनुसार ICMR ये ध्यान रखना यहां medical है क्या नाम है medical अगर लड़का पूछ ले medicinal medicinal ये भी गलत हो जाएंगे ध्यान रखना ये गलत किया हो medicinal गलत होगा क्या होगा ICMR का पूरा नाम पूछेगा Indian कौनसी लॉप medical research है क्या है medical research क्या medicinal होगा नहीं medical research कहा है न्यू देली में ये बैग्यानिक जो होते हैं सरीर के भार के अनुसार बताते हैं कि एक adult को एक बयस को कितना रोज क्या खाना चाहिए तो सबजी 300 ग्राम खाना चाहिए 120 ग्राम हरी सबजी फल खाना चाहिए कितना 120 ग्राम अब हम बात करें इसमें दलहनी दाल जो है वो बोलते हैं कि 80 ग्राम येने कि 80 ग्राम ऐसे खा जाना है 80 ग्राम चना का बना हुआ खाना चाहिए येने कि ऐसे लिए कच्चे हैं खा गया अनाज कितना खाना चाहिए 475 ग्राम अनाज में दोनों आ सकते हैं आपके यहां पे गेहूं भी आएंगे और क्या आएगा चावल भी आएंगे इन दोनों को मिला करके आपको कितना चबा जाना है 475 ग्राम यह डेली के भोजन का रूटीन है कि इतना खाना चाहिए तो आप लोग इससे ज़्यादा इंखाते हो कम तो खाते नहीं हो यह अभी मैं कोर्स पसुधन सहायक का 25 तारिख को लाँच करूंगा दोस्त जवरदस्त कोर्स होने वाले 25 तारिख को अपने पूरी यह कम्पलीट कोर्स लाँच होंगे अभी यह 4,699 रुपे में जहां 4,000-5,000 लोग लगा रहे हैं दूद कितना है 280 ml अब इसको 300 ml के आसपास आप लिख सकते हो कि डेली अपने दूद कितना पीना चाहिए 300 ml प्रोटीन कितना होना चाहिए इंसान 60 ग्राम खाना चाहिए 20 ग्राम इसमें चाहिए अनिमल प्रोडक्ट animal product में क्या हो गया जैसे आप अंड़ा खा सकते हो दूद खा सकते हो इन सब में पी सकते हो यह हो गया animal product चले आज की कहानी चोटी सी lecture थे और यह general introduction इसमें एक teacher कुछ भी नहीं कर सकता ये तो जो होते हैं वही मैं पढ़ा रहा हूँ समझाने का टॉपिक एक्शुल में कल सुरू करूँगा जिसका नाम होगा प्रोपगेशन क्या नाम है प्रोपगेशन दो तीन दिन का वो लेक्चर चलेंगे बहुत ही सांदार लेक्चर आज तो हमने जनरल बात किया कि कहां क्या होते हैं कौन सा बिटामिन है कौन सा बिटामिन सी जागा एक और आपको ये साइन्मेंट देता हूँ एक बिटामिन के टॉपिक आते हैं बिटामिन पढ़ लेना आप चोटी सी टॉपिक है लोग इसको निप्टा ही देते हैं अपन बिटामिन बिटामिन वाले क्योंकि ये छोड़ूंगा तो फलो के औस दिये महत्ता में बात कर लेते हैं देखो जैसे ए अब बता ही कर ही देता हूँ इसमें क्या है बिटामिन ए इस साल प्रस्ण आये थे या जिरोभ ठेलिमा रतवंधी या जिरोभ ठेलिमा बिल्कुल कलास अगर अच्छा लगता है बहतरीन क्लास होते हैं सर आपके तो लाइक कर दो दोस्तों के साथ सेयर करें बीवन जो होते हैं इसको बोलते हैं थाइमीन इसमें टीचर नहीं कुछ करेगा 2-4 वार देखोольш운 अपने आप याद हो जाएंगे B1 का नाम क्या है थाइमीन और इसकी कमी से होता है बेरी बेरी काजू जो खाओ काजू में कौन है बिटामिन B1 है अभी आपने पढ़ा आम पपीता में कौन है बिटामिन B1 A है B2 के कमी से होते हैं राइबो फ्लेवीन और इसके कमी से मुँँ में क्या पढ़ते हैं छाले पढ़ते हैं ये आया हुआ पकोस्चन है फाइटो फोबिया किस बिटामिन की कमी से होते हैं यह एक प्रस्ण आता ही रहता है बिटामिन B2 की कमी से क्या होता है फाइटो फोबिया अगर vitamin B3 की बात करे vitamin B2 किसमे ज़्यादा पाया जाता है बेल में और B1 किसमे ज़्यादा पाया जाता है काजू में यह हरका source आपको याद नहीं रखना है क्योंकि यह पपीता में B3 पाया जाते हैं बेल में भी पाया जाता है तो यह important है B3 की common name है नियासेन, निकोटेनिक आमल आज मैं आपको न यह पेलागरा कैसा होता है यह सारे symptoms आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे कैसे क्या होते हैं जैसे B5 की बात करें तो B5 का है pentothenic 5 का मतलब होता है pentah 5 का मतलब क्या है pentah तो pentothenic आमल जिससे burning fit syndrome, burning fit का मतलब होता है ना तलवे का जलना, ये क्या कहलाता है burning fit, ये ज़्यादा teacher को होंगे security guard जो खड़े खड़े रहते हैं ना उनमें तलवों का जलना ये ज़्यादा पाया जाता है B5 की कमी से, B6 की कमी इसका common name क्या है pyridoxin और इससे होते हैं चर्म रोग, चर्म disease बोलते हो skin disease ये important भी पूछ लेता है इसलिए घर में कभी तोलियां ओलियां बदल के नहीं कि एक ही तोली घर में रखे हैं सारे परिवार उसी से नहा रहे हैं सब पोच रहे हैं फिर दूसरे को दे रहे हैं उससे क्या फैल जाता है चर्म रोग B9 को ही कहते हैं vitamin H क्या बोल बिल्कुल तो vitamin H अगला है vitamin B12 की बात करें इसे कहते हैं sinocobalamin जैसे इसकी कमी से होता है anemia का मतलब खून की कमी हमारे सरीर में एक वयस्क male में blood पाया जाता है 5.5 liter कितने पाया जाते हैं 5.5 एक female में पाया जाता है 5.0 liter ये direct पूछ लेता है एक्जाम में तो 5.5 liter और female में 5.0 इसका मतलब खून की कमी जादा किसको होगा महिलाओं को किसको होगा खून की कमी जादा किसको होते हैं female को इसका कारण है दोस महस्वल साइकल मासिक चक्र औरत को महीने में 4 दिन क्या होते हैं मासिक धर्म होते हैं इसके कारण इसमें रक्त की कमी होते ह और रक्त की कमी से होगा क्या एनीमिया क्या होंगे एनीमिया बलट की कमी ऐसे और चिरचिड़ा बन जाएंगे तुरत गुच्सा करेगी तो यह सब होते हैं एनीमिया बलट की कमी बी ट्वेल का जो नाम है उसका क्या है साइनो कोबा लामी कुछ और बात कर लेते हैं बिटाम वे सागर्दे को देख भी रहा है कि जुर्णियां और यह ठंड में आ रहे हैं पागल जुर्णियां नहीं है यह ठंड में आ रहे हैं इसा हमारे भी हो रहे हैं देख 35 साल का हो गया हूं लग रहा है बितामिन डी की कमी इसका कॉमन नेम क्या है कैलसी फेर üल क्या नाम है कैलसी फेर उल तो यह इंपोर्टेंट्ट है इसकी कमी से होते है Ricards इसे कहता है Ohisito Meliasia जब भी सब्दा आ जाए Ohisito to Rifato का مतलब होता है काठी जब भी आ जाए Calcium तो यह हठी हों से यह सब संबंधित वाले तत् Χ है Ricards का मतलब पैर जो है ना अएसा हो जाएगा इसके बीच में गैप क्या हो जाएगे ज्यादा हो जाएंगे तो इसको कहता है रिकेट्स सहर में रहनе वाले बच्चों को यह ज्यादा होते हैं अभी मैं आपको इमेज दिखाता हूँ E का नाम है टोको फेरल इसकी कमी से होते है बांजपन क्या होता है बांजपन और बिटामिन के की कमी इसका common name है नेक्तो क्यूनोन और इससे रुधीर सराव यानि blood clotting देर से होगा blood clotting क्या होगा देर से यानि आपको अगर घाव हो गया तक घाव से ना blood थक्का नहीं जमेगा वो रिष्टे रहेंगे रिष्टे रहेंगे जल्दी घाव सुखेगा ही नहीं कि कमी से बिटामिन के की कमी से अगर मान लिया जाए किसी लड़के का बिटामिन के का कमी है एक्सिडेंट हो गया तो वो blood बहता रहेगा तो मर जाएगा आदमी जल्दी उसका ठक्का नहीं जमेगा कुछ इमेज भी आपको मैं दिखाता हूँ सायद आप समझ पाओ इसमें सामाने नेम बिटामिन A का क्या है अभी आप पढ़ चुके हो क्या है रेटिनल या इसको कैरोटीन बोलते है और इसकी कमी से रतांधी या जिरोप थेलिमा ये कहां होगा आखों में होगे कहां होगे आखों में होगे इम्पोटेंट है इसका सुरुत है आपको आम और पपीता आजकल रतांधी नहीं पूछ कर क्या पूछ लेता है बताओ जिरोप थेलिमा क्या पूछ लेगा जिरोप थेलिमा ये इम्पोटेंट है अगला हम बात करते हैं बिटामिन B1 जिसका नाम क्या आपने पढ़ा थाइमीन क्या पढ़ा थाइमीन और इसकी कमी से होते हैं बेरी-बेरी ये देखो अभी तक कोई इसका इमेज नहीं दिखाया था नहीं दिखाने कोशिस किया मैंने सोचा एक बार बच्चों को दिखाऊं ये है बेरी-बेरी जो होते हैं किसकी कमी से बिटामिन B1 की कमी से अगला हम बात कर रहे हैं बिटामिन B2 इसका common name क्या है राइवोफलेविन क्या नाम है राइवोफलेविन इसके कमी से होते हैं छाले पढ़ना और इसी को बोलते हैं फाइटो फोबिया ये मुझ में क्या हो जाएगा च्छाले पड़ जाएगे तो इसको हम बोलते हैं फाइटो फोबिया अगला है बिटामिन B3 जिसका नाम क्या है नियासीन निकोटोनिक आमल इस तरह से जिवा पे आएगा इससे लार निकलते रहेंगे और हाथों में इस तर करते हैं B5 जिसका common name क्या है पेंटो थेनी काम और इससे होते हैं तलवे का जलना यानि वर्निंग फिट सिंड्रॉम यहां लग रहा है ना यह कि जलन आ रहे हैं यह कब होते हैं जब इनसान ज्यादा देर तक क्या रहेगा खड़ा रहेगा तो लगेगा तलवा रखने का मन न विजन करा दिया एक बार घर में पढ़ लोगे बिटामिन 6 की नाम क्या है पाइरी डॉक्सीन और इससे होते हैं चर्म रोग यह देखो चर्म रोग अगर ऐसा रोग हो गया स्किन डिजीज हो गया और कोई तौलिया आया इसी में पोच दिया अब इस तौलिया से दूसरे आदमी ने पोच लिया तो उसको फैल जाएंगे तो यह क्या कहलाते हैं चर्म रोग किसके कमी से होते हैं बिटामिन B6 की कमी से अगला हम बात करें बिटामिन B9 इसे हम बोलते हैं बिटामिन H और इससे होता है बालों का जड़ना यह देश में सबसे ज्यादा समस्या फैलन हैं जेनिटिक अगर पापा को बाल जड़ रहे हैं तो अपने को जड़ेंगे यानि यह नौर्मल समस्या होगे इंसान का इतना टेंसन हो गया आज जीवन में हर लोग परिशान है पैसा पैसा कमाने चक्कर में सब का बाल देखो इधर से गाइब होते जाएंगे यह दीरे है नौर्मल हाथ और यह हाथ अगर ऐसा दिख जाए यह सबसे अच्छी सिम्टम्स है अगर यह हाथ पीला पीला दिख जाए तो इसका मतलब आप में क्या है बलड की कमी है और यह ज्यादातर किसमें मैंने बताया था यह ज्यादातर होते हैं ठीमेल में पुखराज जी सर डवल आओ में कौन कौन से सबजेक्ट पढ़ाओगे डवल आओ में मैं होटी कलजर पढ़ा रहा हूँ भाई साहब एक वहाँ जेनेटिक्स पढ़ा रहा हूँ मैं जेनेटिक्स पूरा तो ऐसे कोर्स डाला हुआ है दूसरा मैंने पैथोलोजी का कुछ पूर्शन आपको पढ़ाओगा जैसे वैक्टेरिया हो गया वाइरस हो गया भंजाई उसके बाद मैं फिजियोलोजी सारे पढ़ा रहा हूँ उसके बाद जेनेटिक्स में सेल पढ़ा रहा हूँ सेल डिविजन यह नॉर्मल जो टॉपिक है यह सब सारे 4-5 टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूँ एक एकोलोजी की बात करें तो वो भी मैं पढ़ाओगा आपको इन्वारमेंटल साइंस की बात करूँ बहुत सारे बच्चे की बात था आपके कॉमेंट सबसे अच्छा भी आ रहे थे कि दिनेश सर की शांदार क्लास चल रहे है ऑनलाइन के बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे थे इसलिए इनका क्लास मैंने और ज़्यादा लगाने की कोशिस किया एग्रोनोमि आपके क्रॉप अभी शुरू करेंगे दिनेश सर तो ये परफेक्ट है चलने दो इनके क्लास अब हम बात करते हैं बीटामिन सी बीटामिन सी की नाम क्या है स्कौर्वी का अमला और इससे क्या होता है स्कर्वी एक तो देखो सकर्भी का मतलब होता है यह मसूडे भी कमजोर हो जाना क्या होता है मसूडे कमजोर यानि गम कमजोर हो जाना यह मसूडे कमजोर हो जाते हैं और समय से पहले जुर्रियां भी पढ़ने लगेंगे अब यह गम अगर यहां मस्कूडे कमजोर हो गया तो यहां से बलड क्या होंगे बाहर अब यहां यह गैपिंग हो गया तो कुछ दिनों के बाद यह दात क्या हो जाएंगे साफ हो जाएंगे तो यह है सकर्बी ध्यान रखना यह important है इसका स्रोथ है कि आपको वो चीज खाना है जिसमें बिटामिन C परचून मात्रा में पाए जाते हैं डिले बलड क्रॉपिंग बिल्कुल सही है अब हम बात करते हैं बिटामिन D की D का कॉमन नेम क्या है कैलसी फेरोल कमी से रोग क्या होंगे रिकेट्स और ये कहां जादा होते हैं सहरी छेत्रों में कौन सा छेत्रों में सहरी देखो गाउं में तो क्या होता है कि दादी जो होते हैं बच्चे को रगड रगड के एकदम तेल देते हैं तो गाउं में बच्चे को बिटामिन D मिल जाता है आसानी से और vitamin D का confirmation करवाता है जानते हो सूरि sun की ray सूरि की किरण क्या कराता है सरीर में hasta hallucinated कराता है कि इसको vitamin D को लेकिन सहर में जानते हो धूप तो मिलते नहीं है बच्चे कहां है धूप के अंदर ही रही है तो इसको sensation इसके सरीर में पूछा कौन ऐसा vitamin है जिसका संसलेशन सूरी की किरण के द्वारा होता है तो वो कौन है बिटामिन D तो सहरी छेत्रों में दिल्ली उल्लिम देखा हुआ कोलकातार में बिचारा एक ही फ्लेट में लाखों लोग इसे भरे पड़े हैं तो वहां धूप नहीं मिलते हैं तो धूप नहीं मिलेंगे तो हड़ियां क्या हो जाएंगे उसके कमजोर तो वहां के बच्चे को इस तरह की समस्या देखने को मिलेगा यानि इसके बीच पैरों के बीच क्या हो गया गैप जाता हो गया इसे हम बोलते है रिकेट्स क्या बोलोगे इसको रिकेट्स तो रिकेट्स किसकी कमी के कारण होते हैं बिटामिन D के कमी के कारण किसके कारण बिटामिन D के कमी के कारण अब हम बात कर लेते हैं बिटामिन E तो बिटामिन E का common name क्या है टोको फेरोल इससे होते हैं बांजपन, बांजपन को बोलते हैं esteriliti, क्या बोलते हो esteriliti, बांजपन, इसके लिए हरी सबजियां खाओ, esteriliti का मतलब आप कितना भी मेहनत कर लोगे निसेचन की किरिया नहीं होगे fertilization नहीं होगा अब fertilization नहीं होगा तब product बने जो नहीं है कि नहीं बने समय जाएगोट का मतलब बोल रहा हूं जाएगोट है नहीं मनेगा आधि मसले दस्ताải मेंजेशन नहीं होगे तो प кого दोलहां से पाईदा करेंगे और जिसका नहीं पैदा एके वह साथसे परना पर पर इससे रुधीर सराब जैसे मान लिया जाए यहाँ पर एक बलड है अब यहाँ से बलड यह थोड़ा थोड़ा इसे रिष्टा ही रहे रिष्टा रहे यह घाव जल्दी सुखेगा नहीं तो यह किसकी कमी के कारण होते हैं विटामिन के के क्या होता है मलचिंग बताना जानते हो कुछ क्या करता है नमी संदक्षन अगर में दो पॉइंट पूछा जाए कि मलचिंग का basically एम क्या होता है तो क्या बोलोगे एक तो नमी संदक्षन विल्कुल सही है यानि कि to conserve तो कंजर्व मौशर यानि की मर्दान नमी संदक्षन ये सही लिखू मर्दान नमी संदक्षन दूसरा नमी को मेंटेन करेगा और मिर्दा के ताप को भी क्या करेगा ये बाकी ये ज़्यादा अच्छा पढ़ना है अपने कहां एग्रोनोमी में अभी हम यही समझते हैं कि मल्चिंग का मतलब किसी भी पदार्व से मिट्टी को ढख देना चाहे अपने आप टी-सर्ट से ढख दो टेवल बेंड से ढख दो ताकि डाइरेक्ट सूरी की किरन किस पे ना पढ़े मिट्टी पे सूरी की किरन पढ़ने से क्या नुकसान होगा वास्पी करन की किरिया वास्पी करन और वास्पोत सर्जन में बेसिक अंतर आपको समझ में आते हैं क्या है अनूप वास्पी करण क्या है वास्पोत सर्जन क्या है पौद हो से होता हूँ तो फल में क्या होते हैं डबल यो आर वे इंटर्व्यू हटा दिया मैं तुम मचा डालता तुझे फल में क्या होते हैं वास्पी करण या वास्पोत सर्जन वास्पोत सर्जन प्लांड का कोई भी पार्ट होगा जो हवा में होते है एरियल पार्ट होगा उसमें क्या होगा ट्रांस्पिरेशन याने की वास वास्पोत सर्जन क्या होगे वास्पोत सर्जन अच्छा सर्ट को गीला करके सुखा दिया तो वास्पोत सर्जन है वास्पी करन नदी तलाब सुख जाए तो वास्पी करन ठीक है लड़कियों के केस उस सुख जाते हैं देखते हैं ऐसे गिली रहते है फिर धीरे धीरे सुख जाते हैं वो वास्पी करन ठीक है चले तो मल्चिंग का मेन जो एम होता है ये क्या है मिर्दा के ताप को क्या करना मेंटेन करेगा और दूसरा इसके नमी को क्या करेगा सनरक्षे अच्छा बताओ अगर हम ज़्यादा सेलूलोज का उपयोग करते हैं खेत में प्रैक्टिकली उपयोग जो हम समझना चाहते हैं ज़्यादा तर जैसे यह है सबोज देट गेहूं के अश्ट्रौ है ठीक है गेह यहाँ पर बताओ सेलूलोज है यह किसके बने होते हैं सेलूलोज तो जब सेलूलोज ज़्यादा होगा तो सेलूलोज पर अटेक कौन करेगा बताओ दीमक कौन करेगा दीमक क्योंकि सेलूलोज को खाना पसंद करता है कौन दीमक तो यह बड़ा अच्छा प्रशन पूछे इसमें ज्यादा और दूसरा हम समझते हैं ये same point आता है किसमें आपने पढ़ा होगा FYM में भी कि अगर FYM गोवर की खाद का ज्यादा उपयोग करोगे तो उस खेत में किसका attack बढ़ेगा दीमाक का तो ये दो point ही याद रखना है हमें तो केवल इससे मतलब था उधर की भा भासन से मतलब भी नहीं मल्चिंग किसमें होते हैं स्ट्रावेरी में किसमें करते हैं स्ट्रावेरी में first point दूसरा है tapping का मतलब क्या होता है tapping का मतलब होता है रस को निकालना किस-किस में निकालते हैं बताओ तो ये रवर में निकालते हैं नारियल में निकालते हैं और tapping की क या पपीता में करते हैं पेपेन को निकालने के लिए क्या करते हैं टेपिंग अब इता है जब बड़े एक्जाम जब दोगे तो अंतर कुछ नहीं है छोटे एक्जाम में तो ये तो सब बच्चे जानते हैं टेपिंग यार ये रवड का पेर है इसमें करते हैं लेकिन जाता है बताओ, cambium, जैसे अगर इस तना को काट दूँ और ये इसका transverse section में देखना चाहूँ, तो सबसे उपर वाला भाग हमें क्या मिलेगा इसका, इसको हम नीचे वाले भाग बोलता हूँ, छाल के जश्ट नीचे वाले, उसको हम बोलेंगे cortex, क्या बोलेंगे, cortex, उसके अंदर आपको मिलेगा, क्या मिलेगा, cambium, तो ये जो चीरा लगना चाहिए, वो कहां लगनी चाहिए, cambium के पास, उसी से अपने लेटेक्स क्या होंगे, वो बाहर आएंगे, तो ये आपको रवर पूछ लेगा, नारियल पूछ लेगे, जिसमें कौन सी क्रिया करते हैं, tapping क अगला जो करिया है, इसका नाम क्या है, roasting, क्या है, roasting, roasting का मतलब होता है, roasted का मतलब सुना है नाम, अरे यारा, chicken लाना अनुप, roasted, खता हैं ने, roasted का मतलब, सेका हुआ सुखा हुआ का सकते हैं क्या का सकते हैं सुखा हुआ एक्चुल में आप देखो कि काजु जो पेड में होते हैं इस रूप में पाये जाते हैं तुमने तो देखा ही नहीं होगा कि काजु पेड में भी लगते हैं तो ऐसे उपर से गिरते होंगे बारिस के बुंद की जैसे, लोग काजू आया तो यह देखो इस तरह से, जब फैनी बनाते हैं, काजू से क्या बनता है बताओ फैनी, यह जब बनते हैं, तो इन दोनों के रस को निकाल लिया जाता है इसको केरला उडला वाले क्या करते हैं फेनी एक नाद होता है बड़ा सा टैब उसमें डाल करके डांस करते हैं वो टैब बजा देते हैं गाना का और उसमें डांस करेंगे यह हाथ से थोड़े इतना करते रहेंगा वो कूदेंगे अंदर आता है वो लेधर वाला देखा होग अब ही इसको fermented किया जाएगा किन्वन तो किन्वन की किरिया के द्वारा बोटल में बंदूंद करके ये post harvest में अपन पढ़ेंगे कि फैननी कैसे बनते हैं अभे हमें केवल समझना ये काजू को ऐसा निकाल लिया गया यहां से निकाल लिया गया अब काजू जो होते देखो ये कितने काले काले काजू है समझो ये साधी के पहले की अवस्था है साधी करने जाता है तो साधी करने काला ललका अप जाए तो उसकी कीमत मार्केट में कम होते हैं कोई देखेगा ने तो क्या करते हैं इसके निपा पोती कर देते हैं निपा पोती का मतलब ब्लीच करेंगे बुलेंगे रे जा जा कौन सा तुम पहले पता करोगे कौन सा सेलून अच्छा है जो एदम काला का गोरा बना दे तो वहाँ पर हम जाएंगे तो यह सारे काले थे इसकी मार्केट में वैल्यू क्या था बहुत ही कम अब सोचा यार इसको क्यों ने अब गोरा किया जाए तो देखो यह इसको मसीन से निकाल दिया जाता है तो उबर की जो पतली परत होते हैं वो तो यहां से क्या हो जाएगा रिमूव हो जाते हैं जो कैसा कलर था बता बलेक इन कलर था उसको क्या किया इस मसीन स यहां ध्यान डखना मसीन में, तो यह जब गर्म पे इसे निकलते हैं, तो इसमें जो भी नमी रहेगा, उन नमी को क्या कर लेगा ये, एब्जौर्ब करेगा, कौन करेगा, मसीन, तो इस काजू में नमी की मात्रा क्या हो जाएगी, कम, अब इसमें खुसबू भी चाहिए, अ काजू जब खुलते हैं न तो हलका से इसमें क्या आते हैं एरोमा आते हैं खुसबू अभी इसको पैक कर दिया जाएगा अभी ये मार्केट में आ जाएगा तेरे पास 900 रुपे केजी 1000 रुपे केजी क्यों इसकी कीमत को हमने बढ़ाया पर यही रोम मेटेरियल आप केरला में जाके लेलो केवल रोष्टिंग के पहले की मेटेरियल आप लेलो तो ये आपको मिल जाएगा 100 रुपे केजी और ये काजू मिलते हैं 1100 रुपे केजी तो दोनों में इतना अंतर हो जाते हैं, ठीक है, तो गोरा बनने का बहुत सारे फाइदा है, अब हम बात करेंगे स्टैकिंग की, इसकी बात करेंगे, अपने बार बार ना होटी कल्चर में इस टोपिक को इतनी बार नहीं पड़े, इसलिए होटी कल्चर जेनरल 30-40 दिन लगते हैं, अब ये बार बार क्या होता है, सहारा देना, हम उन प्लांट को सहारा देंगे, जिनका नेचर होगा, इन डिटर्मिनेट टाइब, अरे सर, न या सब्द ला रहे हो, इन डिटर्मिनेट का मतलब होता है, असिमित, क्या है, असिमित, दो तरह के टमाटर होते हैं, एक का नाम क्या है, सिमित, औ और दूसरे का नाम क्या है असिमित, असिमित का मतलब असिमित, इन डिटर्मिनेट, इसको क्या बोलते हैं, इन डिटर्मिनेट, और ये है डिटर्मिनेट, डिटर्मिनेट का मतलब होता है, पहले से निर्धारित है, सिमित है, कि इसका ग्रोथ यही होना है, इसको हम क्या बोलेंगे डिटर्मिनेट नाम से पता है इसका सिमित है एक सीमा है इसमें ना सीमा है या बिना सीमा इसमें कोई सीमा नहीं है किसकी सीमा नहीं है सर जी ब्रधी की सीमा नहीं है यानि ग्रोथ की सीमा नहीं है अच्छा अगर ग्रोथ की सीमा नहीं है तो ये प्ल नीचे बना दिया इसलिए क्योंकि टमाटा की बजन से कहा आ जाएगा नीचे आ जाएगा अब इसमें क्या करते हैं नीचे आप पहला पिकिंग करोगे पिकिंग का मतलब समझते हो पिक का मतलब तोड़ना अरे यार उसको पिक कर देना रेलवे स्टेशन पे जाना बाइक से उसको पिक कर लेना तो रेलवे स्टेशन पे तो हजारों याक्तरी है अब पिक करना का मतलब हो रहे हैं तो कैसा सर्ट पहने हुए है तो सर्वन आ रहा है बुलू सर्ट पहन के बुलू वाले पिक करना है तो बुलू वाले क्या कर लिया है पिक कर लिया है तो पिक का मतलब क्या होता है. उसको वहाँ से हटा देना उस area से क्या करना है उसको remove करना है. तो East area से tomato को क्या करतेना है. पिक ही को सब्द यूज करते है हम harvesting क्या यूज करोगे बता लेकिन जब हम बहुत सारे पिक करते हैं जयसे lucern में वरसीम में पांचे वार पिक करते हैं हर्वेस्टिंग करते हैं तो उसका यूज हम क्या करते हैं पिकिंग अब देखो इसका फ़र्ष्ट पिकिंग जब करेंगे तो यह पहली पिकिंग करने के बाद यहां से सारे टमाटर क्या हो जाएंगे हट जाएंगे यह अट गया, अब इसकी ग्रोथ होगी, क्योंकि यह सारे पोशक तत्तों जो यहां जा रहे थे, अब यहां नहीं जाएंगे, कहां बढ़ेंगे, उपर की ओर, अब इसका एक important point है, कि इसके माथे पे फूल नहीं आएगा, यह ध्यान दखना, कि अब यह आगे ग्रोथ नहीं करेगा, व्रधी नहीं करेगा, देखो जैसे, अब जो हम खेतों में लगाते हैं टमाटर, उसमें देखा होगा, ऐसे आजाते हैं, उपर उपर ही फूल चमकता रहेगा, मैं आ गया, तो आ गया का मतलब है, इसकी अब और ज़्यादा ग्रोथ नहीं होगे, बताओ, किसकी ग्रोथ ज़्यादा होगा, अब आपके एक्जाम में पूछेगा, इसको हम कहते हैं टर्मिनल, टर्मिनल को बोलते हैं हिंदी में सिर्सस्त, याद करकर के आना पड़ता है सब, टर्मिनल, इसे हम क्या बोलते हैं सिर्सस्त, और ये जो फूल लेटरल का मतलब क्या होती है साइड वाले साखा क्या कहलाएगी लेटरल और उपर वाले क्या कहलाएगा टर्मिनल या इसका नाम है एपिकल क्या नाम दोगे आज के बाद बताओ एपिकल या क्या बोलोगे टर्मिनल तो बताओ कौन ऐसा ग्रोथ है जिसके उपर टर्मिनल फ प्लावर, Determinate में, किस में आते हैं, घरररमिनीनेट में अगर Terminal flower आ गया, इसका मतलब, इसका जो वरधी होगा, वो कैसा होगा, सिमित, कैसा वरधी होगा, और ये जो वरधी, ऐसे वाले जो होते हैं, ये खूले खेत में लगाते हैं, खुले मैदान या खुले खेत लिख दू, open field में, कहां लगाते हैं बताओ, open field में इसका लगाते हैं, अच्छा बताओ, दोनों टमाटर में production में किसकी बात करें, बताओ, यह देखो production की चर्चा करें, तो इससे और अच्छा हम समझ सकते हैं, यह green house में लगाया जाता है, और इसकी growth है indeterminate, कैसा growth है, indeterminate, नीचे से आप टमाटर, MSC में मेरा research वर्क भी था, green house में टमाटर पे, इसको आप जितना ज्यादा तोड़ते जाओगे, यह उपर बढ़ता जाएगा, और उपर यह जो किरिया, टमाटर को रसी से बांग देते हैं, इसको हम कहते हैं training, क्या ब ख्लाबर के आने के बाद की अवस्था मैंने आपको समझाया है, क्या यूज करेंगे इसके लिए, प्रूनिंग, अरे प्रूनिंग का मतलब हलकी कटाई, और ट्रेनिंग का मतलब जादा कटाई, है भी कटाई का मतलब क्या होता है, ट्रेनिंग, और प्रूनिंग का मतलब चोटी-चोटी कटाई, उसको हम क्या बोलेंगे, प्रूनी, तो ये रसी से बान दिया जाता है, और ये उपर-उपर ये जाता रहेगा, तो ये कौन सा ग्रोथ है, बताओ, इंडिटेर्मिनेट, कैसा ग्रोथ है, इंडिटेर्मिनेट, तो अस्टेकिंग का मतलब सहारा देना किस में करते हैं, टमाटा रिमिया और किस में करते हैं, बताओ, केले, चलवा गया, अब हम बात करेंगे, मेटा किंग, अच्छा पॉइंट है, बाकी लोग तो मेटा किंग किस में करते हैं, केला हम काम खता, इतना ही तो पढ़ना है, मेटा किस में होता है, केला में, अब ब बोलते हैं pseudo stem, समझना इस बात को, क्या बोलोगे इसको आज के बाद, क्या ये तना है ये pseudo है, pseudo का मतलब होता है अवहासी, कैसा होगा बताओ, अवहासी, आ गलत लिख दिया न, अवहासी, कैसा होगा, अवहासी, या इसको बोलते है false system, सत्य है या सत्य है, असत्य है, क्योंकि Anatomy Biology में पढ़ते हैं आपको इससे मतलब नहीं यह सूडो अश्टेम है अगर पूछा जाए केला के जमीन के उपर के भाग क्या कहलाता है तो आप बोलोगे सूडो अश्टेम और इसको हमने बना दिया स्वाइल यानि जमीन और जमीन के नीचे के भाग यह कहलाता है राई जो क्या कहलाएगा बताओ बताओ जमीन के उपर केला को क्या बोलोगे सूडो अश्टेम जमीन के नीचे का पार्ट क्या कहलाएगा राई जोम अच्छा इसका मतलब से सबसे पहले डेबलफ हुआ होगा केला में क्या राई जोम अब इस राई जोम को बना लेते हैं इस तरह से इस राइजोम से हलका हलका ऐसे डिबलफ होते हैं इसको हम बोलते हैं सकर्स क्या बोलोगे बताओ सकर्स किस से डिबलफ हुआ है राइजोम तो सबसे पहले नीचे क्या बना है राइजोम राइजोम से क्या बना है सकर्स और ये सकर्स जब बड़ा हो जाए और यहां एक तलव तलवार के जैसा ऐसा बन जाए तो इसको हम बोलेंगे सौड सकर क्या बोलोगे इसको सौड सकर का मतलब तलवार के जैसा सकर क्या कहलाएगा सौड सकर अब एक्जाम में क्या प्रशनाएंगे केला का प्रवर्धन करते हैं केला का प्रवर्धन करते हैं किस से करते हो आपके प अप्सन आएगा फ़स्ट राइजोम, सकेंड उप्सन आजाएगा सकर्स, थार्ड उप्सन आएगा सोड सकर्स और फोर्थ उप्सन आगया ओल ओफ दिच, तो क्या टिक करेंगे ओल ओफ दिच, दोनों प्रशनों में आप गलती मत कर देना, सेम इसी प्रशन को यहां आ सकता ह राइजोम, सकर्स, सोड सकर्स, अब यह फ़स्ट उप्सन, यह सकेंड, यह थर्ड और फोर्थ नमबर आजाएगा बलब, तो केला का प्रवर्धन करते हैं, ठीक है, यह आपको उदैपूर से ढख गया होगा बलब, तो यहां लिख देता हूँ, बलब, अब यह चारों में बताई कौन सा टिक करोगे, इजी कोशन है, सब रट लेते हैं, क्या करोगे टिक, क्यों, जबकि उत्पत्ती तो किस से हुई है, राइजोम से, फिर किस से, सकर्स, फिर किस, क्या बना है इसमें, सोड सकर्स, फिर भी हम सोड सकर्स टिक करते हैं, बताओ, कारण, नहीं पता है क्या है रीजन ओनलाइन वाले भाई साहब कुछ है कोई रीजन उजन बता दें कोई बोलो तो तब तब मज़ा है कि हाँ भाई कुछ है इनसान को पढ़ा रहा हूँ किसी से प्रावर्धन का मतलब क्या होता है नुक बताओ बोलोगे तम मज़ाए है प्रावर्धन का मतलब सरवन गाडड़ी नया पोधा प्रावर्धन का मतलब मेरा प्रावर्धन का मतलब हम जन्तूं में उप्योग करते हैं प्रजनन कि भाई प्रजनन हम जैसे है हम अपने पिढ़ी को बढ़ाने के लिए दो-चार बच्चे पेदा कर लें इसको क्या बोलोगे प्रवर्धन प्र का मतलब क्या होता है पहले और वर्धन का मतलब क्या होता है गुनच यानि मल्टिप्लिकेशन पहले कोई प्लांट है इसका गुनच करके 4-5 प्लांट बना दिया that's is propagation प्रवर्धन प्रजनन क्या है पहले कोई इंसान थे हमारे दादा थे पापा थे या खुद मैं हरे राम हू इससे योगिक बन गया that's is प्रजनन क्या कहलाएगा प्रजनन प्लांट के केस में जड़ा देखना पॉइंट हमें क्या करना है नया प्लांट बनाना है भाई एक ऐसा प्लांट बो रहाओं खेत में जिससे नया प्लांट बनेगा यह जवान प्लांट बनेगा इसको हम क्या बोलेंगे प्रवर्धन उसकी संख्यां को क्या करना है बढ़ाना है तो अब आप समझना सबसे छोटा इसमें कौन है राइजोम इससे बढ़ा कौन है सकर्ष उससे बढ़ा कौन है अब आप समझो यहाँ एक लड़की को साधी करना है उसके पास हमने तीन ओप्सन दिया गुडिया तुझे जो पसंद है कर ले मैं साधी करा दूगा उए लड़का को मैं रखा तीन उप्षन में एक लड़का आठ साल का है एक लड़का आधार काड लेक खड़ा है कि मेरे को भी देख ले अठारा साल का हूँ लड़की किस से साधी करेगी आठ साल बारा साल अठा सारा साल वाला बहुत जल्द फाश्ट अपनी जन संग्या को बढ़ा सकता है आठ साल वाला बोलेगा अभी पांच साल इंतजार करना पड़ेगा भै इसका मतलब प्रावर्धन के लिए इंपोटेंट पॉइंट क्या है सौड सकर्स क्योंकि सबसे डिबलब कौन हो चुका है बताओ सौड सकर्स और इसकी बजन कितना है पांच सो से लेकर पांच सो से लेकर साथ सो पचास ग्राम कितने हैं पांच सो से लेकर साथ सो पचास ग्राम इसी लिए हम सेलेक्ट करते हैं किसको सौड सकर्स को अगर अलग अलग अप्शन रहेगा तो क्या टिक करोगे सौड स और सब ही option रहा दोस्त तो क्या टिक करेंगे all क्या टिक करेंगे ये दोनों में आप गलती मत करना क्योंकि बहुत confusing करेंगे अब हम आते हैं अपने topic पे कि में talking होता क्या है आप एक कटे हुए भाग तो देख लिए हो ना अब हम आते हैं कहानी को आगे बढ़ाते हैं देखो करेंगे चुपके गुमते रहते हैं याटाव इसको सपने हैं अभी तक मैं ये नाउंस नहीं किया हूँ कि अलग कर दिया हूँ मैं अराम से पढ़ाता हूँ कभी ने देखा हूँ कोई नाम हूँ उधर वाले में खाली चल जा कि हाइटेक किदर है तो बोलेगा भी ना कहा हैς रहने दे के चले आप देखें अपनी बात करें या बनाना था को बना दिये आपने यह केला है मैं क्या होगा जिसकी पत्ति ना ऐसे ग्रोथ करें मैं। तो यह होते हैं मोनोगोट क्या होता है यह अब देखो इससे नाप हो सकता तो कहां जा रहा था बताओ उपर और यह सारे ग्रोथ कर रहे थे बहुत अच्छे से उपर जा रहा था पोसकता तो ग्रोथ कर रहे थे यह केला और केला का बन रहा था यहां से बंच क्या बन रहा थ बताओ, इसको क्या बोलते हैं, यह सम नाम याद रखना, इसको हम क्या बोलेंगे, बंच, और बंच में होते हैं फिंगर, क्या होंगे यहां पे बताओ, यह जो केला बन रहे हैं, इसको हम क्या बोलेंगे आज के बाद, फिंगर, क्या बोलोगे, फिंगर, तो यह हैं फिंगर अब तो सरी इसको केला यूज नहीं करेंगे क्या बोलोगे इसको फिंगर, पूरी फिंगर मिल जाएंगे तो क्या बनेंगे बंच, तो वो जो केला से तूटते हैं वो क्या है बंच, बंच में बहुत सारे क्या है फिंगर है, चलो ये बात समझ में आ गया अब ये जो finger या bunch बना है ये क्यों से flower से बना होगा बताओ ये बना होगा female flower से कौन से pusp से बना होगा ये बताना जरा क्योंकि लड़का को ये भी तो पता होनी चाहिए कि ये मादा से बनते है अरे फल किस से बनेंगे भाई मादा से इतनी confusion नहीं होना चाहिए मादा से बनेंगे तो ये बैचारा नर क्या करेगा ये नर बोल रहा है मैं भी हूँ ये नर भाग है तो अब condition क्या हो रहा है जरा देखें इस कहानी में क्या निसकर्स निकल रहा है नर को मैं खाना लाओ उमने अपने आपको न औरन जेब समझते हैं ताना साह घर का मालिक का मतलब नर नर आ गया जब मेरे बीडियो देखते हैं तो बहुत सारे बच्चों को मैंसे आते हैं सर आपने आखे खोल दिया कि नर कुछ नहीं है तो ये आएगा इसा गरजता हुआ खाना इसको दे दो ये मादा ना सहती रहेगी क्योंकि मादा को विचारा ये विचारी लाष्ट में खाएगी दो बच्चे को खिलाएगी मम्मी पापा को सब देखकर एक नारी ना बहुत अश्ट्रगल करती है ये खापी करके तंबाको उंबाको दवा के थोड़े बोलेगा घूम के आता हूँ अब गाउं हो जाएगा घूम के देर दो घंटे के बाद ये आएगा तब तक ये मादा विचारी खिला उलाके अराम से घर परिवार को देख रहे थी कंडिशन ये चलता रहा कितने 6-7 माह केला की बात कर रहा हूँ तेरे घर की नए किसकी बात कर रहा हूँ केला का कितने माह कंडिशन चल रहे थे 6-7 6-7 माह तक ये पोसक तत्तो का बटवारा दोनों तरफ हो रहे थे कहां कहां नर्मे भी हो रहा था और कहां हो रहा था मादा ये मादा चाह रहे थी कि हमारे जो finger है अब मैं क्या बोल रहा हूँ यूज कर रहा हूँ सब्द बताओ finger इस finger की अगर size बढ़ेगी तो market value क्या होगा ज्यादा होगा लेकिन ये डर से पती को बोलने पा रहे थी कि कहां देंगे अपने finger को देंगे बच्चों को देंगे दर से ने बोल रहे थी मन ही मन इस मादा की बात एक बैग्यानिक हमारे जैसे समझ रहा था कि नारी क्या कहना चाह रही है नारी की बात यहां सुन रहा था एक scientist ठीक है ये बैग्यानिक नारी की बात सुन रहा था तो नारी मन ही मन सोच रही थी, कि ये डोकरा मर जाता ना, तो बढ़िया होता है, बहुत दारूपी के रो जाता है, नाटक करता है, इसकी अब कोई जरूरत नहीं है, यानि ये सोच रही थी, कि इस परिवार से इसका क्या हो जाए, अलगाव हो जाए, पैज्ञाने की ये वाते समझ गया, अब क्या हुआ, यहां से सच में, उसने नर्भाग को ही हटा दिया, नर्भाग को क्या कर दिया, हटा दिया, चारों कॉंसेप्ट एक में ही समझेंगे अपन, तो नर्भाग को हटाना कहलाता है, डी, नेवलिंग, क्या कहलाएगा बताओ, दी का मतलब क्या होता है, हटाना, और नेवलिंग का मतलब होता है, नर्भाग, कौंसे भाग बताओ, नर्भाग, नर्भाग को हटाना क्या कहलाएगा, दी, नेवलिंग, अगर नर्भाग को हटा दिया, और नर भाग गिरा रह गया खेत में अरे मेरे को काट दिया रहे कहां है खेत के नीचे अब किसान क्या करेगा इसको ले जाएगा बड़ा सा भाग है तो दो केजी के भाग को मंडी में बेच देगा 15 रुपे 15 रुपे 20 रुपे 20 रुपे तो इसके बन जाएंगे सबची क्या बन जाएगा तो बताओ किसान को दो फाइदा क्या क्या फाइदा है एक तो जो पोसक तद तो इसमें जा रहे थे अननेसेसरी ये खा के धाकार मार रहा था इसकी कोई जरूरत नहीं थे तो ये हट गया अब ये न्यूट्रियंट्स कहा आएंगे बताओ फिमेल पार्ट में जिससे केले की साइज भी क्या होगी बढ़ेगी और अगर हर एक प्लांट से 20 रुपिया का इंकम अंति मवस्था हो रहा है अंति मवस्था अगर किसी किसान के पास एक लाख केला का पेड़ हो तो एक लाख इंटू 20 कर ले मज़ा आ गया कितने लाख के इंकम हो गई 20 लाख जिससे किसान समझ ही ने पा रहा है कि अरे यार नर को हटाने में इतनी बड़ी फाइदा है हटाओ सब को तो दना दन चाकु लाया अगले दिन सारे नर को काटके क्या कर दिया इस किरिया को हम क्या बोलेंगे डी नेवलिंग क्या बोलेंगे अब डी नेवलिंग हो गया नर बिचारा परिशान था अब डी नेवलिंग किरिया के बाद समझना फर्ष्ट किरिया हम क्या करते हैं केला में फर्ष्ट किरिया करते हैं जिसका नाम है स्टैकिंग स्टैकिंग का मतलब क्या होता है सहारा देना केला के पेड़ को हम क्या देंगे सहारा स्टैकिंग यूज नहीं करके इसके लिए हम proper सब्द यूज करते हैं, जिसका नाम है proping, क्या यूज करते हैं बताओ, proping, क्या यूज करोगे, proping का भी मतलब होता है क्या, सहारा देना, और second इसके बाद हम यूज करेंगे denavelling, क्या यूज करोगे सब्द, denavelling, denavelling का मतलब, नर्भाग को क्या कर देना, हट अब देखो नर्भाग को हटाने के बाद अभी इसमें क्या लगा हुआ है बंच बंच है या नहीं अरे बंच है या नहीं बंच में क्या लगा हुआ है बताओ ये फिंगर फिंगर लगे हुए है ठीक है अब क्या करेगा बेपारी जो है इस बंच को ही काट दिया एक ना एक तो इसे भी कटना है मादा को तो ये बंच अलग हो गए अब बंच अलग हुआ तो condition कैसा बनेगा बताओ केवल ये पेड ऐसे खड़े ठिक है ये केला ऐसा खड़ा है और केला आप जानते हो एक वर्षी है कैसा है एक वर्षी है इसे हम क्या बोलते है annual plant है यानि यह हर साल अपना अलग जीवन साइकल पूरा करेगा लाइफ साइकल हर साल अलग अलग पूरा करेंगे भाई अब देखना condition ये बना हुआ है इसके बाद की कहानी अब ये condition बना हुआ है अभी फल लेने के बाद केला का ये condition कितने दीनों में बन जाएंगे आठ से नौ माह में ये condition इसका क्या हुआ बन गया ठिक है पोसक तक्त्यू का काम तो विचारा का ठेली का है अगेन पोसक तक्त्यू कहां गया उपर देखा रहे आज तो कोई लेने वाला ही नहीं है ना तो मादा है ना ही नर है कुछ है ही नहीं विचारा तो ये उपर जा रहा है उपर में इसकी जो टिप की लंबाई है ये क्या होती जाएगी देखा ओगा पुराने केला में कहीं नहीं बढ़ते हैं कहां बढ़ेंगे वो उपर का भाग बढ़ता जाएगा अब इसी को बैग्यानिक क्या कर सकता है दो केस आप केवल टिप को हटा दो उपर भाग हटाएंगे तो साइड वाली साखा बढ़ने लगेंगे अब इससे हमें कोई केला तो बनने वाला तो है नहीं तो बैग्यानिक ने सोचा इस पोसक तत्तु का बचाव करो इसको बचाओ क्योंने इसको हम जमीन से ही काट दे यहां से ही काट दो तो जमीन से कितनी उचाई पे बोलता है 45 से 50 सेंटी मीटर यानि कि आधा मीटर इतना ही आएंगे आधा मीटर मान ले तो जमीन से क्यों रखा हाप मीटर क्योंकि अगर जमीन से ही केला को काट दोगे तो पैथोजन का अटेक बहुत ज़्यादा हो जाएगे कवाग, बैक्टेरिया ये सब क्या होगे बहुत ज़्यादा अकर्मन करेंगे तो यहाँ पर ग्रोथ ही नहीं होगा बैचारा वो सारे बीमारी फैल जाएंगे उसमें तो जमीन से कितनी उचाई पर हमें काट देना है बताओ 45 से कितना 50 सेंटीमीटर की उचाई पर आपको क्या कर देना है कट कर दिये, तो यह यहाँ से हमने क्या कर दिया, इसको काट दिया बस काट दिया तो ठीक है काट दोगे तो अब क्या बनेगा अगला कंडिशन जब आप काट दोगे तो देखो हमारा केस यह बना हुआ है यहाँ से काट दिये अब ग्रोथ होगा भ्यानक ऐसे करके देखना कभी पलांट को पोसक तो न्यूट्रियंट जिसको कहां जाना था, उपर उपर देखा यार, यह तो हवा है पागल इधर तो कुछ है ही ने इनेक्टिव हो जाओंगा तो यह कहां आना चाहेगा बताओ नीचे, कहां आया अब सारा पोसक तो यहां इकठा होने लगेगा साइकल चला तो था जरूर लेकिन कम्ब्लीट ने हो पाया रिसाइकलिंग कहां हो रहे हैं टुवार्ट्स अर्थ की तरफ यहां पे इकठा होने लगेगा आपस में सब बात करेगा अरे यार कहला में क्या कर दिया यह का यह उपर जा रहा था नीचे आ रहा था पतियों में आराम से हमारा नीट्रियंट साइकल चल रहे थे पूरा होके अब तो जाओं कहां बोला रे कुछ ने करना बैठा आदमी ना सैतान का होता है बैठा है तो चल कुछ नहीं, कुछ परजनन कर लेते हैं, और क्या, जो परजनन करने वाला पार्ट है, उसको निउट्रियंट दे देते हैं, उसमें उर्जा की क्या पढ़ती होगी, जरूरत पढ़ते होगे, अवसकता, अब बताओ, इस केला में, कटे हुए भाग में, में तो कुछ डेबलब हुआ नहीं, तो इसके जमीन के नीचे के भाग मैंने क्या बताया था, बताओ, क्या बताया, राइजोम, तो सारा ताकत अभी किसके पास है, राइजोम, तो ये नूट्रियेंट्स बोला, रे चल चल राइजोम को दे देते हैं सकती, कि उपर अब तो इस राइजोम ने बोला कि अरे भाई साहर, मेरे क्या करना, मेरे से बढ़ा वाले जो भाई है ना, उसका नाम हो जाएगा सकर्स, क्या हो जाएगा, तो बताओ, अगर नूट्रियेंट्स का नीचे की ओर आना, किसका बढ़ावा देगा, बताओ, बहुत सारे क्या है सकर्स, अब बताओ, इस सकर्स को हटाना, सकर्स को हटाना, क्या कहलाएगा, डी सकरिंग, क्या कहलाएगा, तो कौन सा पार्ट अपन पढ़ रहे थे, बताओ, पहला पार्ट क्या पढ़े है, स्टैकिंग, या प्रोपिंग, कौन सा यूज करेंगे, प्रोपिंग, सकेंड हमने क्या पढ़ा दी नेवलिंग फ़र्ड हमने क्या किया था मेटाकिंग काट देना क्या कहलाएगा बताओ मेटाकिंग कितने सेंटिमीटर की उचाई से 45 से 50 क्या कहलाएगा मेटाकिंग मेटाकिंग के बाद इसमें क्या बढ़ने लगेगा सकर्स, सकर्स को हटाना क्या कहलाएगा डी सकरिंग, क्या कहलाएगा डी सकरिंग, चलो अब आगे अब ये आ गया डी सकरिंग, तो अब ये सकर्स को, कुछ-कुछ सकर्स को हटाने लगे, दो सकर्स है हमने रखा, दो या तीन सकर्स अब ये तीन सकर्स बड़ा होके ऐसे ऐसे बना देगा जिसको हम बोलेंगे सौड सकर्स क्या बोलोगे बताओ अच्छा अब बताओ एक किसान के पास जरा समझना इस कहानी को अच्छे एक किसान के पास बड़े बेपारी था इसके पास एक लाख प्लांट था कितने प्लांट हैं कितने सकर्स बना रहे हैं बताओं 13 से 4 सकर्स अब suppose that किसी के पास 500 प्लांट हैं जयदा नहें छोटा वे रही हैं छोटा किसान 500 तो 500 into 1 प्लांट से 4 सकर्स तो 500 प्लांट से इतने सकर्स कितने हो गये बताओ equal to लिख देता हूँ 2000 सकर्स एक सकर्स को आप खरीदने जाना मार्केट में इसकी प्राइस अभी की प्राइस में 100 से 150 रुपे कितने लेंगे आप से 100 से 150 तो हमारे पास एक छोटा 500 प्लांट कुछ ने 500 प्लांट तो आप लगा सकते हो जानते हो कितने में मैं बोलूँ एक बहुत छोटे भाग में लगा सकते हैं अपने क्योंकि इसकी दूरी हम रखते हैं कितना बताओ 2 इंटू 2 पे तो 500 प्लांट याने की 20 मीटर खेत लंबा हो 20 ने 80 मीटर और 80 मीटर क्या हो चोड़ा तो कितने लग जाएंगे प्लांट बताओ 2 इंटू 2 तो ये तो बहुत ज कितना हो जाएगा 20 और 20 ठीक है 40 मीटर लंबा और 40 मीटर चोड़े वाले खेत में ही अपने काम हो जाएंगे तो अब देखो 2 हजार प्लांट इंटू 100 ही कर ले अपना 100 तो कितना आ गया 1 2 3 0 और 1 2 0 लाक की इनकम हम किससे कमा सकते हैं बताओ जिसको तुने बरबाद कर दिया था एक बेपारी केला लेकर के कुछ कर नहीं रहा था उसको बरबाद करता केवल कौन सी किरिया अपनाने से में टॉकिंग कौन सी किरिया में टॉकिंग इससे क्या बिर्धी हो जाएगा बताओ राइजोम का ग्रोथ होगा उससे किसका डेवलेप्मेंट होगा सकर्स सकर्स को हटाना क्या कहलाएगा डी सकरिंग इससे क्या बनेंगे बताओ short suckers और short suckers को market में हम बेच सकते हैं या हम कह सकते हैं next year यही short suckers दुसरे खेतों में लगा सकते हैं बाहर से आपको खरिदना ने पड़ेगा ताकि again इसका cycle चलता रहेगा तो बताओ केला का हमने 4 important operation पढ़ा कौन-कौन first का नाम क्या था सहारा देना, proping second का नाम क्या है denavelling, denavelling का मतलब नर भाग को क्या करना, हटाना और third का नाम क्या है बताओ, metaking और fourth का नाम है de-suckring, fourth का नाम क्या है de-suckring, चले आगे de-suckring, देखो यह सकर्स दिख रहे हैं न, इनको हटाना क्या कहलाएगा, de-suckring de-navelling, यह देखो अच्छा image यह तो क्या कहलाएगा, यह फिंगर और फिंगर लगते हैं, किस flower में बता चुका हूँ, female में यह stock हो गया, यह कौन सा flower है male flower, और यह वाले nutrients यहां से कहां पास हो रहे हैं इसमें, वो तो कहाने के जर्य मुझे अलग-अलग बनाना पड़ा, अब यह अगर nutrients यह हैं, इसे रोक दो इधर आईगा ही नहीं तो इसको हम क्या बोलेंगे, de-navelling यहां और देखो, ground वाले नीचे वाले भाग क्या कहलाता है rhizome, क्या कहलाएगा कहीं और मैं अच्छा image कहीं ने कहीं और दिखाया होगा देखो, यहां आच वो वाले भाग क्या कहला रहा है बताओ, बंच, क्या कहलाएगा वो, बंच, यह है कॉर्म, यह क्या कहला रहा है राइजोंग, इस से बड़ा यह क्या बन रहा है सकर्च, ये क्या है, सकर्च ये तो tissue culture में उपयोग करते हैं केला, अश्ट्रावेरी, ये सब आजकल बहुत ज़्यादा उपयोग हो रहा है कहाँ tissue culture में, तो इसको बोलते हैं propping, बड़े वाले केले को साहरा देना क्या कहलाएगा, propping ये भी propping किसमें करते हैं, गन्ना में 57 गन्ने को बांग देते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, propping, चलो आगे बढ़ते हैं आगला है bending bending किरिया क्या हो नीचे, ये सोता रहता है तो लोग ना वही students हो फालतू में मेहनत करता हो इतिहास आर में तुझे निन नहीं आता होगा आर्ट इन कल्चर में भी नहीं आएगा क्योंकि इनसान चाहता है हमें लिखाते रहो 4-5 पेज लिखा दूना मजाग से, तो बोलेगा, मस्त पढ़ा है आज तो वो गुन दियने भगवाने भालतू में रटता हो और कोई मतलब बनते हैं एशी पढ़ा बेंडिं किसमें करते हैं? अम्रूद में कहां होते हैं? महाराष्टा में कहां करते हैं इसको? महाराष्टा में next point caperification किसमें होता है? अंजीर में किसलिए करते हैं? pollination के लिए परागन के लिए क्या करते हैं कैप्रिफिकेशन किसमे करते हैं अंजीर में ये गदे लोग जैपुर उपुर में इसी पढ़ाते हैं पांच बार बोल देगा बोलेगा मैं ने पढ़ा दिया तो लड़के भी पांच बार नरिंदर मेरा पढ़ा देगा Caprification किस में करते हैं इंदर- ανجeer में किसलिए करते हैं परागन की किरिया करते हैं नेक्स्ट है दुवा लगाना यensive करते हैं ढूआप समझो इधर concept को अगला है bending bending का मतलब क्या होता है जुका देना अब जैसे मुझे इसे जुका दे मुझे अमरूत का पेड़ों मुझे इसे जुका दे और मेरे माथे पे संसलेशन होता है ओकजीन का ओकजीन का संसलेशन कहा होते हैं अगर एक्जाम में पूछा जाए तो बताओ हार्मोन पढ़ाऊंगा बड़ा अच्छा कोई भी एक्जाम ऐसा नहीं जो इससे प्रस्ट नहीं देगा सिर्स पे कहा होते हैं और इस ओकजीन की सबसे वड़ी खासियत क्या है ये ना कभी भी साखा देखना पसंद नहीं करता है इसकी सबसे अच्छी खास वाग इसको पसंद है लंबा लंबाई को बढ़ाता जाएगा बढ़ाता जाएगा बढ़ाता जाएगा ये उपर है बोलेगा रहे चल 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 कोई पेड लंबा कब होगा बताओ क्या concept है कि पेड लंबा हो रहे हैं जब इसकी side वाले साखा क्या होंगे growth नहीं करेंगे तब वो पेड क्या होगा लंबा आपने कभी नहीं देखा होगा जाड़ी नुमा व्रक्स लंबे होते हैं क्योंकि जाड़ी बनेगा तो कौन सी branch आ रही है lateral अभी तो मैंने बोला ये वाले branch कौन का लाएगा lateral अरे तो पोसक ता तो बट रहे हैं ना हर जगा यहाँ साखा यहाँ साखा तो वो पेड लंबे नहीं होगे ओकजीन क्या करता है ओकजीन का काम क्या है ये ना group बना के गती करेगा नीचे की ओर वो बोले गा रे रे रुक मैं देख के आता हूं नीचे कहीं ये साइड वाला साखा तो नहीं बढ़ रहा है पागल आजकल nutrients कमा रहे हैं उपर तो ये क्या करेगा नीचे की ओर गती करेगा और ओकजीन के नीचे की ओर गती कहलाता है तलाव हिसारी क्या कहलाएगा बहुत बारे प्रस्ण पूछे गए हैं ओकजीन किधर गती करेगा नीचे की ओर जिसे हम कहते हैं अंग्रेज लोग बेसी पीटल क्या बोलोगे इसको बेसी पीटल तो बताव ओकजीन का संसलेशन कहां होता है अगर पूछा जाए तो सिंथेसिस कहां होता है तो सिंथेसिस तो होते हैं गुरु जी एपिकल पार्ट पे कौन सी पार्ट पे होते हैं एपिकल पार्ट गती कहां कर रहा है बताव नीचे की ओर तो तल की ओर तलाव हिसारे तल की ओर तलाव हिसारे बेसी बेसी का मतलब base, petal petal का मतलब towards तो base की ओर towards को हिंदी में क्या बोलते है की ओर, towards मतलब की ओर, तो कहां आ रहा है base की ओर, तो इसे क्या बोलोगे base ही, petal तो यह जब नीचे आया तो देखा अरे, side वाले साखा बढ़ रहे हैं पागल, इसको रोक, रोक, रोक तो इसको रोकेगा तो बताओ, oxygen का main function बताना lateral branching को बढ़ाएगा या reduce करेगा reduce करेगा, यानि lateral branch काट दिया तो समझ जाना reduce करेगा, और apical को क्या करता है, promote promote का मतलब क्या होता है, बताओ, बढ़ावा देना, promotes का मतलब बढ़ावा देना, तो apical को बढ़ाएगा, और lateral को रोकेगा, ये main function किसका है, oxygen अब समझ जाना, oxygen क्या करता है काम जराएग, एक line में बता दो गुरु जी उपर बनेगा, नीचे आता है, नीचे देखेगा, अच्छा सब काम ठीक है, side वाले साखा अब अगर, देखो पैक्यानिक क्या चाहते हैं, जैसे तुम लोग जब बड़े बन जाओगे, तो देखो कि यार, जैसे चना की बात बताओं, चना अगर हमारे इतना बड़ा होता खेत में इसे चना, और इस पर भली आता, तो क्या करता, छोटे-छोटे लोग तोड़ने पाते हैं, वो डंड़ा से इसे मारते हैं, तो यह से चना लाते हैं, तो वहाँ पर क्या करते हैं, इसके ओपर के भाग को यह हटा देते हैं, यहां क्या बन रहा है, बताओ, एक उदाहरन से समझा रहा हूं, ताकि अपने को अच्छे समझ में आए, यहां क्या है, ओग जीन औगजीन क्या करेगा इस चना में ये साखा आने नहीं देगा और चना को कहां ले जाएगा बोलेगा चल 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 उपर चल उपर जाना है पर हमारे बैग्यानिक बोले अरे पागल इस औगजीन को ही हटा दे न रहेगी घर में बास न बाजेगी तो इसको हटा दिया अब इसको अगर हटा दिया तो ये नीचे देखने नहीं आएगा अब नीचे नहीं देखने आएगा तो कौन सी साखा बढ़ेंगे साइड वाले साखा इसका मतलब अगर किसी प्लांट में ब्रांचिंग बढ़ाना है फलो को ज़्यादा लाना है तो हमें किसको हटा देना है औकजीन को क्या करना है अब समझो अब अमरूद के उपर जा करके चड़ करके टिप को हटाना मुश्किल काम है अरे भाई आमरूद तो ऐसे लगते हैं तो इस साखा का टिप तो यहां तो ऐसे चड़ू कैसे एधर तो पतली डाली एकदम पतली से तो चड़े कैसे इसमें चड़ूँगा तो यही तूट जाएगा ज्यानिकों ने सूचा यार यह तो बड़ा मुश्किल काम है और कोई-को चड़ना मुश्किल और अगर आप चड़के चाकू लेके उसको काटने भी गया तो एक दिन में एक पेड़ नहीं काट सकते हैं मुश्किल है पैज्यानिक ने सोचा रहे देख तुम्हें धोखा किसको देना है औगजीन को तो क्यों ने औगजीन जो माथे पे है देखो ट टिप पे है तभी तो यह नीचे आता है घूमने फिरने के लिए टहलने के लिए इस डाली को ही तुम नीचे कर दो तो उसको लगेगा मैं नीचे गूम रहा हूं और नीचे है तो इसकी ग्रोथ नहीं होगे यह मुवमेंट नहीं करेगा यह असर चकित में रहेगा यार मैं तो नीचे हो ठीक है अब कोई ग्रोथ ने इधर फटा फट सारे साखा देखो बढ़ते रहेंगे साइड वाले ब्रांचिंग क्या होते रहेंगे बढ़ते ये एक्चुल कॉंसेप्ट है किसका बेंडिंग का किसका है आप से प्रशन पूछेगा अच्छे एक्जाम में बेंडिंग में किस हार्मोन से संबंदित है तो औकजीन से किस से है और इसका में परपस क्या होगा जरा बताओ अब खुद दी ऐसे ब्रोड पढ़ लेगा तो जरूरत ही नहीं तुझे दुझे दुआरा पढ़ने उस पे उतनी नई डाली बनेंगे देखाओगा जो पुराने अमरूद के पेड़ इतना मोटा हो जाएगा उसमें अरे एक भी फल नहीं आया और जो नया नया काट दिया एदम तुझे का तुझे का देखाओगा नया नया इससे डाली आ रहे हैं नए नए भूल आ रहे हैं अमरूद को जितना काटोगे उतना ही फल लगेंगे इसलिए आज देश में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है मीडो और चेडिंग का किसका होता है बता अर सर मीडो क्या आ गया तो अमरूद से संबंधित है पहला बाद मीडो और चेडिंग का जो कॉंसेप्ट था य लाया था इजराइल ने किसने लाया इसने बोला कि अमरूद की दूरी जो आप 6 इंटू 6 रखते हो ना इसको अब रखना आज के बाद 2 इंटू 1 पे है कितना रखेंगे बताओ यानि प्लांट से प्लांट की दूरी 1 मीटर और कतार देखो ये टेवल जो है ना और मैं हू इतना ही उचा अमरूद RCM लगा हुआ है अब सोचो कितनी घनी खेत बन जाएंगे एक अमरूद यहां यहां इसे पूरा घना और उपर से आता है हार्वेश्टर इसका तो 2 मीटर तो रखा इसको में हार्वेश्टर छोटा वाला जाने के लिए उपर से एक पंखी चलते र बड़ा नीचे आना चाहता था आगया नीचे है अब अगजीन नहीं है तो ब्रांचिंग क्या होंगे ज्यादा और जितनी ज्यादा ब्रांचिंग आएंगे जितना नया नया एक तम भाग आएगा उतनी नई नई कली आएंगे जितने कली आएंगे उतने भूल लगेंगे जितने फूल लगेगा उतना ही तो ये होगे bending कहां लोग अपनाते हैं अभी हम लोग North India में अपनाते हैं आप अमरूत को इसे जुका देना बोलेगा पागल है गदे तो ये महराश्टम करते हैं कहां करते हैं बताओ ये पूछ लेगा bending की किरिया कहां अपनाते हैं महराश्ट में कौन से हार्मोन से संबंदित है बताओ ऑगजीन से main purpose क्या है bending को जुकाने का main purpose क्या है बताओ ताकि ऑगजीन का movement नीचे की ओर ना हो और इसमें पूछेगा साखा ज़्यादा होगी या कम साखा बढ़ेगी साखा क्या होगी बढ़ेगी production क्या होगा तो ज्यादा होगा production भी क्या होगा next point आते हैं जिसका नाम क्या है хватation бабए बाहर किसे काते है कुछ नहीं बाहर है क्या फूल का मतलब है बाहर उस फूल को नियंतरन करना है एक पेड़ है जो तीन वार फूल आते हैं तो वो पेड़ विचारा न प्रिसान हो जाएगा बोलेगा यार अभी तो तुझे फूल दिया फिर फूल मांग रहे हो क्योंकि इसी फूल से पहले क्या बनेगा बताओ बढ़ फिर क्या बनेगा इसमें फलावर और फिर क्या बनेगा इसे फल तो अगर फूल बनेंगे तो किसका निर्मान होगा फल का अब अगर ये बने ही नहीं तो किसका निर्मान नहीं होगा और अगर फल नहीं है तो प्लांट कहलाता है कि यार प्लांट में न अगर फूल नहीं है देखना समझना point को कि अगर कोई पेड में फ्लावर नहीं है तो इस प्लांट को ऐसे प्लांट को हम बोलते हैं कि भाई पे करके फल दे करके ठक गया है विचारा अब ये क्या करेगा रेष्ट करेगा तो इसको हम बोलते हैं रेष्टिंग पिरियड जरक समझुक कहानी को ये बहार नियंत्रन तीन फलो में अपनाते हैं किसमें अमरूद में अनार में और किस में नीमू में इसकी जरूरत क्यों पड़े क्योंकि ये तीनों जो होते हैं एक साल में कितने वार फूल देंगे तीन वार फूल देगा तो तीन वार फूल देंगे तो इसके मौसम भी कितने वनेंगे तीन कितने मौसम बनेगा और इस मौसम को फूल आने के समय को ही हम क्या बोलते हैं बाहर क्या बोलोगे तो तीन बाहर बनेंगे A, M, H याद करना EG है ABCD शुरू करते हैं तो A से M का मतलब मिडिल वाले पीच वाले कौन है M और नीचे कौन है हस्त इसे हम कहते हैं अम्बे बाहर कौन सा बाहर कहोगे इसे कौन सा बाहर कहेंगे म्रिग बाहर और ये वाले जो बाहर है इसको हम बोलते हैं हस्त बाहर कौन सा बाहर है तो अम्बे बाहर म्रिग बाहर और कौन सा बाहर है फिर से बोलो अम्बे बाहर म्रिग बाहर और तीनो बाहर आपके दिमाग में आगे सबसे पहला जो बाहर है वो कौन है अम्बे बाहर चलो आप, अब हम बात करते हैं, हिंदी के कैलेंडर की बात करेंगे, तो सबसे ज़्यादा जो फूल आते हैं, वो आते हैं, हिंदी में कौन सा महिना में नया साल भारत में अपनाते हैं? चैट और चैट कब आएगा इंगलिस के माह में ये सुरू होते हैं फरवरी और तो जानते हो नया साल आता है तो पेड उड़ एकदम खुसियां मनाते हैं अरे हैपी न्यू यर कौन पेड भी तो पेड हैपी न्यू यर कैसे मनाएगा बताओ फूल देकर क्या देकर मनाएगा बताओ आपने देखा होगा जब वसंत पंचमी नाम सुना है कौन सा पंचमी बताओ वसंत जब सुर्शती पूजा होते हैं वसंत पंचमी के समय जादा तर फूल आपको दिखा पूछेगा most ideal climate for plant propagation तो इसका एंसर जाएगा फरवरी मार्च कौन सा एंसर जाएगे फरवरी मार्च सबसे ज़्यादा पेड़ पौधों में भारत में फूल किस माह में आते हैं तो वो आते हैं फरवरी मार्च याद रखोगे नया साल कौन सा महिना से चैत और चैत का कौन सा फरवरी और इसका मतलब जो अंबे वाहर है इसमें जो फ्लावरीं का टाइम जो होगा किसकी टाइम की बात किया हूँ बताओ फ्लावरीं टाइम की बात किया हूँ वो कब होंगे फरवरी और मार्च कब होंगे इसमें बताओ फरवरी और मार्च तो फरवरी मार्च में फूल लगेंगे तो अब फल लगेंगे तो इसका पूछ लेगा फ्रूटिंग टाइम कौन सा टाइम पूछ लिया फ्रूटिंग तो भाई फलन कब होंगे इसमें तो तीन महीने बाद होंगे फलन तो फरवरी एक ही याद रखना है रहे बाहर खतम है समझो अब बाहर का फूलों का आना, तीन मौसम हुआ AMH, अंबे बाहर मिरिक बाहर और हस्त बाहर सबसे पहला फूल कब आया फरवरी और मार्च में अब इसमें फल कब लगेगा तो मार्च में आया, तो मार्च, अप्रील मई, तो मई जून रख लेते हैं इसका कौन सा रखोगे महीना बताओ मई, जून, और मई, जून जो महीना होता है ये शुरुवाती मौसम है किसका वर्सा का, इसमें वारिस होंगे, जब वारिस होगा तो ये अमरूद है, ये क्या है अमरूद, और अमरूद में पाए जाते हैं इसके कठोरता का में रीजन होता है पेक्टीन, क्या होता है पेक्टीन, तो इसमें क्या है बताओ पेक्टीन है थोड़ा काला लग रहा थे अब ये ये पेक्टीन पे क्या पड़ेगा, बारिस क्या होंगे इस पे, तो बारिस होगा ना, तो ये बारिस हो रहे हैं तो ये धीरे धीरे पेक्टीन जो होगा ये मुलायम होने लगेंगे कैसा होने लगेगा बता ये देखा होगा वर्सा का अमरूद देखे ओ जून जुलाई वाले अभी वाले अमरूद छोड़ देन वर्सा अभी तो वही महिना चल रहे हैं अभी वाले तो अभी वाले अमरूद ना अंदर से तम पिल पिला रहेगा गुल गुला की एक दम और यहां ऐसे देख रहा था अच्छा फल मक्खी कौन देख रहा था बताओ फल मक्खी फल मक्खी किसको देखा बताओ अमरूद को किस रितू में देखा वर्सा रितू में क् कि ये मख्षी आसानी से पेक्टीन को छेद करके कहां चला जाएगा अंदर कहां चला जाएगा अंदर अगर अंदर चला गया कहां गया गुदा में कहां चला गया गुदा में अच्छा अगर गुदा में चला जाए तो क्या इसको आप खाओगे खाएंगे आप नहीं इसका मतलब इसकी demand क्या होगी कम इसकी demand क्या होगी और इसे हम बोलते हैं बेकार क्यों बेकार बूला बताओ concept को समझे क्यों बूला यार यह तो कोई फल है ही नहीं काम का यह ना जो बारिस हो जाएंगा इसे हम रूत खाओगा तो यह पंसोर लगेंगे पंसोर समझते हो पंसोर नहीं समझते हो पंसोर का मतलब हो ऐसा फल जिसमें पानी पानी मिठास नहीं लगे पानी पानी अच्छा नहीं लगे तो उसको हम क्या बोलते हैं पंसोर यानि पानी की मात्रा क्या है उसमें ज्यादा है तो ये 500 लगेंगे यानि मिठास इसमें क्या होगा कम एक तो बेकार हो गया अब बताओ अंबे बहार में यही प्रशन बनते हैं जो आसानी से आप कर दोगे कोई पूछेगा अंबे बहार क्यों नहीं लेना चाहिए तो क्योंकि उसमें फलो की नुकसान क्या होगे ज्यादा आर्थिक रूप से उस फल की डिमांड क्या हो जाएगे कम अगर फल पिल पिला है चुए तो उसके पचक सा पुछ सा करके पानी बाहर आजाए तो उसकी इस्टोरेज पाबर क्या होगी कम अगर long distance जैसे अमरूद लेके जा रहे हो ट्रक पे चल अमरूद चल अमरूद और वो पिल पिला है अमरूद अमरूद टकर खाएगा कहा गड़े में रोड तो पलेन मिलेंगे ने तेरे एक दम ऐसे ऐसे ट्रक जा रहा है तो एक अमरूद दूसरे अमरूद पे आएंगे उसक पाने ट्रक के बाहर आएंगे बुलेगा मैं बाहर आ गया यह गुदा इसके demand क्या होगी बताओ इसके Demand पर ये अमबे बहर आप बिलकुल Complete कर दोगे इसकी यही कहानी है अमबे बहर आपके समापत अब हम बात करेंगे अमबे बहर के बाद बीच बाला था जिसका नाम क्या है मरीक बाहर क्या है पताओ अम्रूद अभी किस महीने तक पहुच गया है हमारे पास जून जून तक गया है अमरूद को कोई फुर्सत है ही नहीं बेचारा जून के लास्ट में इसे किसान देखता रहेगा अरे फुलवा एलो नहीं रहे तो जुलाई में फिर फूल आने लगते हैं तो इसमें फूल आने लगेगा तो कब आने लगा बताओ जूलाई में आप जूलाई अगस्त लिख सकते हो कहीं कहीं बुक में जून जूलाई भी लिखते हैं घवराना नहीं है यह 15-20 दिन अपन आगे पीछे कर सकते हैं यह रटने वाली बात नहीं है अब अगस्त हो गया सेप्टमबर हो गया अक्टू अक्टूबर और नौमबर में कब देगा फल अक्टूबर नौमबर क्या इसको याद रखना है नए नए इसको तो याद नहीं रखेंगे गुरू जी यह तो ऐसा ही किलियर चल रहे है मामला कौन सा बोर्ड यूज किया रहे है आज जीव लग रहा है मुझे पढ़ाने में फड़ा चेंज करता हूँ यह वाले लिया कर यह वाले है भाई साहब तू यह लिया है यह चले तो यह क्या है अक्टूबर और गोरा बनाना है जैसे टीचर को गोरा बनाना है तो गोरा बनाने के लिए ने यहाँ पर यह यूज किया करो ऐसे वाले है इसमें सबसे अच्छ इस हाथ पे एक सफेद मुझे पकड़ना है कहां से ये आ रहे है पैनल पे रुक मैं इस हाथ पे जा रहा हूँ इधर जाता हूँ इस से आ रहे हैं परदा लगाना एक बार अभी चेक कर लेते हैं ये सफेद कैसे पूरा वीडियो खराब हो जाएंगा चले ठीक है रहने देव सफेद से कैसे अब आज इसका भी इलाइज करता हूँ चले तो ये मरीक बाहर हो गया जून जुलाई अक्टूबर नॉवमबर का महिना चल रहा था ठीक है अब देखो अक्टूबर नॉवमबर अक्टूबर नॉवमबर में क्या थंड आएंगे ना थंड रहेगा तो ये जो अमरूद है ना सर्वुत्तम अमरूद माने जाते है सर वो तम कौन है बताओ मरेक बाहर पूछेगा सबसे अच्छी बाहर कौन है बेस्ट बाहर कौन है तो आप टिक करोगे कौन सा बाहर है बताओ मरेक बाहर सबसे अच्छा बाहर है अच्छा सर इसमें क्या फल मक्खी का टेक नहीं होगा ना, क्योंकि ज्यादा तर कीट जो है वो पसंद करते हैं वरसा या तो हलकी गर्मी, ठंड में कीडे नहीं आएंगे ज्यादा, तो यहां फल मक्खी का प्रकोप क्या होगा बताओ, fruit fly का attack क्या होगा, कम, fruit fly का attack क्या होगा, कम, तो सबसे अच्छा बहार कौन आ गया बताओ मरिक बहार लाश्ट कौन है हम हस्त बहार कौन सा बहार है हस्त बहार बताओ नौमबर तक चलेगे यहां रख लेते हैं नौमबर और दिसंबर नौमबर दिसंबर तो बताओ नौबर दिसंबर जनवरी फरवरी फिर आ गया तो ये जनवरी लास्ट या फरवरी में ही ये क्या दे देगा आपको फल और ये इसका rank देंगे second rank कौन सा rank दोगे second हलाकि इसका फल जादा मीठा नहीं होते है जादा मीठा नहीं होता है पर अंबे बहार से क्या है अच्छा है फरस्ट rank किसको देंगे अपन फरस्ट rank किसको दिये हो और second किसको दोगे फरस्ट अच्छा कौन सा बहार इसमें बेकार है कौन सा बहार बेकार है ये वाले बहार क्या है बेकार तो इस बहार को अगर बेकार है अब सोचो, अगर आपको किसान के नाते तो अच्छा लग रहा है, किसान के नाते आपको अच्छा लग रहा है, जैसे एक किसान है, उसको गाई दे दो, गौाला के नाते वो चाहेगा कि गाई ना, सुवद दूद दे, दो बहर दे, फिर चार बजे भी दे दे, दूद और आ आएंगे सेम ये खेल हो रहा है विचारा अमरूद के साथ क्या हो रहा है फरवरी का महिना सुरू हुआ फूल आया फल लिया फल लिया ने कि फिर फूल आया फिर फल बना तस दिन आराम ने किया फिर फूल आया फिर फल बना और यहां फरवरी पहुचाने कि अगले साल फिर इंतजार कर रहा है, फिर भूल आएगा, फिर फल, अमरूत पादल हो गया, अरे यारे तो बंद हो गए, इतने अच्छे वीडियो अपने आप, ये कैसे हो जाता है, अमरूत क्या हो गया विता, परिशान, बुलाए भाई, कुछ हिलाईज कर मेरा, मैं तो ऐसे ऐसे तो फूल लाना, फल लाना, फिर भूल लाना, फल लाना, मैं परिशान हो जाओंगा, अब ये जो अमरूत का खेल खेल रहे थे ना, इसको सोचे अपन आराम देना है, अमरूत को क्या देना है, बताओ, आराम का मतलब क्या है, बहार को कम करना है, बहार को क्या करना है, बताओ, कम, त आपको कितने बहार लेना है बताओ दो बहार अगर दो बहार लिया तो अमरूद को कितने माह का आराम मिल जाएगा तेन से चार माह का आराम और इसमें क्या करेगा वो अपने न्यूट्रेंट्स को पोसत तत्तों को सारे में फैलाएगा बिस्तरित रूप से इसको उपयोग कर देखो, अब आ गया, कि भाई, बहार नियंतरन कैसे करते हैं, इसका कंट्रोल कैसे करेंगे, ये तो समझ में आ गया, कि भाई, एक फूल आपको हटा देना है, पर कैसे हटाना है, मान लिया जाए, अगर एक दो अमरूद का पेड़ हो, कितने अमरूद का पेड़ हो, एक दो, तब तो EG है, क्या है अपन पेड़ पे चड़गे, उसको हाथों से हिला देंगे, लेकिन अगर 500 अमरूद का पेड़ हो, चल दे हैं, 500 अमरूद का पेड़ हो, तब कैसे आप कंट्रोल करोगे, हिलाते रोगे तो पूरी परिवार हिलाते रोगे, पेड़ पे बैठके, ले भ परिशान हो जाओगे, इसे हम कहते हैं थिनिंग, क्या कहते हैं बताओ, थिनिंग, तो इसके लिए बैग्यानिक सोचा, कि भार भार एक एक को पकड़ के गिराना नहीं है, एक ही बारे इसे छिड़काव कर दो, पूरा अमरूद के फूल गिर जाए, तो इससे एक तो पहला आप क्या कर सकते हो, कंट्रोल में बताओ, हाथों के द्वारा, हाथों के द्वारा यानि मेकेनिकल, दूसरा हम कर सकते हैं, फूल रोकना है, तो सिचाई रोक दो, क्या रोक देना है बताओ, सिचाई, बाग में सिचाई नहीं करो, अपने आप सूखा के कारण फूल क्या हो लिए उप्योग किया जाता है एन ए ए और पलस किसका यूरिया इन दोनों को मिला करके आप क्या करो केमिकल का उप्योग कर दो तो ये चार विधी ऐसे हैं जिससे हम कर सकते हैं बाहर का नियंतरन ज्यादा तर प्रशन पूछेगा कौन एन ए ए पलस दस परसेंट यूरिया कि इसका अगर 100 PPM डाल रहे हो 600 PPM डाल रहे हो 600 PPM पलस दस परसेंट यूरिया का उप्योग करते हैं एज ए थेनिंग किसके रूप में उप्योग करते हैं थेनिंग के रूप में बताओ किसमें होता है बाहर नियंतरन बाहर नियंतरन होते हैं किसमें अमरूद में करते हैं अन इतनी बार फूल लेंगे, दो बार, in case of guava अगर बात करें, तो तीन तरह के नियंतरन आपने देखा, वो कौन-कौन से नियंतरन थे बताओ, तो पहला था अंबे बहार, उसके बाद मरिक बहार और तीसरा हस्त बहार, फरवरी मार्च में किसका flowering आएगा, अंबे बहार का, इ आपसे पूछ सकता है, मरिक बहार में flowering कब आते हैं, मरिक बहार में fruiting कब आते हैं, हस्त बहार में flowering कब आएगा, हस्त बहार में fruiting कब आएगा, कौन ऐसा बहार है, जिसमें फल मक्खी का attack ज़्यादा होते हैं, कौन ऐसा बहार है, जिसमें फल मक्खी का attack कम होते हैं, बहा हो गया आपका बहार द्रन लिखना है इसको क्योंकि कल एक बच्चा बोल रहा था लिखाओ भी सर ठीक है तो यह हो गया आपका बहार चले पोली नेशन हलो का अगर आपने जेनरल नहीं पढ़ा तो वह पढ़ लेना वहाँ एक घंटा पढ़ाया हूं पोली नेशन अगर सेम ह मतलब होता है ट्रांसफर ओफ पोलेन गरेन कहां से कहां ले जाओगे बताओ कहां से कहां ले जाएंगे तो देखो पोलेन गरेन पराग कन का गमन तो यह अच्छा इमेज मिल गया मुझे पराग कन जा रहा है यह है पराग कन पीला पीला और यह जा रहा है मादा के पास किस किसी भी वाहक के द्वारा किसी भी देखो इसके पैरों में चिपका हुआ है ना पोलेंग किसी भी बाहक के द्वारा यहां अब मान लिया जाए यह विचारा कीट ले जा रहा है कौन ले जा रहा है बताओ कीट ले रहा है तो यह बाहक कौन-कौन हो सकते हैं वेक्टर कौन-क कीट भी आएंगे हम लोग भी अलग से लिख देते हैं कीट और कौन हो सकता है पक्सी हो सकते हैं जिसको बोलते हैं बर्ड अगर पक्सी और कौन हो सकता है हवा हो सकता है एर अगर एर होगा तो इसको हम बोलते हैं एनीमो का मतलब एर और यहां लगा देना है फिली तो क्या हो गया बताओ एनिमो फिली अब कीट विभाग आपको एंटो तो एंटो मो यहां तक आ गया कीट और जोड़ देना है क्या फिली तो क्या कहलाएगा एंटो मो फिली क्या इसमें पढ़ाओ अगर जल के द्वारा जा रहा है जल पानी के द्वारा तो पानी को बोलते हैं हाइड् और इसमें जोड़ दो फिली तो ये क्या कहलाएगा हाइड्रो फिली पक्षी को बोलते हैं और नीथो क्या बोलते हैं और नीथो इसमें क्या जोड़ दो फिली तो ये क्या कहलाया और नीथो फिली जन्तु को बोलते हैं जू और इसमें जोड़ दो क्या फीली तो क्या क्या लाया जो फीली, खतम हो गया अब उदाहरन रटना है जैसे मैंने बताया था जिसका कोई नहीं होता है उसका हवा होता है अधिकांस्ता होते हैं किसके द्वारा बिश्टू में पूछा जाए सारे क्रॉप में ज़्यादा तर हवा के द्वारा फलो में ज़्यादा तर पोली नेशन कीटो के द्वारा कीटो में किसके द्वारा मधु मख्य किसके द्वारा मधु मख्य मधु मख्य का मेन काम पोली नेशन परागन, मेंकारी क्या है परागन, बस अब आ जाओ, यहाँ एक ही तर-दर्शन करा रहा हूँ साहरा, हवा के द्वारा, किस के द्वारा है, हवा द्वारा ये से लिख लेना सब एक तर लिख दियाूँ, कौन-कौन एमारेंथस एमारेंथस जिसे चोलाई काते हैं, आप लोग भी लिख लें पालक, देशी पालक है जिसे बीट लिफ बोलते हैं बीट लिफ पालक लिख देता हूँ, तुम भी मेरे साथ लिखते चलो बिलाइती पालक, इसे बोलते हैं स्पिनेच और आ जाओ, हवा के द्वारा नेक्स आ जाते हैं चुकुंदर जिसे हम बोलते हैं बीट खजूर इंपोर्टेंट पूरी होटी कल्चर यहां ले आया हूँ भाई जो हवा के द्वारा है डेट पपीता पीए पीए बाईए पपाया हवा के द्वारा अनार की बात करें पॉम ग्रेनेट यह होगे आपके किस के द्वारा हवा के द्वारा चीकुं सपोर्टा की बात करें हवा के द्वारा काजू हवा के द्वारा नारियल कोकोनट लंबे जो होते हैं यह हवा के द्वारा यह सारे होगे आपके किस के द्वारा पोले नेशन करोगे हवा के द्वारा ठिक है एनिमो फिली होगे यह सब सब क्या का लाएंगे एनिमो फीदी अब आगे आ जाएं इसमें जेनरली क्या क्या पूछता है एक बार आपको हम करवा दे हैं तो इसमें मेंली जो प्रश्ण पूछेंगे खजूर इंपोर्डेंट है खजूर में अनार भी पूछा हुआ प्रश्ण है अनार में किसके द्वारा होता है तो हवा के द्वारा तो पपीता अनार इन सब में हवा के द्वारा नेक्स चले अब कीट के द्वारा तो कीट के द्वारा जेनरली कोल क्रॉप root crop इसमें हम करते हैं किसके द्वारा कीट के द्वारा तो यह important हो गया coal crop और root crop में किसके द्वारा करोगे keto के द्वारा अब आते हैं self-pollination किसमें होता यहां से एक प्रस नहीं बनेंगे swap ragan किसमें होते हैं तो swap ragan के लिए देखो आप लोग के जो आते हैं वो याद रखना tomato त से tomato मतर तमाटर मतर दो तो याद करवा दिया तो हम दो टिक कर देते हैं tomato और पी उसके बाद cow पी broad bean winged bean तो यह सब सारे bean होगे कौन कौन लोबिया लोबिया broad bean winged bean यह रहने देना bean ऐसे लिख देता हूँ bean लोबिया बीन मेथी मेथी लेट्यूस आलू एक यह धियान रखना आलू अभी आप एक बार इतना लिखते हैं तमाटर मतर लोबिया बीन मेथी आलू इधर जो आई बी पी अस इन सब का एक्जाम दे रहे हो बड़े एक्जाम देते हो वो सब याद रखें तमाटर पी कौपी ब्रोड बीन विंग्ड बीन फेनू ग्रिक लेट्यूस पोटेटो छोटे एक्जाम बाले इतना धियान रखें तमाटर मतर लोबिया बीन मे में थी इसमें क्या होते हैं बताओ केवल ये दियान में रखना है आपको इसमें होते हैं स्वापरागन क्या होते हैं इसमें स्वापरागन चलो अब आगे अब आते हैं ओफन क्रोस पोलिनेशन ओफन क्रोस पोलिनेशन का मतलब क्या होता है बताओ पराया पर परागन कभी कभी इसमें क्या होता है cross pollination यानि कि 5 से 10 परतिसत जो मात्रा होते हैं वो किसका है बताओ पर परागन का किसका है पर परागन का बाकी अधिकांस क्या होते हैं अधिकांस क्या होते हैं इसमें अधिकांस up to 90% तक होता है इसमें क्या self pollination क्या होता है बताओ अगर दोनु हो, तो उसको हम क्या बोलेंगे बताओ, often cross-pollination, क्या बोलोगे, often, तो ये कौन को नाएगा, ओकरा, ओकरा को हम क्या बोलते हैं, भिंडी, ओकरा को क्या बोलोगे, भिंडी, तो ये important है, थ्वड़ा ध्यान में रखना, ओकरा, उसके बाद बैगन, बैगन में दे सत क्या होते हैं इसमें स्वा परागन होते हैं तो घबराना नहीं कि सर आपने तो ये लिखाया था ओफन और इसमें ओप्सन ले रहा है क्या स्वा ये आया हुआ प्रशना इसलिए मैं इस पर श्टार लगा देता हूं आपको बैगन चीली की बात करें मेर्च की बात करें तो जरूर लिख लेना, यह सब काम आते हैं इसमें प्रशना आजाते हैं, often cross pollination, तो आप लिख दोगे कि इसको लिखो है हिंदी में, जूट इसको कपास तमबाकू तमबाकू पीजन पी, अरहर सौरगम को जुआर, सैफ फलावर को कुसुम कहते हैं न, commercial, ऐसा क्रॉप जिसको तुरत बेच के हम पैसे कमा लेंगे उसको हम cash क्रॉप या commercial क्रॉप के नाम से जानते हूँ तो जूट का पास तमबाकू यह किस में आते हैं commercial क्रॉप, अब मैं बता देता हूँ भिंडी बैगन मिर्च भिंडी बैगन मिर्च भिंडी बैगन मिर्च मने कि ऐसा सब्जी, अब देखना तु दिमाग लगाना ऐसा सब्जी, जिसका हम फल खाते हैं अरे सर, ये आजकल नहीं आ रहा था आजा आईगा ऐसा सब्जी, जिसका हम क्या खाते थे? फल, बताओ फल किसका खाते हो अब ही तुझे याद करा देता हूँ सब ये याद रहेगा भिंडी बैगन मिर्च, उदर क्या याद रखा? उदर कुछ नहीं याद किये सर, छोड़ दो उदर कुछ नहीं याद है, केवाल ये तीन याद रखना है, जिसका फल वाले है, कौन गौन भिंडी बैगन, मिर्च भिंडी बैगन, मिर्च अगर बीन में याद भी करना है, देखो बैंक में आया हुआ लीमा बीन का क्या होता है तो ये की याद रख लेना, लीमा बीन ये है ओफन में क्या है ये? ओफन क्रोस बोलीने सर बताओ हमें तो तीन याद करा दो सर भिंडी बैगन मिर्च क्या याद रखोगे भिंडी बैगन मिर्च बस छोड़ देना अब हम आ जाते हैं पहले वो सबची जिसका आप फल खाते हो देखो आप फल किसका किसका खाते हैं फल खाते थे तो फल आपने खाया देखो अपने मालवेसी में अकेला है वेचारा और एक फल हम खा रहे हैं किसका कुकरविट्स का किसका खा रहे हैं कुकरविट्स में सबची कितना है 15 कितने सबची है 15 बाकी फल के अलावा अब हम जो खाएंगे कहां खाएंगे बताओ देखो सारे तुझे करा देता हूँ पोली नेशन इधर बाकी हम बात कर रहे है किसके फल के अलावा फल के अलावा अन्य भाग खाते हो फल के अलावा अन्य भाग जिसका किसका खाओगे कोल क्रॉप का और किसका खाते हैं रूट क्रॉप का और किसका था लीफ वाले का ठीक है और किसका खाते थे बल्ब क्रोप का सही चल रहा हूँ ना बल्ब वाले और एक का हम खाते हैं किसका छूट रहा है कोल बल्ब स्टेम हां बल्ब में आ गया ना स्टेम रूट ट्यूबर वाले ठीक है ट्यूबर में एक हमें अपवाद में ध्यान रखना है ट्यूबर आलू में नहीं आते हैं लेकिन ठीक है रख आलू वाले आलू को हम लिख देते हैं आप बाद में क्योंकि आलू को तो हम कहां रखवा चुका हूं बताओ सेल्फ पॉलिनेशन कहां करवा दिया है अब देखो ये कुकर विट्स जितने हैं ये तो है क्रॉस पॉलिनेशन आप एक बार नजर डाल दो अभी लिखना मत फाल के अलावा जितने भाग खाते हैं ये भी हो गया क्रॉस पॉलिनेशन फिर से मुझे बताओ कितने सबजीयां हम सेल्फ और क्रॉस कर दिये कोल क्रॉप में अगर फुलगोवी पूछ ले देखना अपने को तो अपन याद ही ने करेंगे फुलगोवी अरिसर क्रॉस पॉलिनेशन पियाज क्रॉस पॉलिनेशन पालक क्रॉस पॉलिनेशन इतना याद हो जाएंगे इधर कितने सबजी अपना आगे पंदरा पंदरा छे एकीस चार रूट क्रॉप एकीस चार पच्चीस और पालक बथुआ चोलाई तीन इधर धनिया भी रख लो तो ये बल्ब क्रॉप में दो तीन कौन-कौन पियाज लासन लिक अब ये ट्यूबर में सकरकांदार रख लोगे ने इधर कसावा या मोसब सारे इधर आगे यां मोम बाले सब तो सब्जियों की संख्या हिदर हो गए 156,23,24,25,267 और 33,23,35 इसमें किसमें अपना क्रॉस पॉलिनेशन में और cross pollination में जाएगा तो इसका दो concept यहीं बता देता हूँ तुझे सांदार जिसको तुम रटते रहते हो पिर्थक करन दूरी कौन से दूरी यह बताओ पिर्थक करन दूरी यानि इसको हम क्या बोलते हैं isolation distance क्या याद करते हो यह पिर्थक करन दूरी क्यों रखते हैं ताकि आपकी असुधिया ना हो आप कोई breed बना रहे हो तो सुध बनाओ तो इसलिए दूरी बहुत ज़्यादा रखते हैं दूरी किसका ज़्यादा रखते हैं cross pollination का किसका रखोगे तो दो तरह के बीज आपको सर पढ़ाते होंगे एक तो foundation seed और एक certified seed foundation को कहते हैं आधारी बीज और ये कौन है मेरे दोस्त परमानित बीज यही है ना परमानित बीज इसमें ज़्यादा pure कौन है foundation तो इसकी दूरी ज़्यादा और इसकी दूरी कम इसलिए cross pollination में इधर लिख देता हूं foundation seed और दूसरा है certified seed foundation seed की दूरी रखते हैं approximately 1600 के आसपास कितना रखोगे और इसकी दूरी हम रखते हैं 800 से लेकर 1000 मीटर के आसपास तो ये होगे आपको याद करने का तरीका किसका पिठक करन दूरी भी 35 सबजियों का हमने बता दिया कभी भी दिमाग लगा के तो ऐसे जैसे आपको बार बार पूछेगा कि कोल क्रॉप में पूछता है फुल गोबी का foundation seed की दूरी कितनी होगे तो foundation जादा pure है तो जादा pure है तो दूरी क्या रखेंगे जादा जैसे और फूस्ता nucleus seed, breeder seed तो ये और जादा pure है पर ये तो बैज्यानिक क्या हाथों में है हमारे हाथ में है ही नहीं इसलिए इसकी चर्चा हम नहीं करते हैं हम चर्चा करेंगे cable foundation और certified इसमें ज़्यादा सुद्ध कौन है? फॉन्डेशन, तो इसकी दूरी ज़्यादा, अब इसकी आठ सो से लेकर हजार, अब हम आ जाते हैं किसमें ओक्रा वाले भाई साहिब पे, ओक्रा वाले पे आया जिसका फल खाते हैं, इधर तो होगी आना फल जो खाते हैं कुकरबिट सारे किसमें चलेगे? कौल, क्रॉस, पॉलिनेशन, इधर बताओ, तीन याद करवाया था, ओक्रा, मीर्च और बैगन, ओक्रा, मीर्च और बैगन, ये होता है ओफ़न, क्रॉस, पॉलिनेशन, क्या होता है? often cross pollination इसके भी बनेंगे foundation seed और क्या बनेगा certified तो इसकी दूरी भी तुझे याद करने के लिए बोल देगा teacher तो याद रखेंगे इसका 400 और इसका 200 कितना याद रखोगे 400 और 200 एक्जेक्ट तो तुम crop 22 पढ़ोगे वो change होंगे पर मैंने क्या बोला दोरे नगर तो आ जाएं पहले दोरे नगर आ जाओ अपने आप तुमने धिमाग खुल जाएंगे अब देखो तुम मैं लगता होगा 35 तो यह 35 यह 70 कोस्तन तो यहीं लिखे हुए हैं बोर्ड पे तुमारे अब आ जाओ इधर सोलेनेसिम और क्या-क्या बचा सोलेनेसिम क्या-क्या बचा टमाटर टमाटर एक सोलेनेसि का और बैगन मिर्च तो बेचारे इधर चलेगे और आलू कौन बचा टमाटर और आलू तो आलू तो हमने लिख दिया अपवाद के तौर पे इधर रखेंगे न, ये आलू, आलू, सेल्फ में, तो टमाटर, मटर, दो याद हो जाएंगे, टमाटर, मटर, दो टर गए, दो टर कहां गए, स्वा में, दो टर कहां चले गए, स्वा में, कौन-कौन, टमाटर और मटर, एक ही तो याद रखना है, हमा आलू किसमे है? क्रॉस. इसका मतलब एक कॉंसेप्ट यहां से आता है कि देखो, टमाटर, मटर, टमाटर, मटर, आलू, यह सब क्या है? सो परागन. क्या है? सो परागन. तो इसके भी आएंगे फॉंडेशन और क्या बनेगा? ये वाले. तो इसकी दूरी कितना रखोगे? इसका रखेंगे 50 और इसका कितना रखेंगे? 25. 50 और? 20. कितना रखोगे? 50 और? 20. कर लोगे इसे. 50 और? 25. 50 और? ठीक है? ट्राइसोलेशन डिस्टेंस भी कम्पलीट आपके. ये वाले कौन सा भाग बनाई है? ये वाले. ये बने ओफ़न क्रोस पोलिनेशन. ये कौन बना भाईसा है? ये बना सेल्फ. और इधर से इधर सब क्या बन गया? क्रोस. एक वार फिर से मुझे रिविजन करा दो. ओफ़न, सेल्फ, क्रोस. कोई भी एंसर आपको देना है. टमाटर, स्वाप रागन. टमाटर, स्वाप, कुछ भी बोलूँगा. भिंडी, ओफ़न क्रोस पोलिनेशन. अरे भिंडी, मिर्च और कौन है? ये तो तीन तो याद रखेंगे. ओकरा, मिर्च और बैगन. और एग्रोनोमी में चल जाए तो गुरुजी, एग्रोनोमी में जो कॉमर्शियल जो क्रोप होते हैं, वो वाले गुरुजी. जूट हो गए, कपास हो गए, तमबाकू. ये ओफन में आते हैं, हाँ. और हर हो गया, जुआर हो गया, मोटी अनाज बाले भी ओफन में आते हैं, वो दोनों करते हैं, ठीक है, सो और क्रोस दोनों करते हैं. तो ये आगे इधर, बताओ एक बार ओफन से हिन सबसे ज़्यादा प्रस्ण बनते हैं. भिंडी, बैगन, मिर्च, कोमर्शिल क्रोप में, जूट, कपास, और तंबाकू, और सोरगम, और जुआर, ये सब सारे जुआर, सोरगम एक ही हो गया ना, रहर, पिजन पी, इधर, और एक बीन में कौन बीन बताया था? ओफन क्रोप में, लिमा बीन, कौन सा है? लिमा बीन, और इधर, लगवग बीन, उधर, सोप रागन में, किस में? सोप रागन में, लगवग बीन किदर रखेंगे? सोप रागन, और सोप रागन के ये दूरी उरी सब आप कर दोगे आप, तो आज, दो टोपिक इधर खतम ह अब आजाते हैं आपके cross cross pollination में cooker bits और pole crop cooker bits of root crop लिखूंगा तो दिक्कत आएंगे कुछ नहीं आएंगे तो यहाँ यह भी तुआ सकता है root crop और कोन आ सकता है बताओ बल्ब और कोन आ सकता है leafy vegetables भी और कोन आ सकता है यहाँ tuber वाले भी सब आ सकते हैं यह सब क्या होते हैं बताओ cross pollination ठिक है चले आगे तब pollination का chapter समाप्त करूँ सब कब बता दोगे एक वारा और मन मेरम कह रहा है कि कुछ फूछ लो दो चार और बता दे चल अगर exam में आ जाता पालक तो जल्दी बताओ कौन सा है cross एक सकेंड में बन जाएंगे अगर exam में फूलगों भी पूछता तो बाकी बच्चों जैसा याद करेंगे नहीं करेंगे कौन सा है गुरु जी cross अच्छा अगर मान लिज़े पियाज पूछ लेता तो cross बोली ने अच्छा पियाज की foundation सीड की दूरी पूछ लेता तो 1600 कितना रखेंगे मैंने एक ट्रीक तो दे दिया 1600 और इधर कितना 1800 ठीक है ज्यादा पियोर कौन है बताओ foundation उसके बाद certified अच्छा मान लिज़े जाए exam में इससे आ जाता जानते हो कभी-कभी पूछता है भिंडी के परमानित बीज की प्रिथक करंदूरी क्या होती है तो हमने इसे बुक देखके इसे रखते रहते हैं कितना रख लोगे बताओ परमानित बीज कौन होगा certified seed कौन सा है अच्छा तो भिंडी self है cross है या open है इसका मैंने क्या trick बताया 400 से 200 तो foundation का कितना रखेंगे 400 और certified का कितना रखोगे अगर इसी तरह से exam में आ जाता कि बताओ टमाटर का certified की दूरी कितना रखेंगे टमाटर कौन सा पूछ लिया है बताओ टमाटर तो टमाटर कौन सा परागन है सो परागन के दूरी कितना foundation का 50 और इसके 25 तो 25 होगे कितना रख दोगे ये दूरी टमाटर का कभी कभी आपने देखा होगा 150 भी रखते हैं यहां कितना जाएगा 100 तो यहां कितना 50 अधिकांस ता लेकिन बुक में अभी अब खेत की कमी है न तो कितना रखते हैं 50 और 25 कितना रख होगे 50 और 25 होगे भी या चले आप सुने 15 20 मेट आराम से देखो ये एक टोपिक बच गया था जिसका नाम क्या है एडवल पार्ट करा दे जल्दी एडवल का मतलब क्या होता है हो गया सरवन तो परमोद उसके साथ क्यों बेठा है उदर हम मुझे एक वाइरस के साथ खाने योग भाग का मतलब आप तीन पॉइंट आपको ध्यान में रखना है क्या क्या रखना है बताओ एक तो जो फलो के उपर वाले भाग होते हैं जैसे मैं कहां दिखाऊंगा आपको हो सकता है वो मिजो का ये वाले ये बढ़िया आपको इमेज दिखेगा इसमें क्या पता लग रहा है बताओ ये उपर वाले भाग क्या कहलाता है इपी कार्ब क्या कहलाता है ये इपी कार्ब ये pencil से कौन लिख दिया यहां रेकते हैं कि कमी ने E.P. Carb और ये beach वाला कौन है? Mizo Carb और beach में ये क्या है? Seed Seed के बगल वाले क्या कहलाता है? ये ध्यान रखना अपने गलती करते हैं Seed को ही मान लेते हैं क्या? Indocarp और कई लोग इसको यही समझते हैं कि ये जो beach है ना वही क्या है? Indocarp गड़वड हो जाएंगे मामला अब इन तीनों को मिला दूँ Seed इसमें नहीं है ध्यान रखना इसका ऐसे उपर लेता तजर अच्छा लगता ये अजीब लग रहा है आज लिखने मुरे कोई भारी वाला पेन दिन है राजे सर यार काँ फेक दियो यार पेन मिलने ने उसके पीछे हैं न प्लेन हान लाओ ठेक है चले आप देखें और इसे क्या बोलोगे बताओ? हाँ ये सही है ये रहने दे ये है कितने कहा है तेरा तुम नहीं दोगी दे देने एक बार चले एपी कार चले आप इसे इस लिखोंगा एपी कार मीजो कार कार क्या है इंडोकार्ब ये तीनो को मिला कर क्या बनता? रिकार्ब ये धियान दखना इसको मिला के पेरी कार्ब करते हैं या आप धियान दखना जब भी हम पेरी कार्ब ना देती है, तो भारत में खाने योग भाग ट्रिक नहीं लागो होगा, फिर भी मैं कोशिस करता हूँ, आपको याद हो, देखो आप, ये जो बीच वाला पार्ट है, जैसे आम का, कौन सा भाग खाते हो, बताओ, मीजोकार, कौन सा खाते हैं, मीजोकार, अब आप देखें, मीजोकार में, कौन-कौन से आएंगे, इसमें एक तो मैंगो आगया, सही बात है, दूसरा आपको आजाएगा, पपाया, अच्छा ये समझ तो जाओगे कि इसको हिंदी में लिखों, पपाया, पी, पपीता, अब ही जो प्रशन आया था आपको केला का, कौन आया था तुम अलग करना, बीच वाला अलग करना गूदा, और बीच से लगा हुआ, देखता हो, केला को आप बीच से काटोगे ना, तो एक पतली सी लाइन आते हैं, आते हैं ना, वो है उसका इंडो कार्फ, कौन है, इंडो कार्फ, तो इंडो कार्फ हम थोड़े अलग करते हैं, केला खाए है, रुक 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 अभी फाडूंगा, बीच से इंडोकार पलक करूंगा, तब इसके दोनों आते हैं, हमेसा, अब आते हैं सुरू से, अच्छा, ये क्या होगा, कोई बच्चा बता दो तो, यह फल किस से बना होगा फूलों से और यह फल किसी न किसी यह फूल से बना होगा देखो अब यह बाद में क्या यही फूल क्या बनते होंगे फल यह क्या है यह डंठल यह डंठल सेम तो है पेडी सील क्या है यह पेडी यह ध्यान दखना कितनी बारे बात करता हूँ कहीं न कहीं यह आहीं जाते हैं पेडी सील चलो आप आगे से कहाने शुरू करता हूँ एक एक पॉइंट समझते जाओ आप जल्दी जल्दी पेरी कार्प क्या है फर्स्ट पॉइंट हम पढ़ेंगे कौन खाने योग भाग में कौन पेरी कार्प छोटा करके लिख देता हूँ यह इंगलिस में लिखा हुआ है आप सोचोगे इंगलिस पढ़ा दिया पेरी कार्प किसका किसका है कस्टर्ड एपल इसको बोलते हैं सरीफा क्या बोलोगे सरीफा फस्ट अबोकाडो यह तो तेरे मतलब का है न अबोकाडो हलाके आपने देखा नहीं होगा यह अबोकाडो है अबोकाडो का फल परकार कोई बता दो इसमें स्टोन है है ना तो होना तो चाहिए था डूप अरे बाई एक लड़का पूछा भी सर आपने जिसमें बोला स्टोन होते हैं गुठली होते हैं वो डूप होना थे पर डूप नहीं है मैंने आपको बहुत बार इसको लिखवाया इसका बेरी है अबोकाडो का फल परकार क्या है बेरी हमारे जीरेफ के टाइम में भी आये हुए थे इसका फ्रूट टाइब क्या होता है पेरी आगे बढ़ो तो अबोकाडो पेर आप जानते हो आपके एक्जाम में आने वाला प्रश्न पेर इंपोटेंट और टेट पाम जिसे हम क्या बोलते हैं खजूर तो पेरीकार्ब से ये दो इंपोटेंट बनते हैं पेरीकार्ब ठीक है अगर मैं बोलो अमरूद का कौन सा भाग खाते हो बताओ तो अमरूद तो पूरे खा जाते हैं तो पेरीकार्ब और अंदर जो चिपचिपा पतार्थ है उसको हम प्लसेंटा समझेंगे, क्या बोलोगे देखो कितने प्रस्ण करतोंगे तो ये अमरूद भी हो गया, आप यखीन करो इसको याद नहीं करने दूगा अमरूद का कौन सा भाग खुद से अरे उपसन भी कर देंगे या नए पेरिकार्ब हो गया प्लस कौन हो गया प्लसेंटा हो गया यही सेम चीज अगर पूछा जाए आसे अमरूद आसे अंगूर तो अंगूर का भी पेरिकार प्लस प्लसेंटा रुक तो रे बहुत ज़्यादा करती हो अब यह आ गया है इतने पॉइंट अब आप समझना होना चाहिए था पेरिकार प्लस प्लसेंटा यही चीज हर वीडियो मैं बोलता हूँ फिर भी दिक्कत आएं अब जितने गाइड है न वो क्या लिख दिया है इसको थेलेमस क्या लिखा हुआ है यही चेंज करता हूँ जानके की तीन वारिस पे stress sights । ठेलेमस देखो क्या है यह फूलों का वह भाग है न जिस पे पूस्पुना पैठा हुआ है यहां से फूल सुरू हो रहा है तो यह कहलाता है पूस्पासन क्या कहलाता है वता हूँ पूस्पासन जिसे हम क्या बोलते है अरे वाएतो सेव में खाते है ना सेव में पीयर में और क्वीन क्वीन्स में उसी का इरादरी है ये सब तीनो तो इसमें उड़े पल में उसका हम खाते हैं लेकिन पुश्पो का असन तेलेमस से जो बिक्सित होते हैं ना उसको हम true fruit नहीं करते हैं वो false fruit है और true fruit वो है ना जो इससे बिक्सित हो ये overy से ठीक है तो अमरूत तो सत्ति फल है कैसा फल है तो फिर इसका ये भग कैसे खाएंगे आप बताओ नहीं खाएंगे ना पर हर guide में क्या लिखा हुआ है तो इसको बच्चे को इतना समझा के अपन change कराते हैं कि हम वही देश में है जहां गंगा बहती है तो हम भी क्या करेंगे बताओ पेरिकार पलस ठेले मस क्या करोगे इसको आप यहाँ पे दो तीन ऐसे star लगवा देता हूँ ताकि उसके दिमाग में ये चीज रह जाए पेरिकार पलस आप भी यही टिक करके आना पेरिकार पलस ठेले मस अंगूर में क्या है बताओ इसमें पलासेंटा इसमें कोई दिख अब बताओ यहाँ पे पलासेंटा क्यों हो गया अब ये लोग कोई एक बार change करती होंगे जितने book लिखा होगा उसको पढ़ा होगा तो एक में है सब कोपी उसी के साथ होता चला गया हो गए बन गए थैले मस क्या हो गया वो थैले मस पर ये गड़वड है मामला चलो आपने जो है वो काम कर ले और नेट पे भी सर्च कर लो तो यहीं देता है अरे नेट बनाया किसने हमने ही तो बनाया इसे लिए, कम बड़ी बात, एक बार तो आदमी में गाउं जो गई है तो मज़ा आ गया, अरे यार, उस समय क्या था ना, चलो पहले ये पढ़ा लेता हूं, उन्हें तो कहानी बहुत हैं, बताओ ये सब क्या हो गया, पेरिकार्प, पेरिकार्प करा दोगे, आगे बढ़ ज का, चलो भाई, एवोकाड़ो में ना, फैट की मात्रा जादा होते हैं, फैट होते हैं 26%, ये पूछ लेता है, कि इसमें फैट की मात्रा कितने होते हैं, 26, ये अब आते हैं, पेरिकार्प, पेरिकार्प में बताओ, हमारे एक्जाम के भ्यूद से दो इंपोर्टेंट, खज अमरूद का पूछा जाए, तो पेरिकार्प पलस खेले मस, यहाँ पे एक रूप जाना है, पेरिकार्प पलस खेले मस, और बाकि अगर दूसरा अंगूर पूछा जाए, पेरिकार्प पलस पलस हैं डट, अब आम पूछा जाए, मीजो कार्प, पपीता पूछा जाए, अब लिख देता हूं हिंदी में आम, दूसरा है सपोर्टा, इसे कहते हैं चिकू, तीसरा है पपीता, तो ये हो गया दोस्त कौन, पपीता, अगला मलवरी, जिसको हम बोलते हैं सहतूत, क्या है सहतूत, पैसन फ्रूट तुझे मतलब नहीं टेमारेंड, इमली, अरे इमली मे तो देखा का, कर देते हैं न, तफू बाहर कौन हो गया, बताओ, बीज बाहर हो गया, उपर वाले भी ने खाते हैं, इमली, देखा है, उपर वाले जो पतलिक, छिल के होते हैं, वो भी ने खाते हैं, मेन उप्यों की भाग कौन है, बीज वाल, तो ये, देखो, ये याद ह क्यों नंदर वाले भी निए खाते हैं जिल देते हैं तो क्यों है यह सबसे ज़्यादा एक्जाम में पूछए जने वालلف वाला person ли चेखी भृघ भृघ सबसे ज़्यादा पूछा जाता है अब इसमें क्या है यह किसने लिखा यार कुष आ रहा है मुझे सबसे ज़्यादा अब यह बताओ सबसे पहले तो ये नारियल है ये हर्यर का नारियल डेखे हो ना इसी में इसे सुडक सुडक के पीते हैं बेबी 40 उरुप्र लगते हैं आज कल ये एक बारे इसे अब इसको अगर मान लिया जाए बेबी ने नहीं पिया लिक्विड है तो ये ठोस हो जाएंगे और इस ठोस को जब ये नारियल में तरल पदार्थ है ना तरल कौन सा फॉर्म में अभी लिक्विड तो ये है अभी स्पाम जिसको कहते हैं ब्रिये स्पाम लेकिन किसी फल के अंदर है इसी लिए इसको हम कहते हैं एंडो स्पाम क्या बोलते हैं इसको एंडो स्पाम अब आजाओ बात यहाँ अब ये जो एंडो स्पाम है ये देखो endosperm ये बन गया सफेद वाले जो है वो क्या बन गया अगर तो पहले क्या था है liquid देखे होंगे जैसे जैसे इसमें पानी जादा जैसे जैसे सफेद बनने लगता अब इसमें पानी है लेकिन कम पानी है अभी जो राणा जी तरह इसे चढ़ाते हैं अपने तो थोड़ा सा पानी निकलता है कुछ दिन और छोड़ दो इस नारियल को तो कुछ भी पानी निकलेगा वो सारे पानी जो nutrition है वो पानी नहीं है nutrients है वो absorb कर लेगा यही और इसकी मोटाई क्या हो जाएंगे धिरे धिरे बढ़ने लगेंगे फिर बोलता होगा तू लोग देखा होगा अरे सर अभी एक समय के बाद आपने देखा होगा जब यह फ्रेस रहते हैं तो मोटा रहता है यह है ना अब इसी को छोड़ दो दो-चार महने और तो अगेन यह पतला होने लगते हैं फिर कैसे सूखने लगते हैं यानि जो पानी है उसकी मात्रा क्या होने लगते हैं कम तो यह मात्रा कम होने लगें यह उपर वाले भाग जो है यह कहलाता है इंडो-कार्प इन दोनों में ध्यान रखना क्या है इंडो-कार्प यह क्या है बताओ, इंडो कार, क्या है बताओ, इंडो कार, और इसके अंदर जो ये वाले भाग है, ये हरियर का वाले भाग, ये सफेद वाले, इस पर बनेगा ने, सफेद पर सफेद कैसे बनेगे, ये वाले जो है, ये क्या कहलाता है, इंडो, अगर एक्जाम में आ जाए कि नारियल क कौन सा भाग खाते हैं और दोनों उप्सन आ जाए तो क्या करोगे आदा जादा लोग यही लिखाए हुए इंडो कार्ब तो जो इंडो कार्ब बताते हैं ना टीचर उनको एक खोपड़िया दे देना कि लोग खाओ कौन सा खाते हैं यह अजीव अजीव लोग पढ़ा रहे हैं रहे मैं तो मर जाओ कभी लगते आगे बढ़ जाएं भाई अब आजाते हैं EP कार्ब पलस मीजो कार्ब क्या है EP समझ में आ गया दिमाग में मीजो समझ में आ गया बस तो अब यह कुछ नहीं है उदारन लिख लेता हूँ कौन कोन है बताओ करोंदा पहला कौन है करोंदा करोंदा जानते हो आइरन की मातरा सबसे ज़्यादा दूसरा कौन है जामून का दूसरा नाम इंडियन किस बिमारी के लिए डाइबिटेज के लिए इसकी बिजली पलम को क्या कहते हो हिंदी में आलू बुखारा क्या बोलोगे आलू बुखारा ये होगे पलम अगला बुखारा करना पीच पीच को क्या बोलते हैं आटू पीच को फालसा अगला कौन हो गया फालसा फालसा का इपी और मीजू और परसिमाण यह तो नाम ही ने सुना होगा परसिमाण पर आप यकीन रखो कुछ भी मैं छोड़ता नहीं आपको सब दिखाऊंगा जामून देख लिया आलू भुखाना नहीं देखे होंगे आडू नहीं देखा होगा, फालसा देखा होगा पर्शी मौन में देखा होगा इसका E.P. और मीजो खाते हैं क्या खाते हो E.P. और मीजो पर आप सब दो अश्टार्ट लगा दो जो हमारे एक्जाम उक्जाम में आते हैं तो एक्जाम में तो तेरे बहुत ज़्यादा आएगा तो कौन है जामून और करौंदा अपन यही है बड़े एक्जाम वाले जो होते हैं बच्चे आए B.P.S.O. B.P.S.O. वाले यह सब पढ़ेंगे उसको सब पढ़ना है आलो बुखारा फालसा है यह सब सब अब हम बात करेंगे कौन इडवल पार्ट फलेसी थेलमस कौन सा भाग है तो बताओ थेलमस कौन सा पार्ट होते है पुस्पो का आसन क्या कहलाएगा पुस्पासन क्या कहलाएगा तो यह होगे पुस्पासन इस पे है क्या फूल इस पे क्या है यह कहलाता है पुस्पासन देखो अगर इससे बन गया ना प्लाण फल तो ये कहलाते हैं सत्य फल true fruit क्या कहलाता है और इसके अलाबा किसी से फल बनेंगे तो वो कहलाता है false fruit इसलिए save, nasfaati ये सब किसका उदाहरन है false fruit का असत्य फल का क्या है उदाहरन है अब हमें उदाहरन किसे मतलब है तो बताओ सबसे पहला क्या है सेव, दूसरा कौन है मेरे दोस्ट नासपाती कौन है नासपाती, तीसरा अगर आपको मैं बोलू तो ये लोकाट आते हैं लोकाट लोकाट ये कैसा सब ट्रोपिकल फ्रूट्स है ना जो एवर्ग्रीन होता है आई सर, इसमें क्या खासियत आगया सब ट्रोपिकल मैंने बोला समसितोस अपनी पत्यों को गिरा देगा, ये इसके मुख बिसेस्ताएं होती है, पत्ती को क्या करेगा, कौन ऐसा है जो अपने पत्ती को नहीं गिराते है लोकाट, एवर्ग्रीन क्या होगा, एवर्ग्रीन अगला है श्ट्रावेरी, आप बताओ श्ट्रावेरी कौन सी जलवायू में आएंगे, श्ट्रावेरी आते हैं, टेम्परेट में, किस में आते हैं टेम्परेट, तो बताओ, ये दोनों इंपरेट, और एक हमारे लिए कौन है, श्ट्रावेरी, सेव का कौन सा भाग खाते हैं, थेले मास नासपाति का, थेले मास, श्ट्रावेरी थेले मास, श्ट्रावेरी अब जहां तक आब हम पढ़े हैं वो बता दोगे सारे, इसके पहले बताओ, आपी और मीजो मीजो और इंडो किसका खाते हैं, केला का मीजो और इंडो किसका खाते हैं, जितने फल पढ़ा है उसमें बता दो, नारियल का क्या उनसा भाग खाओगे इंडो स्ट्रावेरी, थेले मास, श्ट्रावेरी आडू असर आडू खाऊं तो तो बताऊं खाया है नहीं एपी और देखो कैसे याद रखो आडू और आलू बुखारा इसके अंदर गुठली होता है आम के जैसा पर दोनों में अंतर क्या है यह फल में जब मैं आपको दिखाया था आडू कैसे होते हैं यह नहीं खायो ना पलम तो मार्केट से लेके खाना कम से कम दस रुपया हम देगा एक मैं तो तीन लिया था तो हम मोनू यह सब टेस्ट किया क्या रे भाई या दो यार कम से कम एक बार मैं टीचर हों कोई पूछ ले सर आप खुद टेस्ट किये हो तो बेजती हो जाए तो उसी दिन मैंने अंतर क्या होते हैं ना कहां उसका फल दिखाओं इसमें तो है नहीं कहीं दिखाया हूँ आपको फल दिखाया तो हो अरे कहीं तो बताओ कि हाँ सर कहीं कुछ बताय हो ले पेनड़ाई पे निकाल लिया क्या दिखाओं समझ ले ऐसा की फल है उसके अंदर क्या होते हैं गुठली क्या होते हैं आम में क्या है ना कि आम अगर कोई देता है कि लिए दसहरी खाओ तो ऐसा ने कि ऊपर छिलके से खाना सुरू करते हैं छिलका हटाते हैं तो ईपी कार्प तो हटा दिया ना लेकिन आडू अवालू उसका गुठली हटा देंगे तो गुठली हटा दोगे तो हट गया तो क्या खाओगे बताओ उसका एपी कार मीजो कार और गुठली में जो गुदा चिपका रहेगा इतना गरीब मत बन जाना जैसे गाओं में बेर खाता है तो देखाओगा वो गुठली को चूसते रहेग इंडो कार्प not eatable part of mango तो mango का हम देखता आम उंका एक दम चूस के एक दम ठेकते हैं तो इंडो कार्प वो इसा नहीं खाना है बिजती हो जाओगे अब आप समझो यहां करवा दिया अरे यार दे तो दिया देख अरे राम की स्लाइड है लोग काट क्या है और ये क्या है दिखा दो सर्जरा उधर भी ये है फलेसी पार्ट किसका है थेले मस समझ जाओगे ये वाले भाग जो दिख रहे हैं आपको क्या कहला रहा है ये थेले मस ठीक है आप देखो इंडो कार्प इसका अंदर है कितने लोग सेव में देखा होगा जब काटते हैं सेव को ऐसे नहीं काटना ऐसे नहीं काटना पर कैसे खाते हो एक बार ऐसे काटने किसी को नहीं देखियो कि ऐसे काट दिया काट दोगे खराब हो जाए अब ये जो भाग है ने पूरा निकल जाना चाहिए था निकल जाना चाहिए पर हम लोग न इधर से ही काड़ देते हैं तीन टुकरा बना देंगे ले थोड़ा सा तेरे में आया इंडोकार्प खा ले अरे थोड़ा सा करकस क्या होगा ले काले ये बीज भी आते हा खाले कोई देखा लगा इधर से भाग बना देते हैं हलका हलका इंडोकर्प सब को खिला देते है खिलाते हैं गाओं में अपने इस इसलिए मैंने बोला खाने में अपना ट्रिक काम नहीं करेगा क्योंकि हम कुछ भी खालेंगे तीन भाई है एक दो जानतों एक भाई तो लड़ लेगा पतर का वाल ने हमने लोगो मुटका वाल लाओ ले भाई तू ये तीन भाई तो क्या-क्या खा लेंगे बताओ बीज भी आ जाएगा आपको और इंडो काट कौन सा भाग खाना है हमें थेलेमस चलो ये तो आप कर दो किसका-किसका थेलेमस है सेव नासपाती लोकाट बता दिया लोकाट पर्सिमाउन चले आब आगे आज़ा ये तो बड़ा इजी है पागल अभी तो दो मिनट में सब इडिवल पार्ट बता दो गए ये इमेज का यही फाइदा होते हैं अब कौन सा भाग का खाते हैं कौट कौटिलीडन्स ये काजू है ना कौटिलीडन्स अब तुझे बडाम दे दे तो दो भाग में बट गया मुंग फाली दे दे दो भाग में बट गया कौटिलीडन्स मतर दो भाग में बट गया कौटिलीडन्स चना दे दे आहाहा दो भाग में बट गया कौटिलीडन्स तो बादाम, कोटिलीडन, अखरोड, कोटिलीडन, आ यह तो एक दाम ही, जी ए गुरुजी, होगे यह कोटिलीडन, समाप, देख लो, पीकानेट, काजू, अलमॉल, पिस्टाचू नट, इस पिस्टाचू नट क्या है, पिस्टा, यह अमीर लोग, पिस्टा, अलमॉल, बापर, सब बादाम, हम लोग तो लगता है, आट-दस साल में तो बादाम देखता हूं, किसी के घर, अग्तिया, उहार, उहार में न, एक आगो देखा होगा, इसके न, टुकड़े आते हैं, खीरूर में, एक आग छोटका टुकड़ी है, इसे घूम रहा होगा, पोलाव, उलाव, इसको पोलाव क्रॉप बोलते हैं, पोलाव में काम आता है न, काजू के बिना काया जाता है, पोलाव संभा भी नहीं, पर हम लोग उसी टाइम देखते हैं, जब कोई महमान आ रहा जाए, तो काजू, पोलाव इसो दिखते हैं, यह लगते हैं इसमें, इसको गोरा बनाया जाता है रोस्टिंग की क्रिया के द्वारा किसको बाद में पढ़ाऊंगा तो बताओ कोटिलीडंस कर दोगे बताओ चना का जाए मतर का जाए काजू का जाए बादाम का बन जाए मोंग फली होगे काम खतम अब आते हैं सैकुलेंट प्लासेंटा ये बेल है अरे ये लग रहा है अमरूद ये गड़वड इमेज लगा दिया ये अमरूद है बाई क्या है ये बेल तो देखे हो ऐसा ही गोल्डन एपल के नाम से जाना जाता है बेल क्योंकि वो सोने जैसा चमकता है ऐसा है बेल मान ले इसको ये थोड़ा सा नह पूर का आगे आजाओ citrus citrus में क्या खाओगे juicy hair क्या खाओगे ऐसा hair जिसमें रस होते हैं वो कौन है juicy hair तो juicy hair किसमें खाएंगे citrus नीमू बर्गे में अब जानते हो नीमू बर्गे मैं इसा ने पूछ लिया था पूछा हुआ है करना खटा का इडेवल पार्ट मेरे बच्चे कोचिंग वाले क्या बोला कि बाई इतनी अपनी कुछ जरूरत ही नहीं तो क्यों पढ़ाते हैं वो टीचर आप देख लेना मैंने क्या संतामन वीडियो तो हमारे जंदल होटी कल्चर के हो गये 57 आधा लोग की दिमाग खराब हो रहे हैं अब देख लो पूरी 210 वीडियो डा होटी का कितने हैं अभी बेज़िटेवल और पढ़ाओंगा जंदल जाने दिन अपने क्या मैंने तुझे क्या बोला था कि तुमें एक बार यहां जाओ गें तो तुझे लगेगा पैसा वसूल है दूबारा तो पढ़ने ज़रूत ने जीवन वर खापी लोग है अन्नी द तू उस टाइम बोलो गें अच्छा उस टाइम भी कम किया था है ऐसे बोलो है उस टाइम किया था ने अब जेलो इसे भी द्यारती भी होते हैं क्या करूं रहें करना खटा है अभी एक लड़का यूपीए सीक मेंस दिया है आप जानते हो 9000 रुपे बेचार अपनी मर्जी से भेजाए कि सर आपका एक रुपिया का कोर्स से मैं आईएस का एक्जाम लिख रहा हूं तो कित्ती गर्व की बात है मैं बोला कि जब आपके फाइनल हो जाए ना तब संस्था में बुलाओंगा तो ये अपने लिए प्राउड की बात होती है ना हलाकि इंटर्विव में तो कोई ना हाथ पेर एक संस्था का आप लोग होते हो कोई कोचिंग कुछ ने घोर के पिलाता है रहे जिस संस्था में एक बार रिजल्ट हो गया उसको पबलिस करते रहो अंदा दून दिखाते रहो दिखाते रहो अब गधेडे लड़के भी जाते हैं टोपर वहां से ब कोचिंग चलाते रहते हैं बस बाकि लोग पैसे देते हैं एरिल इंब्ली नहीं कहके कहीं कहीं तुझे लोग लिख देगा टेश्ठा क्या लिख देगा अर टेश्ठा का मतलब क्या होते हैं बताओ क्या पढ़ा हूँ अनार कौने सब हल है जिसमें बाल होते हैं सिट्रस और उस बाल में क्या होते हैं रस जैसे अब बाल लड़कियों का बाल लेना पानी में भिंगो देना इसे मचूर देना इसे तो रस निकल रहे है, क्या निकल रहे है, रस, यह ध्यान रखना, यह एरिल है, कितना अच्छा इमेज दिखाया, आज के बाद इसको लीची में भी अगर पूछा, एक्च्छल में एरिल सब्दाता है लीची के लिए, किसके लिए आते हैं, लेकिन अब पॉम ग्रिनेट में भी आप डाल दिया, क्या बताओ, एरिल, पॉम ग्रिनेट का होता क्या है, बताओ, टेश्टा, क्या होते हैं, लीची किसके लिए यूज करेंगे, बताओ, लीची के लिए यूज करोगे, एरिल, क्या यूज करेंगे, और ये एरिल है, हम देखो कितना प्यारा है, एरिल, म एब आजाते हैं सेक्डूलेंट पलासेइंटा, بتा चुका हों किसका बेल का और उड़ेपल उड़ेपल बेल के जैसे ही है तो धियान रखना, ये थेलेमस पलसपेरिकार क्या है? थेलेमस पलस kalian तो ये धियान रखना, थेलेमस पलस पेरिकार किसका है अमरूद का ब्रेक्ट्स ये जैक फ्रूट पाइनेपल आपको पढ़ना नहीं है पर याद रखना पेरियंद्स ब्रेक्ट्स जैक फ्रूट और क्या है पाइनेपल यानी आनानास क्या है ये ब्रेक्ट्स क्या होते हैं अभी दिखाता हूँ ये jack fruit है, क्या है ये, jack fruit में बहुत सारे फल होते हैं, इसलिए multiple fruits का क्या है, उदाहरन फलों में सबसे बड़ा फल पूछा जाए, तो ये कट हल, क्या बोलते हैं, जब ये कच्चा है, तो सबजी के जैसा उप्योग हो जाते हैं, पक जाते हैं, तो क्या हो जाएंगे, फल, क्य और है, देख लो तो, अब है, salinity tolerance, कौन ऐसा भेजी टेवल है, जो लवन के परती सहनसील होंगे, जैसे आपने फलों में पढ़ा था या नए, निमलिकित में से कौन सा फल, लवन के लिए सहनसील होगा, ऐसा फल जो गर्मियों में होंगे, वो क्या होते हैं, लवन के परती में सबसे ज़्यादा है, खजूर, तो खजूर होता है, लवन के परती, salt के परती, resistant, उसके बाद खजूर के बाद अगर बात करें, तो बेर होता है गर्मियों में, उसके बाद आमला होते हैं गर्मियों में, अमरूद होता है गर्मियों में, करोंदा होगा गर्मियों में, फालसा होगा गर्मियों में जामुन होगे गर्मियों में अचा सर ये सब लवन सहनसील है यानि हम भी लवन को सहराई ये भी सहराई अरे सब लोग गर्मी को सहरे ना कोई ऐसा देखा होगा एकदम गर्मी को सहता ले आहा सुर्ज भगवान पड़ो कोई अंतर ने पड़ रहा मैंने बताया था मजदूर उसको क्या मानेंगे रसिस्टेंट क्या मानेंगे नए पापा को मान ले रसिस्टेंट परतिरोध परतिरोध और इम्यून में क्या अंतर है परतिरोध का मतलब उसमें तो होगा ही नहीं टॉलरेंस का मतलब होता है सहंसील टॉलरेंस का मतलब और पर मैं पढ़ा चुका हूँ, एक छोटा सा बात बता दो, संबेदन सील बता दिया, आपको परतिरोद बता दिया, और एक बीच में रख लेता हूँ, सहन सील, कौन सा है, सबसे ज़्यादा ग्रसित कौन होता है, संबेदन सील, जिसको आप ससब टेवल बोलते हो, सहन सील का मतलब हम धूप में जा रहे हैं, धूप को सहर हैं, यह मेरी छमता है, तो यह कहलाता है, tolerance, क्या धूप लग रहा है इसको, लग रहा है, पर यह सहरा है, तो यह क्या कहलाएगा, tolerance, और परतिरोद का मतलब इसको कोई अंतर ही नहीं पड़ेगा, रसिस्टेंट है, तो यह जीन उन ऐसा बना दिया जाता है तो बताओ, साइन्टिस्ट लोग सबसे ज़्यादा किस पर कारी करते हैं देखाओगा, रसिस्टेंट वेराइटी कौन सी वेराइटी? भाई कि हो ही नहीं और उसके उपर कौन है? सहनसिल सहनसिल का मतलब tolerance सहनसिल का मतलब समझ गयो चार लड़का जा रहे हैं चार लड़का में चलो बताओ चार लड़का जा रहे हैं एकदम गर्मी का महिना मई जून में और घूमने निकले हैं एक लड़का सबसे पहले बोल दे कि आरे यार बहुत गर्मी है मैं नहीं जाओंगा तो वो कैसा है संबेदानसील किसके परती धोब के परती वो बच्चा कैसा है एक लड़का बोल रहा रहे यार चल तो कुछ नहीं होंगे तो वो साथ जा रहा है आधा एक घंटा के बाद बोला यार अव गर्मी लगने लगे तो वो कैसा है सहनसील और एक लड़का है साम तक चलते रहे आते रहे कोई अंदर नहीं कैसा है समझ में आगे अब मुझे आप बताओ सेम चीज कोई एसिड के लिए यूज करेगा तो ये तीन सब्द आएंगे कोई सॉल्ट के लिए करेगा तो यही तीन सब्द आएंगे कोई कीटो के लिए करेगा तो कीट के लिए रसिस्टेंट है संबेदन सील है परतिरोध है पीमारी के लिए यही तीन चीज आएंगे तो कितने सब्दों में यूज होता है बारह टर्म में ये उप्योग होने वाले अब मैं आज यूज नहीं कीट उटने कर रहा हूँ क्या कर रहा हूँ लवन यानि सॉल्ट के लिए कर रहा हूँ किसके लिए कर रहा हूँ सॉल्ट के लिए तो सॉल्ट के लिए आप समझ कियो सबसे ज़ादा मध्याम और सबसे यही तिन सब दियूच होगे तो यही चीज है high tolerance बताव फलो में तो आपने बोल दिया कौन-कौन होंगे खजूर हो जाएगा और कौन बेर हो जाएगे अनार हो जाएगा आमला हो जाएगा और राज्थान वाले सब हो जाएगे करोंदा हो जाएगे फालसा हो जाएगा सीता फल हो जाएगा इभेन अमरूद भी होते हैं क्या लवन सहनसिल अब बताव डेट, बेर, अनार, आमला कस्टरड एपल, गौवा, कोकोनट हो गया यह यह तो बेजटिवल्स का पढ़ाना था यह इसमें कैसे आ रहे है सैलिनिटी टॉलरेंस मैंगो यह तो करवा दिया हूँ उदर नहीं करवाया हूँ करवा दिया हो अगर लवन सहनसिल एप्रिकोट, एपल, पीच, पलम एबोकाडो, आल्ड मोल्ड, पलम स्ट्राबेरी, यह सब देखो सेंसेटिव होते हैं इसको ज़्यादा आप सारे देखना ठंडे परदेश वाले हैं सारे क्या हैं ठंडे परदेश वाले आरे जो गर्मियों में लगते हैं वो सॉल्ड टॉलरेंस और जो सर्दियों में लग जाए, ठंडे में लग जाए वो यह सी टॉलरेंस उल्टा सोच लेना है क्या है वो acid tolerance तो ये I think मेरे हिसाब से करवा दिया राजयस तक pen drive तो देना ये ले आया है ठीक है अब मैं बात करूँगा कुछ vegetables में और point है salt tolerance हो गए आपके अब बताव सब्जियों में कौन होगा salt tolerance सब्जियों में चुकुंदर बिल्कुल सही है beat beat और कौन होते हैं pumpkin pumpkin कद्दू इसको गर्मीम लगाओ मज़ा आजाए अरे मैंने बताया था वे सब्जी जिसका फल खाते हो एक तो वो धरवाले आजाएगा कोई तो pumpkin और कौन आएगा wax guard wax guard इसको गर्मीम कुकरविट्स वाले सब गर्मियों में लगाओ कोई दिक्कत ने तर्बूच गर्मियों में लगाओ इन सब को लेकिन वे सब्जी जिसका फल के अलावा तो क्या याद रखोगे केवल चुकुंदर कौन है बाकि आपके काम आ जाएंगे सब सबसे ज़्यादा गर्मी को सहने वाला कौन है कुकरविट्स कौन होते हैं कुकरविट्स उसके बाद अगर मैं सोले नेसी में बात करूँ तो मिर्च सोले नेसी में बात करूँ तो मध्यम में कौन आएगा मा से मेर्च और मा से माध्याम, मा से मेर्च और मा से याद रखोगे इसे कुछ कहानी तो यह होगे आपके Salted Tolerance इलचर है अब जो Fruit Type है इसमें से बनेंगे कि एक Point कि फल है क्या तो क्या answer करोगे फल क्या है तो फल एक है परिपक परिपक क्या है अंडा से, परिपक क्या है अंडा से, दो Point इसका fix आपको समझ में आना चाहिए और सत्ति फल उसी को कहते है, True Fruit किसको कहोगे, True Fruit का मतलब सत्ति फल उसे कहेंगे, जिसका निर्मान किस से हुआ है अंडा से, किस से हुआ है बताओ, यानि कि सबसे पहला Point, तो ये समझ में आया, कि कोई भी पेड हो, तो यहां पे ये क्या बनेगा, सबसे पहले कली, जिसको हम बोलते हैं, Bud और Bud से किसका निर्मान होगा, Flower का फूल बनेगे, और फूल के अंदर क्या बनेगा, बताओ फल, और उसके अंदर क्या होंगे, बीच तो ये जो फल बनाए इसको सत्ति कब कहोगे जब ये किससे बनेगा, बताओ अंडासे से, किससे बनेगा अंडासे, और इसको हम क्या बोलते हैं, ओ भरी तो एक पॉइंट आपको समझ में आया, सत्ति फल किसे कहोगे जिसका निर्मान किससे होता है, बताओ अंडासे से, उसको हम क्या बोलेंगे सत्ति फल, लेकिन फूल के अंडासे के अलावा किसी भी भाग से फल बन जाए जैसे, अरे सर अंडासे के अलावा भी फल बनते हैं बिलकुल बनते हैं, देखो आप suppose that ये मान लिया जाए एक हमने फूल का पार्ट बनाया और ये हमने बना दिया इसका ओवरी, ये इसका मेल पार्ट बना दिया हूँ समझाने के लिए, यहाँ पे बता दिया ये हरा हरा वाला भाग जिसको कैलिक्स, और ये बना दिया हूँ पंखोड़ी इसका, क्या बना दिया हूँ अब ये जो फूल जिस पे बैठे होते हैं, ये वाले भाग इसको हम बोलते हैं पुस्पासन क्या बोलते हो बताओ ये इलकुलीजी है और अंग्रेज लोग इसको बोलेगा थेलेमस पुस्प जिसमें बैठा हुआ है उसे हम क्या बोलेंगे पुस्पासन पुस्प का आसन क्या कहलाएगा पुस्पासन तो ये कहलाता है थेलेमस जैसे सेव नासपाती तो सेव नासपाती में ये थेलेमस बड़ा हो जाते हैं तो बताओ सेव सत्ति फल है या असत्ति फल है अरे गधे अगर इससे बना तो तो सत्ति फल हो गया और अगर ओभरी के अलावा किसी से बने तो ये कैसा कहलाएगा false fruit कैसा कहलाएगा और इसे बोलते हैं आवहासी फल क्या बोलोगे सत्ति है या असत्ति है सत्य है या असत्य है और असत्य फल का उदाहरन कौन है सेव और कौन है अच्छा सर तो इसका मतलब सेव नास क्योंकि इसका निर्मान ओवरी से नहीं होता है किस से होता है बताओ थेले मस से तो बताओ सत्य असत्य समझ में आया किसे को होगे true fruits ऐसा फल जिसका निर्मान किस से हो जाए फूलों के अंडासे से या ओवरी से होता है उसको हम बोलेंगे true fruit या सत्य फल और इसके अलावा कहीं से भी बन जाए उसको हम बोलेंगे असत्य या फॉल्स ये दो बात किलियर है आपके मस्तिक्स में तो मैं आगे बढ़ू इसके बाद तो कुछ है ही नए बस केवल ट्रिक है एच ट्रिक देखते जाना एकदम ध्यान से लिखना कुछ नहीं है बिना लि जिसे कहते हैं एकल फल एकल फल का मतलब सिंगल लगे फल कैसा लगे बता अरे सर सिंगल नहीं समझ रहा हूं सिंगल जैसे आम सिंगल फल है लीची सिंगल फल है तुम्हारे मन में जो है वो बोल चीकू सिंगल फल है लेकिन सहतूत बोला जाए देखे वो सहतूत नहीं यह सहतूत है तो इसमें बहुत सारे फल है सरीफा देखे हो सीता फल नहीं देखा इसमें ना बहुत सारे ऐसे ऐसे फल लगे हुए है यह तो या तो सिंगल फल हो सकता है और या तो हो सकते हैं सन्युक्त फल दो ही याद रखना तीसरा मैं कल डिवलब कर दूँगा एक तो सिं और एक संजुक्त, बाद में मैं बग्यानिक बनके इसको एक और भाग बना दूँगा, अभी दो ही याद रखना, आज तो हम केवल कंप्लीट करेंगे कौन, सिंगल फ्रोट्स, कौन करोगे बताओ, चांगते हो एक हमने एकदम लाया सिंगल फल, अरे सर सिंगल फल क्या लाय क्या लाये हो, तो जब आप फल को देखोगे, तो फल दो तरह के और मिल सकता है, कंदिशन, एक तो फल ऐसा हो, जो सूखा हो, और एक फल ऐसा है, जिसमें गुदा हो, कुछ नहीं अंतर है, गुदा वाले को कहते हैं फ्लेसी, यही अंतर है, और सूखा वाले को बोलते हैं dry fruits, कुछ अंतर है ही ने medium में, तब बताओ कितने तरह के फल हो सकते हैं, दो तरह के, एक तो ऐसा फल है, जो कैसा है, सुखा है, और एक ऐसा फल है, जिसमें ऐसे चाकू से निकाल के लिए, गुदा है, दो तरह के फल हो सकते हैं, घर में काजू ले आया, बताना जल्दी जल्दी, कौन सा फल है, अच्छा घर में बादाम ले आया, घर में अमरूद ले आया, घर में केला ले आया, पपीता ले आये हो, अंगूर ले आया है, चीकू ले आये हो, इसमें गुदा होता है, तो दो ही तरह इसके अलाबा बता दे तूने कोई फल खाया है, या तो सुखा होंगे, या तो गुदा होगा, दो तरह के फल होते हैं, अब चलते हैं कहानी की ओर, जो सुखा होते हैं ना, इसका उदाहरन है नट, इसको हम बोलते हैं नट, क्या बोलोगे इसको, आज के बाद न, dry fruits ने बोलेंगे, हम क्या बोलेंगे, nut, अपने प्रस्ण करना है न, तो क्या बोलेंगे, nut, अब इसका trick है, इंगलीज के last में nut होना चाहिए, इंगलीज के last में क्या होना चाहिए, अब जानतों दुर्भाग से हमारे agriculture में एक ही nut आते हैं विचारे को, उसके अलावा उसक के दिमाग में कि यार गुरू जी आपने बोला इंगالिस के लास्ट में क्या होना चाहिए नट तो इसके दिमाग में आएगा केवल को को नट और ये भी बड़ा मुश्किल से यद करता है को को नट जिसके लास्ट में क्या है नट जो بھی से बोलोगे देखो मैं पूरी खेल खेल लेंगे ग्राउंड नट सब मिलके बोलो एक एक नट बोलना है जिसके इसी को कहते हैं पीनट आगे बढ़ो पीनट अच्छा एक गुड़िया और यहां से बोली वालनट चाये खाई या नहीं होगी पर याद है वालनट और बोलो कैस कैसूनट और बोलो पिस्टैचूनट अरे सर यह पिस्टैचूनट यह सब नट उठे क्या इसको बोलते हैं हिंदी में पिस्ता क्या बोलते हो इसको बताओ पिस्ता और कोई नट बताओ वाटर चेस्ट नट बिल्कुल सही बाद जितना लिखाया हो सब रट गई है वाटर चेस्ट नट इसको बोलते हैं पानी वाले सिंगाडा यह क्या है सिंगाडा अब आपको इजली तो याद हो गया कोई एक्जाम में हमें कठनाई तो नहीं आएंगे जो तुझे आता है न वो नट नहीं है एक ही आता था मुस्किल से कोको नट और वो भी नट जो तुझे आता है वो नट बस एसे याद रखना और जिसमें नट ना लगा हो यह नट हो कौन ल आई टी सी अचाई लीची अरे बाब मजा आ जाएगा इतने जगए यह पूछे जाते हैं लीची का फ क्या याद रखो कि नट में दो पॉइंट बताना जो तुम्हें आता है वो तो नट है ही नहीं कोको नट नट कोको नट है डूप यहां लिख देता हूँ बता कि आपको बाद में समझ में आएगा कोको नट किसका उदारन है बताओ डूप का और कौन ऐसा है जिसके एग्जाम दे लेना जितने एग्जाम देते हो चाहे बैंकिंग का डबल एओ का आई बीपीएस का सुपरवाइजर जेट आइसी आर जो भी होटी कल्चर में प्रस्न बनते हैं फल परकार एक प्रस्न प्रोपागेशन एक प्रस्न फल परकार फिक्स आना ही आना तो इसको तुम्हें इसे रटते रहना रटते रहना फिर गलत करना बोलना सर पांच नमबर कम आ गये आज देख मोनु वैशनव जो बेचारा है पॉइंट थरी थरी से सुपरवाइजर में है इसको पता लगता होगा ना नौकरी की कीमत और एक नमबर की कीमत दो बार लिष्टे नि है तो तेरे जैसा ही है आम इंसान है है ना यहां अंतर और तुम एक एक कोस्टन इसे खा जाती है एक गलत होने देख्या हो एक गलत का मतलब पागल चार नमबर और चार नमबर का मतलब सुपरवाइजर में 40,000 रेंग पीछे हो इतना बड़ा वेरियेशन आते हैं सोच ले बहुत ज़्यादा कीमत होते हैं तो एक एक पॉइंट अपने को समयना है बताओ पहला हमने पढ़ा क्या नट नट खतम हो गए नट का मतलब क्या समझाया बताओ इंगलिस के लाश्ट में क्या होना चाहिए नट और कौन नट का उदारन नहीं है कोको नट कौन नट है बता यह होते हैं तीन तरह के कितने तरह के होंगे तीन तरह के फर्ष्ट का नाम है पॉम पहले का नाम क्या है पॉम दूसरे का नाम है सरस और तीसरे का नाम है डूप यहां तक हमें खतम करना है आज कहानी गुद्देदार फल पूरा पढ़ाना है कौन-कौन मैंने बोला और रुप, पोम सरस और रुप, पोम का उदाहरन होते हैं असत्ति फल, जिसको हम बोलते हैं फॉल्स फुरूट, और फॉल्स फुरूट का उदाहरन है एपल और पीर, अभी तो मैंने बोला सेव और नासपाती, ये किसके उदाहरन है बताओ, फॉल्स फुरूट और फॉल्स पढ़ा nut और एक पढ़ा पॉम नट इंगलिस के लाष्ट में क्या होना चाहिए नट कोको नट नट नहीं है और लीची क्या है नट है और पॉम में कौन सा फल पढ़ा असत्ति फल जो किस से डेवलप होते है ठेलेमस से होते है और उदारन कोन हो गया सेव और नास पाते इतना ही तो पढ़ें अभी तक अब हम बात कर रहे है किसका सरस का सरस से पहले एक छोटा कहानी कर लेता हूँ डूप का जिसके अंदर गुठली होते है गुठली होते हैं अंग्रेज लोग गुठली नहीं बोलता है सोचता मैं अस्टेंडर हूँ वो स्टून बोलेगा ऐसा फ्रूट जो क्या रखता है स्टून उसे हम क्या बोलते हैं डूप क्या बोलोगे इसको डूप और हिंदी में तो और अलग-अलग नाम आते है अस्टिल फ्रूट वैसा फ्रूट मुस्किल है याद करना तो डूप क्या बोलोगे डूप वैसा फ्रूप जिसके अंदर क्या पाए जाते हैं गुठली देखना अभी आप सो फ्रूट परकारना एक सकेंड में बताओगे और without negative mark गलत भी नहीं करेंगे अब गुठली किस में किस में पहला तो सब के मन में आता होगा आम ठीक है और बताना करके जामून को फेक देता है ठीक है उसके बाद बेर बेर में क्या होते हैं गुठली अच्छा रे यार ये तो खजूर भी दिख रहे हैं खजूर को भी खा लिया तो ये मिल गए आपको क्या खजूर इसके बाद तुझे कुछ नहीं आता होगा चिकू कुछे में आएंगे कराओंगा भी अब आते हैं इधर कोफी किसकी बात करे हैं असर कोफी तो देखाएं नहीं तो क्या रटलू नए एक बार दिखाया था तुझे कोका कोफी कल या परसू कहीं न कहीं दिखाया होना नए बच्चे को भी दिखाएंगे अपन तो ये कोफी हो गया अब हम ऐसे फल का नाम लिख रहे हैं जिसको आप देखे नहीं होगे यानि नाम तो सुना है देखा नहीं होगा जैसे आडू पीच इंगलीज में क्या बोलते हैं इसको ये सब लड़का बुकुक में देखा था या किसी से कहते हुए सुना होगा आरे पीच जम्मू कस्मीर में होते हैं कहां होते हैं जम्मू कस्मेर, सेम अगर ऐसा ही नाम बोलू तो आलू बुखारा, यह M.A.C. में मेरे स्पूछा था कि बताओ पलम को हिंदी में क्या कहते हैं, पिएश्डी का उस टाइम ना हमारे इंटर्व्यू से होते थे, M.A.C. कर लोगे ना तो पिएश्डी कैसे होता था बताओ यहां RCA में इंटर्व्यू लेकर, तो उस टाइम हमसे यही प्रशन पूछा था, पलम को हिंदी में क्या कहते हैं, और सही बात बताओ मैं नहीं जान तो इसके फल परकार क्या कहलाएंगे, डुप, क्या कहलाएगा इसका, अब बताओ आम, डुप, जामुन, डुप, बेर, डुप, खजूर, डुप, तो यह तो चारो आप याद कर लोगे, गल्ती कहा होगा, कोफी, बहुत बार आया हुआ है, कौन सा आया हुआ है, कोफी, क्या है, कोफी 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 क्या ह आगे क्या डूप में काम complete बताओ गुद्देदार फल को तीन वर्गों में हमने बाटा था एक को हम बोलते हैं क्या पोम पोम असत्य फल होता है दूसरे को हमने बोला डूप डूप के अंदर गुठली होते हैं कौन कौन हो गया आम हो गया जामुन हो गया बेर हो गया खजू किसका सरस की किसके बात करेंगे बताओ बार बार इसको सरस नहीं बोलते हैं हिंदी में इसको बेरी भी लिखाएगा और अंग्रेज लोग तो अपने आपको महान समझते हैं तो वो इसको बेरी लिखेगा क्या लिखेगा बेरी बेरी का बड़ा अच्छा ट्रिक है जो गु गुच्छे में लगते हैं बिल्कुल सही जवाब है बैगन कहां लगता है गुच्छे में मिर्च कहां लगते हैं गुच्छे में आलू कहां लगता है गुच्छे में अब मैं बात करू केला की बात करू तो ये लगते हैं गुच्छे में पपीता की बात करें तो गुच्छे अमरूद की बात करो तो गुच्छे में, चीकू की बात करो तो ये गुच्छे में, अब आप फसोगे गुरुजी, अब तुम लोग के मन में आ रहा होगा और गुच्छे में लगते हैं, नारियल गुच्छे में लगते हैं, चलो एक लिख दिया अंगूर, ठीक है, देखना कितने प्रश्न कर रहे हैं तो 4-4-8-9 हो गया ये तो गुच्छा वाले करवा दिया इन सब का फल परकार क्या हो गया तेरी गुच्छा गुठली वाले 10 थे 10 टूप नट वाले 7 थे 7 हो गया किस में नट इंगलिस के लाष्ट में नट किस को छोड़ कर कोको नट किस में नट नहीं था लीची में नहीं था तो 10 और 17 कोश्चन और 10 ये 27 और 2 कर दिया सेव नासपाते किसका है पोम का 27 दो 29 तिस कोश्चन अपने पास जिनको रटना नहीं है अब हमारे मन में आता है सर खीरा गुच्छा में लगते है तुम्हारे मन में उतना आता नहीं होगा जितना मैं बोल देता हूँ खीरा गुच्छा में लगते है ककड़ी गुच्छा में लगते है तरवुज गुच्छा में लगते है संत्रा गुच्छा में लगते है उसके बाद और मैं एक दो बोलू बेल पत्र सुनाए ना बेल पत्र गुच्छे में लगते हैं आमला गुच्छा में लगते हैं बहुत ऐसे चीज है जो कहां लगते हैं गुच्छे में इसका मतलब सरे इसका और भाई बंधू है तो बेरी काना और बहुत सारे क्या है भाई बंदू, इस बोड़ पे न मुझे छोटा करना ही नहीं, ठीक है, यहां करवा देता हूँ, अब इसके बहुत सारे भाई बंदू लेते हैं, जिसको हम बोलेंगे बेरी का रूपांत्रन, क्या सब्द देंगे बता। इसमें सबसे पहला लेंगे जिसका नाम है पेपो, क्या नाम है, पेपो सुनते रहना, अरे सर, पोम अलग चीज है, पोम असत्यफल है, और पेपो सत्य है, पेपो किसका रूपांत्रन है बता बेरी का, और पेपो का मतलब आप याद रखना ऐसे लिखोगे पेपो इसका मतलब उदाहरन आएगा इसमें कुकर वीड्स कौन आएगा बताओं कुकर वीड्स कुकर वीड्स नाम सुने हो जिसको हिंदी वाले और बोलते हैं कद्दू वर गिये यानि ऐसा सबजी जिसमें लत पाया ज कौन-कौन लत है जैसे खीरा वन्स तू नहीं समझे तो बोल देना खीरा समझते तो हो कहीं ूब तो दूसरा ककड़ी, ककड़ी को बताओ, इंगलीस में क्या कहते हैं, pumpkin को ककड़ी कर, देख ले ना तुलोग का standar क्या है, cucumber, ककड़ी, तो ये क्या है, रे गदे, खीरा का cucumber हो गया, ये ककड़ी को बोलते हैं, long melon, क्या बोलते हैं, long melon, चलो आप बताओ, जो जो तुझे आता है, पहले वो लिखता हूँ, उसके बाद 5 एक्स्ट्रा जोड़ दूँगा, पहले बताओ तो कुकर बिट्स में नाम आते हैं 2, 4, 5, अरे जिसमें लथ होते हैं ऐसे, तरबूझ, उसके बाद खरबूझ, उसके बाद करेला, नाम सुना है, करेला के बाद कद्दू कद्दू के बाद लोकी चलो उसके बाद और बोलो परवल परवल तुम लोग नहीं सुना होगा परवल ये टिंडा नाम सुना है अच्छा तोरही नाम सुना है तोरही दो तरह के होते एक का नाम है चिकनी और एक का नाम है खुरदरी अंग्रेज लोग बोलते हैं स्पॉंग गार्ड रीज गार्ड इसको एक्चल कहानी कहने का मतलब ऐसा नहीं इसमें आते हैं 25 सब्जियां किसमें आते हैं बताओ कुकरविट्स में कितने आते हैं 25 अभी मैंने नाम छोड़ द गुकरविट्स जब पढ़ाओंगा तो बड़े अच्छे से बात करेंगा अभी इतना छोड़ने पर का अब बता तुझे आजये फ्हल करगा क्या होता है तो बोल दोगे पर कगड़ी का क्या होता है पर पेपो करेला का क्या होगा पेपो तर्वूज खर्वूज ये सब सब का क्या होगा पेपो तो पहले कितने प्रस्ण किये थे इधर लिखते जाओंगा 30 और ये कितने है 20 अब पेपो के बाद अगला जो important आता है इसी का रूपांतरन है जिसे हम बोलते है capsule क्या बोलते हैं बता अब जो ये अभी तक नहीं आया है और कैसा हो जाए गोल मैं कुछ कहानी बताता हूँ आपको चुकुंदर देखे हो कभी हाँ सर चुकुंदर तो गोल होते हैं इसका भाई सलजम को देखे हो कभी सलजम को इंगलिस में बोलते है तर्निफ पिछले साल जेट में भी आया हां सर अरंडी भी गोल होता है आमला को देखे हो तो आमला भी कैसा होता है बताओ गोल होता है उसके बाद रतन जोत का नाम सुना है जेट्रोपा के नाम से जाने जाते है क्या नाम है जेट्रोपा जिससे बायो डीजल बनाया जाता है क्या बनाया जाता है बताओ बायो डी अभीम का फल कैसा है गोल कल मैंने दिखाया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ एक तो भेंडी एक और छूट रहा है धतुरा वही लगा कुछ न कुछ छूट रहे हैं दस कोश्चन ये होगे आपके कैपसूल बताओ लंबा कैपसूल कोन है बाके सब कैपसूल कैसा है अब देखो एक बार टीचर बोल देगा पर तुम गलत नहीं करोगे ये तो मेरा विश्वास है देखो एक बार चुकुंदर गोल सलजम गोल धतुरा गोल कपास गोल अरंडी गोल उसके बाद हम बात करें अफीम गोल इतने प्रस्ण तो बनते हैं तील कभी ने आएगा रता आम परकार क्या होता है बताओ कैप्सुल लंबा कैप्सुल कौन है भेंडी तो दस αναने और आपके फल परकार से जूड़ गए आपके ठीक है ऑपो जसमें लत्ट होते हैं और जोगोल गोल होता है वह डिक है अब तेरे मन में आ रहा हुए भूल टमाटर होते हैं गोल अलू होत इसमें खोद खोद के लाना अरे सर गोल तो सब फल होते हैं यह तो याद करने के एक तरीका कि एक बार ऐसे बोल दिया तेरे दिमाग बन जाएंगे अब हम बात करेंगे तीसरा मोडिफिकेशन जरा देखो आगे बढ़ रहा हूं थार्ड नंबर थार्ड नंबर में आते हैं किसका मोडिफिकेशन पढ़ रहे हो जरा बताना बेरी का अच्छा तो बेरी में क्या-क्या पढ़ा जरा इधर बता दो एक तो पेपो पढ़ लिया था और दूसरा कौन पढ़ लिया केपसूल पढ़ लिया पेपो में क्या होंगे लथ होंगे और यह कैसा होगा गोल होगा अब हम बात करेंगे हेसपेरिडियम की किसकी चर्चा करेंगे बताओ फेसपेरिडियम जरा इस पहmusic हम चर्चा कर लेते हैं पांच मिन्ट टाइम 10 मिन्ट है और दो ही पॉइंट और बचा हुआ है हेस्पिरीडियम का मतलब होता है ऐसा फल जिसके छिलके जिसके छिलके चमडे जैसा हो तेरे मन में बताओ ऐसा कोई फल जिसका छिलका कैसा हो चमडे जैसे या इस छिलके में ग्रंथी पाया जाता हो गरंथी पाया जाता हो WILL IGRIF का प्रस्ण लिख रहा हूं वहीसाहब क्या पाया जाता है बता हो गरंथी देखा कभी संत्रा को देखे ओotive बढ़ा मुश्किल से पापा उपा लाते हैं संत्रा लाया बेटा क्या लाया संत्रा और अर संत्रा देखता होगा उसके छिलक्य को निकाल के ऐसे कोई डोकरा चस्मा उसमा सा खवार पढ़ रहा है तू जाता है ऐसे दवा देता है तो वो सारे तेल यानि तेलिये गरंथी किसमें पाये जाता है छिलके में और ये तेलिये गरंथी कहां पढ़ा इन दादा के आखों में कहां पढ़ गया बता अब वो गाली देना शुरू करेगा तेरे को, जब तक तू ओजल ने हो जाएगा, तब तक वो गाली देगा, ये गाली क्यों देते हैं, क्योंकि सिट्रस में पाया जाता है सिट्रिक आमल, कौन सा आमल पाया जाएगा, आप जानते हो, किसी पे भी अगर आमल छिड़क दोगे, एसीड, तो तो रोएगे ही न भाई, देखता हूगा कितने मूभी में लड़की लोग पर एसीट छिड़क, तुम मेरी नहीं हुई तो किसी की नहीं हुई, एसीट छिड़क देगा गधेड़े आई है, एसीट छिड़के गधा लड़कीयां रोएगा, यह जेली में भी होते हैं, अगर जेली पूछा जये, जेली का रोना, किसके कारण, जेली कब रोएगी, जब सिट्रिक अमल की मात्रा क्या हो जाए, ज्यादा, तो यह ध्यान रखना, जब भी अमल ज्यादा होंगे, तो आखों से क्या निकलेगा, आसू, और यह इसमें पूरी और्गेनिक है, और्गेनिक पढ़ाते ने ये तब न, पूरी और्गेनिक इसी रियक्षन पे है, अगर हाई कंसंट्रेशन आप लेते हो, एसीड का, किसका लेंगे, कभी लिखा होगा होगा, एक तो लिखा रहता है तनू अमल, और एक लिखा रहता है तीर पे देखा होगा, सांधर अमल, इसको बोलते ह एसीड और इसको बोलते हैं कंसंट्रेटेड एसीड, जब भी कंसंट्रेटेड होगा, तो वहाँ से आप और्गेनिक में पानी को बाहर निकाल दो, ये ट्रिक समझाएंगे अपन, पानी को क्या कर दो, बाहर निकाल दो, वही उसका उत्पाद बनेगा, तुम देखना 100-200 इस पर पढ़ लेते हैं, केवल जब भी आमल आ जाए, तो पानी को क्या निकाल दो, बाहर, और तनू जब लिखा रहे, डाइलूट लिखा रहे, तो देखता, कोल्ड रिंग को अंदर इसे पी लेता है, तो कोल्ड रिंग का pH होता है 5.5, लेकिन आमल कैसा है, तनू, आमल ह पर ज़्यादा आमल ये नहीं है, कैसा है, डाइलूटेड, इसलिए हम पीते हैं, तो जब तनू रहे, तो पानी को जोड दो, ये chemistry का मैं करा दिया question, जब तनू रहे, तो क्या जोड देना है, पानी, और जब सांद रहे, तो उससे पानी को निकाल दो, निकालना और जोडन में क्या होना चाहिए, ग्रंथी, उस ग्रंथी में क्या पहे जाता है, सिट्री कम, क्या पहे जाएगा, सिट्री कम, अब इसका उदाहरन पूछ लेगा, क्योंकि हम केबल पढ़ते हैं, क्या बताओ, हम पढ़ते हैं मौसमी, हम पढ़ते हैं संत्रा, तो हम पढ़ते हैं क्य संत्रा और बहुत ज्यादा तो तीसरा हम पढ़ लेंगे नीमू अगर चोठा बहुत अच्छा प्रस्न बना तो बन जाएगा किस से लेमन से पांचमा अगर बनेगा तो यह बन जाएगा स्वीट लाइम से किस से बन जाएगा बताओ स्वीट लाइम उसके बाद आ जाएगा तो यह प्रस्ण बनेंगे तो grapefruit से, किससे बनेगा बताओ, grapefruit, अगर इससे जादा प्रस्ण बना तो वो बन जाएगा pumelo से, किससे बनेगा pumelo, अगर बोला कि नए मैं और जानकारी प्राप्त करना चाहता हूँ, तो वो पूछ लेगा आपसे रंगप किसके नाम से, किसके नाम से, जाटी-खटी, उसके बाद पूछेगा तो रफ लेमन भी पूछ सकते हैं, इसी का नाम है, क्या नाम है, रफ लेमन, उसके बाद नाम पूछेगा तो फ्लाइंग ड्रेगन के नाम से पूछ सकता है, किसके नाम से, फ्लाइंग ड्रेगन, इस स foliate orange, अरे सर, तो ये सब सारे क्या है, अच्छा, और मान लिया जाए, कोई बोले नहीं, सिट्रोन भी आ गया, क्या आ गया, सिट्रोन, बोले नहीं, ताहती lime, ये आया हुआ प्रस्ट, बैंक में, ताहती lime, सिडलेस होते हैं, ताहती lime, ये तीनों, इसलिए यहां पे लिखा, ये mono-embryonik होते हैं, कैसा होता है, बताओ, mono-embryonik, कैसा होगा, mono-embryonik, अभी नहीं समझ में आ रहा होगा, mono क्या है, poly क्या है, छोड़ दे, प्रस्ट न, इतना से आपको नहीं चलेगा, संत्रा मौसमी नीम्बू पूछ ले, आज कल प्रस्ट न, रूट स्टोक से पूछत क्या है, क्या पूछ लेगा, रंगपूर लाइम, तो हमें पता तो होना चाहिए, ये सब नीम्बू के जैसा है, जैसे मैं बोलू, आम में बोलू, दसहरी, तो तुझे एक क्या सुना हुआ नाम है, लंगड़ा, सुना हुआ नाम है, लेकिन बच्चे ना, ये नाम कभी नह सुनते हैं तो उसको यह difficult लगेगा यार आज तो बेकार पढ़ा दिये पर अगर एक बार सुन लिया कि आरे जैसे दसहरी लंगड़ा होता है सर वैसा ही यह सब नाम है तो हाँ यह नीमू में नाम है नीमू बर गिये और सब्जियों में कौन है सबसे बड़ा कद्दू बर गिये सब्जी में कौन है कद्दू बर गिये और नीमू में सबसे बड़ा समू कौन है सौरी नीमू में बोल दी फल में सबसे बड़ा समू कौन है नीम्बू भर गिया तो यह अभी आया हुआ है कुछ भी पूछे देख अपने बच्चे आराम से करेंगे सिट्रोन पूछ ले लफ लेमान रंगपूर लायम कुछ भी पूछे तो बताओ यह भी लिख दूँ कहां लिख रहा था कुछे लास्ट में टेस्ट भी तो लूँगा यह गाज यहां पंद्रा और जोड़ देते हैं पंद्रा हैं जोड़ा तो यह अब बताओ पेपो केपसूल और क्यों हो गया बताओ हैस्पेरेडियम कौन हो गया हैस्पेरेडियम हैस्पेरेडियम में कौन सा वर गाएगा बताओ नीमू भर गये कौन सा वर गाएंगे नीमू भर गये अब हम बात करेंगे बेलाश्टा का किसका बात करेंगे बेलाश्टा ऐसा फल जिस पे ताज हो ऐसा फल जिसके सर पे क्या हो ताज हो एक ही में ताज होते हैं अनार में तो अनार का फल परकार क्या होगा बेलास्टा और लास्ट है एमफी सर का कौन है एमफी सर का तो एमफी सर का का मतलब ये बेल पत्र वाले देखे हो संकर भगवान को जो चड़ाते हैं बेल उससे अगर किसी का सर पे मार दो तो दोनों का बेल तूटेगा यानी यह है बेल जिसको बील बोलते हुआ क्या बोलते है जिसका बाहर के भाग कठोर हो AP कार्प क्या हो कठोर उसको हम बोलते है Hes Peridium एक देखिए सेट ने किया ना मैनुवल से इसलिए ऐसा हो रहा है फोकस से बार बार अप एंड डाउन हो रहा है चले तो इसको क्या बोलते हैं बताओ है स्पेरिडियम अब मुझे बता दो फटा फट तीस पचीस पचपन दस पैसाथ और पंदरा असी हो गें तो बीस और कर देता हूं क्यों ने तुम बुरा मान जाओगे ने तो कर दें अब बेज़िटेबल्स वाल ने छोड़ दे बेज़िटेबल्स वाले लंबा हो जाएगा अभी चालीस और कराऊंगा बीसी ने इसको अपन एक रिविजन कर लेते हैं फटा फटा फट अब शुरू से सब्तर कोश्तन ही करते हैं उसमें लिखना उखना कुछ नहीं क्या है सबसे पहला नट नट में दो पॉइंट बच्चे को ध्यान होना चाहिए कोको नट नट नहीं है गुरू जी लीची नट है काम खतम नट का नट के बाद आए गुद्देदार फल गुद्देदार फल में तीन पॉइंट अपने को ध्यान रखना है पॉम पॉम असत्ति फल है कौन को न आ गया सेव और नासपाती पॉम के बाद अपने को हमने शुरू किया था कौन इधर से बताते भी जाओं ताती आपके रिवीजन भी हो जाए पॉम के बाद शुरू किया डूप डूप का मतलब ऐसा फल जिसके अंदर क्या हो गुठली हो याद क्या रखेंगे कोफी वाले ये सब सब याद है देखो यहाँ पे न कोई टीचर गलत करेंगे तुम्हें खजूर में खजूर एक्चुल में होता है एक सिंगल सीडेड ब बेरी अगर सिंगल सीडेड बेरी आजाए जिसको एक बीजिये बेरी कहेंगे तो यह टिक करना है यह ऐसे मैं खजूर में दो बार करवाता हूँ गलत नहीं करोगे आप और बहु बीजिये बहु बहु बीजिये बहुत सारे बीज होते हैं यह फालसा को कहते हैं किसको कहते है single seeded अच्छा बताओ खजूर को जब खाते हो देखाओगा बुच्छे में लगते हैं खजूर लगते हैं ना उसके अंदर गुठली होता है अगर option रहता डूप बेरी देखोई ऐसे ऐसे प्रस्ण एरस और single seeded बेरी ये करवाता हूँ अगर बेरी रहता ही नहीं तो क्या है बताओ डूप जिसमें गुठली है वो क्या है डूप तो डूप टिक कर देंगे लेकिन ये दोनों मा जाए तो क्या करेंगे single seeded बेरी क्या करोगे single seeded बेरी तो गुठली वाले हो गए अपने अब हमने बात किया था किसका सरस का सरस में क्या बोला जो गुच्छे में लगते हैं तमाटर बैगन मीर्च आलू केला पपीता अमरू चीकू अंगूर ये सब क्या हो गया सरस सरस के रूपांतरन पेपो सारे कुकरविट्स किसका उदारन है पेपो का कैपसूल गोल गोल होते हैं ये किसमें आता है कैपसूल में हैस्पेरेडियम जिसके छिलके पे क्या हो चमडे हो या जिसमें क्या पाया जाते हो ग्लैंड्स पाया जाता है और अगला हमने बात किया था किस पे एमपी सर का कौन किया था MP Sir का Bill और Belasta अनार, Belasta किसका किया हूँ बताओ अनार, बस मुझे Last बता दे जल्दी जल्दी से Option दे रहा हूँ मैं तुझे First Option Capsule Second Option Drup Third Option Pome कौन है? Pome और Fourth Option यहाँ पे दे देते हैं Saras ठीक है, आपको मैं कोई भी प्रसंदू Option को देखकर तुरट टिक करना है तब तो लगे कि हाँ यार कुछ पढ़ाओ Option आजाए आमला आमला का फल परकार बताओ क्या आएगा एंसर बताओ Capsule, अगर आजाए एक्जाम में कि कोफी का फल परकार क्या होता है तो कोफी किसमें आएगा बताओ अगर आजाए नासपाती का फल परकार क्या है बताओ तो पूम है, बिल्कुल सही है पूम है, एक option और ले लेता है पेपो, क्या ले लेता हूँ अच्छा अब बताना तू अमरूद किसमें आएगा अमरूद सरस में जो गुच्छे में लगते हैं उसे क्या बोलते हैं, बताओ सरस, अमरूद किसमें आएगा चीकू किसमें आएगा सरस में आम किसमें आएगे आम किसमें आएगा डूप, नारियल किसमें आएगा नारियल भी किसमें आएगा यूपे तेरे मन में जो है वो बोल दे, कुछ तो फल तुझे भी ज्यात होगा इसका भी बताथो कुछ भी तेरे मन में आता है फल परकार कीवी फल कीवी फल आते हैं कीवी फिल selfish 앞에 iap किसमें आते हैं लेकिन अपने सेलमस में नुजलैंड किसे कहा जाता है किसे कहा जाता है केवी में और आप मान लो केवी आज इतना डेबलप्ट हो गया फ्रूट्स इसको कोई जानता नहीं था माइनर फ्रूट्स के अंतरगात आते थे लेकिन बैज्यानिकों ने देखा आम की सापेक्ष 150 गुना ज्यादा पोसत तत्त पाए जात किसमें देख रहे हैं सिंगल फ्रूट्स में किसमें देख रहे हैं और 70 से जादा तुझे फल दिमाग में नहीं आईगा तो यह आज हो गए आपका फल परकार एकल फल में अपने क्या था यहाँ पे चले आज़े सिंगल फ्रूट्स के बारे में आपने श्टडी किया था कि यार एकल फल क्या होते हैं एकल फल में कितने भाग बनाये थे दो मिनट मुझे बता दो एक को हमने बोला था नट क्या बोला था इंगलिस के लास्ट में क्या होना चाहिए नट कोको नट क्या नट का उदाहरन है कोको नट, नट का उदाहरन नहीं है किसका है बताओ, डूप का किसका है, डूप बाकि जिसके इंगलिस में नट आ जाए जैसे पीनट हो गए, पिश्टाचू नट हो गए वालनट हो गया, काजू नट हो गए ये सब आप लिख लेना जो नए बच्चे है ये सब सारे उदाहरन किसका है, नट का उसके बाद हमने पढ़ाता सिंगल फ्रूट्स में, दूसरा जो फल होते हैं उसे हम कहते हैं, गुद्देदार फल कौन सा फल है, गुद्देदार गुद्देदार को कितने भागों में बाड़ दिया था तीन, कौन-कौन? फर्स्ट क्या था? पोम सकेंड क्या है? सरस और तीसरा क्या है? बताओ डुप, तीसरा क्या है? डुप, ए पोम को कहते हैं असत्य फल, आया हुआ प्रश्ण है कौन सा फल है? यानि ऐसा फल जिसका निर्मान और ओभरी से नहीं हुआ है अंडासय से नहीं हुआ है उसे हम क्या बोलते हैं? असत और इसका उदाहरन था सेव और नासपाती सही है, सरस या इसी को हम बोलते हैं बेरी क्या बोलते हो? सरस या बेरी और इसका उदाहरन था जो कहां पपीता आ गया अंगूर आ गया ये सब कहां लगते हैं बता वो गुच्छे में इसे हम क्या बोलेंगे पेरी और पेरी का बहुत सारे हमने पढ़ा था रूपांतरन क्या पढ़ा मुच्छप पांतरन पढ़े थे बेलाष्टा, क्या है ये, जिसके सर पे क्या होता है, ताज, उसे हम बोलेंगे बेलाष्टा और उदाहरन क्या था, अनार, उसके बाद हमने पढ़ा पेपो, क्या पढ़ा, पेपो का उदाहरन था, कुकर बीड्स, क्या था ये, कुकर बीड्स, उसके बा आपका अफीम आजाएंगे आपके और उसके बाद धतुरा आजाएगा इंपोर्टेंट चुकुंदर आजाएंगे सलजम आजाएगा तो ये सब और लाष्ट में क्या था अपना भिंडी रतन जो तार कम आते हैं तो ये इंपोर्टेंट कैपसूल उसके बाद MP सर का क्या और एक पढ़े थे हेस्पेरीडियम क्या है हेस्पेरीडियम और इसमें आया था नीम्बू बर गिये कौन सा आया था नीम्बू बर गिये तो नीम्बू बर गिये ये कर दिया अब जो हमने सुरू किया था लाष्ट पॉइंट जिसका नाम क्या था ड्रूप ड्रूप के अ इंपोर्टेंट यहां से कोफी, आडू, और उसके बाद हमने याद कराया था आलू, बुखारा, क्या करवाया, उसके बाद एक और था चेरी, इन सब में क्या होता है, गुठली, इधर एक और इंपोर्टेंट याद रखेंगे, जिसका नाम क्या है, नारियल, तो यह थे इकल फल, कौन सा फल है, एकल फल, इससे प्रस्ना आते हैं, अब हम बात करेंगे, किसका सन्युक्त फल का, किसका बात करेंगे बताओ, सन्युक्त का मतलब होता है, एक्रीगेट फ्रूट, कौन सा फ्रूट है, एक्रीगेट, जानते हो बहुत सारे फलों के अंडासे, यह ध जब भी सब्द आप में लग जाए इतारियो क्या लग जाए बताओ इतारियों तो इतारियों का मतलब ही होता है पुन्ज क्या होगा कभी भी सब्द आ जाए जीवन में इटारियो तो क्या समझोगे बताओ पुंज वो किस फल का उदाहरन होगा एग्रिगेट और तीन ही याद रखना है जैसे इटारियो ओफ एकिंस नाम है इटारियो ओफ एकिंस तो देखो जब भी आप अश्ट्रावेरी देखे ओगे ना तो इस पे ऐसा ऐसा एकिंस बना है तो ये सारे गुच्छा किसके लग रहे हैं बताओ एकिंस का किसका है ये और इसको यहाँ पे लिख लेंगे ये क्या है एकिंस तो किसका पुंज लग रहा है एकिंस का किसमे लग रहे हैं उदाहरन इसका आएगा क्या श्ट्र तो ये एक important, दूसरा आपके पास आएंगे, इटारियो ओफ टूप, इटारियो ओफ टूप, तो इटारियो ओफ टूप का अगर उदाहरन बोले, तो इसका उदाहरन है blackberry, क्या है नाम, blackberry, नाम सुने हो blackberry, हिंदी में इसको जामून भी कहते हैं, तो ये आ गया सब्द टू लेकिन एक जामून में, ये क्या है, एक पुंज लगे हुए है ना, तो इसको हम बोलेंगे, किस में रठोगे, अगर ये भी option आ जाए, और डूप भी आ जाए, तो क्या टिक करेंगे बताओ, इटारियो ओफ टूप, क्या टिक करोगे, अब ये याद हो जाएंगे, यार ड दाहरन है, सीता फल, कौन सा फल है, तो आपने सीता फल देखा होगा, ऐसे ये गुच्छा लगे हुए, फिर ऐसे, और इसमें बहुत सारे ऐसे, ऐसे छोटे-छोटे फल दिखेंगे, आपको, देखा है, सीता फल खायो, तो ये है क्या, इटारियो ओफ बेरीज, बताओ, ए कामला का फल पर का, कैयब सूर, और जो मन मैं, क्ये़ा का, क्या किस में आएंगे, उच्षे में लगेंगे, बेरी, क्या होगा, आम का, आम में गुठली होते हैं, ईरूप, जामुन का, जामुन का भी क्या होगा, अर कुछ बोलो, तुझे मन में आये, पपीता का, शेव, प कोफी किसमें आएगा एक चोटा सा और कहानी बचा उसको भी खतम कर देते हैं ताकि एक लगे तुझे खतम है लास्ट है multiple fruits किसकी बात करेंगे बताओ multiple fruits ऐसा fruit जिसमें बहुत सारे फल हो इसको क्या बोलोगे multiple fruits ये multiple fruits दो तरह के होते हैं कौन-कौन एक का नाम है सोरोसिस सोरोसिस क्या नाम है बताओ एक का सोरोसिस और दूसरे को कहते हैं साइको नस क्या बोलोगे इसको साइको नस पहले का नाम क्या है सोरोसिस दूसरे का नाम क्या है साइकोनस देखो जो सोरोसिस होते हैं ये छूने से खुरदरा लगेंगे रफ लगेगा बहुत सारे फल तो होंगे पर छूने से कैसा लगेगा रफ कभी आपने कटहल देखा है ये कटहल है एक एक इसका फल है यह पकने के बाद ना अभी नाग पंच मी आएंगे उसमें खाएंगे यह और इसके उपर ऐसे छूओगे तो यह कैसा है बताओ खुरदरा लगेगा यह ने इसको उपर से छूने से कैसे लगेंगे खुरदरा अब हम बात करते हैं दूसरा अननास को देखे हो पाइनेपल यह पाइनेपल है यह क्या है बताओ पाइनेपल और पाइनेपल में यह वाले यह क्या कहलाते हैं कैलिक्स ना यह है क्राउन इसका क्या कहलाएगा crown के जश्ट नीचे ये छोटी सी भाग है ये कहलाता है sleep क्या कहलाएगा और sleep का बजन होते हैं 300 से 350 ग्राम के आसपास अगर इसका propagation पूछा जाए ये है आपका अननास और ये क्या है कट हल तो ये अननास का propagation किसके द्वारा प्रवर्धन होते हैं किसके द्वारा sleep के द्वारा sleep के द्वारा देखा होगा ठेले वाले ये भागना बेचते नहीं है इसको रख लेंगे या इससे भी नया plant बना सकता है और sleep से भी नया plant बना सकता है वो ठेले पे ही रखेगा, आपको ये वाले भाग देगा, क्योंकि इसको जब खरीदने जाएगा, तो वो 15 से 20 रुपिया मुसको पुनह लेना पड़ेगा, तो इससे अच्छा वो रखेगा, दूसरे को बेज देगा, तो 20 रुपिया और कमाएगा, तो भेग दोगे, एक ला है, बहुत सारे फल है, बहुत सारे फल है, इसको हम बोलते है, Multiple Fruits, किया बोलोगे? Multiple Fruits के दो भाग बनाया, कौन-कौन- एक का नाम क्या है सोरोसिस, दूसरे का नाम क्या है? Psychonus, Surosys का उदारन खुर्दरी लगेगे, कौन-कौन कटल हो गिया मुसके बाद? आनानास हो ग प्रगत का फल देखेओ, महुआ का देखा है, नहीं देखा, अंजीर का, तो उनको अगर खोल के देखोगे, तो मैंने आपको कैप्रिफिकेशन में भी बताया था, याद हो तो, इसमें इस तरह से आएंगे, इसको रूई के जैसा स्ट्रक्चर देखेगा, इसको हम बोलते है साइकोनस, तो साइकोनस में क्या क्या आएगा बताओ, पीपल आ जाएंगे, और क्या आ जाएगा, बरगद आ जाएगा, और क्या आएगा, महुआ देशी सराब बनते हैं इससे, और एक आएगा जो अपने एकजाम में आते हैं, केवल एक पॉइंट वो कौन है, अंजीर इंपोर्टेंट बाग लगाने की बिधी इसमें पहले नाम लिख लेते हैं एक एक उससे पहले बाग लगाने की बिधी से पहले आपको निकालना है पादप की संख्या ये इंपोर्टेंट है तब ही तो आप इसका पूरा काम कर पाओगे जब तक आपको प्लांट की संख्या नहीं पता है आप कोई भी किसान को कैसे बताओगे कि किस एरिया के लिए कौन सा प्लांट लगाना चाहिए भाई मान लिया जाए कोई किसान के पास छोटी एरिया है छोटा और वो चाहता है कि होटी कल्चर का हम क्या करें प्रोडक्शन करें आप बोल दो उसमें कटहल लगा दो छोटा सा एरिया है तो पांच कटहल लगेंगे विचारेक तो आपको इस अनुसार जब छोटी एरिया हो तो उस प्लांट का हम रिकमेंडेशन करेंगे जिसकी अस्पेसिंग क्या हो कम हो जिसके spacing क्या हो और कोई किसान के पास बड़े बड़े area यो ही खाली पड़े तब उसको वो plant बताएंगे जिसके में दूरी हम ज़्यादा रखते हैं ठीक है तो पहले पादप की संख्याँ plant की संख्याँ तो मैंने क्या बताया बताओ area upon क्या रखोगे नीचे spacing क्या रखेंगे spacing अब देखो ये exam में आपको कोई बोलेगा नहीं कि इसका formula क्या होते हैं तो ये आपको पता होनी चाहिए अब इससे भी important चीज है आपके exam में direct आएगा 2 hectare में जो 2018 वालिम था 2 hectare में आनार की संख्या suppose that एक ऐसा point है पूछेगा विका नेर के एक किसान 2 hectare में बाग लगाना चाहता है तो उस किसान के 2 hectare में कुल कितने बादब बनेंगे या कुल कितने बादब होंगे अब इसमें क्या बताया 2 hectare में आनार की संख्या तो ये point आपको खुद आना चाहिए कि अनार की क्या रखना है spacing area तो आपको दे दिया है कितना दिया है छेतर 2 hectare लेकिन जब तक आपको इसकी दूरी नहीं पता है तब तक आप नहीं करोगे सही आ रहा है समझ में तो हमें हर एक plant की क्या पता होनी चाहिए distance लगाने से पहले इसकी spacing और spacing का मतलब है इसकी दूरी चलो भैब जो व्रक्स बड़े होंगे यानि tree क्या होगा बताओ बड़े होंगे बड़ा होगा तो उसका spacing भी हम क्या रखेंगे ज्यादा उसका spacing क्या रखोगे ज्यादा कौन कौन सा tree है अगर कोई plant ऐसे दिमाग भी रखते हैं आम एक समझ लो आम तो आम का दूरी हम रखते हैं यहाँ पर कितना 10 into 10 10 into 10 meter square meter अब यहाँ देखें अगर दूरी तो इसमें गड़े की size भी आएंगे किसकी size आएगा गड़े की आकार तो गड़े की आकार का बिल्कुल सरल तरीका है अगर यह 10 meter रखोगे तो गड़ा रख लेना 100 centimeter एक मीटर में तो एक किसमें centimeter और 100 centimeter बरावर कितना meter होगा 1 meter तो गड़ा कैसे रखोगे 1 meter लंबा 1 meter चोड़ा और 1 meter उचा उचाई 1, 1, 1 और centimeter में लिखोगे तो कैसे आएगा बताओ 100 centimeter Q या 1 meter Q ठीक है अगर 10 meter का रखा तो गड़े की साइज यह होगे एक उदाहरन से हम अच्छे समझ सकते हैं अब आते हैं अगर आप गड़े की खोदाई करते हो किसकी खोदाई कर रहे हैं बताओ गड़े की खुदाई तो इसके 2 point आपको क्या रखना है important क्या है 2 point suppose that आपने इस गड़े को खोदना शुरू किया और कितने meter तक हम जाएंगे बताओ 1 meter तक कहा तक जाओगे तो देखो अगर कोई इनसान यहां से खोदेगा तो यह उपर वाले उपर वाले मिट्टी बना लेता हूँ अपने यह है upper surface और upper surface का जो यह मिट्टी है यह होता है उपजाओ क्या होता है बताओ उपजाओ यानि यह स्वाइल है आपका fertile स्वाइल है ना अब नीचे वाले जो होते हैं मिट्टी इसको इस से बना लेते हैं इसमें रेत होंगे पत्थर होगा यह कंकडीली होगी तो यह उपजाओ नहीं होते हैं लगभग आप मान ले तो 12 से 15 सेंटी मीटर की जो स्वाइल होती है वो होती है fertile स्वाइल कैसी होती है बताओ fertile एक फीट इतना गहरा तक अब एक मीटर खोदना है यह हमारा red line है तो क्या करते हैं बताओ कोई भी इंसान यह सारे मिट्टी ना खोदोगे यहां से फावडा लिया और सुरू किया खोदना तो यह उपर वाले जो मिट्टी है green color का यह कहां आ जाएगा बताओ यह मिट्टी नीचे आएंगे क्योंकि सबसे पहले इसकी खोदाई हो रही है तो यह नीचे आता चला जाएगा यह नीचे आ गया अब उसके बाद नीचे वाले जो मिट्टी है यह लाश्ट में खोद रहा है इंसान तो यह कहां चला जाएगा बताओ उपर यह ऐसे मिट्टी की सता आपके तयार होगे अब गड्धा खुद गया पूरा यह गड्धा आप बना दिया अब खाली गड्धा है अब इसमें क्या बोलेगा कि FYM डाल दो पहले तो ठीक है FYM हम ले आते हैं यहाँ पर लिख देता हूँ यहाँ पर यह क्या है गोवर की खाथ FYM है अब इस FYM में बोलेगा कि NERSERY लाओ तो NERSERY ला रहा हूँ एक प्लांट ले आया यह NERSERY लगा दिया ठीक है पेड लग गए बोलेगा कि अब मिट्टी को डाल दो इसमें भरेंगे कि खाली नग नहीं से पेड़े से खाली रहेगा हवा आएगा इसे उड़ेगा वही गोवर पे गिर जाएगा बेचारा तो इसको पहले या तो कर सकते हैं क्योंगे छोटा पौधा है तो आप इसको मिटी को भरके भी छोटी सी गहराई करके पौधे को लगा सकते भी पौधे मत लगाओ पहले गड़े के फिलिंग कर देते हैं यह स्टेप नमबर टू में करेंगे सकेंड में ठीक अब इसको जब भरोगे तो देखो यह यह वाले जो खराब मिटी है यह राट यह कैसा है लाल वाले खत्रे वाले है खराब है तो यह आ जाएगा इसके उपर लाल से यह बना दू तो यह कहां जाएगा बताओ यह उपर आ गया ये उपर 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 देखना आप क्या condition हो रहा है और फिर किसान भरता गया भरता गया नीचे ये हरावले बचा है तो ये कहां जाएगा क्योंकि गड़ा पूरा भरना है ये पुनहा आ गया कहां उपर जो condition पहले था वह ये condition बन गये same to same तो गड़े इतना मेहनत क्यों किया गड़ा खोदना मिटी निकालना फिर जैसा था ये same point यहां इसे तो अच्छा एक drill करते ऐसे छेद प्लांट को ऐसे डाल देते ले भैजा गया अंदर ठीक है तो इसका क्या अंतर है ये जो fertile जो भूमी है इसको हम रखेंगे अलग ये जो मिटी है जो 12 cm का इसको हम कहां रखेंगे बताओ अलग ठीक है ये जो उपजाओ भूमी है ये आना चाहिए इस प्लांट के साथ ताकि जो नया बच्चा है ये अभी इसको पोसक तत्त मिले इसकी जड़ो को क्या मिले पोसक तत उर्वरक मिले अभी इसको नहीं दोगे पोसक इसलिए आप देखते होंगे कि गड़ापन खोद देते हैं लगा भी देते हैं पर वो प्लांट सकसेज नहीं होता है सूख जाता है हम बोलते हैं यार नरसरी वाले जाको गाली देते हो दमा दम खराब पेड़ दिया था लाओ दूसरा लाओ बदल के दे तो यहां में पोइंट क्या है बताओ डिगिंग ओफ पिट गड़े की खोदाई तो इसको थोड़ी सी आप रखोगे दियान कैसे कैसे क्या खोदना है कैसे क्या बताना है अगर नरसरी सकसेज नहीं हो रहा है तो उसका में काउज होता है क्या गड़े की खोदाई ठीक है इसको अपन देखेंगे थोड़ा सा चेंज कर देना अब बताओ हमें स्पेसिंग जल्दी जल्दी किसका कटहल का सुने हो कटहल का नाम और किसका रखते हैं जामुन का तो कटहल और जामुन की दूरी कितना रखते हैं 12 इंटू 12 इस से छोटा अगर हम बात करें तो दूसरा है 10 इंटू 10 10 इंटू 10 हम किसका रखेंगे बताओ एक ही पॉइंट आएगा अपना आम कौन आएगा आम तो ज्यादा कोई पूछता ने कहीं कहीं जामुन भी अगर ओप्शन 10 है तो 10 पे लगा सकते हो कोई दिक्कत नहीं तो ये आम हो गया अब बताओ 8 इंटू 8 आठ आठ में कौन रखत कितना 8 इंटू 8 खजूर according to किसके RBS E के अनुसार खजूर को कितना रखा है 8 इंटू 8 छे इंटू 6 की बात करें इसमें बड़ा confusion होता है एक लिख देता हूँ ये इस साल आया हुआ गडबड़ो किया था लड़का 5 इंटू 5 तो अनार को राजस्थान कितना मानता है ये द confusion अब अपन भी क्या पढ़ाएं बताओ ICR अनार को कितना रखे हुए बिचारा ये सही लिखता है ये कोई confusion ने और लिखना भी चाहिए इसे 5 से 6 इंटू 5 से 5 पे भी रख दो 6 पे भी रख दो लेकिन ये क्या है जो option बनाते हैं वो दोनों दे देते हैं देख तो बच्चे को दिक्कत होते हैं तो मैंने आपको बताया है इससे एक दिमागी टेस्ट लेना चाहता है बैग्यानिक आपके कि देश में बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण कौन सा spacing suitable होगा तो वो दोरी लेंगे जिसमें क्या हो कम ताकि कुछ plant क्या हो जादा क्योंकि economics main चीज हमें सिखाता है किसी भी तरह से अपने production को क्या करना है जादा करना है तो production उत्पादन कब जादा होगा इस दूरी पे या इस दूरी अरे भाई 10 प्लांट भी बढ़ेगा तो कुछ तो उत्पादन बढ़ेंगे तो कौन सा दूरी लेना है 5 into जब ऐसे फस जाओ तो तो कहां कहां फस जाओगे आप अनार हो गया और यहां पे क्या हो गया बताओ खजूर हो गया और कौन हो गया निम्बू वर्गी हो गये यह सब सब को कितना में रखते हैं 5 से 6 पे रखते हैं 5 पे भी रख सकते हो 6 पे भी रख सकते हो ऐसे में बड़ा दिक्कत होते हैं तो आप एक दो पॉइंट आऔर है, उसको भी कर लेते हैं अपने जल्दी से, अब आते हैं 2 into 2, तो 2 into 2 पे किसको रखोगे? केल, और किसको? कम ब्रांच है, किसका? पपीता का, तो ये 2 into 2, अब आते हैं, धाई into धाई पे किसका है? धाई into धाई, तो धाई into धाई पे आप जानत नन्हा कौन है पूसा नन्हा ये किसकी वेराइटी है बताओ पपीता और आमरपाली किसकी है आम की तो ये स्पेसिंग है जो आपको इतने में काम आ जाएंगे घबराना नहीं है जो 10 इंटू 12 है उसकी गड़े की आकार अगर बोला जाए तो आप अभी बोल दिये 1 मीटर क्य कितना रखेंगे और जो 8 से 6 तक आ रहे हैं इसकी दोरी आप 0.75 मीटर क्यों कर दोगे थोड़ी सी गड़े भी तो कम करेंगे पेड की अगर साइज कम हो रहे है तो गड़े को भी कम कर दो यहां 100 सेंटीमीटर यहां 75 सेंटीमीटर अगर 5 मीटर पे लगा रहे हो तो इधर क कर दो कुछ नहीं 50 सेंटीमीटर कर ले बात से कम जैसे ही आओगे इधर तो इसके लिए हम कम गड़ा 25 सेंटीमीटर क्यों तो इसको भी ऐसे नहीं कि तुम रटने लग जाना कोई गाइड में ना लिख देते हैं बच्चे एक कोशन कभी आ गया गड़े की साइज तो तुम पूरी रट डालते हो 0.75, 0.5 इसकी जरूरत है ही नहीं अरे भाई 2 सेंटीमीटर गड़ा ज़्यादा खुद गया तो ऐसा थोड़े आम मना कर देते हैं मैं नहीं होगा इसमें क्योंकि तुम तो पढ़के आया 1.25 खोद दिया पागल ना मैं इस गड़े में नहीं आने वा देगा तुझे आम को देखा है 1.25 अगर गड़ा आम से खुद गया गलती है हमेशा इंच्टेप थोड़े लेके जाओंगा कि इतना ही चलना है तो इसको लिखने एक ज़रूरत है आगे गुरु जी ठीक है कित्ते हो गया टाइम हो गया तो आपका पांच में टोड ले लूँ बस खाता हूँ मैं इसलिए अपना बीच में क्लास ही नहीं लगाता हूँ कोई नए आए तो उसमें फिल इन दी ब्लैंक्स साड़े नो ले लो न साड़े नो से साड़े दस ठीक है ठीक चले तो ये तो आप दूरी निकाल लोगे किसी का एक क्लास इसमें बिलकुल लगते हैं दूरी निकालने में समझाने में क्योंकि जानते हो अभी इसमें दसमलब आएंगे भाग देना आएगा और आपके लिए चूचू निकलेगा सब्द देखो अभी कैसे जैसे पहला प्रसने इन सब को याद तो नहीं करना हैं मनीशा पताओ जल्दी आमरे पाली की दूरी कितना रखेंगे दो टाइ में अंतर होते हैं ध्यान रखना 2.5 इन्टू 2.5 पूसा नन्ना का 1.25 इन्टू 1.25 अच्छा आनार का 5 इन्टू 5 रख ले आमला 6 इन्टू 6 निम्बू 5 से 6 के बीच एडजेस्ट कर देना अच्छा नारियल को कहां रखोगे केरला में आया हुआ है नारियल नारियल को अब लिख लेना 7 इन्टू 7 पे कितना रखेंगे 7 इन्टू 7 पे नारियल के नारियल का जो प्रस्ण आएगा वो मल्टी अस्टोरिट क्रोपिंग में नाम सुना है बहु क्या होता है मल्टी क्रोपिंग के मल्टी टायर यानि कि एक सबसे बड़ा पेड लगाएंगे फिर उससे छोटा फिर उससे जो आईडिया का टावर होते तो उसमें बड़े वरक्ष फिर उससे छोटे उससे छोटे उससे छोटे इस टायप का साउथ इंडिया में इसको अपनाते हैं ठीक है चले एक प्रस्ण लिखें आप जल्दी फड़ा फट लिखना आमर पाली के वन हेक्टेर में पादव की शंख्या आमर पाली के वन हेक्टेर में प्लांट की संख्या फड़ा फट जल्दी आप करें पाली के वन हे झाल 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 चले तो एक हेक्टियर में आपका इंकम हो गया है कितना 25 करोड लेकिन ये पैसा हमारे पास कितने सालवाद आएंगे येzin पास कितने साल तक किसान इंतजार नहीं कर सकता आप किसी को भी राय दोगे वो बोलेगा बेवकूप बना रहा है क्योंकि इतने दिन तक लग रहा है जैसे बैंक में जमा कर रहा हूं कि इतने दिन तक आएंगे अब आते हैं इसकी समस्याओं के बारे में अभी और इंकम इसमें करवाता हूँ हम कहां चल रहे थे बताओ इंटर क्रोपिंग पे पहले ये कर लेते हैं कितने मीटर हमारा जमीन बचा हुआ है दो-दो मीटर तो पचीस सो जो पेड़ बचे हुए है तो प्लांट तो हमने इस पे लगा दिया ये कतार-कतार में प्लांट लग गया और बीच की जो भाग है यहां हम करेंगे क्या इंटर क्रोपिंग कौन सी खेती आपको अपनाना है बताओ और्गेनिक सब में कारण है सर और्गेनिक हैं क्यों अपनाएंगे क्या रीजन है तो सागवान के जो बड़े-बड़े पत्ती होते है न बड़का-बड़का ये पत्ती इस पत्ती नीचे गिरेगा कहां गिरेगा खेत में तो इसी भाग में ये गिरेगा इस पत्ती में होता है नाइट्रोजन फिक्सेशन की छमता नाइट्रोजन को क्या करेगा ये बताओ स्थ्री करन तो नाइट्रोजन की स्थ्री करन की छमता किस में होती है इस पत्ती में तो आपको बाहर से नाइट्रोजन देने की जरूरत नहीं है पहला ये कारण दूसरा गोबर की खाद ये सब जो आपके मिल रहे हैं उसका उपयोग करेंगे खेती कैसा करेंगे हम और्गेनिक अब इसमें अगर एक हेक्टियर में ये जमीन बहुत कम उपयोग हो रहा है suppose that आधा हेक्टियर है तो आधा में अगर कोई भी सबजी का उत्पादन किया आपने तो production कोई भी सबजी 30 टन से कम तो देते नहीं 30 टन लेकिन हमारे पास आधा हैं मान रहा हो जमीन तो कितने टन का production होगा बताओ आधा तो दे दिया सागवान लगे हुए हैं तो जमीन तो आधा हैं बचन भै ये जो दो-दो-दो मीटर खाली है ये जोड़ रहा हो अब इस सबजी तीन महीने में अपनी जीवन काल complete तो साल में कितने चक्र बनेंगे उसके तीन तो दो चक्र तो मान सकते हैं अपन अरे तीन नहीं लिया किसान दो बार तो सबजी उत्पादन करे तो पंदरा इंटू दो कर दूँ वही पर आ गया हूँ कितने टन हुए हैं? टीस टन एक टन में कितना केजी होता है? 100 केजी ये भी नहीं बताए तुझे कितने होते हैं? 100 और कोई भी सबजी मार्केट में मिनिमम दस रुपे तो बेचूंगा अरे मार्केट में तो पचास तक आ जाते हैं हम किसान कितने के बेचेंगे बताओ? दस तो इंटू कितना करूंगा? गुना भग कर लो कितने आए? एक जीरो और यहां एक दो तीन जीरो और एक जीरो एक आएं दहाएं सैकड़ा हजार दस जार लाख तीन लाख इंकम हम किस से कमाएंगे? वेजीटेबल से एक इंकम तो आपके ये फिक्स हो गए तीन इंटू बीस कर दूँगा अगर तो साठ लाख का इंकम हो जाएगा हमारे किस से? इंटर क्रॉपिंग से और किसान को तीन लाख रुपिया एक हेक्टियर में नुकसान नहीं है ठीक है और कोई इंकम है से? है अब समझना मेंट पॉइंट अब ये सागवान हो जाएंगे कितने का? 5 साल का कितने साल का हो गया? 5 साल एक सागवान बना देता हूँ 3-4 साल तक आपको केयर बहुत अच्छा सख करना है 3-4 साल तक केयर बहुत ढंग से करना है क्योंकि सागवान वाटर लॉगिंग के परती आपके सूख जाएंगे क्या हो जाएगा बताओ सूख जाएगा तो ये बहुत बड़ी समस्या किसानों को किसानों की समस्या की बारे में बात करेंगे अपन अब सागवान है सागवान का ये डाली ये डाली ये डाली ऐसा ऐसा डाली आने लगेंगे क्योंकि इसी में लगेगा क्या पत्ती तो ये डाली आएंगे अब ये डाली आएगा सागवान को हमें करना है लंबा जितना लंबा होगा उतनी कीमत हमें क्या मिलेगा ज्यादा तो पांच साल की अवस्था से चार साल में हलाकि चार साल में ही बोलते हैं इसमें करेंगे कटा और छटाई, तो कटाई छटाई करोगे, suppose that अब समझना कहानी को, मेरे पास कितने प्लांट था बताओ, पचीस सो प्लांट है, तीन लाग का इंकम हमने किस से कर दिया, साल का बताओ, साल, किस से है बताओ, वेजिटेबल से, किस से है, वेजिटेबल से, पचीस सो क्या है, जाएंगे ने, इसकी लकडी टहनिया मोटी होती जाएगी, कैसी होती जाएगी, तो अगर मेन इसका जो लकडी मिलते हैं, वो दस साल से मिलने लगेगा, अच्छा, तो एक पेड जो होता है, मिनमम 20 केजी तो लकडी देगा, 20 केजी कोई ज़्यादा है, ने, 20 केजी तो दो जीरो और यहाँ पे एक जीरो, यह है केजी, इतने केजी तो अपने पास लकडी हर एक साल मिलने वाला है, अरे सर, तो इस लकडी का उप्योग कहां करेंगे गुरुजी, अब बताओ, कहां कहां, दिमाग वाले आदमे ऐसे ही कमा लेते हैं, हम लोग ऐसे बेठे सोचते रहते हैं, वज ठीक है, सोच कहां कहां हो जा रहा है, इसने वो बताया, मेरे पास भी इतनी दिमाग था नहीं, मैं तो इसको मोडिफाइड करके आपके सामने पेस कर रहा हूँ, केज़, ओ बेचारा डोकराद में धीरे धीरे बोला, सब्दों में अपने बोला, मैं उसको क पहानी के रूप में प्रस्तूत कर रहा हूँ, तो क्या हुआ बताओ, हमें इस लकड़ी का उप्योग कहां करेगा, इस लकड़ी का जो उप्योग होता है, छोटे-छोटे पतले-पतले आएंगे, तो इसका सबसे ज़्यादा उप्योग, बिहार उत्तर प्रदेश समसान घाट में, असर समसान घाट कहां है, जहां इनसान को ना लाच संसकार किया जाता है, जलाया जाता है, यहां पे, बोला जाता है ना कि तुम जो कर्म कर रहे हो ना, इसी भूमी में जलना है, सबको इसी में मिलना है भाइसा है, तो यह जलाने में, पहले जो लकड़ी म क्यूंटल मिलते थे, क्यूंटल किसे कहते हैं, 100 केजी का ये क्यूंटल, 600 रुपया क्यूंटल, आज के 10 साल पहले, अभी ये 12 से 14, 1500 रुपय क्यूंटल होगे, लकडी, पर मैं चलो बीच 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 वाला रख लेता हूं, 800, 900, 1000 रुपय रखता हूं, क्योंकि 10 साल के बाद ना 1000 रुपय कोई कीमत नहीं रह जाएंगे, वो मिलेगा 3000 रुपय, पर अभी के एरा से भी मैं गुना करूं, तो भी आप समयना 1000 रुपय रख लेते हैं, अभी इसको केजी को आपको बनाना होगा क्यूंटल पहले, क्या बनाना पड़ेगा, क्यूंटल, तो ये मान ले जा 5200, 1200, और 3200. एक, दो, 3200, पांच लाख हो गया, तो अच्छा इंकम है, पांच लाख हो गया, और 3 लाख सलाना सबजी दे रहा है, कितने इंकम एक हेक्टेयर से कमा रहा होँ, बताओ, 8 लाख का इंकम, ये तो 8 लाख दे रहा है, एक्स्ट्रा इंकम, ओरिजिनल माल जो है ना 25 करोड वो तो तयार हो रहा है, बैंक में वो है, हमारे तरफ क्या करते हैं, सरकार इसके लिए योजनाये चलाई हुए है, 5 रुपया में एक सागवान का पेड़ सुरू सुरूम देते हैं, 2 साल तक सरकार उसकी प्रोटेक्शन करते हैं, रख रखाव करते हैं, और हमारे तरफ क्या है जिसे दहेज बहुत ज्यादा चलते हैं जैसे मैं भूमियार हूँ उधर जिसको भूमी होते है ना उसको भूमियार कहते है इधर राजपूत कहते हो आप लोग तो दोनों में अंतर क्या है न कि उधर अगर हमारे मान ले जाए एक बेटी है हमारे तो उसकी साधी अगर मैं करूंगा कोई लड़का पचीस हजार कमा रहा है नौकरी पचीस हजार का नौकरी है बिहार यूपी बेश्ट बंगाल में तो ये मिनमम तुमसे पचीस लाख दहेज लेगा कितने लेगा ये ओनलाइन ही बोल रहा हूँ देखो ये पचीस लाख क्या लेगा दहेज और साइड में बोलेगा कि अब तो महगाई बढ़ गया थोड़ा एक बलोरो देख लेते तो ठीक था साइड में एक बलोरो आई 20 क्रेटा ये सब साइड साइड चाहिए उसको और एक तो एक गाड़ी भी 10 लाख की चाहिए उसको 10 लाख अब सोचो मान ले जाए किसी फैमिली को अब साधी करना है तो उसके खर्च 5-10 लाख अलग से लगेंगे जेवर उवर बनाना है वो तो बिचारे को अलग से देना पड़े तो अगर एक बच्ची हो गया ना बिहार यूपी में जेनरल कास्ट में तो उसको 50 लाख रुपिय तो फिक्स रखना पड़ेगा ठिक है और किसी को दुर्भाग की बस दो तीन होगे भगवान की किरपा जादा बनी रही तीन होगे तो उसकी तो सेवाएं समाप्त है तो ये बहुत बड़ी समस्याएं तो जब मेरे पापा सर्पन थे तो मैंने यही राई दिया था कि गदे जब तेरे को बेटी ही साधी करना है तो ये सागवान लगा देन भाई एक सागवान एक लाख का है अभी तेरा बेटी एक साल की है तो बीस साल में सागवान जवान बेटी जवान वहाँ उसके बाप को समझाया है मैंने पूरी पंचायद में जब मैं भासन जैसे अभी तू 20 है तो ऐसा ही 50 किसान भी आ जाते हैं सनिवार को लगता है वहाँ पंचायद तो मैंने बोला कि आप लोग भी तो ऐसा कर सकते हैं बेटी पैदा हुआ इधर सागबान लगा दो परियावरण भी सुरक्षित रहेंगे इंकम भी अपने को मिल रहा है अगर मान लिया जाए एक बेटी हुए मान लिया जाए नाम प्रिया है तो प्रिया के लिए पचास पेड़ लगा दोन भई ये सारे पेड़ किसके लिए है बेटी के लिए है तो बातावरण भी सुरक्षित रहेंगे पचास लाग ये इंकम भी देगा और अभी पचास लाग बता रहा हो तो बीस साल बात तो ये और जादा इंकम देंगे न तो इसके साथ साथ पेड़ भी लगाओ बेटी हुआ अच्छा है सुन्दरता का परतीक है परियावरण को सुद्ध करने का परतीक है तो ये कितना अच्छा नारा है बेटी हुआ पेड़ लगा दो बस पेड़ लगाओगे उससे उसकी साथी भी भाग कर दो तो ये बड़या कॉंसेप्ट है इंटर क्रॉपिंग तो अब हम आते हैं इसकी दिमेरिट पे बड़ा अच्छा लगा सर बड़ा अच्छा कॉंसेप्ट था अब आप लोग सब के मन में चल रहा होगा यार मेरे पास इतना खेत है मैं उधर लगा सकता हूँ अब समस्या राजस्थान में सागवान संभव नहीं है तो आप तो मन से निकाल दें आपके लिए ये केवल थियोरिटिकल चीज है कुछ चीजे ऐसे होते हैं जो आप थियोरिक पढ़ सकते हो प्रेक्टिकली संभव नहीं है जैसे आपको पढ़ाते होंगे राना कॉंबा स उसने मिला तो ये प्रेक्टिकली संभव नहीं है कि हम मिल सकते हैं थियोरि में अच्छा लगता है कि USA बहुत अच्छा है बिटेन में घूमने का जगह है तो बस लिखने में अच्छा लगता है यार मेक्सिको जाना चाहिए चाहिए पर प्रेक्टिकली संभव नहीं सेम य इसी अपके question में, कि timber industry में, जो पेड लगाते हैं, उसकी सबसे वड़ी समस्या क्या है, जब जवान होने लगता है ना पेड, जब उसकी stage आती है, harvesting की, कटाई का, उसी time वो सूखने लगेगा, अब बताओ, 20 साल आपको पापा इतना मुश्किल से पढ़ाए, लिखाए, सब चीज, अब पापा को आपसे उमीद है, अब बेटा फल देगा, टेर्निंग पूर्निंग करवा दिया, अब फल के लाइक हो जाए, और आपकी सेवाएं समाप्त हो जाए, चल रहे हो, ऐसे ऐसे मटक मटक के चल रहे थे, रोड पे पीछे श्ट्रक आया, बोल लाव मटका देता हो तुझे, पुटबॉल बना दिया बस सेवाएं, आपकी समाप्त, पापा को सबसे ज़्यादा दुख कब होंगे, जब हार्वेस्टिंग के समय, आप तूटके गिर जाओगे, यही होटी भी चलना है, बढ़ियां से चलना है, सब नियम को पालन करते हुए बहतर चलना है, अब हम आते हैं बाग लगाने पे, कहां पे लगाएंगे बाग, बाग लगाएंगे कहां, अचा है, अब यह कहां पढ़ाते थे, यह फर्स्ट क्लास में होटी कल्चर का इंपोटेंस है, जैसे कुछ लोग बोलते है होटी कल्चर में क्या फाइदा है तो उसको ऐसे फाइदा बताना पड़ेगा आपको। जब मैं तो छे दिन ही देख नौकरी किया ज़्यादा किया ने छे दिन रेइस्टर में नाम लिखके आ गया गाउं में भोजभात कर दिया था ताकि गाउंवाले के यह ने लगे ना कि यह बेरोजगार है तो कोचिंग चला रहा है कभी ऐसा मन में आना भी नहीं चाहिए तो कुछ भी नहीं आता है दो लाइन भी पढ़ाओं तो एक गंटा तो बोल दूंगा उस पे तो उस समय बर्मी कंपोस्ट पे ही था बोलना तो बर्मी कंपोस्ट आर पे तो अच्छे क्या है रेके चुवा उच्वा मैं इसे फाल्दू के बहुत सारे चीज अब तो कुछ लो कुछ ने किसानों को डाइरेक्ट टू दी पॉइंट चाहिए भाई साहिब ये बर्मी कंपोस्ट डालोगे कितने साल में आपके उत्पादन होंगे आज क्या हुआ बिहार यूपी वेस्ट वंगाल और गेनिक काना क्रांती चला दिया बहुत ज़्यादा 2021 के अकफार में प कहते हो किसी परवेक्षक दोनों सेम है अंतर इतना ही है आपके 2800 ग्रेट पे हैं उसके वे 2800 है दोनों में ज़्यादा कोई अंतर नहीं है उधर किसान सलाकार को बियस सी होना नहीं बारी है यहां वाले 12 वाले ही लग जाते है बस यह बेसिक डिफ्रेंस है पैसा दोनों को सेम मिलते हैं अब उसको बिचारेक पता नहीं था और्गेनिक का कॉंसेप्ट उसने सारे किसान को घर जाजा के राय दे दे के क्योंकि बजट जब आते हैं तो यह टार्गेट होता है अधिकारी के पास कि इतने किसान को कनवर्ट कर देना है इन और्गेनिक से कहा करना है औ तुम लोग मानो सब सुपर्वाइजर बने हुए हो अरे भाई मैं तो क्लास कोई कोई आये रहे है सिवासरम तो हम भी सोचते हैं वह एक लड़का जेट का होस्टल कोचिंग एक लाग का नुक्सान है ना थोड़ा सा देखना पड़ता है सब सीजे आप पांच मिनट और है तो एनपी के आप बर्मी कंपोश्ट रहते हैं बर्मी कंपोश्ट पर बोलना रहता तो क्या बोलोगे अर्जुन और्गेनिक खेती करना और्गेनिक खेती और सब बता दिया सारे किसान ने वेचारा गोबर कहीं नहीं फेका एकदम ही कठा करकर के रखा कि भाई साहिब किरसी परवेशा का धिकारी साहिब आये थे और्गेनिक खेती करो स्वास्त अच्छा रहेगा उत्पादन में बढ़ खराब हो जाएंगे उत्पादन पचीस परसेंट भी नहीं होगा पढ़ाएं ना सर कितने नहीं होंगे ट्वंटी फाइब है लो कि ये बताएं कि अधा गंडम फोन करों सर में पुड़ा से क्लाव कि कंडिशन ये बना कि सारे को एक वार तो आप दिल जीत लोगे भासन दे करके सबको आप घर घर जा जा के दिल जीत लिया सब लोगों ने विचारा गोवर ही कठा करकर के कहीं थूपता भी था ना तो गोवर पर जागा ताकि कुछ बढ़े औरगेनिक क्या हो थोड़ा सा बढ़े भाई उत्पादन पेसाब भी कर रहा है रात को जाके गोवर पे हैं कि भाई इसकी भी मात्रा में क्या हो बढ़ोतरी हो इतने पागल बन गए थे औरगेनिक के कारण अभी मैं एक से बात किया हो ना तो वो इतना गाली दे रहा था अब किर्सी परवेक्सक को ना चुन-चुन के लिए कोई आता है लट लेके दोड़ता है उसके पीछे क्योंकि विचारा किसी का बेटा कोटा में पढ़ रहा है किसी की बीवी भीमार है किसी का घर परिवार वही किर्सी से चलते है न और उत्पादन बिल 50% करना और और औरगेनिक बढ़ाना है इसको 50% अगले साल इसको 25 कर देना और इसको 75 और लाश्ट इयर जीरो होंगे और ये 100 यानि किसी भी औरगेनिक को सकसिज होने के लिए मिनमम कितने साल लग जाते हैं 4 से ये चीजे उसने इतना ही पढ़ाना था न ये बताया नहीं और बोल दिया उत्पादन धना धन होगा भाई धना धना धन अब बताओ उस आदमी को जो एक बार धोखा मिल गया दुबारा विश्वास करेगा आज जो हम पढ़ेंगे वो है root stock इसके बाद crop सुरू हो जाएंगे आपके crop classification हमने complete कर लिया जो बच्चे application पे होंगे वो दे लो के मूल बरंत के बारे में हिंदी में इसको क्या बोलते हैं बताओ मूल बरंत सबसे पहला प्रशन आएगा कि ये root stock का उप्यों कहां होते हैं या किसे कहते हैं root stock तो ये जो मैंने plant दिखाया है इसमें है कि दो different plant है दो भिन भिन पादप को जब मैंने जोड़ा suppose that एक plant त ये plant है और दूसरा plant मैं बना लेता हूँ सफेद से ये है एक plant इन दूनों plant की अलग-अलग बिसेस्ताएं होंगे किसी की जड़े गहरी होगी किसी में भल अच्छे लगते होंगे कुछ अलग-अलग बिसेस्ता तो बेग्यानिकों ने सोचा यार दोनों को मिला के क्यों न एक plant बना दो तो अब हम एक plant अभी बना रहे हैं इसमें देखन नीचे वाले भाग ये उपर वाले भाग तो मैंने ले लिया आपको समझाने के लिए कि चलो ये सियोन है और नीचे वाले भाग को मैं यहां से बना देता हूँ इसकी जड़ और ये पाले पार्ट बन गया union क्या बना बता जहां पे ये जुड़ेगा दोनों भाग तो नीचे वाले भाग यूनियन के नीचे वाले भाग ये क्या कहलाएगा रूट अश्ड़क क्या कहलाएगा बता हूँ हिंदी में इसी को बोलते हैं मूल बरंत क्या बोलोगे और उपर वाले जो भाग है इसे हम कहेंगे सियोन क्या बोलोगे जिसे हम प्राकूर के नाम से जा जाए इसमें कि कोई grafted plant है ये कैसा plant है बताओ grafted plant जिसका ये grafting union है जहाँ पे ये जुड़ा है जिसे हम क्या बोलते हैं संधी क्या बोलोगे इसको संधी तो इस संधी के नीचे वाले भाग जो होंगे ये ही कहलाएगा क्या मूल वरंत क्या कहलाएगा और ये उपर वाले क्या बोलोगे sion क्या बोलोगे sion तो इसको ऐसे भी आप लिख सकते हो sion क्या बोलते हैं चार-पांच प्रस्ण जो fix आते हैं वो मैं पहले discuss कर लेता हूं आप से कि root stock बनता कैसे है वो तो बाद में बात करेंगे कि किस तरह से इसका क्या होता है निर्मान होते हैं चलो मेज देखो सबसे पहले मूल बरंद जो होते हैं ना दो तरह के पढ़ेंगे अभी तक तो एक ही तरह के मूल बरंद दुनिया पढ़ा रहे थे कि एक तरह के मूल बरंद होते हैं जो बीजों के द्वारा बनते हैं किसके द्वारा बनते हैं और इसके पहले lecture में भी मैंने य बीज लेना पड़ेगा क्या लेना पड़ेगा बीज आपके एक्जाम में पूछेंगे बताओ मूल वरंत को विकास करने के लिए प्रोपगेशन में थड़ प्रवर्धन बिधी क्या है तो आप टिक करोगे बीज क्या करोगे बीज या पूछे कोई जंगली जाती को हमें कि जो नीमू वर्गिये होते हैं उसका विकास हम कैसे करने वाले हैं तो नीमू वर्गिये जो फल होते हैं उसका विकास सबसे पहले उसका बीज लोगे और बीज लेने के बाद इसका ये क्या लगेगा सिड्लिंग ये क्या है सिड्लिंग अब सिड्लिंग लगने के बाद इस तरह से इसका सिटलिंग लगेंगे, ठीक है, पौध लग गया, अब ये जो एक साल का पौधा है, एक साल का, आप से ये प्रशन पूछेगा, कि रूट स्टॉप की, जो आयू कितनी होनी चाहिए, फ्रूट क्रॉप के लिए, ये बड़ा इंपोटेंट आप लिखना, कित कितनी होनी चाहिए, तो आयू होना चाहिए, मेरे दोस्त, कितना एक से दो साल, आप देखोगे तो अपने आप, अच्छा, ये मूल बरंथ तो हमने बना लिया, खेत में देखो, ये मूल बरंथ है, इसको हम बेचेंगे, अब इसकी मोटाई पूछ लेगा, तो मोटाई कित जितना होना चाहिए, तो पैंसिल के धिकनेस जितना होता है, और इसकी आयू कितनी होगी, तो आयू होगा एक से दो साल, कितने आयू होगे बताओ, एक से दो साल, में फिल्ड में लगाने के लिए आयू एक से दो साल, मोटाई कितनी होनी चाहिए, पैंसिल के धिकनेस के ज हैं आप लिखते जाना root stock जो होता है ये कितने तरह के पढ़ने वाले हैं मूल वरंद ये क्योंकि अभी पूछा हुआ है bank वाले exam में कि save में जादा तर कौन सा मूल वरंद का उपयोग किया जाता है देखो तो ये जो root stock होते हैं 2 तरह के होते हैं इक कौन से समझ में आ रहा होगा signaling का मतलब होता है ऐसा root stock जो विक्सित किया जाता है किससे विक्सित किया जाएगा बताओ विक्सित होगा developments होगा किससे होगा seed के द्वारा तो पहले हम यही root stock पढ़ते थे इसे कौन सा root stock बोलोगे Siddling Root Stock कैसा बोलेंगे बताओ Siddling Root Stock और दूसरा जो हम बात कर रहे हैं इसको हम बोलते हैं Clonal Clonal Mool Brant क्या बोलोगे Clonal Mool Brant यानि कि Clonal Root Stock Clonal Root Stock आप इन दोनों को लिखते जाना Clonal Root Stock अच्छा जब भी हम सब्द यूज करते है Clone Clone का मतलब क्या होता है C-L-O-N-E Clone Clone का मतलब बताना कभी-कभी परिभासा है इसका पूछ लेता है किसे कहते हो Clone किसे कहते हैं Clone जिसका Genotype Plant में क्या होते हैं अंदर के मामला Genotype और Phenotype बाहर से देखने में Phenotype कि Plant बाहर से देखे और अंदर का मामला ये दोनों कैसा हो समान यानि इसका Genotype भी सेम होगा जो Mother Plant का है जैसा Mother Plant है मात्री पादफ है किसके जैसा होगा Mother Plant के जैसा साय थोड़ी सी कम समझ रहा होगा तो लोग Suppose that एक पेड लगाया आप समझो यह एक Plant है इसमें इस तरह का Plant है तो इससे अगर क्लोन बिधी क्या होता है जानते हो क्लोन मूलबरंत का विक्सित जो किया जाता है वो बनसपतिक भाग के द्वारा हम इसको क्या करेंगे विकास जैसे cutting करके हम कर सकते हैं layering करके कर सकते हैं यहां और लिख देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए जैसे cutting आप करोगे मूलबरंत तयार कर रहे हैं किसके द्वारा cutting के द्वारा और क्या कर रहे हैं, लेरिंग के द्वारा कर रहे हैं, अमरूद में श्टूलिंग के द्वारा हम मूल बरंद भी विक्सित करते हैं, यह कौन सा भाग है बताओ, यह है बनस्पतिक भाग, कौन सा भाग है, बनस्पतिक का मतलब फूल के अलावा कोई भी भाग है, तो वो कौन प्लांट है इससे बहुत सारे प्लांट हमें पैदा करना एक तरह की प्रवरधन की विधी है तो इसमें सारे प्लांट ना एक जैसा दिखेगा ऐसा दिखेगा बताओ एक जैसा और यही प्रस्न तो आया था कि अगर कोई प्लांट हम किससे बिक्सित करते हैं बीज के द्वार तो आपने देखा होगा इसमें सारी प्लांट, एक प्लांट ऐसा है, दूसरा प्लांट जिसकी जड़े लंबी हो जाएगी, तीसरा प्लांट देखा होगा ये ऐसे बेंड हो जाएगे, यानि कि प्लांट आपको बिभिन तरह के मिलेंगे, इसमें बिभिन तायें क्या मिलेग ज्यादा मिलेगी आमक से गुठली से आप 10 प्लांट लगाओ तो दस सो प्लांट अलग-अलग दिखेंगे कोई लंबा दिख जाएगा, कोई छोटा दिखेगा कोई टेड़ा दिखेगा कोई बेंड हो गया होगा तो अलग-अलग दिखते हैं इसी को बोलते हैं variation, या बोलते हैं बताओ, variation ये प्रशन आया हुआ है, बिभिन ताएं, तो बिभिन ताएं किसमें देखने को मिलेगा बताओ, बीज वाले, किसमें देखने को मिलेगा, क्या अभी तक दो तीन प्रशन आपके important क्या बने, बताओ, इसको पढ़ने का क्या है, दो तरह के मूल वरं, सोचो दो तरह का पेर लगाना है, एक तो बीज से लगेंगे, और एक वेजिटेटिव पार्ट से लगेंगे, वेजिटेटिव पार्ट का हर एक पौधा कैसा होगा, एक जैसा, जैसे आपने image में देखा, देखो, ये सारे कैसे दिख रहे हैं आपको, एक जैसा, ऐसा समझना है, सारे पोधे कैसे दिखेंगे, uniform, एक जैसा दिखेगा, ये किस से संभव है, बताओ, कलोनल रूटर स्टॉक से, किस से है, और आसमान पादब का बनना, किसकी character होता है, बीजो के द्वारा, अब पूछेगा कि बताओ, कौन ऐसा बिधी है, जिसमे variation जादा आएंगे, तो variation किस में जादा आएगा, बिभिन इताएं किस में जादा आएगे, बीजो के द्वारा, कौन ऐसा बिधी है, जिसमें एक जैसा पादब दिखेगा, तो एक जैसा किसमें दिखेगा, कलोनल, कलोनल बिधी किस से विख्सित करते हैं, cutting से, layering से, tooling से, या इसी के नीचे मैं लिख देता हूँ जो पूछा गया है प्रश्ण कि सेव में कौन सा root stock उप्योग करते हैं तो एपल में ज़्यादा तर उप्योग होता है clonal root stock star लगा लेना इस पे 3 star लगाना सेव में ज़्यादा तर कौन सा root stock उप्योग करते हैं तो वो करते हैं clonal और इधर ज़्यादा तर आम में आपने देखा होगा जो मैं बारवार उदारन ले रहा हूँ mango में पेर में बेल में आमला में इन सब में उप्योग हम करते हैं sittling root stock कौन करते हैं sittling कर दिए आप लोग जल्दी जल्दी चले आगे सब को राम राम सर agriculture engineering का भी class शुरू करें अभी genetics करूंगा DR इसके बाद मैं कल याप परसू से आपके genetics की भी class अस्टार्ट हो जाएंगे तो genetics आप देख सकते हो आप notes बनाते जाओ क्या इसके रहते हो भरोसे पेकिसर लिखाओ यार पीडिया बेज दो shortcut कोई भी दी नहीं है भाई सहेव आज competition बहुत ज़्यादा है चले आगया यह आपने कर लिया अब हम आपसे पूछ रहे हैं important root stock की बिसेस्ता बताओ एक आप अधिकारी आदमी बन गए हो और आप chain करने जा रहे हो features of root stock यानि बिसेस्ताएं क्या क्या character होगा एक अच्छे root stock का वो आपको बताना है क्या सोचोगे बताओ कैसा होना चाहिए मूल ब्रंद यह कोई competition exam में नहीं आएगे पर अपने वो 5-6 point आना चाहिए अरे कोई मूल ब्रंद का मतलब कौन सा भाग है बताओ नीचे वाले भाद तो नीचे वाले भाद सोचना एक पेड का आप जड़ के वारे में सारा character सोच लो तो root stock कैसा होना चाहिए बताओ एक तो होना चाहिए deep rooted कैसा होना चाहिए बताओ deep rooted का मतलब गहरी जड़े होनी चाहिए और गहरी जड़े होंगे तो मिटी को क्या करेगा बांध कर रखेगा मिटी को क्या करेगा मिटी को बांध कर या पकड़ के रखेगा जिससे स्वाइल एरोजन क्या होगी कम मिर्दा सरन क्या होगा इससे कम, चितनी अच्छे root stock होगी, मिर्दासरन क्या होगा कम, अच्छा ये root stock एब jobson इसका क्या होना चाहिए एब jobson अरे पानी, जल इसका अब सोचन ये क्या करना चाहिए, ज्यादा या कम ज्यादा, अच्छा अगर ये जो जड़े हैं समझो ये root stock मैंने बना दिया इसी को सोच कर आपको character बोल देना अब ये जो है, ये बीमारी के परती क्या होना चाहिए, बताओ बीमारी के परती होना चाहिए, प्रतिरोध यानि कि ये disease के परती क्या होना चाहिए, resistant उसके बाद abiotic factor abiotic factor जिसे हम बोलते हैं क्या अजयविक कारक तो अजयविक कारक के परती भी क्या होना चाहिए, ये परतिरोध, ऐसा नहीं कि मूल बरंत लगा दिया, अदलबणी मिर्दा में ये मर जाये विचारा गर्मी में मर जाये अधिक तापमान पे मर जाये अधिक वर्षा पे मर जाये वर्षा तेज हुआ, रेनफॉल ये खतम हो जाये तो आपको ये सारे करेक्टर ध्यान में रखना है कि यार इन सब की होनी चाहिए और एक और है साइज और सेप साइज एंड सेप जैसे मान लिया जाये किसी छेतर में हमें बॉनी प्लांट लगाना है कैसी लगाना है? बॉनी तो रूट अस्टोख भी कैसा लेना है? छुट की निया वाला चुट का लंबा लगाना है तो ये देखना है, लंबा वाले जहां जन संख्या जाता है वहाँ सधन वाले root stock का हम क्या करेंगे उपयोगता ये तो हो गया नीचे की बाते केबल आपको एक कहानी शुरू करने से एक होता है बुभी शुरू करने से भाया बना रहा हूँ अभी कि ये root stock होते हैं अच्छा उपर वाले बताना sion है तो sion की क्या character है बताओ ऊपर वाले माल को ले ले ये वाले phool और क्या है इसका फल तो इसकी फल क्या होनी चाहिए अच्छी गुनवत्ता वाली होनी चाहिए फलो की गुनवत्ता क्या होनी चाहिए अच्छी और यह भी Biotic Factor के लिए क्या होना चाहिये Resistent यानि भीमारी नहीं लगे फल तो अच्छा है और भीमारी लग जाए यह A Biotic Factor के लिए क्या होना चाहिוה बताओ Resistant पाला ना लगे, कीट ना लगे उसके भाद क्या है गरमी से सहनसील हो सब चीज वर्सा ज़ादा हो तो भी सियोन को कुछ न हो अगर फ्लावर का सियोन ले रहे हैं फूलों का अगर किसका सियोन ले रहे हैं फूलों का तो फूल में क्या होना चाहिए सुगंध क्या होना चाहिए ज़ादा होनी चाहिए तेल की मात्रा क्या होनी चाहिए ज्यादा होनी चाहिए फालुक में पोसक तत्तु क्या होना चाहिए ज्यादा होनी चाहिए तो ये सब जेन्रल केरेक्टर है जो आप बतातोगे ये सब क्या है जेन्रल केरेक्टरिस्टिक फीचर है किसके एक सियोन के बारे में ठिक है चले आगे बढ़ जाए पिजीज फिरी होना चाहिए सही है नीरज का सही कहना है बीमारी रसिस्टेंट होना चाहिए बोहित का बिल्कुल सही जबाब है विश्नु जी का कहना है सर बोस आप फ्लावर and medicinal plant की class भी लगाओ पहले धीरे धीरे एक ही बार सारे class आज कर लो तुम लोग यह होगे क्या है root stock अगर एक गांग के बच्चे को पढ़ाता और root stock बोलेगा तो कोई समझेगा ने क्या बोलेगा एक plant है क्या है एक plant है उस plant को दूसरे खेत में हमें लगाना है और वो जो root stock है उसका main उप्योग कहा होता है बताओ grafting में कहा होता है और कहा होता है budding में यह बड़े बड़े plant को आप जोड़ नहीं सकते नहीं जोड़ सकते हैं आप आम के पेड़ को जोड़ दोगे तो उसके लिए क्या है उसका बच्चा पैदा करना पड़ेगा तो वो बच्चा क्या कहला रहा है जो पतली पतली है उसको root stock का है क्या बोलेंगे तो आपको जिस जैसे मैं एक आम का पेड़ हूँ हमारा root stock तुझे बनाना है तो हमसे कैसे इस mother plant इसको क्या बोलोगे mother plant इससे इसकी बच्चा कैसे आप लोगे इसके बीजो से कैसे लेंगे बीजो से आप वो बीजो को हम बोयेंगे जैसे मैं एक आम का पेड़ हूँ और बहुत खटा हूँ तो लोग ना हमें खाते हैं और ठुक के चले काली और देते हैं और मेरे अंदर दो-चार पुन बहुत अच्छे है क्या है गुन अच्छा कि मैं एकदम जमीन को पकड़ के रखता हूँ पानी को एकदम निचोड के खीच लेता हूँ बीमारी हम में नहीं लगते हैं एक प्रशन और अच्छा बनेगा कौन है ऐसा रूट स्टॉक है जिसमें बीमारी की संभावनाएं कम है सीड के द्वारा या कलोन के द्वारा किसके द्वारा बीजो के द्वारा नोट करके लिखना बीजो के द्वारा जो रूट स्टॉक बनाते हैं उसमें बीमारी की संभावनाएं कम होती है बहुत अच्छा प्रश्ण जो के द्वारा जो मूल बरंत बनाते हैं उसमें बीमारी की संभावनाएं क्या होती है कम बीमारी की संभावनाएं क्या होती है कम तो यह important सर वाइस रुक रहे हैं सही है सही होंगे रहे हमारे तो बोईस बहुत कम रुखते हैं इन नरेंदर सर्थे देंगे खराब कर पागल चले आगे तो आपको और बीमारी एज़ कंपेर क्लोन में क्या लगेगा ज्यादा सेव में कौन सा मूल बरंट बनाओगे पहले इतना काम कर दिया क्लोनल कौन सा क्लोनल एक समान मूल बरंट किस में बनेगा क्लोन में और समान किस से बनेगा सिडलिंग से वैरियेशन किस में पाया जाएगा सिडलिंग में रूट अश्टो की आयू कितनी होनी चाहिए एक से दो साल मोटाई कितनी होनी चाहिए pencil के आतार का होना चाहिए किसमें ऐसा है जो बिमारी कम लगेंगे तो settling वाले किसमें लगेंगे ये होगे आपके general character किसी भी मूल बरंत का चाहिए आप B.A.C. exam दो M.A.C. exam दो यही आते हैं root stock क्या है उसकी 5 बिसे स्तायें लिख दो root stock है क्या किसी भी graft union के नीचे वाले भाग को क्या बोलोगे root stock उपर वाले भाग को क्या बोलते हैं सियोन 5 character अगर पूछ ले तो नीचे वाले का 5 character आपको बताना है उपर वाले का 5 character अब हम कहानी को सुरू करेंगे यह है जो image देख रहे हो यह image है RCA farm की ठीक है जब मैं आया था ना सुरू सुरू में तो मैं देखा रहे यार राजस्थान में तो बोलते हैं कि बालू है केबल अभी भी बिहार UP में क्या समझते हैं राजस्थान बहुत गरीब राज्जी तो मैं उनको जाके बताता हूं कि अपने बिहार से ना सौ गुना आगे विक्सित है मैं उनको जाके समझाता हूं इस चीजों को तो वो नहीं मानते हैं जो नहीं मानते हैं क्योंकि जो बुक में लिखा हुआ है ना कि वहां उट पाए जाते हैं रेगिस्तान है तो वहीं बच्चे पढ़ते हैं थोड़े वो आके देखते हैं विचारे बार बार तो जो छवी बना हुआ है कि यहां तो जंगल होगा तो वो मेरे को ज़्यादा इज़्जत नहीं देते हैं राजस्तान में वहीं कोई लड़का महराष्ट्रा में रहे दिल्ली में तो बोले गारी यार वो तो मुंबई में रहता है मेरे बारे में सुखे परदेश में रहता है बागलो क्या कमाता होगा तो ऐसे आते हैं नमने छबी अपनी क्या है थोड़ी देश में कम है ये तुम लोग भी जानते हो अब यहां जब मैं आया शुरू में नया नया जेरेप से लगके तो देखा रहे यार यहां तो संत्रे को लोग फेके हुए संत्रे को लोग क्या किये हुए है फेके हुए है तो ये तो बहुत अमीर राज्ज है बहुत अच्छा जेगा प्रवेस पाया हूँ तो मैंने बैग में भरके ये सब सारे संत्रा उठाया दो लड़के थे स्याम सिंग धाकड और मैं ये दोनों उठा करके टीएसबी होस्टल में गया और रूम बंद करके इसको खोलना सुरू किया खाना जब शुरू किया न इतने खटे लगे इतने खटे इसका नाम है करना खटा क्या नाम है बताओ करना खटा आप खाने सकोगे लगेगा कि दात निकल गए भाई इतना खटा शित्री के सीड की मात्रा इसमें क्या है बहुत ही ज़्यादा है इसमें है बताओ सिट्रीक एसीड की मात्रा इसमें क्या है? बहुत ज़्यादा इसका नाम है करना खटा क्या है बताओ? करना खटा तो बहुत ज़्यादा अब पापस इसको लाके मुझे छोड़ना पड़ा इसी जगा? जहां से मैंने उठाया था तो गेट में पकड़ लिया कि रहे भाई तू अभी आया क्या है तेरे बैग में दिखा न तो देखा और ये सब पकड़े गए 900 रुपया गोर फाइन लगा तो नुकसान बहुत जादा इसलिए इस इमेज को मैं साथ-साथ लेके चलता हूं तले आगे बढ़ते हैं अब हम कोश्चन के बारे में बात कर लेते हैं जो जो इंपोर्टेंट प्रस्चन आते हैं रूट अश्टॉक से पूरी फलो का रूट अश्टॉक आज मैं पढ़ाने वाला हूं एक प्रस्चन तो आप फिक्स मान लो वन कोश्चन इस चेप्टर से चाहे आप कोई भी एक्जाम दो और कहीं नहीं पढ़ाते हैं इसको बस एक दो गीत गादर के खूग है तो पूरी आप तयार हैं सबसे पहला हम पढ़ेंगे किसके बारे में नीमू जहां से सबसे ज़्यादा प्रश्चन बनते हैं तो रूट श्टॉक हम पात कर रहे हैं किसके नीमू के बारे में नीमू में सबसे महत्पुर्ण जो रूट श्टॉक होता है उसका नाम है रंगपूर लाइम क्या नाम है बताओ रंगपूर लाइम देखो यह बात करते हैं रंगपूर लाइम की अगर हम बात करें तो इसका बोटनिकल नेम है सिट्रस लाइमोनिया क्या नाम है? सिट्रस लाइमोनिया इसको आप सर्वुत्तम मूलबरंट अगर नीमू बरगिये का बेस्ट रूट श्टॉक पूछा जाए आपके एक्जाम में, सबसे अच्छा रूट श्टॉक कौन है, तो आपका एंसर जाना चाहिए दोस्त कौन, रंगपूर लाइम, कौन सा है बताओ, रंगपूर लाइम, दोनों लिख देता हूँ, ने तो चंडाल लोग खा जाते हैं म इंपोटेंट है, तो औरेंज एंड स्वीट औरेंज के लिए, देखों, इंगलिस में औरेंज नहीं लिखते हैं, इसको मेंडरीन लिखते हैं, क्या लिखते हैं, लेकिन इसका सबसे अच्छा प्रश्ण बनेगा ये, जो अस्टार लगा रहा हूँ, ये तो स्टॉक सॉल् यानि कि लवन सहंसील मूल बरंद पूछा जाए, तो क्या एंसर जाएगा, रंगपूर लाइंग, सित्रस का सबसे अच्छा मूल बरंद पूछा जाए, रंगपूर लाइंग, लवन परतिरोद मूल बरंद पूछा जाए, रंगपूर लाइंग, और ये किस वाइरस के लि सुथेजा वाइरस के लिए टॉलरेंज लेकिन इसमें एक समस्या क्या है, बताओ, ये फुरूट रॉट के परतीना, यानि इसमें फ़ल के सडने की समस्या ज führt落 susceptible है, फुरूट रॉट क्या है, susceptible, टेबल, ARS में पूछा हुआ प्रशन है, क्योंकि सब भी सिस्ताएं पूछते हैं, तो इसका एक negative point भी आपको याद रखना है, कि ऐसे root stock का जो फल होते हैं, वो जल्दी क्या हो जाता है, स्तड़ जाते हैं, क्या होता है बता, लेकिन हमारे हिसाब से अगर तुझे याद रख और यह कैसा है, बताओ, salt tolerance है, कैसा है, salt tolerance, लबन के परतीस हंसी, धीरे-धीरे सब याद हो जाएगा, यह पहली बार आप पढ़ रहे हो ना, इसलिए मस्तिक्स को समस्याएं हो रहे होंगे, root stock मैं पढ़ाता भी नहीं, लेकिन लगा चलो, यह क्यों छोड़ू, अब हम बात करेंगे, रफ लेमन का, किसकी बात करेंगे, इसमें सबसे ज़्यादा confusion होते हैं लड़के को, देखो, अब नए करोगे, रफ लेमन को ही हम बोलते हैं, जाटी-खटी, सबसे पहले तो यह ध्यान रखोगे, मैंने एक कहानी भी बताया था, कि जाट लोग इसमें कोई बुर जाट लोग क्या होते हैं, रफ का मतलब अडयल होते हैं, वो डरते उरते नहीं है किसी से, तो रफ वो भी कहां का जाट मैंने बताया था, हरियाना का, कहां का जाट बताया था, हरियाना का जाट, और इससे हमारे सारे प्रस्ण हो जाएंगे, सौल, रफ कौन होते हैं, खटी और इसका देखो ज़से, जा्टी और ज़से, जम्बरी, तो ये भी याद हो जाएगा, रफ कौन होते हैं, जाट लोग, और इसका वोटनिकल नेम क्या है, सि्ट्रस, जम्बरी, क्या याद करोगे, इस इमेज को देखो, ये कैसा लग रहा है, रफ, ये लग रहा है अबाधिक उप्योग कहां करते हैं पंजाब और हरियाना में कहां उप्योग होता है बताओ पंजाब और हरियाना में और पंजाब हरियाना में प्रोडक्शन हम किसका करते हैं बताओ किन्नो का इसका करते हैं प्रोडक्शन किन्नो तो यह एक important point बनेगा कि पंजाब में सबसे ज़्यादा हम production किसका करते हैं पंजाव और हर्याना की बात करें तो यहां हम करते हैं किन्नों का किन्नों का और किन्नों के लिए लगाया जाता है कौन सा मूल बरंद तो यह है रफ लेमन क्या नाम है बताओ रफ लेमन जबकि एक प्रस्ण में आपको कमेंट में पूछता हूँ रफ लेमन का अगर पूछा जाए हाई टेंसिटी में लगाना है फोटे मोटे एक्जाम में तो यह पूछेंगे ही नहीं पहली बात लेकिन अब हम डिटील ही पढ़ेंगे किन्नो को कहा लगाना है बताओ सधन भूआई करना है फाइटेंसिटी प्लांटिंग तो कौन सा रूटर स्टो किसी साथ लगाएंगे यह प्रस्ण अभी आएगा अभी आपको क्या याद रखना है पंजाब हर्याना में किसका उत्पादन जादा है किन्नो के लिए कौन सा मूल वरंत लगा हूँए रफ लेमन रफ लेमन का नाम बताओ पोटनिकल नेम क्या होगा सिट्रस जंबरी अब ये तक आते हैं किन्नो में ये पूछा गया है प्रस्ण सबसे जादा उप योग कहा करते है इसका किन्नो के साथ किन्नो के साथ कौन सा मोल बरंत लगाएंगे बताओ रफ लेमन किन्नो क्या है एक लाइन में लिखा हुआ प्रश्न है किन्नो अगर सिट्रस शुरू करूंगा तो वहाँ ये किसके किसके बीच का क्रॉस है किंग लीब अचा सर्थ एक बात बताओ जैसा आपने बोला रंगपूर लाइं में एक पेड़ है जाती खटी एक पेड़ है पेड़ है तभी तो फल लगा हुआ है जाती खटी भी क्या है ये पेड़ है संत्रा का क्या लगता होगा ये प्लांट लगता होगा प्री हूंगे उसका मौसमी भी क्या होगी एक पेड़ लगा होगा जैसे आम लगते हैं वैसा ही किंग लिफ भी क्या है एक पेड़ है ध्यान दखना पहले लगता था ये कोई राजा का पत्ती तो नहीं है तो किंग लिफ भी क्या है एक पेड़ है तो किंग लिफ और दूसरा नाम क्या है बिलो तो बड़ा दिक्कत होते हैं यही बड़े एकजाम जब दोगे ना बाद में बड़े होके तो तुमसे पूछ लेगा King leap का botanical name क्या है King leap का botanical name क्या है King leap में गुंसुत्रो की संख्यां क्या है तो कुछ नहीं है दिमाण को broad करना यह citrus group है और citrus group में इसके क्रोमोजोम की संख्या 18 होंगे family क्या होगा rootacy होंगे और इसमें botanical name है citrus novelis क्या है citrus novelis और citrus deliciosa deliciosa लिख लेना आप citrus novelis कैसे याद रखोगे novelis का मतलब नर और king क्या है नर ऐसे king हलाकि king जो है न वो मादा है cross में हमेशा पहली वाले क्या होते है मादा होते है female होते है पर याद करने का तरीका आपको याद रख जाएगा ठीक है citrus novelis और citrus deliciosa किन्नो में सरवादिक सबसे पहले ये कब बना था बताओ इनको बनाने वाले थे H.B. Frost कहां बनाये थे USA में और USA से इनको 1959 में ले आया गया था पंजाब कहां लाया थे है H.B. Frost ने बनाया था किसने बनाया था H.B. Frost H.B. Frost ने इसे बनाया था एक्चुल में ये किन्नो को क्यों भारत में लाना पड़ा क्योंकि जो भारत के संत्रा थे ना उसकी Self Life बहुत कम था Self Life का मतलब बहुत जल्दी सड़ जाते थे उनका छिलका क्या होता था पहले देशी संत्रा खाया है ऐसे फाड़ोंगे पट सफ़ड जाते थे और उसके अंदर जो segment होते है segment का मतलब खंड जो होता है जैसे एक संत्रा के अंदर कितने खंड होते हैं गरीब लोग जैसे हमारे जैसे एक संत्रा लाओगे पूरी परिवार खाते थे दो खंड नरिंदर को दिये दो नाजनिन को दिये दो संतोस के दिये उधर देख रहा है मान लिया जाए कि देवी लाल देख रहा है, मुहमे ने दिया तो दो उसको दे दिया, तो टोटल 9 से 10 खंड होते हैं, कितने खंड होते हैं तो उसी को segment बोलते हैं क्या बोलते हैं, अभी इतना ही रखो citrus में उसको मचाने की कोशिस करूँगा यही एक प्रश्ण बनेगा और आपका प्रश्ण यह तो बताओ, दो मूल बरंत आपने देखा क्या क्या नाम है, एक का नाम है रंगपूर लाइम, सबसे अच्छा मूल बरंत कौन है, रंगपूर लाइम और दूसरा किन्नों के साथ जो उप्योग करते हैं उसका नाम क्या है, बताओ रफ ले मन, रफ ले मन का दूसरा नाम क्या है, जाटी-खटी और जाटी-खटी का साइन्टिफिक जाटी-खटी का उप्योग हम कहा करते हैं किन्नों में, देश के किस प्रदेश में हम करेंगे पंजाब और घर्याना, ठीक है अब देखो अगला मूल बरंद यह अजीब लग रहा है ना अगर यह दिखाता नहीं तो आज तुम्हें मूल बरंद का वो समभावना है कमेंट देखों क्या है सर जी UPP SSC Agriculture Technical Assistant के लिए application पर paid batch सुरू कर दे सुरू कर दो कोई course कर दे सुरू कर देते हैं आज एक course करना है अपने को UP Kattet का देखो आगला बात है जिसका नाम क्या है करना खटा कौन सी है मेरे दोस्त करना खटा यानि कि citrus करना नाम से ही याद होगे अरे याद सर ये तो बड़ा इजी है फालतु आप महोल बना रहे थे कि root of stock बहुत डिफिकल्ट है रंपूर लाइन का क्या है बोटनिकल ने में बताओ citrus, लिमोनिया दूसरा रंफ लिमन का क्या है जाट लो, citrus जंबरी, करना खटा बिल्कुल इजी है citrus काम खटम तीनो और करना खटा भारी मिर्दा एक ही point लिखा हूँ heavy smile के लिए important अब आप बताओ heavy smile किसे करते है अनिता क्या नाम है अनिता तो मोनिका और दूसरा अंजली अंजली जी, क्या है भारी smile किसे करते हैं कभी नाम सुनी हो, heavy smile और light smile हमें न MSC में महा बेचती हुआ है सबसे बड़ा बेचती क्लास में एक तो दो बार मुझे RCM हो चुका है क्या, पहला पहला गए थे ना तो सारे क्लास में एक introduction ले रहे थे teacher, इसका कितना percentage है, ऐसे ही पूछते हैं, first day क्या और क्या पुछेंगे, नाम क्या है कहां से किये हो, और अपना percentage बताओ, तो मैंने बताया myself, हरे राम कुमार, my BSc percentage is 98.29 तो वो teacher estate के थे, आज भी बहुत हस्ते हैं वो मेरे हाथ जोड़के बोलते हरे राम जी मैं आपको नहीं पढ़ा सकता class के सामने, और वो मेरे लिए बहुत बेज़ती की बाद थी यार, इतने नंबर कैसे दे देते हैं college वाले, फिर percentage जब हुआ बाद में, तो 80 नंबर आया state में, और हमसे तेज 2-3 लड़का, बोले देख, 98 का कोई मतलब निकला, वो बड़ा एक insult वाले जीवन और एक अभी मैंने क्या बोला था अभी कुछ बोला ना बारी मिर्दा हो रहे क्या होते हैं बारी मिर्दा, सच में इसे ही एक, engineering department में पढ़ रहे थे, agriculture engineering B.H.C. वाले, M.A.C. ने B.H.C. बेचती, तो हमें सच में नहीं पता लगता था यार, बारी, पहले B.H.C. कुछ समझते थोड़े थे, रट के college का examination पास करना है उस दिन से मैंने एक दम EG समझ गया, teacher बता है, क्या हलकी मिर्दा होते हैं ना, जिसमें tractor ऐसे भागता हुआ चला जाए और हैवी मिर्दा जो होते हैं, जिसमें tractor हाँ, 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 ऐसे, यानि खीचने में जोर लगे उसको, यह लेक ऐसा example है, इसको हम भारी मिर्दा करते हैं, यानि इसे मिट्टी जिसकी करने चिपक जाए, काली मिट्टी, तो काली मिट्टी की सारे करने अगर चिपक जाएंगे, तो tractor को उसमें खुदाई करने हम क्या लगेगा, जाता ताकत, तो इनर्जी कंजम्शन क्या होगी, जाता, तो उसे हैवी मिर्दा करते हैं, जो भारी हो जिसमें tractor हाँ, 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 ऐसे इसे करें, और तोड़ता हुए tractor जा रहा है, तो वो बलूई मिटी है, कौन सी मिटी है, बलूई, देखता होगा, तुरे tractor जोद के 2 हेक्टर आ जाते हैं, अब भारी मिटी में हालत खराब होते हैं, तो, हाँ, हाँ, तब जाते हैं न, ठीक है, तो हैवी स्वैल आपको समझ में आ गया, तो हैवी स्वैल में, वाटर होल्डिंग के पासिटी, क्या होंगे, इस अब जानता है, इसमें फालतू ने, आगे बढ़ते हैं, तीन तक तो आपने नाम भी सुना होगा, इसके बाद नाम ने सुने होंगे, पर आज सुना दूँगा, ट्राइफ होल्येट ओरेंच, इसका नाम क्या है, पॉंग सीरस, ट्राइफ होल्येट, याद में करना है बोटनिकल ने, सिट्रस करना, करना खट्टा का, ट्राइफ होल्येट, ट्राइफ होलियड objective exam है भगवान का दिया हुआ सब चीज है अपने पास चार ओप्सन आएंगे चार ओप्सन में ये तिक कर लेंगे क्या है बताओ ट्राइफ होलियड का पॉं सिरस क्या नाम है ट्राइफ होलियड तो ये भी यादने करना है केवल एक ही का याद रखना है रंगपूर लाइम का जिसका नाम क्या है सिट्रा लाइमोनिया क्या नाम है और ये जो रूट अश्टोक होते हैं देखो ये जमीन पे ही टच किया हुआ रूट अश्टोक है अगर इसके बीज को आप देखोगे ना तो जेनरल जो बीज होते हैं उससे बड़े बड़े बीज होते हैं देखो आप ये बीज ये किसका है बताओ ट्राइप फोलियेट संत्रा का और ये जमीन से जुड़ा हुआ बिल्कुल बौनी होती है कैसा होता है सबसे बोनी तो नहीं कर सकते हैं लेकिन ये कैसा रूट स्टॉक है ये रूट स्टॉक है ड्वार कैसा है ड्वार और ये ठंडे में इसको कुछ नहीं होगा तो ये कैसा है कोल्ड हार्डी करते हैं जो ठंडे के परती सहनसील हो कोल्ड टॉलरेंस हो उसको हम क्या बोलेंगे cold hardy क्या बोलोगे cold यानि कितना भी पाला पढ़ जाए ये trifoliet ऐसे ही रहेगा इसको कोई नुकसान नहीं कर सकता है जबकि मैंने आपको concept बता दिया tropical fruit और subtropical fruit को पाला नुकसान करता है क्या करेगा पाला तो भैग्यानिक अब जैसे आप अधिकारी हुए अरे सर इसका importance बताओ क्या है ये importance आपको last में समझ में आएगा suppose that आपका मान लिया जाए joining हो गया हिमाचल परदेश कोई अधिकारी बन करके मनिशा नींद ऐसे लेते रोगे हिमाचल परदेश में जवब करना तनका मांगना खाली तुर अब जवब लगने के बाद ना तुम बुना भाग करने लगता तुझे 20 रुपिया भी कम देगां सरकार तो तुम आंदोलन पे चले जाओगा काम नहीं करूँगा इसे कौन काम कर रहा था गदे काम तो करते हैं नहीं पैसा खाली जोडते रहता है 20 रुपिया भी कॉर्मेंट काट लेगा तो तुम आंदोलन नहीं जाओगा काम क्यों? 20 रुपिया क्रेडिट नहीं हुए कितने आना चाहिए? 24,356 कितने आगे? तो 36 रुपिया ही आए इसके लिए लड़ जाओगे तब जब हिमाचल परदेश आप जाओगे तो वहाँ पर रूट श्टोक कौन लगाना है कि भाई वहाँ ठंडा होगा ये सारे कंडिशन को देखने के लिए वहाँ लगाना पड़ेगा Trifoliate Orange कौन लगाना पड़ेगा? Trifoliate जो कैसा होता है बताओ? Cold Hardy लेकिन अगर हमें नीमू लगाना है जेसल मेर में तो बताओ ये लगाऊंगा? नई तो हमें कैसा मूल बरंद लेना है? जो लवन के परती, गर्मी के परती क्या हो? सहनसील और वो कौन है? जाती खटी करना खटा, रंगपूर लाइम और सबसे अच्छा हम लगाएंगे तो रंगपूर लाइम कौन लगाएंगे बताओ? रंगपूर लाइम चलो! और ये जो rooter stock है एक और निमेटोड के परती क्या है? सहनसील निमेटोड के परती भी क्या है? टॉलरेंस तो ये आप ध्यान रखोगे इंपोर्टेंट है चले आगे निमेटोड रसिस्टेंट एक्स पॉइंट की ओर चलते हैं अगला ये स्टार लगा लेना फ्लाइंग ड्रेगन आया हुआ प्रस्न है फ्लाइंग ड्रेगन सबसे बॉनी, सबसे ज़्यादा यानि की most dwarf rootstock dwarf rootstock की बात करें तो इसको याद रखना क्या नाम है? फ्लाइंग ड्रेगन सबसे बॉनी rootstock सबसे चुटकी तो वो कौन है? फ्लाइंग ड्रेगन ठीक है? इसका एक नाम है prior side range तो आपको कौन सा मूलबरंद लगाना पड़ेगा? ट्रायर side range तो यह important है अब मुझे बता दो last के दो-तीन question सबसे बॉनी मूलबरंद फ्लाइंग ड्रेगन, सबसे बॉनी मूलबरंद, रंगपूर लाइंग, कोल्ड हाड़ी ठंडे प्रदेश के लिए तो side range कौन था वो? tri-foliate संत्रा कौन है? tri-foliate संत्रा रंगपूर लाइंग क्या था? salt tolerance लवन के परती क्या है? सहनसेल लवन के परती? सहनसेल तो यह होगे आपके root अश्टॉप किसका? citrus का ठिक है? अगर citrus का एक संबरी बनाओगे तो 5-6 point ही आपको आना है और ऐसे objective exam में आप यकीन करोब कर दोगे बहुत detail पढ़ा दिया अब हम किसकी चर्चा करेंगे? mango का किसकी बात करेंगे? सबस्के पहले mango में बात करेंगे salt tolerance का किसका बात करेंगे? salt tolerance लवन सहंसील रूट अश्टोक क्या होता है? तो इसका नाम ही याद रखेंगे ना मा क क्या याद रखोगे? नमक नमक को क्या बोलते हो? salt तो यह याद हो जाएगा ना से देखो लिखा हुआ है नेकरे इसको हिंदी में याद रखना? नेकरे इनो इम्पोर्टेंट बताओ आम में salt tolerance रूट अश्टोक क्या याद रखोगे? ना मा क ना से नेकरे मा से मुवंदन क से याद हो जाएगे अगला है बोना मूल बरंद कौन होता है? यहाँ से भी प्रशन बनते हैं कि बताओ आम के ड्वार्फ रूट अश्टोक का नाम बताओ तो इसमें रूमानी बहुत इंपोर्टेंट है क्रीपर वेराइटी पूछ लेगा कि क्रीपर कैसी किसकी वेराइटी है? तो यह याद रखोगे किसका है? आम का किसका है? आम का कैसा है? ओक्टा पलुआइड अश्ट गुनित है कैसा है यह? अश्ट गुनित तो यह याद रखोगे नाम बड़ा गुनसूत्र बड़ा नाम बड़ा गुनसूत्र बड़ा नाम बड़ा गुनसूत्र बड़ा याद हो जाएंगे ऐसे? चलो कमेंट में बताएगा ओनलाइन वाले बच्चे हमें एक आम की ऐसी परजाती बताओ परजाती नहीं सौरी परजाती से याद आया रूट अश्टॉक सबसे ज़्यादा सक्सेज किस ग्राफ्टिंग में हो रहे हैं इंटर अस्पेस्फिक इंटर जैनरी ये नाम सुना है इंटर अस्पेस्फिक किसे कहते हैं बताओ दो अस्पेसिज के बीच का क्रोस दो नाम ले ले टमाटर का बोटनिकल नेम बताना लाइको परसिकॉन इस्कुलेंटम तो इस्कुलेंटम अलग पर जाती हो गया आलू का बताओ तोले नम ट्यूबे रोशम तो ट्यूबे रेशम अलग एस्कुलेंटम अलग लेकिन दोनों का फैमिली क्या है सेम इसको हम कहते हैं इंटर स्पेसिज क्या बोलेंगे इंटर स्पेसिज का मतलब दो प्रजाती के बीच का तो अगर पूछा जाए कभी भी कि सबसे अच्छा रूट स्टॉक सकसे जोडने में एकदम मज़ा आ जाता है तो वो कौन है इंटर स्पेसिफिक कौन है इंटर अच्छा अगर आप मान लो आलू का एक रूट स्टॉक आलू का एक पोधा और मेंजी फेरा इंडिका से जोड़ रहे है इधर है एक आम इधर है आलू और इस दोनों को एक प्लांट बनाओ तो बनेंगे कभी तो यह कैसा हो गया इसका जीनस भी अलग है और इसका भी जीनस अलग है तो यह हो गया इंटर जेनरीक और फेमली भी अलग है ना तो यह सकसेज नहीं होंगे कौन सबसे ज़्यादा सकसेज होता है बताओ इंटर स्पेसिफिक कौन सा इंटर स्पेसिफिक चलो ठीक है अब यह अस्टार लगा लेना पोली इंब्रियोनिक पोली इंब्रियोनिक वेराइटी भी पूछ लेगा पोली इंब्रियोनिक रूट अस्टॉवK पूछेगा और बार-बार प्रसन आने वाला प्रसन है ओलोर कौन है ओलोर इसको तो आप दो-तीन अस्टार लगा लो ओलोर ओलोर कैसा है बताओ बहु बहु भुन ये Polly Embryonic Rootstock है अगरותר exam में पूझा जाए गुरु जी Polly Embryonic क्या होता है एक ही फल के अंदर बहुत सारे भुरुन पाये जाते हैं जो South India में पाया जाता है कहां वाले में South India जिसके कारण बहुत सारे भुरुन होगे तो कोई न कोई फलन दे ही देगा तो इसके लिए यह फलन कैसा होता है यहाँ नियमित फलन कैसा फलन होगा बताओ नियमित फलन जिससे हम बोलते है regular bearing South India की जो variety होती है जिसमें अरका लगा रहे जिसमें क्या लगा रहे अरका वो सारे होते हैं नियमित भलन नौर्थ इंडिया का केवल एक याद रखेंगे आमर पाली कौन रखेंगे आमर पाली जो कैसा होता है बताओ रेगुलर बियरिंग लेकिन नौर्थ इंडिया की है कहां की है नौर्थ इंडिया बताओ आम में जल्दी से मुझे एक रिवीजन करा दो salt resistant नमक बौना में आ जाएगा creeper केवल एक याद रखेंगे बौना हलाकि ये भी बौनी किस्म है और जानते हो इसका सबसे अच्छा ARS का प्रश्ण बता रहा हूँ विलाई कुलंबन का उपयोग किसके साथ करते हैं विलाई कुलंबन का उपयोग किसके साथ करते हैं किसके क्रॉस में तो ये क्रॉस का नाम है मलिका क्या नाम है मलिका को डिबलब करने के लिए किसका रूट अश्टोक का उपयोग करते हैं विलाई कुलंबन का किसका करते हैं विलाई कुलंबन तो ये होगे उलोर याद रखना अलोर भी बोने में ही आते हैं अब हम बात करेंगे किसका? चिकू का किसकी बात करेंगे? चिकू का चिकू का एक root stock सबसे पहले इसको खिर्नी कहते हो क्या कहेंगे? खिर्नी और नाम क्या है इसका? रेयान रियान खिरनी पूछा जाए किसकी मूल बरंथ है चीकू का है किसका है चीकू का और इसका scientific name है मानिल कारा हेक्जेंडरा बताओ चीकू के मूल बरंथ क्या है रियान और क्या बोलते हो खिरनी इसका scientific नाम क्या है मैनिल कारा हेक्जेंडरा सभी गुन से भर भूलते को ये चीक नहीं बोलता ना कि इसको चिकू है इसका नाम क्या है खिरनी एक और रूट अश्टोक है दूसरा एक का नाम तो खिरनी और दूसरे का नाम है एडम्स एपल क्या नाम है एडम्स लेकिन हमारे हिसाब से चिकू में एक ही याद रखना है जिसका नाम है खिरनी या रेयान और ए आपको याद रखना है, जिसका नाम है, क्रिकेट बॉल, क्या नाम है, बताव, किरकेट बॉल, किसकी important variety है, तो ये है सपोटा का, बताव, खिरने का scientific नेम क्या है, मानिलकारा, حेक्जेंडरा, सभी गुनों से भरफूर है, इसको रियान, या क्या बोलते हो, खिरनी, चले आग करेंगे अमरूद की किसकी चर्चा करने वाले है मेरे दोस्त अमरूद का important कल से हम crop शुरू करेंगे और crop का classification आपको सबसे important देखो crop बिना पढ़े हुए fruit आपना general पढ़के आना पूरी general तब तुझे crop में मजाएगा 25-30 point तो कल हम discuss करेंगे non-stop crop जो सभी फलों में important होंगे 20 point तो हम हर फल का एक ही बार पढ़ेंगे जो तुझे बार बार पढ़ना ने पढ़ेगा उसके बाद हमें एक नया चीज केवल क्या मिलेगा variety इसके अलावा कुछ भी नया नहीं मिलेंगे crop में revision आपका पूरा जो पीछे वाले बच्चे नहीं पढ़े हो वो भी हो जाएंगे अब इसी में मैंने disease पढ़ा दिया हूँ लेकिन disease को भी करेंगे इस वार मैं साथ करूंगा लड़के बोलते हैं sir कि अगर crop के साथ बिमारी पढ़ा देते हो तो revision हो जाएगा तो अच्छी बात है उसके बाद insect नहीं कराया हूँ आपको तो insect करेंगे उसके बाद इसका क्या करोगे साथ साथ बताओ disorder ये तीनों point हम इस वार इसके साथ में ही चलेंगे ठीक है तो कल से crop शुरू हो जाएंगे आपके mango वाले portion ये है अमरूद और अमरूद का ये plant आप देख लिए हो ये important जो मैं नाम लिख रहा हूँ पूसा स्रीजन आई ये आर आई से विक्सित ये root stock है काफी important है जिसका नाम क्या है पूसा स्रीजन सर कमेंट देखो अरे कमेंट देखों तो पढ़ाओं के से बताओ आप बता दो कल संडे कल वाले पूछ रहा है कल कलास रखें कल वहीं रूम से पढ़ लेना और क्या कलास वास्टार्ट होगे तो इसको continue करेंगे एक कलास चलने तो आप रूम से पढ़ लेना जिसको आना है वो यहां सकते हैं जो इधर ही बेटा हुओ है वे रोजगार आदमी वो तो आजा एन इपलवाइड 82 इसका नाम ही याद रखना पूसा स्रीजन का दूसरा नाम क्या है एन इपलवाइड 82 ज्यान रखें यह सेमिडवार वेराइटी है यह बहुत इंपोर्टन इसका तो नाम ही पढ़ने में पहले तीन दिन तुझे प्रेक्टिस करना पढ़ेगा क्या है सीडियम फ्रेड ऐसे याद रखोगे न तो पढ़ लोगे मुझे तो B.S.C. में पढ़ा ही नहीं जाता था फ्रेड रिच रिच धेलेनियम क्या बोलोगे बताओ फ्रेड रिच धेलेनियम और ऐसे याद रखना रही यार जो बढ़का था ना यह बढ़का यह पूछता है फ्रोस्ट रसिस्टेंट यह जानते हो दो-तीन पॉइंट के लिए इंपोर्टेंट इसलिए मैंने बोला यह ज़्यादा इंपोर्टेंट रसिस्टेंट ग्वावा विल्ट अमरूद में सबसे घातक बिमारी क्या है बताओ उक्टा क्या है उक्टा तो उक्टा के लिए भी रसिस्टेंट है फ्रोस्ट के लिए भी क्या है रसिस्टेंट है और सबसे अच्छी बात है बॉनी किस्म है जानते हो रूट श्टॉक ना ज़्यादा अच्छा कौन होता है जो बॉना होता है कैसा होता है कारण क्या है गुरुजी इसलिए एक तो कम जगह लेगा वो हमें एक दो साल ही तो लगाना है उसके spacing भी क्या लगेगी हमें कम तो कौन सा बहतर root stock माने जाते हैं बताओ जो ड्वार्फ होते हैं तो याद रखोगे cdm fred rich thelinum अब यह कैसा है frost resistant अमरूद में कैसा है उख्टा परतिरोद अगला उपर वाले की important है उसका नाम क्या है पूसा स्रीजन उसको बोलते है एन इपलवाइड 82 अभी तक हम कितने पहली है जरा बताओ अब मैं कुछ भी प्रसन तुम से पूछ सकता हूँ एक रिवीजन पाँच मिनट का मूल ब्रंद जो होते है इसके आयू कितने साल में दूसरे खेत में लगा देंगे एक से दो साल इसके मोटाई कितनी होनी चाहिए कौन ऐसा मूल ब्रंद है जो एक समान होगा क्लोनल कौन सा कौन ऐसा रूट श्टॉक है जो आसमान होंगे सिड्लिंग वाले जो बीजो के द्वारा लगाएंगे कौन ऐसा रूट श्टॉक है जिसमें ना तो कीट लगेगा ना ही बीमारी लगेंगे कम लगेगा कम लगेगा कौन सिड्लिंग वाले कौन सिडलिन इसको जंगली बोलते हैं क्या बोलते हैं जंगली और जंगली लोगों में इड विमारी कम लगते हैं क्योंकि हमेशा जंगल में ही रहता है की टूट तो दोस्त हो जाते हैं क्या इस पे लगो रहे पागली इसको चूसता हो तो कुछ रस ही नहीं आते हैं तो वो जंगली होते हैं अच्छा, अब मैंने आपको citrus शुरू किया, तो citrus का 5 पॉइंट बता दो सर्वत्तम मूलबरंद कौन है अच्छा, तभी भी अगर grafting करेंगे तो सबसे अच्छा grafting किसमें success होगा, intergeneric interspecific, intervarietal तो आप क्या बोलोगे, interspecific दो species के बीच वाला सबसे जादा success होगा अगर हम अब बात करें, citrus का सबसे अच्छा मूलबरंद, रंपूर लाइम अच्छा, किन्नों के साथ कौन लगाएगा rough lemon, किन्नों के साथ कौन लगाएगा, सबसे बॉनी rootstock कौन है, तो flying dragon कौन है, flying dragon उसके बाद हमने आम बात किया, तो आम का 3 point, नमक नेकरे मूवंदन और कुरुकून, बॉनी मूलबरंद कौन है विलाई कुलमवन, और ओलोर, कौन है, ओलोर रुमानी का एक याद रखोगे या creeper, creeper याद रखना है, कौन रखना है, creeper, तो creeper अमरूद में दो याद रखना है कौन-कौन, Pusas region और Chinese Baba, Chinese Baba का नाम क्या है, Cedium Fred Rich Thelenum, क्या है नाम Cedium Fred Rich Thelenum चीकू के दो याद रखना है एक ही याद रखना, दो तो हटा दो कौन याद रखोगे, रियान या खिर्नी, रियान या खिर्नी, कभी-कभी आएगा मेनिल का रहा है, Cedra किसका नाम है तो खिर्नी का, किसका है, खिर्नी अब हम बात करते हैं important, अगले point की ओर graphs, ये भी आपके बहुत important graphs तले भाई ये अंगूर का root stock है आप देख लेना, अंगूर के root stock अगर आपके प्रस्न पूछ लिया जाए, कि अंगूर का root stock बीच के द्वारा generally develop करते हैं या clone के द्वारा clone के द्वारा, पकड़ लोगे इसको किसके द्वारा ये विकसित किया गया है, clone कैसे गूरू जी, कैसे पकड़ा, हम अभी तक ने है पकड़े सर, ये cutting है, ये क्या लगा हुआ है और cutting से ही ये क्या किया गया है, विकसित क्या गया है, इसको किसके अंतरगत रखेंगे clone के अंतरगत, clone बाले कौन सा भाग से बिक्सित होते हैं बनस्पतिक भाग से कौन सा भाग बनस्पतिक भाग जिसके सारे पोदे कैसे दिखेंगे एक समान जिसमें बैरियेशन क्या होगा कम जिसका जीनो टाइप कैसा होगा एक समान फीनो टाइप बाहर से देखने पे एक समान, बाहर से देखने पे एक समान, इसका पहला है डॉग रीच, अच्छा एक उधर आपने पढ़ा था फ्लाइंग ड्रेगन इसमें बड़ा कन्फ्यूजन होता है फ्लाइंग ड्रेगन और फ्लाइंग ड्रेगन किसका था बताओ citrus का, किसका है बताओ citrus का, कैसी root stock है बताओ bonnie, सबसे bonnie root stock कौन है, जिसका नाम क्या है flying dragon, इसका नाम क्या है dog ridge, और ये बार बार पूछेगा nematode, यानि कि किसके परतिरोध है, सुत्र क्रमी और salt, यानि लवन के परति, किसके परति लवन, फाइलोजेरा क्या है एक इंसेक्ट है, इसके परति भी क्या है ये, रसिस्टेंट, ठीक है अगला, सोला तेरा ये याद में रखना है, केबल एक dog ridge याद रख लेना और दूसरा salt creek क्या याद रखोगे बताओ, ये आते हैं बार बार, salt creek किसका root stock है तो salt creek अंगूर का है और temple भी पूछते हैं temple, तो तीन root stock याद रखोगे, एक का नाम है dog ridge, दूसरे का नाम है salt creek, और तीसरे का नाम क्या है, temple ये तीनों है, निमेटोड के परति resistant, क्या है ये याद रखना, pierce disease मैंने अंगूर में बताया था pierce disease होते किससे हैं बताओ, bacteria से किससे होते हैं, bacteria मैंने बताया था, मानब में pierce sabun लगाते हैं, हम लोग पहले तो जन्तूओं में ज़्यादा विमारी किससे होता है, bacteria से तो bacteria को नास करने के लिए company वाले ने सोचा, इसका नाम ही रख दो क्या, pierce, क्या नाम रख दो pierce, pierce किससे होते हैं, बताओ bacteria से, pierce किससे होते हैं bacteria, याद रहेंगे बताओ, अंगूर के तीन root stock का नाम बता दो, dog ridge दूसरा, temple, तीसरा, salt creek, dog ridge, temple और salt creek अब हम बात करेंगे यहां तक तो आपके syllabus में ठीक है, पांच मिनट हम चर्चा करेंगे, कुछ अन्य root stock, जिसमें आपने देखा होगा, temperate fruit हमारे syllabus में नहीं लेकिन save है save से प्रस्ण पूछ लेते हैं कभी-कभी एक-दो प्रस्ण quota में जैसे exam हुआ था supervisor की अगर हम चर्चा करें TA में भी even save से प्रस्ण आये हुए, तो save एक cable ध्यान दखेंगे, save जो होता है, इसके root stock पहले तो यह root stock आपने देख लिया कि अच्छा सरय से खेत में root stock भी लगाते हैं, इसका क्या फाइदा होगा, तो यह बेचेंगे, यह क्या करेगा बेचेंगा अराम से, इसकी मोटाई कैसे दिख रहे हैं बताओ, पैंसिल के जैसा, कितने साल का यह होगा, एक से डेड़ साल, दो साल का, तो अब आपको एक idea लग रहा होगा पहला हम बात करेंगे, ड्वार्फिंग का बोना रूट अश्टॉक, जिसका नाम क्या है M9, देखो यह जो एपल में एक जगह है, जिसका नाम है M.M. सिरीज, कभी-कभी आप से पूछेगा, M.M. सिरीज का रूट अश्टॉक, किसके लिए बनाया जाता है, तो यह बनाया जाता है सेब के लिए इसका पूरा नाम है मैलिंग मार्टॉन लिख लेना, मैलिंग मार्टॉन M.M. सिरीज का पूरा नाम क्या है, मैलिंग मार्टॉन, कभी भी बोला जाए M.M. सिरीज रूट अश्टॉक, किसके लिए है तो आप क्या एंसर दोगे बताओ ये हम देंगे किसके लिए एपल के लिए चलो आगे सुटेबल फोर्ट जो बाउनी होगी वो किसके लिए होगी हाई टेंसिटी के लिए चान सेडलिंग सेलेक्शन है और उली एफिड ये याद रखना आपको बोले सैंट जोन स्केल एक कीट है और दूसरा उली एफिड तो उली एफिड किसका कीट है बताओ आप तो इतना ही याद रखना उली एफिड किसका है एपल का सेब का सबसे ज़्यादा नुकसान कौन कर तो इसके लिए resistant variety है sorry root stock जिसका नाम है M9 क्या नाम है M9 एक तो ये पूछेगा semi-dwarf में M4, M7, M1 M106 है ये छोड़ देना आप इसको याद मत करना है ऐसा M4, M7, M1, M106 तो ये देखो कुछ root stock है इसमें apple भी लगते हैं इसा घबराना नहीं है जैसे संत्रा वाले में संत्रे लग रहे थे वैसा है इसमें क्या लगेंगे apple लगेंगे अगला जिसमें मैं star लगाओं केबल आप वो याद रखना ultra dwarf तीन star लगा लो ultra dwarf ultra dwarf का मतलब क्या है सबसे bonnie root stock super dwarf और लिख सकते हो सबसे bonnie root stock सबसे bonnie root stock तो वो है M27, कौन है M27, M स्रीच किसके लिए आते हैं बताओ, सेब के लिए, तो वो एक जगा है लंदन में, जिसका नाम है Mailing, जैसे Research Station होते हैं न, वहां से विक्सित किया जाता है, यह किसके किसके बीच का क्रॉस है, तो M13 और किसके बीच है, M9 के बीच, M13 और M9 के बीच क क्रॉस से बनाया गया है क्या M27, क्या बनाया गया है M27, जो कहां लगाएंगे High Density देखो यह, यह किसका है M27, तो M27 याद रहेगा, सबसे, बोना कौन है M27, एक और याद रखना Crayb Apple, कभी पूछतें Crayb Apple क्या है, तो Crayb Apple एक Root Stock है, Most Commonly Used Root Stock in India, सबसे ज़्यादा भारत म भारत की बात बता रहा हूं, कौन सा Root Stock का उप्योग किया जाता है, Crayb Apple, और Save में जो Root Stock उप्योग करते हैं, एक पल में, वो कौन करते हैं, Clonal Root Stock, कौन करते हैं, बता, Clonal Root Stock, Clonal Root Stock, तो यह important है, Save में कौन करते हैं, Clonal, यह देखो, इस तरह के Root Stock, दिख गया, आगे Crayb Apple, और गुलाब में अगर मैंने नहीं लिखाया, तो Roja Indica, किसका करते हैं, Roja Indica, Northern Spray, यह भी बहुत बार, Northern Spray किसका Root Stock है, यह याद रखना किसका है, एपल का, Crayb Apple, एपल से याद हो जाएंगे, Northern Spray किसका है, तो यह है Save का, चलो, अब Pierre Roar आपके है, नए सिलिवस में इसको छोड़ देना, Pierre Roar, तो Pierre किसका है, Queens कभी नाम आ जाए, तो यह Root Stock किसका होते हैं, Naspati, Pierre को हम क्या बोलते हैं, Naspati, क्या बोलोगे, Naspati, अगला एक ही याद रखना, Pitch में एक Point है, Nima Guard, क्या याद है, Nima Guard, Root Not, यह कम से कम यह तो देखो, यह क्या है, Pitch, Pitch को क्या ब मज़ा आते हैं, एकदम अच्छा लगेगा, धंडे परदेश के आप कुछ भी देखो, कस्मिर में जाके देख लो, वहां के लोगों को देखोगे, तो मज़ा आएंगा, एकदम लाल लगें, घर से निकला लगेगा, रहे यार, लाल ला रहा है, तो ऐसे लाल लगते हैं, और जितने सुखे परदेश में देखोगे, वह चेहरे से सुखा लगेंगा, तो यह दोनों में अंतर है, और इसमें स्टोन होता है, यह क्या है, बताओ, स्टोन, यह स्टोन होते हैं, इसलिए इसका फल परकार क्या है, डूप, यानि गुठली होते हैं, तो इसका फल परका दोनेंगे डूप और यह प्लम जिसको बोलते हैं आलु बुखारा क्या है बताओ यह आलु बुखारा इसका एक याद रखना मायरो बलन तो है ही इंपोर्टेंट इसका मारीना भी इंपोर्टेंट है लेकिन अभी हम आगे बढ़ेंगे यह पिक्सी यह आया हुआ पिक्सी प पलम का सेंट जूलियन ये किसका है पलम ये देखो